तो चलिए आईए स्टार्ट करते हैं हम बहुत सिंपल देखो सेलरी वाले कुश्चन को करने में न टाइम लग रहा था प्रोविजन याद है फिर भी कम से कम 10 मिनट ले रहे थे हाउस प्रोपर्टी के कुश्चन को करने में प्रोविजन कम थे लेकिन उसमें भी मैं चसे में कैसे क्या पिटल का मतलब यहाँ पर क्या पर क्या मतलब इस चैप्टब में इस चप्टर में इनकम टेक्स नहांने है यह जादा से जादा हमारे सवाल में यूजَّ होने वाला है लेंडंड बिल्डिंग ठीक है और मैं simple सी बात करूँ capital को fixed assets बोलू न तो थोड़ा सा कहना गलत होगा मेरे इसाब से मैं इसको capital का मतलब that is assets बस यानि और gain का मतलब होता है sir profit आपको 11 वी class में पढ़ाया जाता है ये gain लेकिन उस टाइम पर इतनी बाते समझ में नहीं आती सर gain का मतलब क्या है 11 वी class के अंदर बताया जाता है exam में question भी आता है profit और gain में difference या profit और gain को explain करिए देखिए एक होता है day to day business regular business सबजी वाला है daily आलू प्याज ला रहा है आलू प्याज बेच रहा है उससे जो कमाते हैं यानि business activity के income से कमाते हैं उसको हम बोलते हैं gain sorry profit उसको क्या बोलते हैं profit और ऐसा income जो कि हमारे daily basis में नहीं है कभी कभी हो जाता है उसको बोला जाता है हमारा gain बस यह फरक है तो sir business के अंदर assets हर रोज नहीं बेचा जाता यानि अपने personal life में भी कोई assets daily नहीं बेचा जाता मकान खरीदा 10-15 साल कई तो 100 साल भी बेच रहे हैं बहुत बात बेचते हैं तो वो तो बोला गया assets को assets एक्जामपल मैं ले लेता हूं एक्जामपल मैंने एक बिल्डिंग खरीदा था मैंने मान लेते हैं 50 लाक का इसको मैंने sold कर दिया sold कर दिया मान लेते हैं मैंने 60 लाक रुपे का तो मैं एक सवाल आप से पूछू ना तो लगेगा ये क्या सवाल है कि बताओ इस building पे मेरा profit कितना हुआ 10 लाक रुपे का profit 10 लाक रुपे का इसी को मैं profit ना बोल के मैं क्या कर दूँगा gain कितने का और इसी को gain ना बोल के मैं बोल दूँगा कौन सा gain है यानि assets के उपर हुआ जो profit है उसे बोला गया capital gain तो सर हमारा सवाल कितना भी बड़ा हो निकालना capital gain है तो क्या करेंगे जितने का assets खरीदा और जितने का बेच दिया दोनों का difference यानि यहाँ पर देखा जाए तो वैसे तो minus में answer आ जाएगा actual क्या होना चाहिए हमारा sales minus purchase तो positive में आएगा ना sales वो तो आपको मैंने बस overview दिया है तो capital gain यही chapter है और इसी के provision को पढ़ना है लेकिन इसके अंदर सबसे ज्यादा जो टेक्स चोरी होता ने यहीं पर होता है इसके अंदर capital gain के अंदर अगर मैं simple सी बात करूँ तो capital gain के अंदर जो tax लगता है ना कि मैं example ले रहा हूं अलग-अलग rate है सीधा 20% लगता है अब एक रुपे का भी पैसा कमाऊगे तो 20% लगेगा आपका यानि हर जगह पर slab rate चलता है ना वो के 5,5,5,5 रुपे तक 0,5,5 यहाँ पर कोई slab rate नहीं है सर यहाँ पर 20% taxable हो जाता है capital gain ठीक है ना और यहाँ पर कमाई भी मोटी होती है क्योंकि घर खरीदा अगर मैं बोलू आज से 20 साल पहले प्रॉफिट कितना तगड़ा आ गया अब एक लाग का चीज पचास में बेच रहे तो प्रॉफिट कितना गया 49 लाग अब 49 लाग के उपर सीधा आपको 20% का tax देना प्लस में higher education size वगेरा ठीक है ना तो चैप्टर का पहले theme समझो कि हम इसमें सीखने वाले हैं कि किसी भी assets को बेचा जाए तो उससे जो profit arise होगा that is chargeable under the head of capital gain लेकिन आप सबसे बड़ी समस्या सबसे बड़ी problem आ जाती है सर assets की बात आपने करी है तो क्या cash हमारा assets है है क्या इसको बेच सकते हैं आप बोल रहे है assets बेचो सर क्या debtor को बेचा जा सकता है तो अब हमें समझना होगा कि कौन से ऐसे specific assets है जिसको बेचने पर capital gain लगेगा जैसे मैं बात करता हूँ अब कोई भी हो चाहे business man हो चाहे normal person हो ऐसा क्या assets बेचे उसे किसको हम assets मानेंगे किसको नहीं मानेंगे आपका mobile phone भी एक assets है उसको बेच सकते हो सकता है 10,000 का mobile phone आपने 12,000 रपे में बेच दिया यहां भी तो profit कमाया क्या इस पर capital gain लगेगा तो बोला law ने बोला कि अगर ये आपका capital assets है तो capital gain लगेगा इसका मतलब सर यानि पहले हमें ये definition clear करना होगा कि what is the capital assets अगर law कहता है कि भाईया ये mobile phone capital assets का part ही नहीं है तो आप उसे बेच रहे हैं तो क्या उसके उपर arise होगा capital gain तो हम समझेंगे सबसे पहले इस section में हमारा यहां पर section जो chargeable होता है वो section 45 से start हो जाता है chargeability का जैसे वहां पर हर किसी का नहीं section होता है chargeability का यहां पर 45 से start हो जाता है तो हम ना पहले definition देखेंगे definition के बाद एक-एक definition को जैसे वहां पर भी आप याद करो income from house property में income from house property के अंदर आपने अगर section 22 के एक-एक line को clear कर लिया तो chapter खतम हो जाता है कि कहता है कि house property के अंदर chargeable net annual value के उपर होगा after deduction 24 और उसके बाद आपका सारे बात उसी में लिखा हुआ है ऐसे इसका section देखेंगे फिर हमें एक-एक बात clear हो जाएगा एक बार schedule दुबारा बता देना प्लीज मैं लास्ट में एक बार फिर से explain कर दूँँगा chapter जैसे ही होगा मैं दुबारा बता दूँगा ठीक है वहाँ काफी बच्चे पूछ रहे है तो मैं simple सी बात है कल morning में house property का doubt लूँगा 11.30 मैं दुबारा बता दूँगा आपको चलिए आगे हम बात करते है सर किसका chargeability का आपके सामने chargeability है और एक चीज़ ध्यान रखना ये जो section है ये law के अंदर लिखा हुआ है दुनिया के किसी भी किताब में उठा लो बाते यही लिख्योंगे इसके अलावा कुछ नहीं लिख सकते क्योंकि law को हम change नहीं कर सकते हाँ थोड़े आसान language में लेकिन ये maximum basis of charges समझते हैं क्या कहता है कहता है any ध्यान देना यहाँ any profit or gain arising from transfer sir any profit or gain arising from transfer sir what transfer किस transfer की बात चल रहे हैं मैं underline भी कर रहा हूँ sir यह transfer कि कोई भी profit कोई भी profit का मतलब sir बोलने का मतलब क्या इस definition के अंदर profit से profit का मतलब है आपने 10 लाख रुपए का समान आपने 12 लाख रुपए में बेच दिया यह आपने purchase किया था और आपने बेचा 12 लाख रुपए का तो यह क्या होगे आपका sales then आपका जो 2 लाख है भाई बोलता है कि आप इसे gain कहिए आप इसे profit कहिए वो आपकी इच्छा है कहता है कोई भी profit हो या फिर कोई भी gain हो arise का मतलब होना क्या इस वाले transaction में हमें profit arise हुआ है जी sir 2 लाख रुपए का profit arise हुआ है तो इस 2 लाख को बोल रहा है arise हुआ हो लेकिन बेचने के बाद transfer का मतलब sir यहां पे है transfer का मतलब है यहां पे sold बेचना word sales word का इस्तिमाल नहीं होगा law के अंदर बोलता है कि sale नहीं करेंगे यहां पे एक सब्सक्राइब करेंगे हैं जिसको बोलेंगा transfer तो जब कभी भी transfer word आएगा तो समझ जाना यह किसकी बात कर रहा है बेचने की तो बोला गया profit या gain arise हो कहां से transfer of आगे क्या कहता है सर किस चीज को सर सिर्फ capital assets को transfer करोगे तब आपका अगर कोई profit arise होगा तब ही आपका capital gain होगा तो यहां पर समझने वाली बात है कौन सी चीज दी जा रही है लेकिन actual में वो उसको दिया नहीं जाएगा तो हमें transfer को भी अच्छे से समझना है capital assets में बताया है भाई cash भी है debtor भी है BR भी है stock भी है तो यह सभी क्या capital assets है नहीं capital assets में आपको समझना होगा कि कौन-कौन से आएंगे part कहता है affected in the previous year ऐसा कुछ भी previous year में होता है sir previous year का मतलब क्या होता है very simple सी बात है जिस साल के लिए हम tax निकालते है न उस साल को previous year कहा जाता है income tax के अंदर और जिस साल में calculate करते हैं उसके लिए assessment year कहा जाता है first class जब लिया था तो हमने detail में देखा था तो कोई दिक्कत नहीं है अभी आप समझे सिर्फ previous year जब law में यहाँ income tax के अंदर जब previous year कहा जाएगा तो इसका मतलब होगा जिस साल हम income tax निकालेंगे उसको बोला जा रहा है previous year सीधी सी बात है ठीक है shall be chargeable, chargeable का मतलब tax लगेगा to tax under the head of capital gain यानि सर capital gain लगने के लिए कुछ condition है एक तो profit होना जरूरी है एक transfer होना जरूरी है और एक capital assets होना जरूरी है अगर ये तीनों बाते दिखा तभी capital gain चार्ज हो सकता है एक तो क्या होना जरूरी है number one profit या gain sir number two transfer होगा तभी हो सकता है number three क्या transfer करोगे capital gain और ये calculation कब करोगे previous year के अंदर और तब capital under the head of house property आएगा बच्चे पूछ रहे हैं sir late join हो रहे हैं और बोल रहे हैं sir transfer का मतलब जी transfer का मतलब sold होता है sales होता है और कोई चीज है नहीं इसके अंदर इतनी बड़ी बात कैता है and shall be deemed मान लिया जाएगा income the previous year which is transfer in place such capital gain exempted बोलता है भाया जो capital gain होता है न तो ऐसा नहीं है कि आपने दस दो लाख रुपए आपकी कमाई हो गई सरकार ने कुछ जगह पर फिर से आपको benefit दिया है कि दो लाख की कमाई हुई आपने बोला sir मेरे साथ देखो क्या दिक्कत हुई और कैसा रहा दिक्कत ये हुआ कि मैं जो हूँ वो एक ऐसे जगह पर रह रह रहा था जो इस side भी मेरे घर के पडोस में भी वो ऐसे इंसान रह रहे थे जो डेली लड़ाई जगडा करता है इस side भी जो था डेली लड़ाई जगडा तो मेरे पास एक ही option बस था कि यहां से बीच के निकल जाते हैं तो उन्होंने क्या करा उस घर को वहां से बीचा ओविसी बात है या 10 का ख अधर एक अच्छे से लोकैलिटी में ले लिया उसका पर्पस यह नहीं था कि हम यहां पे पैसा कमाएं उसका पर्पस क्या था कि हम अपने सोसाइटी को चेंज करें अगर इस पर भी सरकार टेक्स लगाने लग जाए तो यह तो बोला जागा गलत हो रहा हमारे साथ तो नहां से माइनस कर देंगे दस लाख रुपए और आपका टेक्सिबल इंकम क्या कर देंगे जीरो कर देंगे यह दो लाख रुपए कमाया है तो दो लाख जीरो कर देंगे तो सर ऐसा कौन-कौन से एक्टिविटी है जो हमें माइनस करने दिया जाएगा वो पूरा का पूर एक्टिविटी सेक्शन 54 की सीरीज में बोला गया है, सर 54 की सीरीज का मतलब, सर 54, 54B, 54D, 54EC, 54E, 54F, 54G, GAGB, और इसके बाद भी 54E आ गया है, हाँ ठीक है, GAGB, इतने सारे, सर यह इतने सारे सेक्शन क्या है, जैसे फर एक्जामपल 54 में बोला गया भी है, घर बेचो और खरीद कैसे आपको benefit मिलेगा, 54B में बोला गया, अगर आप agriculture काम कर रहे हो, खेती वगरा कर रहे हो, तो उसके लिए, 54 उसके बाद, B के बाद बोला गया, 54D के अंदर factory वगरा कोई बेचो, तो हर किसी को इसको पूरा detail में पढ़ेंगे, सर इस वाले section से, इन section से तैह है, पक्का है कि इसमें से कोई भी एक section 6 नमर का आएगा paper में, fixed है कि आएगा theory, तो मैं पूरे theory को करवा हूँ, ऐसा नहीं, और जब आप इसे पढ़ लोगे, कोई जरुरत नहीं पड़े कि आपको याद करने का, आपको पूरा समझ में आ जाएगा, कि सर क्या होता है, ठीक है न, बहुत simple तरीके से है, तो यानि सर, यहां तक पहले बास समझ में आया, क्या कहता है कि capital gain हम किस पे लेंगे, कोई भी assets जब transfer करोगे, कौन सा asset transfer करोगे, और उससे जब profit होगा, लेकिन profit होने के बास सीधा हम capital gain नहीं ले लेंगे, उसमें से पहले आपको कुछ चीज़े minus करने के समझना पड़ेगा, capital assets क्या है वो भी समझना पड़ेगा, transfer क्या है वो भी समझना पड़ेगा, इसके बाद कहता है the following essential condition, वही condition जो मैंने उपर mark कर दिया, यह अलग से लिखा, there must be condition होना चाहिए, capital assets must be transfer होना चाहिए, there must be profit and gain which taken capital gain और such capital gain should be not exempted under the asset capital gain exempted नहीं होना चाहिए, तब taxable होगा, तो सीधी सी बात है सर, capital gain लगाने के लिए क्या condition है, assets होना चाहिए, वो भी कौन सा capital assets हो, उस assets को बेचना भी जरूरी है, यानि transfer भी करना जरूरी है, और वहाँ से क्या होना चाहिए सर, profit भी होना चाहिए, जब यह सारी condition को fulfill किया जाएगा, तभी आपका capital gain under the head taxable लिया जाएगा, ठीक है, बच्चों का hand raise आ रहा है भी, मैं किसी का भी hand raise नहीं लूँगा, मैं last में option दूँगा, पहले मुझे अपना, जो भी जिसका भी आ रहा है query doubt, तो पहले आप comment में लिख दीजे, मैं देख के उसी का साथ साथ जवाब देता रहूँगा, भी time नहीं है कि मैं hand raise लूँ, क्योंकि मुझे कुछ definition और कुछ इसको explain भी करना है, ठीक है, clear है यहाँ तक, पहले यह definition देख लिजे, समझ में आ गया, section 45 देख लिजे, clear है, यहाँ पर मोटी मोटी देखा जाए, इसको निकाल लूँ ना अगर निचोड के मैं, तो इसके अंदर लोग assets को समझ नहीं पाते, तो उसके लिए सबसे पहले हम क्या समझेंगे sir, what is the capital assets, पहले यह समझ लेंगे हम, उसके बाद फिर हम समझेंगे, कि यह transfer क्या होता है, ठीक है, उसके बाद फिर हम capital gain कैसे निकाला जाएगा, वो देख लेंगे, sir d point, झाला जाएगा, झाला जाएगा जाएगा शमराऑा लोगसाओा एंदर भाद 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 बाद समझेंगे। झाल झाल जी, हाओ जी मुझे पता है, worthless नहीं आ रही है, मैंने worthless mute किया था, पहले आप पढ़ लिजे, बच्चा कहता है, sir d बता दीजे, d-point क्या है, और d समझ में नहीं आ रहा था, d बता दीजे, तो D point क्या कहता है पहले D कहता है such capital gain यानि जो भी capital gain होगा should be not exempted ऐसा ना हो कि ऐसा capital gain हो जो की exempted income से हो जैसे बोला गया गाओं के अंदर अगर खेती करते हो वो जमीन है अगर गाओं की खेती वाली जमीन को आप खरीद बेच करते हैं और वहाँ से मुनाफ़ा कमाओगे तो capital gain पार्ट नहीं माना जाएगा लेकिन शहर के अंदर अगर खेती होता है तो वहाँ का बेच खरीद करोगे तो वहाँ पर capital gain माना जाएगा तो यहीं कहता है सर ऐसा assets को बेचने के बाद पैसा कमा लिया जो taxable लगाता ही नहीं सरकार तो उसके उपर capital gain नहीं लगेगा be exempted under the 54 section not taxable ठीक है सर हम क्या क्या सीखेंगे इसके अंदर number one हम सबसे पहले समझेंगे what is the capital asset दूसरे numbers पर समझेंगे सर एसेट समझत हो गया लेकिन कितने type के हैं यह type of capital asset तो चलिए capital assets के बारे में definition में क्या कहा गया हम simple सा पहले मैं पढ़ देता हूँ मैं समझा देता हूँ कुछ चीजे क्या capital assets है और क्या नहीं है law कहता है सर अगर हम बताए capital assets को तो सर लॉग क्या कहता है capital assets के बारे में कि any kind of any kind of assets सर मतलब any kind of assets मतलब whether connected to the business or not whether connected to the business और not एक तो ये simple सी word है मैं ये सारी चीजे आपको लिखा हुआ दे दूँगा लिखने की जुरत नहीं है तो सबसे पहले क्या कहता है कि सर capital assets वो है किसी भी तरीके का assets किसी भी तरीके का assets और in fact assets की जगह पे lawmaker ने जो कानून बना रहे थे तो उन्होंने word यूज कर लिया assets की जगह का पे क्या word यूज कर लिया उन्होंने बोला कोई भी property हो any kind of property चाहे वो business के लिए इस्तमाल हो रहा हो चाहे business के लिए इस्तमाल ना हो रहा हो उसे capital assets बोलेंगे लेकिन इस definition को बोलने के बाद तो कुछ बसता ही नहीं है बोला रुख जाओ अभी थोड़ा और explain करते हैं अब आपके दिमाग में आ रहा होगा सर capital assets दो तरीके के होंगे सर कौन से capital assets lawmaker ने जब यह law लिखा जा रहा था तो उन्होंने बोला था आप ध्यान थोड़ा सा मैं और clarity कर दूं कि हम ना capital assets को दो तरीके का मान लेंगे सर कौन सा सर capital assets यहां पर बोला गया दो तरीके का होगा long term short term नहीं बोला एक ऐसा capital assets जिसको उठाके एक जगह से दूसरे जगह ले जाया जा सकता है जैसे यह mobile phone मैं ले जाऊँगा और एक ऐसा assets हो सकता है जिसको एक जगह से दूसरे जगह पर ले जाया एक हो गया उसको बोलते हैं जो एक जगह से दूसरे जगह ले जाया जाता है ना उसको बोलते है movable assets और जो एक जगह से दूसरे जगह ले जाना लाना पॉसिबल नहीं जिसे बोलते है immovable assets जैसे की land and building ठीक है न तो बोला गया के भाईया capital assets दो है एक तो movable है एक है हमारा immovable बोला भाईया movable assets जो है न इसके अंदर समस्या है movable assets की समस्या है immovable assets तो कोई भी हो any यानि सर अगर मैं सच्चा ही बताऊ न तो एक ही assets बता immovable land and building तो चाहे कोई भी business से connected हो चाहे ना connected हो कोई भी हो any immobable assets हो सर ये तो आपका capital gain लगेगा इसके उपर तो capital gain लगेगा पहली condition अब immovable के इंदर बोला भीया मैं तो अपने shirt को भी assets मानता हूं तो क्या मैं shirts अगर बेच देता हूं तो क्या इसके उपर भी capital gain लगेगा मैं अपने watch को भी मान रहा हूं अपने phone को भी मान रहा हूं मतला मैं बहुत सारी चीज़ों को अगर मैं बोलता है कि चाहे बिजनस से connected हो चाहे ना connected हो तो मैं वह बाते बता रहा हूं जो मेरे business से connected नहीं है पता चला मैंने shirt को बेच दिया और capital gain निकालने बैठ गया मैं यह चीज़ possible नहीं है तो बोला गया भीया immovable के अंदर अब दो बाते होंगी एक होगा जो कि business के अंदर यूज हो रहा होगा बिजनस से related होगा ठीक है ना एक होगा जो business तो बोला भाया business से related होगा भूला गया एक होगा जो किससे related होगा तो बोला गया business से related कोई भी वो movable assets any kind of movable assets जो कि business से related है सर उसके ऊपर capital gain लगेगा लेखिन अगर कोई भी प्रस्नल है अगर प्रस्नल है तो उसके ऊपर capital gain क्या होना चाहिए नहीं लगेगा जब यह बोला गया नहीं लगा तो देखा गया लोग वागों ने गोल्ड हजार रुपे तोला का लेकर पचास हजार रुपे तोले में बेचना चालू कर रहे थे गोल्ड तो बहुत जल्दी अप्रिशेट भी हो जाता है दो तीन साल में कम से कम बढ़ जाता है तो और गोल् पास रिंग है सोने की या डायमेंड की मैंने इसको बेच दिया है लोग आप कहते हो के सर प्रस्नल एसेट्स अगर मूवेबल होगा तो क्यापिटल गेन नहीं लेंगे यही कह रहा था लोग लेकिन मैंने तो गोल्ड बेचा है तो लोग को सोचना पड़िया इस बात पर य अगर ये प्रस्नल एसेट्स है और मूवेबल भी है तो हम आप से क्यापिटल गेन कैल्कुलेट करेंगे इससे हम हम कश हमेंडाव जैसे बोला गया गोल्ड जुवरी कोई भी बो सकते हों साथ के साथ बोला गया आपका कोई ऐसे महँगी चीज़ यह जैसे पेंटिंग painting क्या होता है painting बहुत लोग की बहुत महंगी महंगी बिख जाती है painting को रखा गया art रखा गया drawing रखा गया तो archaeological collection जो की बहुत पुरानी पुरानी चीज़े आपने रखा है वो बहुत महंगी बिख जाती है तो उन चीज़ों को बोला गया सर वो प्रसनल में अगर ऐसा कुछ हुआ ना तो वो उस पर हम क्या करेंगे आपसे taxable ले लेंगे इसके बाद capital assets shares को बोला गया कि जितने भी shares है वो भी हमारा capital assets की बात है अभी हम मोटी मोटी बाते करते हैं इन सभी को मैं दिखाऊंगा सर capital assets कोन सा होता है हर एक तरीके का property कोई भी property हो capital assets होता है चाहे वो business के लिए use हो रहा हो और ज़्यादा explain करने के लिए क्या करा सर ये दो तरीके का हो सकता है ये movable या immovable है तो सोचना ही नहीं है भाईया capital assets है भाईया तो घर बन अपने लिए use कर रहा है चाहे company के लिए use कर रहा है movable है तो अगर company के लिए use हो रहा है business के लिए use हो रहा है तब तो सर वो capital assets है लेकिन personal के लिए है तो capital assets लेकिन सर कुछ exception case है कि उसके अंदर capital assets माना जाएगा यानि अब देखो double exception लग रहा है जब law को हम पढ़ते हैं तो confusion हो जाती है पहले बोला गया सारा का सारा property जो है वो capital assets है बोला गया अब कुछ detail इसमें से इसको हम capital assets नहीं बोलेंगे ये exception है उसके बाद बोला गया इस exception के भी exception है कि इसको capital assets बोल दिया जाएगा तो बड़ी simple सी चीज है capital assets को हम ध्यान से देखें तो capital assets किसे बोला जाएगा तो फटा फट देखें कुछ ये chart है जहां पे 2.14 section 2.14 ये हमें define करता है सर what is the capital assets आप सभी के 10 year में ये chart already incorporated है section 2 subsection 14 में define है capital assets किसे बोला जाएगा कहता है capital assets देखो जो definition law में मैंने assets लिखा है इसके अंदर मैंने कोई बदलाव करने की कोशिस नहीं करी बस इसको थोड़ा सा easy करने की कोशिस करी कि आपको समझ में आ जाए क्या कहता है सर कहता है capital assets वो assets है means property any kind of held for SSC whether to connected or his business or profession or not मैं वही बाते इतनी देट से बोले जा रहा हूं बोले जा रहा हूं तो मैंने सुझा चार्ट दिखाने से पहले आपको पहले बाते समझा जेते हैं तो फिर यह सब क्या रहा जाएगा समझ में आने लगेगा ठीक है बोलते हैं circulating assets बोलते हैं जैसे ले भाई मेरा share तू ले ले है तो assets share देती है तो circulating में आ जाता है ठीक है यानि सर यहां पर circulating से related है कि यहां पर share वगेरा भी count हो जाता है वैसे security बोलते है तो वो count हो गया तो पहले इस definition को देखिए कि बोला गया कि भाईया any kind of property held by the SSC held का मतलब जो SSC के पास है चाहे उसके business से connected है चाहे उसके business से connected उसे हम क्या बोलेंगे capital assets बोलेंग और capital assets के अंदर include होता है चाहे वो movable हो चाहे वो immovable हो चाहे tangible हो चाहे intangible हो चाहे circulating हो अब इसको define करने के लिए बोला गया सर इंmovable क्या होता है all type of movable property कोई भी हो all type of movable property whether for the business or personal जैसे की house, factory, land, go down सर इसके उपर capital ये capital asset है ये क्या है सर समझ में आए ये क्या है हमारा तो यही मैं पीछे भी बता रहा था कोई भी हमारा immovable है तो capital assets है चाहे business के लिए हो चाहे personal हो अब आ जाते हैं दूसरे aspect में कौन सा movable, movable की बात करें तो एक तो होगा किस purpose के लिए और एक होगा कहा गया business purpose में any kind of movable assets किसी भी तरीके का movable assets part of capital assets जैसे अगर आप business के अंदर बिजनस के अंदर अगर कोई भी movable assets हुआ तो उससे हम मान लेगा जैसे business के अंदर अगर उन्हेंने laptop बेच दिया न अपना जैसे business में laptop पुराना हो जाता है उन्होंने बेचा तो वहाँ capital gain calculate होगा लेकिन आप अपना personal laptop बेचेंगे तो calculate नहीं होगा उन्होंने अपना AC उठा के बेच दिया तो capital लगेगा, personal बेच दिया तो नहीं लगेगा, उन्होंने car बेच दिया तो लगेगा, आप बेच ओगे तो, तो वो लगे भई, जो business से connected है, वो तो capital asset है, जैसे air condition, laptop, car, machinery, तो that is, क्या है हमारा ये, capital asset, लेखिन अगर personal हुआ, तो all type of movable assets are not part of capital assets, law ने कह दिया, भई या, personal assets अगर movable है, तो capital assets नहीं मानेंगे, except इन चीजों को छोड़ करके, क्या क्या सर, jewelry, jewelry में क्या आ जाता है, सारे के सारे आभूशन आ जाते हैं, आपके चाहे diamond का हो, चाहे silver का हो, चाहे आपका gold का हो, सार आ जाएगा, jewelry के अंदर, ठीक आपके paintings, drawings, आपके movable assets है, वो personal है, लेकिन आपने उसे बेच दिया, जैसे कि मैं painter की बात करूँ, तो कुछ बहुत बड़े ऐसे painter है, painting समझ में आए चाहे नहीं है, उनकी painting में बिक्त जाती है, उनके नाम पे, ठीक है, तो वो, sculpture क्या होते हैं, जैसे sculpture का मतलब होता है, करोड़ और वो में बेच सकते हैं, तो कि बहुत सारे लोगों को सौख होता है, जैसे मैं बात करूँ, तो विजय मालिया जो थे, थोड़े सौखीन किसम के इंसान थे वो, उन्होंने क्या करा था, कि एक तलवार, टीपू सुल्तान की तलवार थी, वो 6000 करोड़ रुपे मे करें ने खरीदा था, तो ऐसे श्कलपचर का मतलब होता है, ढ से खंका गधर जिसे हम बोलते हैं, वो चीजे, आप का ऐसे आर्की लॉजीकल कलेक्शन, पुरानी चीजे आपके पास पड़े हुए हैं, और पुरानी चीजे आर्की लॉजीकल कलेक्षन में क्या होता है, दे पैसा है आपने एक पैसा दो पैसा भी नहीं देखा होगा लेकिन क्या यह एक पैसा दो पैसा दस पैसा था कुछ बच्चों को तो लगेगा पता नी कब की बात कर रहे हैं यह एक्जिस्टेंस में था आप गूगल है तो पिक्चर वगएर तो देख सकते हो यहां नियर बाय बोलू तो लाल किले में जाईए लाल किले पे बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो पुराने करंसी को लेके बैठे हुए हैं और उसको करते हैं आप महां पे जाईए 500 रुपे का जो नूट बंदी में हो गया था ना बंदो आपको 500 रुपे में नहीं मिलेगा वो शायद 1000 ये 1200 र उसके पास कई वाल government भी निकालते हैं कि इस सिरीज के नोट किसी के पास थे उसे इतने पैसे दिए जाएंगे कि और the ड्रॉइंग पैंसिल से बनाया जाता है एनी वर्क आर्ट आपका कोई हैंड क्राफ आर्ट हो आपने कोई बुनाई वगएरा किया हो इस तरीका कोई आपका हैंड क्राफ से आर्ट हो तो वह तो बोला गया यह जो हम आपको बता रहें ना KBCDEF तक यानि छे बातें ये छे बातें प्रस्नल हुआ तब भी कैपिटल एसेट के कैटेगरी में माना जाएगा बाकी कुछ भी है वो नहीं है बस ये छे बातें ही रखा तो यानि बताओ प्रस्नल कार क्या आएगा नहीं आएगा लेकिन एंटिक कार हुआ तो आजाएगा ना एंटिक का मतलब क्या हो गया कि पहले के टाइम पर यूनिक रखा हुआ है कुछ लोगों को सौक होता है कि इस तरीक है तो वो आजाएगा क्यों वो महंगा बेचेगा उसे ले जाके तो ऐसे यहाँ पर रखा गया अब आगे कहता है note capital assets do not include stock in trade capital assets में stock in trade नहीं माना जाएगा यानि जैसे कि मानलो एक property dealer है वो भी तो मकान खरीद और बेच रहा है लेकिन property dealer के लिए वो मकान एक stock के तरीके से है वो 10 मकान daily खरीता है 10 मकान daily बेच देता है उसका कामी यह है तो अगर कोई अपने वेपार में stock के तरीके से किसी capital assets नहीं होगा अब सुनार की बात कर लेतने goldsmith की बात कर लो जितने भी jewelry shop वाले वो तो daily पांच किलो सोना खरीते पांच किलो बेच रहे है लेकिन वो उसका क्या है business और वो gold उसके लिए क्या है stock है लेकिन आपके लिए क्या है capital assets है ठीक है ना तो यहाँ पे क्या कहा गया कि any stock आपका rural agriculture land जो गाउं के ग्रामिन के जो जमीन है उसको माना जाएगा आपका कौन सा सर इसे भी capital assets category में नहीं माना जाएगा क्या कहता है capital assets does not include यह तो capital assets है नहीं सर यह सारी बाते हैं लेकिन आप कहोगे सर gold यहाँ पे आ जाएगा business purpose के लिए है current assets है stock है तो नहीं पहली मन कर दियागे कि इनको भी आप capital assets नहीं मानेंगे चाहे आपका हो 6% gold bond government क्या करता है gold bond का मतलब है government बहुत टाइम पे कुछ ऐसे ऐसे assets निकालती है जिसके ओपर government कहती है यह tax free है इसमें पैसा लगाईए वो tax free है तो उसमें से हमारा जो 1977 में issue किया गया था 6.5% gold bond वो भी आप का tax free है 7% 1980 में किया गया था national defense bond भी किया गया था 1980 में special bearer bond 1991 में किया गया था gold deposit आपका या gold deposit scheme 1999 में कुछ bond निकाले गये थे government के द्वारा इन जगे पे तो वो सर बड़ी basic सी बात है बड़ी simple सी बात है अगर छोटी सी बात बोलू तो जो मैं पहले बाते बता रहा था वो सारे के सारे यही चीजे लिखी हुई है कि सर capital assets वो है जो कि आपका movable हो चाहे imovable में बस आपको ध्यान रखना है प्रसनल में 6 बाते तो capital assets हो जाएगी बाकी को connected में ध्यान रखना है कि stock वगेरा ना हो agriculture land ना हो और यह bond ना हो इनको हमने capital assets के category से क्या कर रखा है बाहर करा हुआ है तो यह overall definition किसका है सर हमारा capital assets का इसी definition को book के अंदर ना पूरा एक ऐसा लिखा हुआ है पूरा एक paragraph format के अंदर उसी को मैंने क्या करा paragraph format को तोड़ हो बाकि जब practical question करेंगे तो वहाँ पे capital assets का कोई लिना देना नहीं रहेगा आपको ऐसा नहीं देखना के भाई यह कौन सा घर है वो बोलेगा एक जमीन खरीदा एक मकान था बेचा खरीदा तो practical question में इसका इतना impact नहीं आएगा लेकिन हाँ theory पूछा जा सकता है what do you mean by the capital assets capital assets क्या होता है यह बता दीजिए तो वहाँ पे पूछा जा सकता है सर अगला point पढ़ेंगे हम क्या पढ़ेंगे हम के सर capital assets तो होई गया पहले यहां तक बताइए हर किसी को clear है capital assets हर किसी बच्चे को clear है capital assets किसी को doubt है तो अब एक बार पूछ लीजिए noting के लिए देखे 10 year के अंदर मैंने चार्ट चलिए टाइप आफ सर capital सर वही जो आपने starting से सीखा हुआ है सर capital assets के type यानि assets दो तरीके के हो सकते हैं सर type की बात करें या तो हो सकता है assets long term या तो assets हो सकता है long term या हो सकता है आपका short term है ना दो तरीके के assets हो सकते हैं या तो हो सकता है sir long term या हो सकता है आपका short term यानि long term और short term सर अकाउंट्स को और income tax को बिल्कुल separate लेके चलिएगा real life के अंदर कुछ चीजे connected होगी और कुछ चीजे बिल्कुल दूर दूर तर connected नहीं होगा अकाउंट्स के अंदर हमने पढ़ाए कि any kind of assets which is convert within a one year called as a current assets या short term assets और अगर कोई assets है जिसको कि हम एक साल के अंदर cash में convert नहीं करते that is a called as a long term assets लेकिन income tax में ऐसा नहीं है income tax में categorize कर दिया गया assets को बोला गया भाया मैं आपको long term समझा देता हूं देखो definition कितने अच्छी बता है इसने कि भाया long term assets क्या होता है बोलता है जो ऐसे short term नहीं है वो long term है आप law की definition पढ़ लेजिए law में क्या बोला गया कि जो assets short term नहीं है वो क्या है और short term का उन्होंने definition define कर दिया है तो मैं simple सी बात है law के language पे नहीं जा रहा एक common layman language के हिसाब से बात करता हूं यहां पर इसको categories device कर दिया कि सर long term assets हम उसको बोलेंगे अगर आपको long term समझ में आ गया तो बाकि short term समझ में आई जाएगा long term हम assets उसको बोलेंगे इसको तीन category में बाट देंगे एक हो गया सर, shares और bond इसका मतलब सर आपने reliance के share खरीद लिए तो वो भी capital assets है और अगर आपने reliance के share खरीद लिए तो capital assets है और अगर आपने debenture भी खरीद लिए तो भी capital assets है इसके अलाबा अब बोला गया other इसके इलाबा बोला गया other other में क्या क्या आ जाएगा मैं list बताता जाऊंगा ठीक है न लेंड इंड बिल्डिंग में तो कोई list नहीं बताना आपको पता है लेंड इंड बिल्डिंग है shares और bond के अंदर list बतानी की जुरत नहीं है आपका कोई भी shares और bond दो तरीके को हो सकते हैं जिन्होंने business study पढ़ा हो या फिर आगे आपने पढ़ा हो तो उनको पता होगा कि share दो टाइप के होते हैं एक ऐसा share होता है जो कि listed होता है एक ऐसा share होता है जो कि unlisted होता है सर लिस्टिड share क्या होता है आज अगर जो बच्चे sol में है तो आज उनका seminar था आप लोगों के पास message भी आया होगा कि सर आज हम कुछ security analysis से बाते बताएंगे तो ऐसा कौन सा है जो कि हम listed बोलेंगे एक होगा listed और एक होगा listed सर अब shares के भी दो परकार है या तो होगा preference share capital या होगा equity share ये तो पता है न या तो preference share capital होगा या फिर equity share capital होगा अगर listed share है तो इसके rule अलग है unlisted share है तो उसके rule अलग है sir other assets में क्या क्या होगा ये बताओ गोल्ड होगा और क्या होगा sir machinery sir और क्या होगा और भी any other हो सकता है assets जैसे की business के लिए मान लेते हैं laptop car business वालों के लिए personal वाला नहीं है और personal वालों के लिए वही sculpture painting, drawing, art वो सारा आजाएगा तो बोला गया land और building के लिए हम 24 मेने का पहले ना ये भी 36 मेने हुआ करता था लेकिन law में वदलाव किया गया और बोला गया sir जो land and building है इसके लिए हम रखेंगे 24 मेने से अगर जादा है 24 मेने से greater है तो हम उसको बोलेंगे sir ये क्या है long term है अगर 24 मेने से जादा है अगर business के लिए तो आएगा personal तो आएगा नहीं ठीक है न तो मेरा laptop अगर मेरा business के नाम पर अब देखो business के लिए कैसे पता चले business के ID पर बिल हो business के ID पर सारा document है तो अगर मैं अपना laptop या अपना मैं ये board अगर मैं बोलू तो that is a my capital assets लेकिन यही board आप घर पे लेके अपने personal use के लिए कर रहे हो तो not a business a capital assets simple सी बात है सर अगर आपका land or building है न तो आप short term और long term define कर ले के लिए क्या करोगे 24 महने का समय लोगे अगर 24 months से above है तो that is क्या माना जाएगा आपका long term या 24 से आपका less than या 24 है तो आपका माना जाएगा short term ठीक है आगे कहा गया sir bond and shares के लिए लिस्टेड है तो वहाँ पे आप बारा महीने का हिसाब किताब मानोगे और unlisted है तो वहाँ भी आपको 24 महीने का हिसाब किताब माना पडेगा प्रेफरेंज शेयर के लिए बोला गया भीया 24 महीने का हिसाब किताब चलेगा वैदर लिस्टेड और नोन लिस्टेड बाकी सभी को बोला गया कि 36 महीने का हिसाब किताब लेके हम चलेगे पहले यहां तक देखिए इसी को मैंने कोसिस किया है कि एक चार्ट मैं आपको समझा दू यानि हमारा एससे سो सकता है लौ्टरम अब मैं बोलू मैं बिल्डिंग को में बेच देता हूँ आठ महसी बताओ कि लेश के लिए क्या है इस महिने के बाद लॉंग ठ्राम 36 मेने से बिलो रहा तो हमारा short term आना जाएगा तो ये आपको criteria पता होना चाहिए क्योंकि long term के अंदर calculation अलग होता है और short term के अंदर calculation अलग होता है जो कि हम देखेंगे तो sir आईए देखते हैं कि long term और short term के define कैसे किया गया मैंने एक simple सा चार्ट बना दिया आप लोगों के लिए ताकि आप लोगों को एक ही पेज़ पे सारी चीज़े समझ में आ जाए और ज्यादा दिमाग ना लगाना पड़े क्या कहता है nature of capital assets nature of capital assets nature of capital assets के मतलब capital या तो capital होगा short term में जो definition given है 2.42 ए या फिर होगा long term में जो की definition given है 2.39 long term की definition देखो long term capital assets which is not short term capital assets यही लिखा है definition में अगर आपका आजाता है na define long term capital assets तो यही लिखना है यह log है एक भी number नहीं कटेगा चाहे 2 number का सवाल हो चाहे 5 number का सवाल हो पूरे marks मिल लेकिन short term को पूरा define किया गया short term को define क्या किया गया कि कुछ तो ऐसे हैं जो की 12 महिने वाले होंगे और कुछ हैसे हैं जो की कौन से महिने वाले होंगे और कुछ हैसे हैं जो की कौन से महिने वाले होंगे 36 महिने के अदर ठीक है सर 12 महिने में कौन से कौन से होंगे unit equity oriented mutual fund जो नाम मैं लिख रहा हूँ यहाँ पर listed equity share listed आपका preference share सर preference share का आपका non-listed है आपका preference share, मैं एक बार इसको काट देता हूँ अभी इसको एक बार ध्यान मत दीजिएगा preference share को मैं यहां से हटा रहा हूँ इसको correction करवा देंगे सिर्फ आप listed equity share लीजिए listed debenture listed bond listed government security listed zero coupon bond अब इसमें से कुछ एक word है bond क्या होता है जैसे देखिए किसी भी company को पैसे की जुरत है अगर किसी भी company को fund की जुरत है तो सर वो fund तीन जगह से arrange कर सकता है सबसे पहले भागा भागा जाएगा वो bank के पास अगर banker ने मदद किया तो ठीक नहीं तो मैं equity share से या preference share से ले लूँआ यानि share capital या फिर मैं दूसरा debenture कर सकता हूँ company की मैं बात कर रहा हूँ यहाँ से पैसे arrange किये जा सकते है अगर मैं debenture से करता हूँ in case कि मैं debenture से करता हूँ तो आप debenture से पैसे इंतिजाम करने की जिम्मेदारी दो लोग होता है या तो simple सा reliance limited हो सकता है या SBI हो सकता है आपको पता है reliance एक पूरा private organization है और SBI एक थोड़ा सरकारी भी है जिसको हम बोलते है public sector unit तो अगर सरकारी company ऐसे जब इस तरीके से करजा लेती है public से तो वो bond शब्द का इस्तमाल करती है और वैसे private limited या limited company इस तरीके से करजा लेती है तो किस शब्द का इस्तमाल करती है debenture और government company जब करजा लेगी तो government company करजा लोटाएगी भी और 10 रुपए लेके अगर 15 रुपए लोटा रही है तो पब्लिक बोलेगा सर 10 लोगे और 15 मुझे लोटाओगे अब फिर बाद में बोलोगे 5 रुपए पे हमें दो क्या टेक्स दो और क्यापटल गेन दो तो मैं तो आपको वापस दे रहा हूँ तो गवर्मेंट ने कुछ ऐसे बॉंड को एक्जेम्ट कर दिया बोला भाईया ये बॉंड ऐसे है ही नहीं जिसके प्रॉफिट पर आपको टेक्स देना होगा जो बॉंड आपका यहाँ पर मेंशन नीचे गोल्ड बॉंड यह बॉंड क्या है giàसे की बोल दिया उसने गोल्ड बंड 1977 फिर गोल्ड बॉंड फिर इसे आया फिर नेशनल दिफेंसŉ बॉंड gonna गया आ For 80 में एक और लेके आए, फिर आपका आगया special bearer bond लेके आए, फिर अलग-अलग नाम है, तो इसमें हमें जाने की ज़ुरत नहीं है, और इसके उपर से कभी भी exam में सवाल पूछा भी नहीं जाएगा, तो listed bond हो सकता है, listed government security, नाम बदल बदल के zero coupon bond, zero coupon bond क्या होता है सर, मान ले इसका 10,000, मैंने बोला, debenture है आपका, एक लाख रुपए का, अब इसके उपर interest calculate करके दिखाईए, तो बोलेंगा, इंटरस कब कैसे calculate करेंगे, इसके आगे तो interest आपने दिया ही नहीं, बिना interest के नहीं calculate कर सकते हैं, तो कई बार company बोलती है कि हम तुम्हें तुमसे एक लेकिन कितने percent है, zero percent है, तो इसी को बोल दिया गया, zero coupon bond बोल दिया गया, deep discount bond भी बोल दिया जाता है, ऐसे चीजों को, तो भला की देखो, chapter से कोई लेना देना है नहीं, लेकिन आपको पता होना चीए, थोड़ी थोड़ी बातें, कि सर इसको हम इस तरीके से explain कर सकते हैं, सर, इसके बाद आ जाते हैं, 24 मेने में क्या रखा गया, सर, land and building सबसे important, यही बार-बार सवाल में आएगा, या फिर रखा गया, non-listed share, या फिर लिखा गया, non-listed preference share, यानि आपका non-listed कहलो, unlisted कहलो, अब सर, unlisted और non-listed क्या है, जो share, share बजार के अंदर, खरीदे और बेचे ज होला जाता है, unlisted share, जैसे reliance company है, इसका जो share है, यह listed share है, क्योंकि इसके share market के अंदर share बेचे और खरीदे जाते हैं, ऐसे मैं अगर मैं बताओ, flip card, तो flip card के share share बजार में नहीं मिलेंगे, कहीं कि आप जाओगे, अगर चाहते हो के share market से जाके flip card के share खरीद लो, तो नहीं है, तो यह unlisted shares होंगे, इसके पास जो भी होगा, ठीक है न, तो listed और unlisted का यह है, सर 36 मैने में mutual fund हो गया, non-listed bond हो गया, non-listed debenture आ गया, non-listed government security आ गया, all capital assets आ गया, सर mutual fund क्या होता है, मिला जुला के बहुत सारी चीजों को, shares और debenture को जब मिला दिया जाता है, तो उसको mutual fund कहते है आपका एक fundamental investment के नाम से एक subject मिलेगा आगे चलके, उसके अंदर ये पूरा mutual fund और bond के उपर ही पूरा का पूरा वो subject है, जिसमें पढ़ाया जाता है कि what is the mutual fund, mutual fund basically मैं बता दूँ, तो आप लोगों के पास अगर 1000 रुपे है, आप चाहते हो कि आप MRF का share ले लो, तो MRF के share की price मैं बताऊं, तो 60,000 रुपे है, तो आप नहीं खरीज सकते, आप MRF का बोलोगा, सर आथ थोड़ा सा share दे दो, 1000 रुपे के बराबर तो नहीं मिलेगा, तो mutual fund company क्या करती है, बहुत सारे लोगों से पैसा इखटा कर लेगी, आपका share खरीदने का एक ही purpose है, सरिफ एक purpose only and only, कि share का price महँगा होगा, और हम बेच के कमा लेगा, और उसके उपर जो dividend होगा, वो हमें मिल जाए, तो मैंने क्या करा, 60 लोगों को इखटा किया, मैंने बोला सबको MRF का share मिलेगा, 60 लोगों से इखटा करके, मैंने 60,000 रुपे इखटा कर लिया, अब जो भी ये मान लेते है कि 600 रुपे का अगर dividend देती है, तो 60 लोगों में मैं 10-10 रुपे क्या करूँगा, distribute कर दूँआ, और जब shares को बेचा जाएगा, मान लेते हैं, 70,000 में बेचा गया, तो जो 10,000 का मुनाफ़ा हुआ, वो किसमें बढ़ जाएगा, सभी के सभी 60 लोगों में बाट दिया जाता ह है, इस service को देने के बदले में, वो क्या लेती है, आपसे कुछ commission, कुछ incentive, इससे बोला जाता है, mutual fund, mutual का मतलब बहुत लोगों ने मिलके, एक कुछ shares लिया है, उसको बोला जाता है, mutual fund, इसके अंदर आपको दिमाग नहीं लगाना पड़ता है, जो company है, वो दिमाग लगाती किताब है, 24 वाला है और 36 वाला है, 12 महने में सिर्फ shares वाली की बात करते है, 24 महने के अंदर land and building, non-listed share जो की important है, और 36 के अंदर बाकि सब 36 महने में आ ही जाएगा, gold वगेरा हो गया, सारे assets, तो ये बात है आपका कौन सा है, nature of capital assets, पहले यहां तक देखिए आपको कोई doubt, को कोई दिक्कत, सर ये mutual fund ना all का मतलब पता होना चाहिए, debt is equal to bond, बिल्कुल ठीक लिखा है, बताइए इसमें doubt, अभी हमने क्या क्या कर लिया, फटा-फट से quickly अगर revise करें, हमने सबसे पहले देखा definition, definition में क्या बताया, कि भाया capital gain लगेगा, अगर आपका profit हुआ, और किस पे transfer पे, और transfer क्या करना है, capital assets, उसके बाद देखा capital assets क्या होता है, सभी property capital assets है, लेकिन अगर immovable हुआ तो सब के लिए, movable हुआ तो business के लिए, और movable personal वाले के लिए, नहीं माना जाएगा, except कुछ point को रखा गया, वहाँ पे नहीं माना जाएगा, ठीक है न, नहीं माना तो यहां तक किसी को कोई doubt, और हमने देख लिया सर, यह section भी हमने अच्छे से देख लिया, इसमें किसी को दिक्कत परिशानी तो बताईए, सर, mutual fund 12 से 336 है, 236 मन्त दोनों है क्या, देखो, mutual fund वो वाले listed है, आप देखोगे, unit आपका of equity oriented mutual fund बोला जाए, तब यहां आएगा, और यहां पर unlisted वाले आएंगे, या फिर normal mutual fund आएंगे, अगर equity oriented हुआ, तो तो 12 मेहने में covered हो जाएगा, बाकी यह, mutual fund का सबसे पुरानी company की बात करें तो UTI है, unit trust of India, वो mutual fund का starting से काम कर रही है, तो उन्होंने एक निकाला हुआ equity oriented fund, जिसमें सिर्फ equity share रहेंगे, डिवेंचर नहीं रहेंगे, वो तो यहां covered होगा, बाकी यहां पर covered हो जाएगा. अब बच्चे कहरें, सर आपने कहा था, कि सर लिस्टिड, नौन लिस्टिड 24 मेहने में होगा, तो सर लिस्टिड में आपका सिर्फ list रखा गया है, यही. बाकी अगर कुछ हुआ, सिर्फ यहां पर, देखो, सबसे पहली बात बोलू न, यह 24 मेहने की category जब मैं graduation में था, और 2010 तक in fact, 24 मेहने का कोई बात ही नहीं था. उन्होंने बोला था, या तो 12 मेहने वाली बात, या 36 मेहने, दो ही चलता था. दीरे दीरे government ने 24, अब बताओ, किसी को capital gain के अंदर long term करने में सरकार का फाइदा है. Sir, long term करने में सरकार का क्यों फाइदा है? Long term के उपर tax rate है 20, और short term में या तो basic exemption वाला लगता है, जैसे कि हमने दिया 5 लाग तक exempt और 5 लाग वो लगता है हमारा किसमे? Short term में. तो सरकार क्या चाहेगे? जल्दी से जल्दी इसको किसमे convert करते हैं इसका मान ले? Long term. क्योंकि मान लो आपने 5 लाग रुपए का profit कमाया, suppose करो, एक building को बेच करके, और वो building बेचा आपने 35 महने में. तो long term तो हुआ नहीं. Short term हो गया, तो 5 लाग तक आपका tax क्या हो गया? Zero. सरकार ने उसके long term के दाइरे को घटा के क्या कर दिया? Short term. 24 महने कर दिये. यानि जो 36 महने में आपका long term कहलाता था, अब कितने में कर दिया? 24. अगर अब 35 महने में बेचा, तो क्या कहलाएगा long term, जिसके उपर सीधा आपको 20% देना होगा, यानि 5 लाग के उपर 20% आपका, एक लाग रुपे, सीधा-सीधा क्या चला जाएगा tax. तो सरकार ने अपना benefit सूच है, पहले listed share जो थे न, वो tax free होता था, long term में tax free, लेकिन अभी हाल फिलाल में उन्होंने क्या करा, इसके उपर tax लगा दिया, इसकी भी कहानी देखेंगे, पीछ इतामराम ने जाने से पहले ये काम करके गए थे, कि 2018, 31 जनवरी से पहले उन्हों का है, 10 year में आपका, नहीं कुछ बच्चों ने पुरानी book अगर ले रखिये तो कोई दिक्कत नहीं है, content सारा मैंने, जो भी 10 year market में available है, उस सभी के अंदर ये चार्ट डले हुए है, उस सभी के अंदर मैंने पहले ही update करके डाल दिया था, चाहे आपके पास, हाँ, लेकिन शिवदास के 10 year के अंदर सारी update ये करा हुआ है, कुछ 10 year market में ऐसे available है, जिसके अंदर images है, और कुछ में images back में है, तो फरक कुछ भी नहीं है, आप मिला कर देख लेना, कोई फरक नहीं है, आपको question सारा word to word मिलने वाला है, बस उस में जब दुबारा print हो रहा था, तो मैंन किसी का कोई doubt बताइए झाल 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 वेरी वेरी गुड़ी इवनिंग चेक कर यह वोईस आरही है आप सभी को स्टार्ट करते हैं बस अभी दो बिनिट रुख जाईए आज हम कुछ प्रैक्टिकल कुश्चन भी करने वाले हैं आज हम प्रैक्टिकल कुश्चन ही करना है में ली बस जोईन होने दीजिए जितने बच्चे आ सकते हैं दो चार बिनिट वेट कर लेते हैं अन्य जब दूठकेऊ प्रैक्टिकल करने दो एंय यह यह नएए ने वेटी नए को फिर लुख कर दो एंदर जितने दों है क्रणड़ करें जो एग्यार जो जोड़ है जो एंद। घंड़ घंड़ त है ओग्यार बच्वजण है सर आपने फ्लो चार्ट बनाया शौर्ट ट्रम लॉंग ट्रम एसेट्स का वो टैनियर वाले चार्ट कर दौर्ट झाल झाल सर यह एप आयोस पर है आयोस पर आपको क्लास प्लस डाउनलोड करना पड़ेगा ओ और जी कोड जो आपको कॉंटेक्ट नंबर दिया गया था एक बार उनसे बोलेंगे वो पूरी गाइड कर देंगे आपको करवाने में पुदित आपका वोईस कट हो गया था आप फटाफट से अपडेट कर दीजिए क्या डाउट है जो आपने फ्लो चार्ट बनाया है शौट ट्रम लॉंग ट्रम एसेट्स का बिल्कुल वह टैन इयर वाले चार्ट का ऑपोजिट है समझ में नहीं आया है आप एक बार भेज देना खुशी फिर मैं देख लूगा क्या पोजिट है बाकी मैंने शौट ट्रम और लॉंग ट् आप इसकी बात तो नहीं कर लिया है यही है टैनियर के अंदर चलिए बिदाउट लेट किये हुए हम स्टार्ट करते हैं आज की क्लास सर अभी तक क्या कर लिया हमने क्लास के अंदर क्लास के अंदर कैपिटल गेन कर रहे थे हम स्टार्ट एक क्लास हो चुकी है आज है इसकी सेकेंड क्लास जो जितने बच्चे नए जोइन हुए है मैं अगेन कहूंगा वो पहले आप बेसिक कंसेप्ट वाली क्लास कर लीजिए काफी बच्चों का कहना था सर ओल्ड उर रिजिम और नू रिजिम अलग से फोल्डर बनाके डाल दिया है वैसे तो सेलरी के अंदर डाला था फिर से अलग से बनाके डाल दिया है ताके आपको दिक्कत ना हो तो इसके बाद कि आपके कहरा है यह सर यह आपोजल्टे है साय आपोजिट आप एप Cristo दोगेंगे आपोजिट क्या कर आए मुझे वाट्स पकर दीजिङँ जो नंबर दे रख्शा ए फिर देख़ लेंगे ठीक है ना हम इस टाट कर देते हैं फटा फट से चलेज़े सर अभी तक क्या-क्या देखा हमने पटा-फट रिवाइज करते हैं सर हमने देखा कैपिटल गेन क्या होता है किसी भी एसेट्स के ऊपर आपका जो प्रॉफिट होगा उसे बोलेंगे हम कैपिटल गेन सर डेफिनेशन के इसाब से अब हमें समझना होगा कि एसेट्स क्या होता है definition कहता है किसी भी तरीके के property को हम assets कहेंगे लेकिन फिर definition ने और explain किया हो सकता है movable और immovable immovable है तो कोई भी है वो सारा का सारा capital assets होगा लेकिन movable है तो उसके अंदर अगर personal है तो capital assets नहीं है और अगर आपका business purpose के लिए है तो capital assets है अब personal के भी कुछ exception है कि चार से पांच चीजों को छोड़ कर बाकी सारे capital assets नहीं माने जाएंगे जैसे कि क्या था हमारा painting, sculpture, drawing, archaeological, collection था आपका और jewelry था आपका ये सारी चीजों को हमने देखा था जो कि इसके बाद था as a transfer transfer कुछ not regard as a transfer theory point of view से बहुत better है आपको पता होना चाहिए exam question point of view से इतना relevancy नहीं रहता इसका सर इसके बाद मैंने बताया था simply रह के आप किसी को समान देते हैं और आपका माना जाएगा stock in trade अगर होगा उसे बेचेंगे conversion करके तो भी माना जाएगा अब आगे देखते हैं आगे हमने क्या देखा था सर आगे देखा था हमने capital assets का जो कि मैंने भी बताया movable, immovable कुछ points है कि capital assets में stock in trade, ruler, agriculture आपका bond ये सभी include नहीं होने वाला सर टाइप of capital assets long term हो सकता है, short term हो सकता है यानि सर 24 महिने से उपर हुआ land and building तो long term shares अगर आपका 12 महिने से उपर हुआ तो long term other 36 महिने, तीनी category था जिसके अंदर मैंने define कर दिया अगर 12 महिने से कम है, ये less than है, short term capital assets if less than, या equal to मान लो, अगर less than equal to हुआ तो ये माना जाएगा short term, इस से उपर जितना भी हुआ वो सारा माना जाएगा long term, अब इसके बाद की कहानी हम आगे करेंगे अब आ जाएगे हम सवाल पे, कौन से सवाल पे सर, अब आ जाते हम question पे practical question पे, जो हम numerical करेंगे तो type of assets, type of assets yes, जो मैंने अभी बच्चे साइद confused हो गए, जो मैंने इधर वाला बताया था वो short term था क्योंकि वो 12 महिने से कम था, कोई बात में आप मुझे भेज़ दीजेगा मैं दुबारा recall करके उसे समझा दूँ हूँ, अब calculation की बात करते हैं, capital gain ना, जब निकाला जा रहा था, तब सबसे बड़ी समस्या क्या हुई, आप समझना एक बात, समस्या ये हुई, एक वेक्ती ने, एक परसन ने घर खरीदा सर, और घर खरीदा एक लाक रुपे का, और ये खरीदा मान लेते हैं, 2000 में खरीदा इसने एक लाक का, अब इस घर को बेचा इसने 50 लाक का, तो उनका कहना था सर, जिस दिन हमने एक लाक रुपे लगाया था, उस दिन एक लाक रुपे की वेल्यू बहुत जादा थी, आप ऐसा नहीं कह सकते के 49 लाक का प्रॉफिट कमाया है सर, पहले इस 2020 में एक लाक रुपे की वेल्यू को आज की डेट पे ले के आओ, फिर कम्पेर करो ना, बराबरी में कम्पेरिजन होगा ना, पहले एक लाक में मैं दस तोला सोना खरीद लेता, जादा ही खरीदता दोजार, दोजार में तो, आज एक लाक में दो तोला सोना आता है, तो comparison तो आप करो ना कि पहले जो हमारा एक लाख की value एक लाख रुपए में बड़े सारे समान खरीदे जाते थे लेकिन आज की date पर उसे एक लाख के समान लेकिन आप समझ लो जैसे पहले एक लाख रुपए में 10 तोला यानि 100 ग्राम गोल्ड खरीद सकते थे लेकिन आज कितना खरीद पारे हो एक लाख में तो और इसी को खरीदने में कितना लग जाएगा अब पांच लाख यानि मैं simplicity से बात करूँ जो पहले एक लाख रुपए खर्चे थे आज की date पे उसकी value कितनी है पांच लाख में वो समान खरीद पाऊंगा तो comparison ऐसे करो ना पांच और पचास में बेचा है तो आप मेरी कितने बताओ 45 का profit या loss बताओ गौर्मेंट ने बोला बात तो ठीक है ऐसा होना भी चाहिए क्योंकि बहुतों लोगों ने तो पचास पचास एक एक रुपए में भी मकान खरीदे वे हैं खरीदे वे हैं बहुत पुराने जो हैं और आज बहुत करोडों की property है वो तो गौर्मेंट ने बोला एक काम करते हैं हम हम आपके ये वाले जो एक लाख रुपए है न उसको convert करने का तरीका बताएंगे आप जिस दिन बेच रहे हैं उस दिन इसको convert कर दीजिएगा इस convert करने के लिए एक table हम आपको देंगे जिसको बोला गया inflation rate जिसको बोला गया indexation आप इसको indexation करके कर लिजिएगा तो हम क्या करेंगे capital gain निकालने के लिए सबसे पहले इस एक लाख रुपए को अगर हम बेच रहे हैं 2022 में तो सबसे पहले इस एक लाख रुपए को convert करके लेके आएंगे 2022 में फिर बेचेंगे लेकिन government ने बोला भाई देखो ये changes बदलाव जो है it is true कि ये बदलाव हुए है लेकिन ये भी सचाई है कि साल छे महिने में ये बदलाव इतना major नहीं हो सकता अगर आप बोलते हैं सर के एक साल के अंदर मुझे indexation allowed कर दो तो नहीं देंगे हम एक साल में कितना variation होगा मैं तो देख रहा हूं दो साल से सोने का भाव हुए ही पचास अजार रुपए तोला चल रहे है तो एक से दो साल में बदलाव नहीं है तो बोला जो long term assets होगा न उ उसी को हम रुपए को convert करने की permission देंगे इसलिए assets को दो category में बाटा गया एक बाटा गया short term और एक बाटा गया long term वाले को conversion allowed है और short term वाले को conversion allowed अगर आपका ये assets खरीदा होता suppose करो 2021 में तो सर 2021 में एक का खरीदा फिर 50 का आपने अगर बेच भी दिया है तो सीधा सीधा 49 लाक रुपए आपके लिए क्या माना जाएगा profit माना जाएगा यानि सर capital gain अब दो निकल सकते हैं एक long term के हिसाब से निकल सकता है एक long term के हिसाब से निकल सकता है और एक short term के हिसाब से निकाला जा सकता है capital gain चलिए आईए देखते हैं कि सर लॉंग ट्रॉम के हिसाब से हम कैसे निकालेंगे और short term के हिसाब से कैसे निकालेंगे सबसे पहले तो आपके मन में एक point आ रहा होगा सर आप मुझे बता दो इसको convert करने का तरीक होता है और जूतने का हम खरीदते हैं नहीं मैं दुबारा यह थोड़ा सा बहुत ज्यादा मैंसब हो गया मैं दुबारा ले लेता हूं कि चलिए कुछ बेसिक बाते समझ लीजिए चेप्टर बड़ा असान है यह यह घर खरीदा मैंने 5 laser rupay का सर कब खरीदा 5 laser rupay का 2010 में खरीदा इस घर को मैंने बेच दिया 2020 10 था ना तो सर बेचा कितने का 80 लाक रुपए का तो अगर हम इसमें से सीधा 30 लाक रुपए बोल दें capital gain है तो सर ये गलत है पहले आपको ये रुपए convert करना पड़ेगा तो सर कब convert करना पड़ेगा आप पहले देखिए जो ये घर है क्या long term है या short term है तो long term की definition कहता है 24 महिने से अगर उपर हो जाए तो उसे क्या कहेंगे long term यानि ये long term है तो हमें क्या permission है इसको convert करने का और सर इस वाले word को जितने का खरीदते हैं एक law के language में income tax के अंदर बोला जाएगा cost of acquisition इसको बोलेंगे cost of acquisition और इसका मैं बड़ा चोटा सा नाम रख देता हूं COA इसको क्या बोला जाएगा cost of acquisition तो सर cost of acquisition को हमेशा convert करना है convert करने को बोला जाता है इसको कर दो indexation index कर दो या indexation आप इसको कर दो index सर इंडेक्स का मतलब क्या होगा कि आपने अपने cost of acquisition की value को आज के दिन पर convert कर दिया indexation करने का तरीका क्या होता है cost of acquisition into में into में जिस साल सेल किया जाएगा उस साल का indexation divided by जिस साल पर्चेज किया गया उस साल का indexation सर ये indexation indexation कहां मिलेगा आपकी किताब में भी given है और ये हर जगह available मिलते है और ये fix रहता है इसका कोई तरीका नहीं कोई shortcut नहीं आपको exam में वैसे देगा ये हमेशा कोईशन में लिखा हुआ होगा तो जैसे कि मान लेते हैं 2001 के अंदर 100 होता है फिर इसी की तरीके से 317-400 तो वह indexation आपकी किताब में भी है 10 ये में पहले नहीं हुआ करता था मैंने इस बार दलवा दिया है जितने बच्चों के पास tenure होगा उनके पास भी होगा आप कहीं भी डूंडे गा ना indexation तो आपको मिलेगा चाहे आप Google कर लीजिए कहीं भी कर लीजिए बाकि मैं list PDF में अप्लोड कर दूँगा अभी फिलाल मैंने indexation यहां पर लिखा नहीं है तो नहीं लिखा है तो सर इसका मतलब कि मैं आपको दिखा दूँगा कि indexation कहां है कि चलिए indexation एक बार देख लेतें इंटरनेट पर सर्च कर लेते हैं सर इंडेक्षेशन क्या होता है कि यहां पर डाल लेते हैं कॉस्ट आफ इंडेक्षेशन देखिए पहले ही आ गया कॉस्ट आफ इंडेक्षेशन तो सर यह लिस्ट आ गई क्या लिस्ट आ गई देखिए यह सारी लिस्ट आ गई आपको दिख रहा होगा आपका दो हजार अगर इधर वीजुल नहीं है सर पी सिक्स्टी इस टेनियर अच्छा पेज में बता रहे हैं बच्चे पी सिक्स्टी बस मैं यह बताना चाहता हूं सर यह है ऐसा नहीं है कि यह मतलब आपको कहीं भी मिल सकता है तो परिशान ना हो आप गूगल भी कर सकते हैं और गूगल क्या करेंगे मैं दे ही देता हूं अभी अभी दे देते हैं चलिए यह साइस छोटा नहीं हो रहा बताओ कहां खुलाई यह भी जहां सो कुछ करी नहीं सकते बस समझाना है चलो कोई नहीं यहीं तो लेना है यह लेजिए कहां तक आ गया था यहां तक कि एक बार निकालना भी तो बता दे सिर्फ इसलिए मैंनत कर रहा हूं और कोई भी बात नहीं है चलिए सर यह आ गया इंडेक्सेशन मैंने कहा इसका इंडेक्सेशन करिए तो देखे सीखिएगा देखो कुछ बच्चों को जो रेगलर कॉलेज में उनको आता होगा कुछ के लिए नहीं आता होगा तो हम करेंगे जिस साल सेल हुआ है उसका इंडेक्सेशन तो मैंने बोला है 2022 में बेचा है तो 2022 अब 22 की बात करें तो मैं इसका पूरा डेट दे देता हूँ 2021 और 22 बाइस बोला जाए तो 2021 बाइस तो सर 2021 बाइस चेक करोगे तो 317 तो यहां रखना है 317 डिवाइड बाइड बाइड परचेस जिस साल किया गया था वन डेक्सेशन परचेस किया गया था 2010 में तो 2010 में था 148 एक तो यह जवाब आएगा मेरे पास कितना पांच लाख डिवाइड बाइड वाइड वाइन फोर्टी एट इन्टू में 317 सर डेट इस टेन लैक सेवेंटी थाउजन 945 जास लाख सतर हजार 945 रुपए इसका मतलब इस पांच लाख रुपए को हम आज की डेट पे लेके आ हैं अब इससे इसका कंपेरिजन होगा इसको बेचा 80 लाख में माइनस अब करेंगे 80 लाख डेट इस कैपिटल गें 69 29 054 यह कैपिटल गें होगा सिंपल सी बात समझेगा सर कैपिटल गेंज जो होता है ना लॉंग ट्रम हुआ तो हमें इंडेक्शेशन आना चाहिए अब इंडेक्शेशन आने का मतलब सर क्या यह सब हम याद कर लें पूरा का पूरा नहीं कोश्चन पेपर में मिलेगा अब आप बोलोगे सर नहीं आया तो ऐसा आस तक ना हुआ है ना होगा और इसका गिनने का कोई तरीका भी नहीं है आपको हर जगह मिलेगा और यही रहता है कोई बदलता नहीं है जैसा ही अब इस साल आपका 331 है 331 तो अभी तक आप में आया नहीं है आप में अभी तक 317 चल रहा है शायद 212 का ठीक है न अगले साल आएंगे बच्चे वो 331 वाले सवाल जितने आगे बढ़ता जाएगा उसके हिसाब से आपका होता जाएगा ये सर बनता कैसे कौन बनाता है इसको हर साल finance minister एक rate decide करता है इस बार का इतना होगा और वो finance act के अंदर आता है फिर income tax में आके incorporate हो जाता है हर सल ये rate क्या होता है आता जाता है दूसरा सवाल आता है कि सर 2,001 में 100 है क्या इससे पहले नहीं हुआ करता था क्या इससे पहले कोई long term short term की परिभाशा नहीं थी था इससे पहले पहले इससे पहले अगर देखा जाए तो 1981 और 82 का था उससे पहले भी देखा जाए तो था तो government की लिस्टें लंबी होने लग ग काड़ेंगे इससे पहले भी होता तो कुछ सवाल जो आपके मन में होगा उसको मैंने क्लियर किया है तो सर जब कभी भी long term capital gain निकालना हो या long term capital assets को बेचेंगे तो sale value तो ठीक है ओके लेकिन हमें जो खरीदा है जिसको क्या नाम बोला हमने cost of acquisition उस cost of acquisition को हम क्या करने वाले कंवर्ट और कंवर्ट करने के लिए किसकी मदद लेंगे किसकी help लेंगे इसको बोलते हैं inflation indexation याने indexation की help लेंगे और इस इसाब से निकाल लेंगे सर एक और सवाल आता है कई बार ऐसा होता है हम improve कर देते हैं घर में Improve का मतलब होता है सार हमने घर के अंदर क्या करा कुछ extra construction वग्यरा करवा लिया एक floor और बिना लिया तो उससे बोला जाता इंप्रुव्मिन्ट जैसे ने आपने बना लिया कि बोला एक फ्लोर और बना लिया है मैंने अपने घर में तो आप तो बोलोगे एक मंजिल और बना लिया है एक फ्लोर और बना लिया है थोड़ा सा मैंने रिपेयर कर वा लिया घर को लेकिन income tax वाले उसको बोलते हैं भाई यह repair एक floor बनाना हमारे समझ में नहीं आता है इसको बोली आप improvement और कितना cost of improvement लगा वो भी minus कर लीजिए आप यानि अगर मैंने 50 लाग का बेचा था और अभी मैंने 10 लाग खर्च किये थे कुछ दिन पहले तो total minus कर लीजिए 10 और वह वाला जो आपका इंडेक्सेशन से आ रहा है total minus कर लीजिए इंप्रूमेंट को हम बोलते है cost of improvement यानि cost of improvement को मैं shortcut में बोलूँगा cost of improvement इसको shortcut में मैं बोलूँगा COI क्योंकि स्पेस कई बार कम होता है मैं पहले अब्रिब्रेशन बता दू ताके दिक्कत न हो तो सबसे पहले बताईए indexation clear है कैसे होगा अभी बहुत सारे सवाल करेंगे बिल्कुल clear हो जाएगा कैसे लगाना है पहले हमने बता दिया sir short term हुआ तो एक example ले लेते हैं short term का अगर ठीठ अगर short term हुआ तो short term के case में मान लो मैंने 1-1-2-0-2-2 में एक घर खरीदा, घर खरीदते ही मेरे घर वो सूट नहीं हुआ, मैंने 5-50 लाग का खरीदा, मुझे मझा नहीं आ रहा था उस घर में, मैंने 31-3-2-0-2-2 को मैंने कैसे नहीं कैसे करके बेच दिया, कितने का बेच आए 51 का बेच दिया, क्या इसका भी index एक लाक रुपे बात खतम यानि इधर कैपिटल एसे हमारा लॉंग ट्रम होगा तो लॉंग ट्रम के अलग कैलकुलेशन बनती और शौट ट्रम के अलग तो सर किस तरीके से निकाला जाए यह मैंने कुछ चार्ट मना दिया है जिसके अंदर जिन बातों को ध्यान दखना है कै कैसे होगा सब्सक्याने क्या निकाला जाएगा सर्सान फॉट ट्रम झाल धिया तो स्क्क्रार इक दोस या फिर निकाला जाएगा सर्समे स्वेल्यो-णॆन की की डेफिनेशन में чет सीखते जाओगे expense on transfer अब घर बेशते हैं तो property dealer को हम brokerage देते हैं तो वो भी हमारा transfer sale है सपोस करो मैंने 50 लाक रुपए का घर बेचा 1% commission देना पड़ गया 50,000 तो मैं मानूंगा मेरा घर जो विका है वो विका है 49 लाक यानि जितने मेरे pocket के अंदर पैसे आएंगे that is a sale तो यहां पर हमने इसी को थोड़ा detail में कर दिया के भाई या घर तो इतने का विका लेकिन मैंने property dealer को commission इतने का दे दिया तो उसको क्या कर दिया सर माइनस कर दिया बचा हुआ जो बचा उसे बोलेंगे net sale consideration इतना अप मेरे pocket में आया less cost of acquisition मतलब जितने का खरीदा था less cost of improvement जितने का हमने उसमें repair कर वाया इसके बाद आ जाएगा सर gross capital gain gross short term capital gain इसके बाद हम कुछ deduction देंगे जो बात कर रहे थे definition में और यह आ जाएगा हमारा capital तो यह किसकी कहानी थी लॉंग ट्रम पर आ जाएए लॉंग ट्रम पर क्या कहता है सर सेम फुल वेल्य ओफ कंसिडरेशन एक्सपेंसर कोई फरकी नहीं अब यहां देखिए यहां लिखा less क्या करें index index का मतलब वही convert index का मतलब क्या है convert करके जो cost of अच्छा इसका मतलब जो इंप्रूमेंट होगा उसको भी convert करना है बिलकुल हां उसको भी क्या करना पड़ेगा हमें convert करना पड़ेगा आ गया ग्रॉस और 54 तो 54 जीवी इफ एनी कोई भी deduction देने के बाद यह आ जाता है हमारा long term capital gain तो short term आ गया और long term आ गया कुछ बातें note में हैं और note में क्या बातें कुछ assets का indexation नहीं हो सकता सर ऐसे कौन से assets है जिनका indexation नहीं करना चाहे short term हो चाहे long term पहला depreciable assets ऐसा assets जिसके उपर depreciation लगाया जाता है उसका indexation allowed नहीं है चाहे short term plant machinery furniture यह सभी पर depreciation लगता है तो ऐसे assets पर indexation allowed नहीं है इसके बाद debenture और bond इस पर भी indexation नहीं होगा सर यह हमेशा इसका nature short term ही माना जाएगा यानि सर इसका indexation नहीं करोगे तो long term नहीं हो सकता युक्ised az dragon नहीं हो वह long term और जिसका indexation नहीं हो वो इसका मतलम मैं बोल रहा हूं यह जो मैं list कुछ note लिखें इसका indexation नहीं करना मतलब सर इसका नेचर रहेगा हमेशा short term बिल्कुल हाँ भले ही assets आपका 40 महने के लिए हो लेकिन इसका जो capital gain निकलेगा हमेशा क्या निकलेगा short term निकलेगा और क्या है सर listed equity share इसका भी indexation नहीं होगा लेकिन इसे exception कर लेते हैं सर यह long term और short term हो सकता है allowed indexation हम देखेंगे कहता in case of cost of improvement बाकी के जो हमारे यह लिखे हुए ना सारे points इसको जब हम question करेंगे पहले सवाल कर लेंगे फिर सवाल करने के बाद इसे पढ़ेंगे सब कुस समझ में आ जाएगा चलिए सर अच्छा indexation डाला था मेरे को पता ही नहीं था यह था indexation तो indexation क्या करना एक सवाल देखते हैं सीधा question करेंगे और format मैं question करता जाओंगा सारे के सारे आज question करेंगे आपकी किताब के ग्रीस आहुजा बुक के किताब के आपके सारे question करने वाले हैं काफी बच्चे कह रहे थे सर बुक का आप यूज़ी नहीं करवा रहे पहले तो आपने बोला बुक लो दीरे दीरे यूज़ होगा एकदम से नहीं होगा कैना सर एक बार clear कर दो सही से कौन सा है long term अभी clear करेंगे रमन long term कितने year का होगा आपका long term कितने year का होगा शायद आपकी आज first class एक पर पिछली class जरूर देख लें उसमें 24-36 महीने का अलग-अलग था वो आएगा land and building भी depreciable होती है सर देखो land and building depreciable है लेकिन यहां पे land and building को इस category में नहीं रखा गया है अब कुछ बच्चे करें सर वैसे तो सारे fix assets capital assets depreciable है लेकिन depreciable assets में plant and machinery और furniture मैंने कहा जो यह note है न यह मैंने नोट अभी पढ़ दिया है इसके लिए देखो मैंने prepare कर रखाया आप चिंता बिल्कुल भी मत करो मैंने पूरा list बनाया था यह देखो यहां पर पूरा समझाने वाला हूं कौन सा depreciable assets है कौन सा नहीं है सारी बाते कर लेंगे यहां पर अभी बस थोड़ा सा patience ना लेते हैं और आज की क्लास बहुत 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 इंपॉर्टेंट है क्योंकि basic basic सारे concept छोटे-छोटे सवाल के थुरू कर लेंगे बाकि आपकी किताब में भी यह सवाल है और मैंने यहां पर लिख दिया है तो किताब में जौरत है नहीं चलिए सर सवाल क्या कहता है कहता है एक्स परचेज आ प्राइज आ पीस ओफ लेंड एक चार एक 1978 1978 में खरीदा गया चार एक ठीक है इस लेंड सोल्ड बाय हिम इसको खरीदा कितने का गया और इसको बेच दिया गया एक चार दो हजार एक्किस को सर एक चार दो हजार एक्किस में सत्रा लाग का दा मार्केट वेल्य ओफ लेंड सर ये नई बाते आ गई जो मुझे आपको सिखाना है expense on transfer 2% अब सर हमें आपने सिखाया यहां लिखो full value of consideration value of consideration sir full value of consideration के बाद आप यहां से माइनस कर दो selling expense जिसको transfer expense भी बोल देते हैं तब जाके आपका यहां पर आएगा net sale consideration net sale consideration सर इसके बाद minus कर दो cost of acquisition सर पहले cost of acquisition निकालते हैं तो cost of acquisition में खरीदा कितने का था पांच लाद फॉर्मूला देखिए क्या लिखाता सर फॉर्मूला कहा गया यह रहा फॉर्मूला फॉर्मूले में क्या कहता है जिस साल आपका यह फॉर्मूला क्या कहता है जिस साल आपका यह sale हुआ वो ले लो और जिस साल आपने खरीदा वो ले लो तो चलिए सर, जिस साल सेल हुआ इंटु में करना है तो जिस साल सेल हुआ उसको अगर इंटु में करें तो सेल हुआ हमारा 2000 21 में सेल 2000 देखते जाएगा 2021 सर, 2021 की बात करें तो यह 301 है तो लीजिए सर यहां मैंने ले लिया 301 divided by जिस साल खरीदा गया था सर खरीदा कब गया था सवाल में 1978 तो सर यहां पर 1978 की लिस्ट ही नहीं है तो क्या इसका मतलब जो 2000 एक और दो से पहले प्रॉपर्टी बेचेंगे क्या उनको हक नहीं है कि इंडेक्सेशन करने का गॉर्मेंट ने बोला ऐसा हम नहीं कह रहे हैं अ यहांनि सर अगर इन केस आफ यू पर चेज एनी लेंड बिफोर 2001 और फियर मार्केट वेल्यू किस डेट का वन और टू का जो भी वेल्यू होगा उसके उपर पहले तो आपको क्या करना है जैसे माल लो आपने प्लॉट अभी मेरे वाले कोश्चन में भी देख लीजे यह जी 50,000 का खरीदा था मैं कहे दू ना ना तुम्हें इंडेक्सेशन नहीं मिलेगा बोले गा ऐसा कैसे बोला कि भी आपके पास हमारे पास तो लिस्ट ही नहीं है इंडेक्सेशन का हमारे पास तो लिस्ट है 2000 एक और 2000 दो से तो आप पहले पता करिए कि इसका कितना 5001 का ये वैल्यू रहा है जिसको बोलते हैं FMB Fair Market Value जिसको हम बोल देते हैं Fair Market Value या फिर Market Value तो हम क्या ले लेते हैं SER Market Value इसका मतलब सर बहुत सीरी सी बात है यहाँ पे यह value कामियाब नहीं है हमें यहाँ पे क्या लेना पड़ेगा पांच लाग के वजाए fair market value जो की है पांच लाग 11 अब इंटू में इंटू में सर कब बेचा है बेचा 2021 में है और 291 में बेचा है सर तो 9 21 की बात करें तो 21 22 आ गया 317 ले लिया जाए इसमें 317 317 divided by सर डिवाइड अगर आपने 2001 और 2002 का value लिया है तो क्या इस साल का हमारे पास indexation है या नहीं है है सर कितना है सर starting का हमेशा 100 ही रहेगा तो इसको divide किस से करेंगे 100 से समझ रहे हो बात sale consideration तो सवाल ने कहा ही था कि हमने कितने का करा है सर 17 लाक selling expense 2 परसेंट तो इसका 2 परसेंट निकालोगे तो 38 अजार इसको माइनस करके कर लेंगे पहले अब यहां तक देखे किसी के सवाल में कोई doubt है तो बताईए क्या आएगा 38 अच्छा 34 अच्छा 34 तो सर 17 लाक का 2 परसेंट माइनस करके 16 लाक 66 अजार अब इसको देख लेते हैं 5,1,2,0 यह 16 लाक 20,500 सर यह आगया इसको माइनस करेंगे अब आगया हमारा long term capital gain और एक वर्ड और बोलू मैं ज़्यादा से ज़्यादा long term capital वर्ड के लिए LTCG standard word है इस्तमाल किया जाता है इसको LTCG तो कितने आगये 45,000 406 यह 96 चलिए बताइए पहला सवाल हमने कर लिया थोड़ा सा testing हमने देख लिया कि क्या करना है इस सवाल में हमें एक बात समझ में आया in case of क्या आया नोट मैं यहां नोट लिख देता हूं सर क्या समझ में आया इसमें इन केस ओफ एनी एसेट्स परचेज एक चार दो हजार एक तन अर्केट वेल्यू एक चार दो हजार एक कहने का मतलब है सर इन केस ऑफ एनी एसेट्स पर्चेज बिफोर एक चार दो हजार एक जन मार्केट वेल्यू टेकन करना पड़ेगा एक चार दो हजार एक एज़ार एक एजा मैं सवाल है एक नोट हमने देख लिया पाथ न imaging बघलेंगे चार्ट मेंसे कर रह लोका मज़ा नहीं आता मिरे बासए shelters क्लिए सट कज छोता जाए सथ स्व क्या है सउ इंडेक्सेशन का पाठ बैप उसमें कह रखा है कि इस साल का indexation 100 होगा अभी आगे देखते जाईए एक और सवाल करें चलिए एक और सवाल मैंने कहा था ये सवाल जितने भी रहेंगे वो बहुत कम आपका टाइम टेकिंग करेंगे बस आपको पढ़ने में जो टाइम लग जाए यह तो बहुत बड़ा हो गया चलिए सर आ जाईए क्या कहता है सवाल कहता है एक से क्वायर दा प्रॉपटी प्रीवियस येर 1982 और 83 में पांच लाग का एंड पेड एक मिनट मैं इससे थोड़ा और आसान सवाल देख लिया जाएं जिफ्टेट ठीक है सर इसके बाद ये है साथ आठ चलिए ठीक है सीक्वेंस ही चल लेंगे ध्यान दीजे ध्यान दीजे कहता है एक्स है मिस्टर एक्स बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक आ रहा है इसने घर खरीदा एक प्रॉपटी खरीदा अधार प्रॉपटी खरीदा उनिस सो ब्यासी और तिरासी नाइंटीन एटीटीटीट्री कितने का खरीदा सर पांच लाग का एंड पेड एक लाक अठारा अजार एज रीजीस्ट्रेशन चार्ज म सर्डॉजिस्ट्रेशन चार्ज पेड कर दिया इसने एक लाक अठारा हजार अरह हजार दम प्रॉपटी एक चार 2 हजार एक का कितने का था हमारा haga सीधा वेल्यू कौन सा आएगा 142,000 एक वाला आगे कहता है कुश्चन में एक्स डाइड समस्य यहां एक्स नहीं रहा जो एक्स है वो डाइड हो गया एक्स के दैथ हो गई दैथ कब हुआ एक्स का 15-9-2018 और दा प्रॉपर्टी वस ट्रांसफर हिस सन और यह घर यह घर इसके बेटे को मिल गया किसको मिला वाई को जो इसका बेटा वाई था थ्रू इनहेरेंट्स इनहेरेंट्स का मतलब विरासत में मिल गया और इस दिन का भी मार्केट वेल्यू हम बता रहें आपको कितने रुपये सर 40 लाग इसके बेटे को जिस दिन प्रॉपर्टी मिला उस दिन प्रॉपर्टी की वेल्यू कितने थी 40 लाग, why sold this property और why ने अपने पापा की प्रोपटी को बेच दिया, कितने का बेच दिया, 65 लाग का, 31,520 किस, 31,520, 21, sir, कितने का बेच दिया, 65 लाग रुपए का बेच दिया, इसने, कहता है, compute capital gain for the assessment year, assessment year 22, जो कि हम कर रहे हैं अभी हाल प्लाल में, सवाल, full value of consideration, सर कितने का बेच दिया, less expense, सर कोई expense सवाल में, discuss नहीं किया गया, तो नहीं होगा, यह आ जाएगा, net, सेल कंसीडरेशन, सर क्या आएगा, net सेल कंसीडरेशन, 65 लाग, माइनस कर देते हैं, cost of acquisition, सवाल यह आता है, इसके पापा ने खरीदा था 5 लाग का, फिर एक तारिक का value यह था, इसका बेटे को जिस दिन मिला value 40 लाग था, अब तीनों में से पहले तो यह दोनों clear करते हैं, यह दोनों में से तो आएगा पका यह, यानि सर यह वाला part तो किसी काम का ने, इसको तो पहले दिमाग से निकालो, अब confusion है, कि बेटे ने बेचा है, तो बेटे का खरीदा हुआ क्या price माने, 40 लाग price माने, क्योंकि जिस दिन उसको मिला वो क्या था, 40 लाग या 20 लाग माने, जो कि एक चार का value था, सवाल, यहां पे यह आता है confusion वाला, तो क्या कहा rule, देखो हमारे कहने से कुछ नहीं होगा, रूल क्या कहता है, रूल कहता है, भाईया previous honor का ही cost of acquisition लेना पड़ेगा, सर, previous honor का मतलब, भाईया यह नया honor है, और previous honor इसके पिताजी है, तो cost of acquisition हमेशा previous honor का लेना पड़ेगा, अगर इसके पापा gift भी दे देते ना, तो कौन सा लेते, previous honor, sir, यानि सवाल में सबसे main point, यहाँ पे लेगे हम 20,00,000 रुपे, divided by 100 रहेगा, 100 क्यों, क्यूंकि हम 20,00,000 रुपे ले रहे हैं इस date का, और sir, इस date की indexation की अगर हम बात करें, तो इस date का indexation हमारा कितना था, 100, और हम अगर 21,00 की बात कर लें, तो क्या है, 317, तो sir, 21,00 में आ जाएगा, 317, तो एक सवाल और समझा, पिछले वाले सवाल में हमने क्या सीखा, कि अगर हमें पुरानी value given हो, तो 2001 की value ले लेंगे, इस वाले सवाल में क्या सीखा हमने, अग present matter, जो पुराने मालिक ने खरीदा था, वो value से हम सारा का सारा consider करेंगे, sir, तो आज आईए यहां पर, यहां पर देखा जाए, तो 20,00, इंटू में 317, डिवाइडिड बाइ 100, 63,00, चालिस अजार, अब आगया यह LTCG, हां, एक साथ, किसी बच्चे को कोई इसमें doubt, किसी बच्चे को कोई doubt, फादर अगर सन को देता है, तो वो भी transfer थोड़ी होता है, बिल्कुल सही बात है, वो transfer नहीं होता, क्योंकि transfer regard not, जिस दिन विकाही नहीं माना जाएगा, तो फिर म माना जाएगा, जिस दिन खरीदा है, उसकी value मानेंगे, पहले बताईए, इस सवाल में कोई doubt, एक बच्चा कह रहा है, सर, 2021 में से 2078 तक यह 43 साल होते हैं, तो long term है, हाँ जी, इतना ज्यादा थोड़ी जाना है, हमें तो वैसे ही पता चल रहा है, सर, यह long term है, बिल्कुल आपके 10 year के अंदर सारे given है, और यह PDF तो देखो, मैं upload करता ही हूँ, कि आप आप उसको note करका हो, क्योंकि मैं note करने के लिए time देता नहीं, और जो बच्चे offline भी हैं, उनको भी telegram पे daily basis पे PDF अपडेट किया जा रहा है, last class का भी आ गया होगा PDF जिससे के आप note कर पाओ, उस PDF को save करके नहीं रखना नहीं, तो वो बहुत ज्यादा dangerous होगा आपके लिए, सर वीडियो disabled, सर वीडियो disabled है, तो आप देख कैसे रहे हैं, पहले बताईए, बच्चे कह रहे हैं, सर रेजिस्ट्रेशन चार्ज की value एड नहीं होगा, अब देखें, रेजिस्ट्रेशन चार्ज की value इसलिए एड नहीं होगा, क्योंकि इस दिन जो value निकाला गया होगा न चलिए, एक और सवाल देखा जाएं, और यहाँ पर old rhythm, new rhythm का कोई role नहीं रहता, तो इसमें कोई मतलब ही नहीं है, सर, फिलाल के लिए तो, format बना लेते हैं, हम इसी तरीके से छोटे-छोटे सवाल देख लेंगे, और उसके बाद फिर बड़े सवाल पर आएंगे, बहुत छोटा सा chapter है, सर, यह, लेकिन concept पता होना ज़रूरी है, देखिए सवाल में क्या कहता है, एसेट्स एक्वाइड बाई एसेसी फ्रॉम दा प्रीवियस ओनर, सर, एक एसेट्स एक्वाइड किया गया था, एक चार दो हजार एक में, कहता है, एक्स एक्वाइड अलेंड, एक्स ने एक्वाइड लेंड किया था, नैंटी नैंटी सेवन में और नैंटी एट में, साठ हजार रुपे का, और गिफ्टिड तू मेजर सन, अब यहां गिफ्ट दे दिया गया, अपने बेटे को गिफ्ट दे दिया, कब दे दिया गया एक छे दो हजार सवाल तो आप समझी गए होंगे और जिस दिन गिफ्ट दिया गया उस दिन इसका वेल्यू था ग्यारा लाक पचास हजा दा फेर मार्केट वेल्यू आफ एक चार को बारा लाक रुपए और सर बोलता है सवाल में एक चार को हमारे जो फियर मार्केट वेल्यू है वो है बारा लाक वाई ने सोल्ड कर दिया इस गिफ्ट को 21-22 के अंदर 40 लाक का तो सर सोल्ड यानि सेल कंसिडरेशन सेल सेल कंसिडरेशन मैंने लिख दिया पहले फुल वेल्यू ओफ कंसिडरेशन ले लेते हैं फुल वेल्यू ओफ कंसिडरेशन सर कितने का बेचा 40 लाक सेलिंग एक्सपेंस है क्या अजियूम डेट्स एक्सपेंस ट्रांसफर एक लाक रुपए तो है सर एक्सपेंस कितने का है एक लाग का तो बचा हमारा कितने का थर्टी नाइन लेक का इसके बाद क्या कहता है compute the capital gain for assessment year 22 days, assume the expense on transfer एक लाग रुपए है what would be the capital gain if land was gifted by X to his son on 15-5-2007 अगर इसके बेटे को इस दिन gift दिया जाता तो क्या आता simple सी बात है सबसे पहले तो minus कर दें, coa, coa में fmb लेंगे, fmb कितना है 12,00,000 into में, आप divided में तो 100 रहेगा क्योंकि कौन सा अउनर लेगा है, इस date पे इसके बेटे को मिला तो क्या ये date consider किया जाएगा नहीं किया जाएगा प्रिभिएस ऑनर का concept के आएगा यहाँ पे, और in two में हमारा 317 th r a 38, 00.000,000 37,4,000 कि माइनस करके आगे हमारा एल्टी सी कि 90 इसार बोलता है कि अगर इसके बीटे को 15 75 बीटे को तूम कभी दे तो बीटे की वाले को जिस दिन मिला है उस दिन की वेल्यू का तो कोई निंपॉर्टेंस है यह नहीं तो बेटे को उस दिन भी देता तो क्या आपकि पर फरक पड़ता जवाब शेयलने कोई आंसर पर हमारा नहीँ परटता कि थूर कि स्क्रीन पर मैशिड सो हो रहा है कौन सा मैसिड आरहा है मेरे समझ में नहीं आरहा वीडियो चल नहीं रही है वाई बाकी बच्चे जितने भी है लाइब में बताईए वीडियो क्लियर आ रही है नहीं आ ताकि पता चल पाए कि अगर सभी को दिक्कत आ रही है तो जैन्मेन प्रॉब्लम है अगर कुछ दिख्कत दिख्कत आ रहे हैं तो हो सकता है इंटरेट वहाँ सेटिंग का ऊप्षन होता हो ठीक कर लेंगे करें वीडियो डिसेबल्ड कुछ बच्चे कार रहे हैं तो जिन बच्चे का रहा है ने डिसेबल्ड आप आप एक काम करिए दूसरा कोई भी मोबाईल हो तो एक बार वीडियो बना लिए ताकि मैं उसके आपके प्रॉब्लम को सौट आउट करवा पाहूं देखे कि क्या एक चुर प्रॉब्लम मुझे समझ नहीं आ रहा है काफी बच्चे बोल रहे हैं सर बिल्कुल क्लियर आ रही ह रहे हैं काफी बच्चे करें वीडियो चल नहीं रही बट डिसेबल्स हो रहा है यो एक बार प्रीस jus बच्चो के साथ यह प्रॉब्लम आ रहा रहा है बाकि रिकार्ड़ तो आपको मिलता है जिसके पास यह प्रॉब्लम आ रहा है यो फटा फट से एक छोटे से किसी other mobile से screenshot तो लिया नहीं जाएगा किसी other mobile से छोटे वीडियो बनाके आप मुझे भेज दीजिएगा 913636 बॉला जो नंबर भेजा हुआ है उस पे मैं एक बार refresh कर लेता हूँ चलो मैंने कर लिया सर refresh अब यहां पर बच्चे बढ़ गए रिफ्रेश करने के बाद बच्चे कहने सर बारा लाक रुपए क्यों किया क्योंकि FMB इस डेट पर जो मार्केट वेल्यू होगा उसी को तो लिया जाएगा आपने प्रॉपटी इस डेट पर खरीदा है इस डेट पर इंडेक्सेशन तो है यह नहीं तो कौन से डेट का वेल्यू लेंगे एक चार का वेल्यू लेंगे जिस दिन का इंडेक्सेशन अवेलिबल है और सवाल में यही दे रखा है चलिए देखे मैं दुबारा समझा देता हूं कुछ बच्चे कह रहे हैं सवाल में ये था कि Mr. X का X ने ये प्रॉपर्टी खरीदा था उननिस सो सतानवे अठानवे में 97-98 में कितने का 6 लाग का उसके बाद उसने अपने बेटे को एक छे दो हजार में मरा नहीं है यहाँ पर अपने बेटे को गिफ्ट दे दिया है 11,50,000 रुपए उस दिन वैल्लियू था जिस दिन बेटे को क्या दिया था इसने गिफ्ट दिय यह वैल्लियू है तो सर इस दिन खरीदा था बेटे को इस दिन गिफ्ट दिया तो बेटे ने क्या करा चलाकी करी और बेटे ने बेच दिया इसको कब बेचा बैटे ने 15,09,2021 में बेटे ने सोल्ड कर दिया कितने का बेचा सर 40,00,000 रुपए का तो सबसे पहले assets बेचा गया है तो capital gain arise होगा और long term ही होगा क्यूंकि लंबे समय का है तो सबसे पहले sir long term की बात करें तो ये रहा 40 lakh expense question में बोला था 1 lakh रुपए अब बात करते हैं indexation sir एक चार को ये वाला जो value होगा वो तो indexation की हमारे पास है नहीं तो किस rate की value पकड़नी पड़ेगी हमें 2001 और दो की 2001 और दो की हमें value दे रखिये बारा लाक वही लिया उसका indexation 100 होता है और जिस साल बेचा जा रहा है एक किस बाइस एक किस बाइस है एक किस बाइस का indexation क्या होता है 317 उसके हिसाब से नहीं देगा तो आप अजम्शन ले सकते हो के सर हमारे market value इसी को consider करके कर रहे हैं अगले सवाल किसे करने से पहले इसको बाद में देखेंगे चीक है यह थिए आला पोर्सन ना अगर आपको practical समझ में आ गया हां सर इसमें ऐसा होता है ऐसा होता क्लियर हो जाएगा हाँ यह तो करा तो था भी प्रैक्टिकल में यही बातें यहां पर लिखा हुआ है तो मैं पहले प्रैक्टिकल ही करा देता हूँ सर क्या कहता है यह question question कहता है e purchase a house 2005 में चार लाख दस अजार एंड पेड वन थाउजन गेटिंग पर प्रपर्टी registration पंदरा चे को ही spent ध्यान दीजिएगा पंदरा चे को इसने एक लाख असी अजार रुपे खर्च दिये improvement of house the house sold on 21-10-21 को कितने का 25 लाग का Commission भी दिया sir 45,000 was paid sale house compute capital gain capital gain compute करना है अब देखिए सवाल के अंदर cii दे रहा है cia क्या होता है cost of inflation indexation तो हम ना इसको cii भी बोल देते हैं cii क्या है cost inflation indexation inflation क्या होता है महंगाई महंगाई के लिए तो था कि महंगाई बढ़ी है तो rate वही मिलना चाहिए कहता है sir 5-6-6-7 और 21-22 का हमने कुछ data आपको दे दिया है तो सवाल exam में ऐसा ही data मिलेगा आपको ऐसा नहीं कि आपको बार-बार देखना पड़ेगा यह कुछ करना पड़ेगा तो data जैसे हम मिला है मिलेगा चलिए सर इसके अंदर एक नई बात आ गए इंप्रूमेंट की अच्छा इंप्रूमेंट की बात आ गई है देखिए क्या लेंगे सर फुल वेल्यू ओफ कंसिडरेशन सर कितने का विखा खर्च दिया इस पर लेस एक्सपेंस कितने रुपे कितने 45,000 एने सी नेट सेल कंसिडरेशन 24 लाक पच्पन हजार माइनस कॉस्ट ओफ एक्विजेशन सर कॉस्ट ओफ एक्विजेशन इसने खरीदा था कब सवाल में कहता है 286 2005 को खरीदा था और उसके ऊपर रजिस्टरेशन पेड किया था ये तो सर 286 2005 में खरीदा गया था चार लाक और उसके ऊपर एक्सपन्स रजिस्टरेशन का कर दिया था उसने एक लाक दस आजार तो सर अब जो देखा जाए तो पांच लाख बीस अजार मेरे पॉकेट से खर्चे गए थे अब यहाँ पे लिया जाएगा पांच लाख बीस अजार अब इंटू और डिवाइड सर जिस साल खरीदा गया था डिवाइड और जिस साल बेचेंगे वो तो 317 है जिस साल खरीदा गया था डिवाइड तो खरीदा गया था हमारा पांच और छे तो सर पांच और छे में 117 समझ में आई बात आपको पहले देखें अब इसके अंदर एक पॉइंट और आ गया कॉस्ट ओफ इंप्रूब्मेंटकॉस्ट आफ इंप्रूब्मेंट्ट हो गया सर कहता है इसने 180 और खर्च कर दिये कब सर 15 दो हजार 156 में इसने कितने खर्च दिये तो सर यह भी मेरे कॉस्ट का पार्ट आ है एकसी और इसका भी इंडेक्सेशन करना होगा जिस साल बेचा गया वह 317 और जिस साल खर्चे गए उसका डेट लेना है तो खर्चा गया हमारा और इसका हमारा क्या है एक सो तो सर 122 आ गया तो सवाल करतें अब बड़ी सीधी साधी बात है पांच लाख बीस अजार इन डिवाइड़ वाइए एक एक साथ कितना आगे 14 लाख आठ हजार यही है ठीक है अगले का चार लाख यही है एक और जिरो चार लाख सर सट हजार सर इसको माइनस करिए क्या रहे 578-408 चलिए सर बताइए कोई डाउट बच्चे कह रहे है सर 7.5 का अंसर सब आंसर दिखाएंगे चिंता मत करिए सारा अंसर दिखाएंगे और आपके पास अगर बुक है तो बुक में तो अवेलेबल होगा यह आंसर दे रखा है बुक में देखो आपके पास होगा तो देखो हमने कितने सवाल कर लिए चार पहले सवाल में देखा बड़ा बेसिक सा चीज था और के अगर पुरानी वेल्यू होगी तो कैसे कैलकुलेट करेंगे एक सवाल देखा अगर कोई person जिसने original खरीदा था और वो property उसके किसी बच्चे के नाम पे चला गया तो कैसे करेंगे गिफ्ट हुआ तो कैसे करेंगे अगर इसमें improvement हो गया तो कैसे करेंगे वो चीज़े हमने देखा आगे बढ़ें हम चलिए सर एक और सवाल बस अभी तो और भी सवाल है बस लास्ट बड़ी जल्दी खतम होगे इस सारे सवाल तो चलिए सर इसमें क्या सिखाया गया एक बार देख लेते हैं residential house है और amount spent चलिए हाँ अभी जिसको सवाल नहीं दिख रहा भी दिखा देते हैं चिंटा मत करिए हाँ बता तो दिए अभी दिखा रहे हैं दिखा रहे हैं बहुत देखो ये लेजिए ठीक है चलिए पढ़ते हैं कहता है आर एक्वाइर आर रेजिडेंशल हाउस एक घर खरीदा और घर खरीदा एक नौ उन्निस सो सर कितने का आठ लाग का इस पिंट सिक्सी थाउजन और इसी घर के उपर इसने एक्स्पेंस कर दिया सर एक्स्पेंस क्या किया होगा मैं थोड़ा सा आपको समझाना चाहता हूं देखते हैं कौन बच्चा सही से जवाब देगा पहले मैंने एक घर खरीदा ही स्पेंड सिक्सी थाउजन इंप्रूमेंट ऑफ हाउस प्रॉपर्टी मैंने समझ लो मैंने और पैसे खर्च कर दिये और एक प्रॉपर्टी और इसके उपर बना लिया कब खर्चे ये और इस इम्परॉउमेंट में मेरा पैसा चला गया यानि दो मंचिल का मकान दो फ्लो का मकान हो चुका है हमारा पहले खरीदा था वन फ्लोर था एक और इसके उपर मैंने बना लिया साथ हजार खर्च करके फ्लोर लिखा नहीं है बस मैं समझाने के लिए आप से एक सवाल पूछूँगा मैं अब फर्दर अमाउंट दो लाक वाज इस पेंट बाई अच्छा यह खर्चा पर खर्चा किया जा रहा है तो और भी इस पर खर्च किया इसने टाइल वगएरा लगवा दिया यहां और सर यह कब किया इसने किसमे 15 11 2005 में कितने रुपय कि ओलाग रुपय कि मुष्पंट 25 कि ओज सपेंट फिम ऑन 15 ग्यार 25 ओन इंप्रूव्मेंट ऑफ आउस ज़ाम करो कि अर ने ग्फ्ट दीया अपने सं को B B को कब दे दिया इसने सन को कब 12-10-2000 14 में गिफ्ट कर दिया और जिस दिन गिफ्ट किया गया कहता है कि B को किया गया उसका बेटे का नाम क्या है अब B को गिफ्ट करा और B ने बोला चलो मैं और इसको बहतर तरीके से बनाऊ और B ने कुछ expenditure कर दिया एक इतने का और दूसरा expenditure यह कर दिया यानि बी ने जैसे ही घर इसके हाथ में आया इसने फटाफट expenditure करना चालू किया पंद्रा साथ कि 2015 को एक खर्चा इसने कि दो चालेश और फिर खर्च दिया पंद्रा च्हें कि दो अजार इक्किस में भी पैसे लगा इसने यानि इसके जो भी बच्चा था इसका संथा उसने इस घर में और भी खर्च किये समझ रहे हो कोशन थोड़ा थोड़ा कोशन क्या हो रहा आगे इंप्रूब होता जा रहा है पहले सिंपल सा था था थोड़ा सा इक स्टेप इंप्रूब्मेंट अब इंप्रूब्मेंट में दोनों आ गए यानि जितना सीखा सब कुछ आ रहा है यहां पर कहता है बी सोल्ड अबब हाउस और बी ने दो जार इकिस में बेच दिया कितने जाओ यहां पर का साथ लाग का सबसे बहले तो यहां पर फुल वैली ओफ कंसेडरेशन सर कितने का बेचा साथ लाक रुपए का एक्स्पैंस दो परसेंट तो लेस हो जायेगा कितने थो परसेंट एक भी इस तीस कौन बोल रहा था वाई तो यहां बचेगा 58 80 compute the capital gain और आपको fair market value दे दिया 12 लाग रुपए ठीक है सर फियर मार्केट वेल्यू कब का है मैं इसको अलग से कर देता हूं ताकि आपको highlighted रहे एक चार फियर मार्केट वेल्यू पता ही क्या होता है आप मकान के सामने खड़े हो गए मकान को देखा और आप बहुत मंजेवे खिलाडी हो और फिर आपने बोला भईया इसकी कीमत इतनी होगी ये तो भईया बीस लाग से उपर का प्रॉपटी है यह नहीं अब जब आप देख रहे हो मकान को तो आपने सब कुछ देखा होगा पूरा दो मंजल का है तीन मंजल का है चार मंजल का है या क्या चीज़े है टाइले लग रहा है लोकेशन सब कुछ देखोगे ना आप क्यूंकि आप अगर प्रॉपटी डीलर हो तो इच और फिर खरीद होगे तो सर आप मुझे बताइए सबसे पहले मैं बात करता हूँ यहाँ पे क्या सर कौस्ट ऑफ अपवगोजेशन की बात करूँ तो कौस्ट ऑफ अपवगोजेशन तो हम लेंगे फियर फम बी जो की चलेगा बारा लाग से अब इसके बाद अगले पोइंट पे आ जाते हैं कॉस्ट ऑफ सर कॉस्ट ऑफ इंप्रूमेंट एक नहीं है एक कॉस्ट ऑफ इंप्रूमेंट यह है एक कॉस्ट ऑफ इंप्रूमेंट यह है एक कॉस्ट ऑफ इंप्रूमेंट यह है मेरा सवाल है, क्या साट हजार रुपे कॉस्ट आफ इम्प्रॉमिंट लिए जाए गा या नहीं लिया जाएगा। क्यों नहीं लिया जाएगा? 2000 पहले क्यों नहीं लिया जाएगा? कोई लॉजिक बताईए सार? बच्चे करें कुश्चन नहीं दिखना पूरा दिखा दो अब तो दिखा दिया जवाब है सर नहीं लिया जाएगा जवाब है नहीं लिया जाएगा आप देखो मैं 2001 में हूँ 2001 में मैं बोल रहा हूँ इस प्रॉपर्टी का इतना है तो सिर्फ पहली मंजिल का बताऊंगा या पहली और दूसरे फ्लोर दोनों का ही बताऊंगा अगर मैं 2001 में खड़े होगे इस प्रापटी का एक वेल्यूएशन लगाऊं तो सिर्फ फॉर्स फ्लोर का बताऊंगा यह दोनों का पूरे मकान का अब पूरा मकान का अगर मैं वेल्यू बता रहा हूं यहां पे के 12 लाक है तो यह इंप्रूमेंट वाले को देख के सब जुड़ चुका है ना इसमें समझ रहे बात को तो इसलिए अगर आपका 2001 से पहले any kind of improvement done by any SSC then it will be ignored उसे क्या कर देंगे क्यों क्यूंकि 2001 में वो already include हो गया हो क्यूंकि valuation पूरी हुई होगी तो सर यहां पे साथ हजार रुपे तो नहीं लेंगा बचे तीन अब तीन में एक पिताजी का कितना दो लाक और दो बेटे का अब बेटे वाला लिया जाएगा नहीं लिया जाएगा सर पिछली बार बेटे वाले का fair market value छोड़ दिया था पिछली बार क्या करा था छोड़ दिया था अब बेटे वाला लिया जाएगा नि लिया जाएगा लिया जाएगा बाई बेटे ने जो भी इंप्रूमेंट किया actual पैसा खर्चा हुआ है तो लिया जाएगा यानि सर अगर बेटे को घर गिफ्ट में मिला तो जिस दिन घर गिफ्ट में मिला उस दिन market value का है doesn't matter लेकिन अगर उसके बेटे ने या जिसको भी मिला है उसने कोई भी improvement done कर दिया तो वो consider किया जाएगा तो सर यहाँ पे लिया जाएगा दो चालिस भी और यहाँ पे लिया जाएगा एकसी भी अब सर फटा फट से इंडेक्सेशन लगाईए इंटू में तो 317 करेंगे डिवाइड करेंगे हम 100 फिर से इंटू में 317 करेंगे सर डिवाइड करेंगे अब दूसरा जो इंडेक्सेशन हुआ था पांच में हुआ था तो पांच का वेल्यू निकाल ले पांच क्या होगा यह 5 और 6 में जाएगा यह तो सर पांच और 6 का अगर हम देखें कितना है आप बुक में देखें बताइए कितना है एक सो सत्रा इंटू में तीन सो सत्रा अब जो तीसरा उसके बेटे ने किया है सर वो 2015 में किया है यह 15 और 16 बनेगा तो कितना हो गया 254 इसके बाद आ जाते हैं सर आपका 2021 के अंदर 21 और 22 के कैटेगरी में जाएगा तो कितना आएगा इन्टू 317 तो करीदे और डिवाइड़ बाए तीन सो सत्रा आएगा समझ में आई बात चलिए सर टोटल करके आंसर निकाल ले 38,000,000,000 आगे एक और 0 एक मिनट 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 चलो आगे हां अरे मनमन में नहीं बोलना तर फाइव पॉर्टी वन आगे तू नाइनटी नाइन पाइव टू सेवन और एक असे सर अब ये पूरा सवाल हो गया जिसमें आएगा काल्टी माइनस थ्री एट जिरो माइनस फाइव फॉर वन डबल एट जिरो माइनस तू डबल नाइन फाइव तू सेवन माइनस वन एट टी सर या गया टेन फाइव फॉर फाइव नाइन सर लॉंग ट्रम कैपिटल गेन पर एक बात याद रखिएगा हमेशा बीस परसंट का कैपिटल गेन टेक्स ब्रैकेट लगता है स्पेशल रेट लगते तो इसके स्पेशल रेट जितने भी कराएंगे तो सारा कवर कर लेंगे पहले देखिए सवाल समझ में आया या नहीं आया सर बारा लाग क्यों लिया कॉस्ट आफ एकुजेशन में खुशी आपको हर बार एक ही प्रॉब्लम कुश्चन में डाउट आ रहा है मार्केट वेल्यू बारा लाग क्यों लिया क्योंकि आपके इसाफ से क्या लेना ये बता दो आपके इसाफ से क्या लेगा तब ही मैं समझा पाऊँगा ना और अच्छे से आप बताईए जितने भी बच्चे में बैठे वे बताईए क्या सही है सारा समझ में आ रहा है दस नंबर का ऐसा सवाल आएगा आपके एक्जाम बें लेकिन आपको कॉंसेट्ट पता होना चाहिए बस अरे बड़ी जल्दी नो बजने वाले हैं उसी क्या आना चाहिए चलिए चलिए कोई बात नहीं आप एक बार देख लीजिएगा क्लियर यह इसलिए लेते हैं कि अगर आपने 2000 मैं फिर से बता देता हूं फिर से बता देता हूं दो हजार एक से ध्यान दीजिए दो हजार एक से पहले हमारे पास इंडेक्सेशन नहीं होता है इधर नहीं दीख रहा है तो इधर बता देता है कि जो हमने अभी सवाल किया है इसके अंदर यह जो वैल्यू गीवन है यह यह दो हजार एक से पहले वैल्यू को और यह नहीं हो सकता है कि 2001 में वेल्यू कम हो कि दुप करें दून के नहीं कहता कि आप फियर मार्किट विल्यू लो गवार्मिन ने लो में में इसा अक्सर कंसीडर किया जाता है लेकिन पूर्दा टेक्स परफस प्लैनिंग के लिए मान लेते हैं कि 2001 में होता तीन लाग रुपए और अपटे का रेट डाउन भी हो सकता है कई बार के इतने का होता तीन लगा जैसे यूग्रेन में जाओ हाँ महंगी खरीदी थी और 2000 खरीदा मान लेते हैं यूकरेन में अगर आपने कितने के खरीदा होगा आज आपको वहाँ पर सस्ता मिलेगा है ना क्योंकि वहाँ पर ऐसा सिचुएशन बन गया वार वाला सब बेच रहे हैं सोचे खरीदने वाला तो कोई है यह नहीं तो क्या पता 2001 के अंदर आपकी वेल्यू कम हो और खरीदा जादा हो यह आपका आठ लाक रुपए का और यहां पर मैं बोलू चार लाक है तब आप कौन सा कंसीडर करोगे फोर दा परपस आफ टेक्स प्लैनिंग तो मैं बोलूंगा सर हम 2001 की मार्किट वेल्यू को इग्नोर करेंग एक्जामने ने चलाकी के लिए डाल दिया आपका वेल्यू चेंज कर दिया तो उसने जहां एक चार का वेल्यू लिया वह आंसर गलत हो जाएगा प्रस्तनर टेक्स प्लैनिंग के कॉडिक चलिए सर अब हम कुछ नोट पढ़ने लाइक हो गए हैं चलिए सर क्या कहता है यहां नोट पर छोड़ा था हमने कहता है in case of cost of improvement before 142001 cost of improvement will be ignored समझ में आई बात अगर कोई भी cost of improvement 142001 से पहले किया गया तो क्या करेंगे ignored करेंगे after 142001 actual cost incurred अरे 21 गलत आ गया सर इससे भी ठीक कराएंगे यह 2001 आना चाहिए after 142001 जो actual cost incurred हुआ है वो लिया जाएगा इंप्रुमेंट वाली बात जो मैंने भी practical में कर लिया तो आपके लिए नई बात नहीं लग रही होगी है वह एक चाहर दोजार एक से पहले अगर होगा तो ignore कर देंगे बाद में होगा तो वही ले लेंगे आगे कहता है concept of previous honor previous honor में in case of any capital asset transfer by way of gift inheritance the cost of acquisition will be taken as a previous honor सर यह section हमें ऐसा करने को बोलता है उननचास एक in case of previous honor purchase assets before 142001 then cost of acquisition taken fair market value 142001 तो यह सारी line पढ़ोगे तो आप सवाल करने के बाद आपको लगेगा यह तो हमें पता ही है क्या बोलता है यह line कि अगर previous honor का concept हुआ तो property का cost आप वही लोगे जो की किसका होगा property के real honor previous honor का लेकिन अगर उसने घर खरीदा होगा 142001 से पहले तो fair market value ले लिया जाएगा आगे कहता है यह अभी बाद में देखेंगे सर लिस्टेड equity share के अंदर पी चितामरा हमने बहुत बड़ा इसमें गड़बड कर दिया था एक नए section लेके आ गया थे 112 इस पूरे section को हम अलग से पढ़ेंगे इसके उपर सवाल आने के पूरे पूरे chances बनते हैं इस बाद तो अगर equity share है तो वहाँ पे हम ले लेते हैं 31 2018 का तो मैं अभी इसको नहीं पढ़ रहा इग्नोर करके चल रहा हूं फिलाल के लिए तो यह note हमें समझ में आ गया एक note और पढ़ लेते हैं सर आपकी किताब का इस सीधा मैंने देखो जो चीज़े किताब में बहतर गी बने उसक है कैता है transfer of long term capital being bond debenture नहीं अलाओ पहले ही मैंने बता दिया capital indexation bond issue by government बार बार bond bond एक ही बार मैंने बुल लिख दिया वहां bond बात खतम यहां पर बोल दिया debenture फिर बोल दिया यहां पर transfer of long term capital being equity share capital होगा इसका भी इंडेक्सेशन अलाओड नहीं है आपका equity oriented fund इंडेक्सेशन अलाओड नहीं है business trust को भी इंडेक्सेशन अलाओड नहीं है transfer undertaking division slum sale सर यह नया section आया इस पर भी इंडेक्सेशन अलाओड नहीं है आगे हम देखेंगे अभी बहुत सारे section है सर इसके इंदर बहुत सारे section है हमने 45 से start किया है हम करीब इसमें 50 से उपर तक जाएंगे हम इसमें आगे कहता है transfer of global depository receipt GDR सर GDR भी क्या होता है एक तरीके का bond ही है transfer of global depository receipt ठीक है सर GDR है आगे कहता है any security foreign currency उसके लिए भी नहीं है यानि total मिला के आप इसे 10 point को पढ़ोगे ना तो मैंने 10 point को दो शब्द में खतम किया any kind of bond or debenture indexation not allowed or depreciable assets यह नीचे last में कहता note in case of depreciation asset part of the assets then no acquisition indexation allowed इसमें indexation नहीं होगा हाला कि किताब में बहुत सारी बाते लिखी है लेकिन बात कितनी है दो debenture share और bond पे indexation नहीं मिलेगा और depreciable assets पे में क्या है plant machinery furniture that's it income tax ने law में इसी के बारे में बोला है इसके अलावा किसी के बारे में वैसे तो depreciation सब पर ही लगता है लेकिन depreciable assets का मतलब है plant machinery और furniture ठीक है ना जिसके उपर WDP के हिसाब से हम निकालते हैं वो चलिए सर आगे और क्या देखें हम यहां तक तो सबको clear एक और सवाल कर लेते हैं क्या नए सवाल में पढ़ते हैं पहले अगर समझ में आ गया ना बड़े असानी से तो आपको करने के दे देंगे कहते हैं आर एक्वाइर अलेंड दो हजार में सोलह लाक बीस हजार construct the ground floor चार पांच में और कॉस्ट ऑफ कंस्रेक्शन आपका सोलह लाक रुपए ज्यादा बहुत ज्यादा पैसा लगा दिया भाई कि फर्दर इस्पेंड चौदा लाक रुपए दा कंस्रेक्शन ऑफ फ्रस्ट फ्लोर कंप्लीटेड दा प्रीविएस येर पंद्रह सोलह दो एंटाइर हाउस पॉपटी सोल्ड 21 में एक करोड़ पच्छिस लाक का दा एक्सपेंस वाज दाट 20 लेक टू लेक एफम भी दे रखा है आपको सर कंप्यूट कैपिटल मेरे साबसे सवाल में कोई जान है नहीं आप मुझे करके दिखा देजिए फटा फट से इसको प्सक्राइब एक ही जा पाक किंसर से सब्सक्राप कि अhehe झाल झाल करके दिखा दें फटा फट आप किताब में देख लेंगे किताब में है वेलिबल और जिनके पास टेनियर है टेनियर में भी अवेलिबल डाल रखा हैं एक बच्चे का जवाब आ गया दस लाक पचास अजार येस का सबसे पहले जवाब दस लाक पचास अजार झाल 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 अभी चेक करते हैं, just allow me a moment. झाल झाल अभी देखते हैं जिस बच्चे का भी हंड्रेज आया है सर यस ने कहा कुछ और इंडेक्सेशन बता दो अच्छा बच्चे करें इंडेक्सेशन बता दे इंडेक्सेशन बता दो अच्छे बता रहे हैं तीन अच्छावन दोसो साथ दर लुस्त बहुत सारे बच्चों का है थ्री फिफ्टी एट हां साथ एक सट इंडेक्सेशन टैनियर या फिर गूगल कर लो एक बार आप क्योंकि फिर कुशन हट जाएगा सामने से सरोंकिस का जवाब आ गया सूरज जवाब आ जवाब आ धितिक का आ गया दिया का आ प्राची का आ लिया का आगया यस आपने क्या आंसर दिया था मुझे समझ नहीं आया गmostre नहीं गंस विशाल का कहना है सतार एक बार अदेक्सषेशन बता दो सबर आप देखलो ऑ वह डेटा यूज के इंडेक्सेशन में कौन कौन सा है नहीं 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 यह मुझे इंडेक्सेशन लिखना जैसे कि 45 में कितने का अरे नहीं वह इंडेक्सेशन का वेल्यू कि 317 405 जो यह होता है हां एक सो तेरह है और अगला कुन सा यूज हुआ है फंदरा सोला दो सो चौवाद और यह का दस पचास यह आपका गलत है नसरीन का सही है उदित का भी बिल्कुल ठीक है पारस आपका भाई आंसर क्या आया बुक में चेक करिए पारस आपका आंसर गलत है दो सोला एक किस एक बार दुबारा कैलकुलेट करिए फुषी का भी आंसर आ गया है ठीक है एक सेट चलेगा एक बार मैं रफली बता देता हूँ सर फुल वेल्यू आफ कंसिडरेशन बताते जाईए जिन्होंने सवाल सौल्व किया है फुल वेल्यू आफ कंसिडरेशन बताईए कितने रुपे एक करोर पच्चिस लाग माइनस एक्सपेंस आ गया माइनस कॉस्ट आफ एक्यूजेशन कितने आए कॉस्ट आफ इंप्रॉव्मेंट वन वन 48 अगला भी है कोई कितना आया दोसो सर इसको माइनस प्लस कर लीजिए आपका अंसर आ जाएगा जो बच्चों ने लिखा है अगली क्लास के अंदर हम क्या करने वाले हैं सर अगली क्लास में अब जो कई बार ऐसा हो सकता है देखो तो अगली क्लास के अंदर हम या तो कॉस्ट ऑफ एक्कुजेशन जो सेक्शन 55 कहता है वो सीखेंगे और सेक्शन 54 की सीरीज में से जितना कर पाएं वो हम अगली क्लास के अंदर पढ़ने वाले हैं येस खुशी आपका ठीक अंसर है येस अब आपका ठीक है क्लियर चलिए अब जिसका कोई डाउट है तो आप पूछ लीजिए चैट में अभी दो मिनिट वोईस हैंड रेस का आंसर देते है कर दो आपका ठीक है कर दो हुआ है कर दो झाल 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 जी हां जी बिलकुल वाइस नहीं आ रही थी सर वो इंडेक्शेशन है 317 यस चलिए हैंड रिस किस किस का है खुशी का यस खुशी बताइए बताईए खुशी हां जी बताईए रही रखाया यसे जो आपने पैन से लास्ट क्लास ने फ्लोचेट बनाया था ना लॉंग टर्टर्म का वह और जो टेर्र में है वो न उल्टा है वहां पे आपने लिखवाय था कि शौट टर्म वो थे जो लॉंग टर्म नहीं उल्टा दी है नहीं सहीं नहीं ओको कहता है लांग टरम कैपीटेस्ट बीच इस नोट रॉट ररम यहीं दे रखा है न उसमें लाइक जो आपने खुट पैंसल से बनाया थै उसमने आपने लॉंग टर्म में लिख दिया था बारह महीने चौवईस महीने 36 मंश अच्छ अच्छ में कम-कम की बात कर ले था मैं ठीक है न कोई फरक नहीं बढ़ता हूँ ठीक है ओके और शर यह जो नोट वाला लाइन थी जिसमें लिखा था capital assets that do not require indexation इसमें जो 3rd point लिस्टेट इक्विटी शेर इसमें कुछ exception क्योंकि अभी amendment आया था है पहले तो capital equity share listed था उस पर capital gain लगता ही नहीं था 2018 से लगना चालू हुआ तो 2018 से पहले वाले को indexation नहीं एक market value दिया गया तो मैंने उसको बताए नहीं जब हम करेंगे नहीं तो उसके कि हाई जी बताए ये अरिया वोई आपको आई दॉ माइक ओपो गया येस बताईए है लो इसे बताईए आया रही है मुझे बॉइस है जी सर्व वह ना आपको वाटसेप पर सेलरी के दाउट को भेज़े तो आपने रिप्लाई नहीं करा एक मिनट रुके कब भेजा था आपने यह मैंने मैसेज कर रहा था कि मुझे सैलरी में डाउट है तो फिसर रिप्लाई नहीं आया उस पर आपका नंबर नंबर बताईए आपका एक मिन मुझे सेव होगा मेरे पास सर एक टेट फाइव न एक मैंस सर्च कर लेता है लास्ट में पूरेट बन है लास्ट विजिट क्या है लास्ट विजिट है सर फोर नंबर है एक टेट फाइवन फाइवेट टू एट नाइन सेवेट आप एक बार मुझे दुबारा टेक करके भीजिए भी मुझे मिलने राज मैं एक बार दुबारा टेक करके भीजिए आपने किस नंबर पर दिया है हाँ आ गया है अचा आप ने सरिफ लिखा आई है डाउट इन चैप्टर सेलरी डाउट तो भेज दीजिए ओके सर मैं अभी भेज देती हूं डाउट था क्या वैसे पूछ लिजिए मैं बताई देता हूं अब तो एक मिनट सर इसमें वो जो टैनियर में क्वेशन नंबर फॉर है उसमें लिखा हुआ है और रिटायर्मेंट तो कम्यूटेट पैंशन है ना मुझे वो अब उसका अमाउंट समझ नहीं आया मुझे और एक मुझे डैप्रीशियेशन में डाउट है डैप्रीशियेशन मैंने अभी कराया ही नहीं है आपका वी को मॉनर्स है ना है जी सर अभी मैंने जो कुश्चन कह रहे हो पैंशन वाला पूर्शन तो बता दूँगा डैप्र और यह पैंशन वाला यह मुझे इसके अपने इमेज क्लिक करके टैनियर में से मुझे भेज दीजिएगा मैं वह इसे समस के तुरू बता दूँगा कि क्या दिक्कत है और अंडर लाइन भी कर दीजिएगा क्या है उसमें ओके सर थैंक्यू सर ओके वेल्पम बच्चे कह र फॉर्मूला पूछते हैं तो मैं लिख देता हूं आपके कहने पर फॉर्मूला देखिए C o i is equal to jotka जिसन सेल्ग एक में इंटू में येयर का सीइइं डिवाड़ेड από छान्र ऺक्ष्ट आताओ जिस साल किया था इंब्सलक का नीचा आ जाये बस यह फॉर्मूला नहीं है इतने सारे हम स्वेस्टेज्चं स्रेक्रेक्टिस करने वाले न उटमेटिकली तो चलिए सर अगली क्लास में मिलते हैं कल सवेरे क्लास है साड़े ग्यारा बजे और कुछ रिकॉर्डिड वीडियो आनी रहे थी कुछ टाइम से थोड़ा सा डिले चल रहा था थोड़ा ड्राइवर में मेरा वन ड्राइव जहां से मैं ट्रांसफर करता हूं वीडियो वहां ऐसा को बोलते हैं सी आई कास्ट ऑफ इंफलेशन इंडेक्सेशन को अठीक है चलिए मिलते हैं नेक्स्ट लास में गुडणाइट टेक कर लिजिएगा जितना आज कराया क्योंकि मैं इसको अगले क्लास के अंदर मेरी कोसिस रहीगी तोड़ा है उसे करा दिया जाए ठीक ह कि हमारा कुछ भी एक भी पॉइंट चूटने वाला है कुछ भी नहीं चूटने दिया जाएगा चलिए सर यहाँ पर देखी आप सबसे पहले मैंने बोला कि Mr. X है उसने एक एसिट परचेस किया रुपीज 10,000 यह वन लेक का खरीदा था 1, 4, 2, 0, 15 में और इस एसिट को इसने सोल्ड कर दिया सोल्ड कब किया सर इसने सोल्ड किया 31, 3, 2, 0, 22 में 2, 0, 22 में कितने का बेच दिया सर 20,000,000 रुपे का बेच दिया ठीक है बड़ा सिंपल सा है और बेचने के पीछे लॉजिक क्या था जो मिस्टर एक्स था वो इस घर में रहके परिशान हो गया था आस प्रोडोस के माहूल से परिशान हो गया था उसने ये घर बेच दिया है और इसने क्या करा सर अभी फिलहाल के लिए ये कहा रह रहा है मैं बता देता हूँ ये अभी फिलहाल के लिए मान लेते हैं जो रह रहा है वो डेली में रह रहा है डेली के अंदर ये रहता है सपोस करो ये रानी बाग में रहता है रानी बाग में और सर डेली से ये बेच के सोच रहा है और property मैं एक assumption ले रहा हूँ देखो वहाँ 20 लाग की property तो है नहीं लेकिन मैं बोल रहा हूँ कि उसने 11 लाग का property वहाँ पे खरीद लिया है रहने के लिए तो sir ये कहानी है इसके पीछे की लेकिन मुझे कहानी का अंसर नहीं जानना मैं adjust के sir capital gain कितना होगा पटाफट से capital gain बस मैं जानना चाहता हूँ capital gain क्योंकि कुछ start करने से पहले हम कुछ बातों पे ध्यान रखेंगे बताइए फटाफट capital gain क्या होगा sir no capital gain बच्चे कह रहे है sir capital gain ही नहीं होगा अच्छा मतलब कम आ गया कि जादा मैंने कुछ चलिए मैं थोड़ा महंगा बेच दू क्या तब हो जाएगा न साइद मैंने लगता है अपना घर सस्ता बेच दिया है इसलिए नहीं आ रहा है मैं थोड़ा महंगा बेचता हूँ 50 लाग का चलिए अब तो हो जाएगा 50 लाग का साइद मेरा example थोड़ा गलत हो गया कोई बात नहीं में 50 लाख रुपए का अपना घर बेच रहा हूँ अब बताईए अभी भी बच्चे कह रहें नो अभी भी नहीं आएगा ऐसा क्या हो गया मुझे अब साइद मेरे हिसाब से कुछ बच्चों ने अगर थोड़ा बहुत मैं पता है क्या इस कहानी की मैं बाती नहीं कर रहा सर ये कहानी है ही नहीं ये कहानी तो मैंने इसकी मजबूरी बताया इसको आपको consider नहीं करना है निकालते टाइम पे आपके सामने सिर्फ ये ही सवाल है इसके कहानी की मजबूरी मैंने बताईए अभी मजबूरी को आप incorporate मत करिए सिर्फ मुझे इसके हिसाब से बताईए बच्चे कह रहे हैं साथ मन साथ मेने हुए यहां से पंदरा में खरीदा है सर साथ मेने कैसे से हुए अभी शेक ने निकाल दिया 47,39,60 हो गया है कुछ बच्चे 18,00,000 बता रहे हैं कितने आ रहे हैं बताईए आपके सामने इसलिए मैंने इंडेक्सेशन भी रखा है बताईए आपके सामने इंडेक्सेशन भी रखा है सर चप्टर स्टार्ट होने से पहले थोड़ा सो तो पता चले जल्दी बताईए मैं आपका इंतिजार कर रहारा है अलाग अलग बच्चों का आंसर आ रहा है मैं भी करके देखना चाहूँगा फिर भी आपको झाल झाल जल्दी जल्दी बता दे चली अब मैं बता देता हूं मैं भी कलकुलेट कर लेता हूं सबसे पहले सर सेल्स और सेल्स की हम बात करें तो मैंने बेचा है पचास लाग का माइनस खुछ तो है नहीं तो सर यही आजाएगा नेट सेल euro कंसिड्रेशन पचास लाक माइनस कर देंगे कॉस्ट ओफ एक्योजेशन तो सर एक लाक और सर खरीदा है मैंने 2015.16 लगेगा तो 2015.16 देखें यहाँ पर है 254 254 और मल्टिप्लाई किस से करेंगे सर मल्टिप्लाई हमें करना है किस से मल्टिप्लाई कर देते हैं पर हमारा करेंट येर 317 पताईए इस सवाल को सॉल्व करके क्या आया एक लाक चौबिस अजार आठ सो तीन आया अब देन इसको माइनस कर देंगे तो माइनस करने के बाद क्या आया 48,75,190 अब देखें यहाँ पर हर बच्चों का अलग आ सकता है किसी का 183 आ सकता है 150 आ सकता है 205 आ सकता है तो एप्रॉक्स है ये ठीक है ना क्योंकि पॉइंट की वज़े से होगा एप्रॉक्स है ये पॉइंट की वज़े से रहेगा ये short term capital gain है या ना सर ये short term क्यों होगा देखिए आपको long term के लिए कितने महिने count करना है 24 महिने क्या 15 से लेके 22 तक 24 महिने हो रहे हैं बहुत ज़्यादा हो रहे है 24 महिने से तो आपका क्या होगा ये long term कौन सा capital gain होगा long term समझ में आई बात आपको कहानी अब स्टार्ट करते हैं यहां तक किसी को doubt है तो हम आगे बढ़ जाए अगर doubt नहीं है तो हम आगे बढ़ जाए क्योंकि यहीं से main point मुझे start करना है आज का जो बहुत major part रहेगा theoretical बोल लो practical बोल लो whatever name call कर लो आप होगा कर अपने कर दो जो हुआ है कि हुआ है क्योंकि अच्छा करें यह इसादा बिल्सक्त करता है कि बहुत कर रह दो कर दो टोइस सब्सक्तार में हुआ है सर थियोरी कितने अरे अभी ये सारी बाते करने का वक्त नहीं रहा कि थियोरी कितने का है सारी चीजे हर क्लास में बताई जाएगी थियोरी वाले सेक्षन में भी मैं तीन चार्च चैप्टर हो जाए तो मैं आपके लिए पूरा बताऊंगा कि इसमें से इतने मांक्स का यह आएगा अभी सिर्फ आज बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है पूरे चैप्टर की जान क परवाने वाला हूं मैं आज जो कि मान के चलो एक तरीके से अगर जिसको यह वाला टॉपिक नहीं आता ना जैसे एच्पी है मैं PCP छुडवा दूँ आपको आता क्या आपको फिर कुछ नहीं आ रहा PCP में सेम आज वाला ऐसा ही अगर आज वाला पॉइंट आपने छोड़ दिया तो क्या आता है कुछ नहीं आता Capital Gain में सारा चीज तो आज इस पर बस फोकस करना है हमें सर Capital Gain के बस खतम कर देंगा चिंता मत कर आप चिंता ज्यादा कर रहे हो काम नहीं कर रहे है येस बीकॉम प्रोग्राम में PGPP भी आएगा अब देखो कमेंट पर मैं ध्यान नहीं दे रहा बच्चे अमतलब इधर उदर का सवाल ज्यादा पूछ रहे हैं मेरे सवाल का जवाब ही नहीं दे रहे क्ये भाई आपको यह आया यह नहीं आया समझ में यहां तक आगया तो आगे बढ़ें चली आगे बढ़जातें अब आपको ध्यान से सुनना है मेरी बातों को अब देखो यह जो हमारे सामने जो परसन है मेरे पास नहीं है कि इसकी नहीं मेरी की है यह तो अगर हम बात करें न तो यह जो व्यक्ति है किस व्यक्ति की मैं बात कर रहा हूँ आप भी सोचिएगा अब मैं इसका टेक्स भी निकालके दिखाता हूँ सरकार कहता है सर हम लेंगे 20% तो सर 20% कितने का टेक्स आया बताइए 20% टेक्स कितने का आया सर 20% आएगा 48,75,196 का 20% सर 9,75,039 और नए गर जो ये खरीद रहा है जी के में में बेचा में अब ये घर प्लैन कर रहा है सर जितने का बेचा उतने का चरीद लें वस सिफ्टिंग तो कर रहा है 50,200,000 रुपय का सरकार ने क्या करा 10 लाक रुपय से जटक लिए एक प्रोक्स दस लाक बेचा कितने का मकान कि पचास का इसके जीव में कितने हैं कि चालिस लाक है अब यह इन्सान क्या स्कू अपने इच्छा से वहाँ पे जातो रहा है लेकिन बहुत मजबूरी में यहाँ पे इसको रहने का मतलब कि ऐसा environment नहीं मिल रहा है आज पड़ उससे जगड़ा होता रहता है इसलिए इसने सोचा यार यहाँ से बेच के चलो कहीं और ले लेते हैं तो इसके मन में क्या चल रहा है इस मकान को महंगा बेच के सस्ता खरीद लें ऐसा नहीं है यह मजबूरन कहीं और सिफ्ट हो रहा है और सरकार आप इसके उपर टेक्स लगा रहे और वो भी बोल रहे सर आपका capital assets और capital gain लगाएंगे तो एक तरीके से यह तो कभी जाई नहीं पाएगा दूसरी जगए पर अग तो क्या आपको लगता नहीं कि यह एक problem है अगर कोई घर अपना बेच रहा है किसी reasons की वज़े से कहीं और जा रहा है तो सरकार को उस पर capital gain नहीं लेना चाहिए ऐसा होना चाहिए तो सरकार से सभी ने request किया और government से बोला सर यह जो आप text ले रहे हैं ना इस text के उपर capital gain अगर नहीं लगता तो यह इंसान साइद बहुत easily कहीं दूसरी जगए transfer हो जाता सरकार ने बोला बात तो ठीक है उन्होंने कहा चलो हम कुछ provision लेके आते हैं हर किसी के लिए कुछ न कुछ प्रोविजन लेके आएंगे प्रोविजन क्या कहा कि आगे से कभी भी ऐसा case हुआ न कि कोई वेक्ति घर बेचके अपना एक घर खरीद ले घर को बेचकर एक घर ख के residential खरीद लेते हैं तो हम ऐसा करेंगे उसका capital gain यह है और जितने का घर खरीदेगा न वो यहां पर माइनस कर देंगे हम section 54 सीरीज के अंदर deduction जैसे मानलो इसने 50 का खरीद है इसका capital gain बन रहा था 48 तो मैंने बुला जा भाई Mr. X तेरे को माफ किया तेरा capital gain कर दिया 0 अब त घर खरीदा है capital gain हुआ agree लेकिन जितने का आपने घर खरीदा है वह आपका माइनस करने देंगे लेकिन यहां पर condition के जितना capital gain है वो या जितने का घर खरीदा है तो देखा जाए तो इसका टेक्स बन रहा था 48,75,196 रुपए इसने घर तो 50 का खरीदा है गौर्मेंट ने तुने घर लिया है तेरा intention यह नहीं है पैसा कमाना तो हम एक काम करते हैं जितने का घर लिया है तेरा minus करने देते हैं लेकिन minus करेंगे तो negative में चले जाएगा ऐसे तो हमारा नुकसान होगा तो जितने का था वही minus करेंगा और तेरा taxable income कितना कर दिया capital gain में 0 जैसे ही मैंने तेरा taxable income 0 किया capital gain में वैसे ही क्या हुआ कि तु अब कहीं भी shift हो सकता है easily मुझे tax देने की अब जोरत नहीं है अब वो 50 लाग का घर खरीद लेगा तो यहाँ पे government एक section लेके आता है जिस section का नाम और जिस section का number है हम एक-एक section को देखेंगे section है 54 सर सेक्शन 54 की सीरीज करेंगे section 54 क्या कहता है if purchase if capital gain arise from residential house property is capital gain arise residential house property then then deduction allowed if purchase new house यह सारी बाते मैं roughly लिख रहा हूँ यह सारी बाते लिखी लिखाएं आपको मिल जाएगी बस अभी पहले आपने concept समझना है सरकार ने कहा भाई SSC अगर कोई वेक्ति आज के बाद कोई वेक्ति आज के बाद कोई भी घर बेच के कहीं और सिफ्ट हो रहा है और वहाँ दूसरी जगह वो घर खरीद लेता है तो हम क्या करेंगे जितना capital gain हो रहा है घर बेचने की वज़े से उसमें से हम माइनस कर दें कि उसका अमाउंट जितना भी हो माइनस कर देंगे ताकि आपका इंटेंशन नहीं है कि आप ऐसा कमाना सिर्फ इसलिए कि सर साथ के साथ जब ऐसा वर्ड बोला गया तो यहां एक प्रॉब्लम क्रिएट हुआ प्रॉब्लम क्रिएट यह हुआ कि जो घर है वो खरीदना कब है कब आपको यह घर खरीदना है क्योंकि एक घर खरीदने का डिसीजन ना काफी लंबा समय ले लेता है घर खरीदने का decision लंबा समय लेता है आपको बोल दूँ मैं कि घर खरीदना है तो आप बहुत जगह property देखोगे जब पसंद आएगा तो लोगे उसमें साल भर भी लग सकता है दो साल भी लग सकता है ताइम तो लगेगा आपने 2020 के अंदर घर बेचा है तो 2020 में CG calculate होगा आपको घर खरीदने में दो साल लगने वाले हैं आप घर नहीं खरीद पा रहे तो 2020 में तो आप घर नहीं खरीद पाए नहीं खरीद पाए ना घर तो 2020 में तो आपका capital gain लग जाएगा तो पब्लिक ने का सारा अगर ये प्रोविजर में थोड़ा changes किया जाए इस प्रोविजर में क्या implementation करिए कि हम जब घर बेचे ने तो हमें कुछ समय भी दीजिए उस घर को खरीदने का नहीं तो होगा क्या हमसे एक साल बीत जाएगा हम ढूंडते रहेंगे जल्दवाजी जाएगे फिर ऐसी जगह घर ले लेंगे फिर अगली बार वही कहांनी हो जाएगी गॉर्मेंट ने का ठीक है भाई तेरा जो भी पैसा तुने Capital Gain जो भी पैसा तुने यहाँ पर करा है मान लेते तूने 50,00,000 रुपय का घर बेचा है तुझे समय चाहिए तो इस पैसे को इस पैसे को जमा करो, deposit करो सर कहां deposit करना है, government ने बोला हम बताएंगे अगर तुने ये पैसा deposit कर दिया तब भी हम तुदे डिडेक्शन दे देंगे बोला गया कि इस पैसे को deposit करो capital gain capital gain deposit account में सर ये कैसे बनेगा आपको कही नियर भाई बैंक में जाना है और बैंक में जाके एक बोलना है कि हमें capital gain deposit account खुलवाना है और अब वहाँ पे पैसे जमा कर दो तो हम ऐसा करेंगे ना 2020 के अंदर तेरा सबसे पहले तो निकाल देंगे मान लेते हैं sales तूने किया एक करोड का और तेरा purchase था suppose कर 50 या 60 लाग का तेरा capital gain कितना आ गया CG 40 लाग अब तू CG एक करोड तेरे pocket में है ना तो एक करोड में से कितने amount तूने जमा करवा है उसने बोला कि मैंने 70 लाग रुपे जमा करवा दिया 70 का खरीदना है तो बोला ठीक है सर तूने deposit कर दिया तो हम आपको deduction दे देंगे 54 के अंदर और deduction अभी 54 नहीं हम तुझे अभी पूरे पर text देने के लिए नहीं बोलेंगे तुझे deduction मिल जाएगा पूरे 40 लाग का और तुझे text कितना देना है यानि सर बात कुछ समझ में नहीं आई एक करोड का sale किया 60 लाग का खरीदा मतलब का खरीदा था तो 40 लाग की income अब पैसे ये ले के घूम रहा है कितने पैसे ले के घूम रहा है अपने pocket में एक करोड purchase पहले किया था अब CG कैसे निकालोगे पहले कितने का खरीदा था एक करोड का स southeast बेचा कितने का भी एक करोड का और पहले कितने का खरीदा था ऐसे सिचुएशन में मैं इंकम टेक्स डिपार्टमेंट में जाऊंगा तो बोलूँगा भई अभी घर नहीं खरीदा तो गवर्मेंट ने बोला घर नहीं खरीदा तो पैसे जमा किये अगर मैंने पैसे नहीं जमा कियोंगे तो मुझे 40 लाक पे सीधा 20 परसेंट 8 लाक आप बोल रहें इतनी जल्दबाजी थोड़ी ना कर सकते किसी ने हो सकता 31 मार्च कोई बेचा हो एक दिन में खरीद लेगा घर वो समय तो चाहिए और एक दिन बाद ही कौन सा साल आ जाएगा नेक्स्ट यर आ जाएगा तो उसने बोला सर समय तो चाहिए तो बोला समय चाह करना पड़ेगा टेक्स देना पड़ेगा लेकिन उसने बोला सर यह थी तीसलाख वाला फड़ति क्या है और चालीज जमा करता तो क्या होता तो थुझा पने त्याम कान सब Lazik यानि सर यहां पे जमा करवाना है पैसा बोला चलो यह बात भी ठीक है अच्छी कहानी आई कि अगर हमने घर बेच के और घर खरीदा है अगर उसी टाइम खरीद लिया तो तो माइनस करना अलाउड है लेकिन थोड़ा भी डिले हुआ तो पैसे को जमा करा देंगे कहां पे ज उसने कहा कि सर मैंने एक अपना घर था इस घर को मैंने बेच दिया 1CR का और इसको मैंने परचेज किया था सर 60 लैक का तो मेरा कैपिटल गेन आपने बता दिया 40 लैक का मैं एक करोड से जादा महंगा बजट करके चल रहा हूं कि एक बहुत बड़ा घर बनाने वाला हूं अ मैं बेच के जारह हूं अब है कि मैने ट्रव मोच लगाई हए और भी सिर्फ मैंने घर बनवाने में स्फ मैंने कितने लगा चल्ड़ो कि एक दम से ऐसा थोड़ी है गवाने टÊ तो बनवाने में तो सालो साल लग जाएंगे तो सर बनवाने में कितना पैसा लगेगा अभी तो नहीं बता सकते जब पूरा घर फिनिस्ट होगा तब बताएंगे तो आप बताएंगे मैं कितना माइनस करूँ अभी मेरे सिर्फ दस लगें तो मैं दस ही माइनस करूँ आ क्या गौर्मेंट ने कहा रुख जाओ आपका भी समस्या का सोल्यूशन है आप पैसे को जमा करिए cg में यानि capital gain deposit में जितना capital gain deposit में जमा कर लेंगे आपको यहां से माइनस करने के लिए हम अलाउट कर देंगे लेकिन हमारा सर्थ यह है कि ये घर जो बना रहे हो ना ताज महल मत बना देना तीन साल के अंदर अंदर बना के दिखाना आपको यानि तीन साल के अंदर capital gain deposit में करवाया है तो सर बनाने के लिए आपको वक्त दिया गया कितना वक्त दिया गया है तीन साल तो सर पिछले example में भी तो जमा करवाया था वहां पर हमने बनवाया नहीं तो खरीदा था तो बोला आप capital gain deposit में रखिए और अपने income tax के लिए माइनस कर लीजिए और माइनस करने के बाद फिर फर्दर दो साल के अंदर घर खरीद लिजिए अगर दो साल से डिले होंगे तो जो आपने माइनस किया है वो उठाके taxable कर देंगे आगे लेकिन अगर बनवाने का case है तो आपको कितना तीन सार एक और person आया उसने बोला sir ये कहानी समझ में आ गया बनवाने के लिए भी time मिल गया खरीदने के लिए भी time मिल गया और उस साल में कर ले तो आप क्या दोगे time मज़े तो उस साल खरीदी लिया लेकिन what about मैं planning करके चलता हूँ मैं बहुत planner हूँ मैंने एक साल पहले पहले घर खरीदा फिर मैंने घर बेचा अब उसका भी कोई benefit है तो बताओ क्योंकि मैं plan कर रहा हूँ कि मैंने सोचा यार अभी अगर घर बेच दिया तो कहां जाओगा किराये पे तो पहले एक काम करते हैं घर खरीद लेते हैं पैसे पड़े हुए FD कर रखें इसको तुड़वा के घर खरीदते हैं वह घर खरीदेंगे यह बेचिंग और वहां सिफ्ट हो जाएंगे हो सकता है ने ऐसा क्योंकि आप मकान अगर किरायदार हो तो पहले मकान ढूंड लोगे तब खाली करोगे खाली करके ढूंडोगे तो रोड पर ही रहना पड इतनी लंबी प्लाइनिंग नहीं अगर आपने एक साल बिफोर भी कोई घर खरीदा हो तो उसको भी डिडेक्शन देने के लिए तैयार है और सर यह सारी डिडेक्शन कहां मिलेगा सेक्शन 54 के अंदर सेक्शन 54 सिर्फ 54 और कुछ भी नहीं है कहां मिलेगा सेक्शन अब लोगों ने क्या करा इसका सरकार ने बताया सिंपल प्रोविजन था अब लोगों ने इसका गलत फायदा स्टार्ट कर दिया अब जब गलत फायदा उठाना स्टार्ट कर दिया तो उसमें सरकार को कुछ रिस्ट्रक्शन लगाने पड़ गए सिंपल सा प्रोविजन क्या था घर आपने बेचा है रेजिडेंशल और आपने घर खरीदा है वो भी रेजिडेंशल तो माइनस कर दीजिए आपको कैपिटल गें नहीं देना होगा लेकिन अगर आप बनवाने के लिए आप वेट करते हैं तो तीन साल का वक्त आगे दे दिय लगिया है पैसा लेकिन पॉकेट में नहीं होना चीए कहां पर होना चीए कैपिटल गेंड और आप नया घर प्लान कर रहें खरीदने के लिए तो दो साल में भईया खरीद लेना और अगर आपने एक साल पहले भी खरीद रखा है तो वह भी अलाउड होगा उसी साल कुछ भी कर लिए तो फिर टेक्सिबल हो जाएगा परपस सिर्फ घर खरीदना ही होना वो देखो सिंपल सी बात है इंकम टेक्स वाले तो आपके उपर इल्जाम लगा देंगे कि आपने घर नहीं खरीदा प्रूफ करना आपके जिम्मेदारी है वो तो इल्जाम लगाएंगे प्रूफ आपको करना होगा अपर यहाँ पर लोगों ने फाइदा क्या उठाने लगा लोगों ने फाइदा क्या उठाया? उसने बोला यार सरकार ने घर लेने के लिए बोला है मैंने क्या करा? एक करोड का मकान बेचा और अपने रहने के लिए सिर्फ 20 लाग का मकान खरीद लिया 80 लाग बचा लिये और इसने कहा कि एक और मकान खरीद लेते हैं 30 लाग का मकान खरीद लिया बोला एक और मकान खरीद लेते हैं मैंने 50 लाग का मकान खरीद लिया बोला अलग-अलग मकान हमने खरीद लिये और ये सारे मकान जो खरीदे हैं ना इस पर किरायदार लगा दिये एक में रह रहे हैं और किरायदार तो यहाँ पर उसने टेक्स बचाने की कोशिस करी और इंकम कमाने के कोशिस करा इंटेंशन ये था कि मेंगा घर बेज देते हैं एक सस्ता अपने रहनी के लिए ले लेंगा बाकी किरायदार पर चड़ा देंगे लौ में ये था कि अगर आप कोई घर खरीदते हो तो आपको डिड़क्शन करना अलाउड है तो यहाँ पर क्या था सिंप्ली इस वेक्ति की मैं थोड़ी से कहानी बताओ तो सर एक करोड का सोल्ड किया इसने और इसका परचेस पहले से था मान लेते हैं कि 60 लैक तो 40 लाग का बेनेफिट था और इसने सारे घर में पैसे में लगा दिया और ये चाहरा था कि मैं 40 लाग यहां से माइनस करके अपना टेक्स क्या कर दूँ जीरो कर दूँ ये चाहरा था इसका intention ये था लॉन ने बोला भईया तू न ज़्यादा से ज़्यादा दो घर खरी सकता इससे ज़्यादा घर खरी देगा रिस्ट्रेक्शन लगा दिया दो घर खरी सकता इससे ज़्यादा नहीं खरी देगा हाला कि यहां पर तेरी टेक्सेबल इंकम 40 लाख बन रही है लेकिन लॉन ने क्या कहा तू कितने घर खरी सकता है सरिफ कोई भी दो घर हम कंसिडर कर लेंगे वो तेरे उपर दे दिया मैंने कौन सा घर खरी देगा लेकिन कैपिटल गेन बहुत ज़्यादा अमाउंट का भी होता है कुछ घर ऐसे भी होते हैं जोकि हजारो करोड रुपे के भी बिखते हैं तो वहाँ पे कैपिटल गेन मान लो अगर 500 करोड रुपे है तो 500 करोड का 20% कितना होगा 100 करोड सिर्फ टेक्स उसके उपर सैस वैस तो हटाई दो तो गवर्मेंट ने बोला ये प्रोविजन सिर्फ गरीबों के लिए है अमीर के लिए नहीं ला रहे हैं उसने बोला ये प्रोविजन गरीबों के लिए है आप घर को बेच के जो नया घर खरीदेंगे न वो दो करोड से उपर का नहीं होना चाहिए अगर नया घर नियू वाला हाउस जो आप खरीदने जा रहे हैं अगर वो टू करोड रुपीज से उपर का हुआ तो हम आपको यहां डिडेक्शन नहीं करने देंगे मैं एक कोशन भी लूगा और सारी चीज़े समझाऊंगा पहले एक बार इस पूरे थियोरी को समझेए कि सर अगर कोई भी इंडी इंडी वीज्वल हुआ तो बोला गया सर आपको कैपिटल गेन के अंदर डिडेक्शन मिलता है कौन से में मिलेगा सेक्शन 54 में सर क्या बेचना है सर घर बेचना है सर क्या खरीदना है घर खरीदना है कितने घर खरीदने है दो कब खरीद लेने है या तो सर तीन साल बाद बनवाना या फिर दो साल बाद खरीदना या एक साल पहले खरीद लेना कितने रुपे तक का allowed है सरिफ 2 करोड, 2 करोड से उफर का हुआ तो deduction एक वेक्ति ने क्या करा घर लिया और घर यहां नहीं ले रहा बोलड़ा मैं इंडिया के बाहर लोगा law में तो यही लिखा है कि हम घर खरीदनी के लिए बोला गया तो घर कहीं भी खरीद लेते हैं US में खरीद लेते हैं law ने बोला भाईया इंडिया के अंदर provision है आपको घर कहां खरीदना होगा इंडिया के अंदर ही खरीदना होगा तो यह सारी बाते कहां पे लिखी है सर section 50 तो यह मैंने एक overview क्या मैंने पूरा बता दिया है आपको एक सवाल इसके उपर देख लेते हैं तो फिर हमें और ज़्यादा clarity हो जाएगा कि section 54 को किस तरीके से apply किया जाए इसको मैं एक summary बना देता हूँ कि section 54 क्या कहता है section 54 क्या कहता है कहता है who किसको मिलेगा individual sir capital gain कौन सा होना चाहिए sir long term वाले पे मिलेगा ऐसा नहीं कि आपने 10 दिन पहले घर खरीदा था बेच दिया capital gain हुआ फिर एक घर खरीद लिया तो short term capital gain पे allowed नहीं है किस पे मिलेगा ये long term sir what purchase क्या खरीदोगे sir आपको खरीदना है residential house sir long term capital gain किस से होना चाहिए from residential house इसके बाद sir when purchase sir कब purchase करेंगे अगर आप खरीद सकते हो before one year or after two year and for construction कितने साल में तीन साल में हो जाना चाहिए complete sir घर कहां खरीदना है where sir in India कितने घर खरीदना है how many तो sir आपको खरीदना है two house maximum है यह sir कितने का खरीदना है amount सर दो करोड रुपए से जादा का नहीं होना चाहिए यह सारा मैंने चार्ट में बनाये हुए अभी मैं दिखा दूंगा और वो समझ में भी आ जाएगा पच्चे करें दो करोड गरीब सरकार तो इसी को मानती है गरीब अभी तो फिलाल पहले यहां तक देखिए समझ में आया कुछ यह प्रोविजन जो अपला है एक सवाल इसके उपर देख लेते हैं फटा फटते मैं एक सवाल आपको करवाता हूँ ताकि आपको सेक्षन समझ में आता जाए और बहुत इंपॉर्टेंट सेक्षन है इसके उपर पूरी थियोरी आएगे जितने मैंने अभी 10-15 मिनिट जो भी आपसे बाते करी है यह पूरा आपको थियोरी में लिखना है सिक्स मार्क्स का या टैन मार्क्स का थियोरी पूछा ही पूछा जाता है सर कैपिटल गेन कैपिटल गेन कैपिटल गेन कैपिटल गेन झाल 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 आपके सामने है अभी दिखाते हैं झाल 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 एक छोटी सी बात आपको बताना भूल गया कि जो नया घर खरीदेंगे उसके उपर भी गौर्मेंट ने restriction लगाया हुआ है कि सर आपको चार साल तक तीन साल तक नहीं बेचना मैं दुबारा repeat कर दूँँआ चलिए अभी question के अंदर कर ले सर एक छोटी सी बात बताना भूल गया सर क्या बताना भूल गया कि जो नये वाला घर खरीदा है ना उसको भी तीन साल तक नहीं बेचना एक सवाल देख लेते हैं फिर हम theory पढ़ लेंगे क्योंकि practical देखने के बाद फिर theory ज्यादा समझवें आएगा हमें तो चलिए एक सवाल देखते हैं आपके अभी बुक के ही question चलेंगे क्योंकि basic basic concept पे है जिनके पास बुक है grease आहुजा वो बुक में देख सकते हैं जिनके पास नहीं है सामने question तो मैं display करवाई रहा हूँ आपके लिए चलिए सर सवाल क्या कहता है देखते है question को पढ़ लेते है कहता है Mr. G है sold a residential house he purchased a new house 21-10-2021 मतलब same year में ही इसने खरीद लिये यानि दो साल बाद की तो कोई कहानी नहीं है तीन साल बाद की भी कोई कहानी नहीं है एक साल पुरानी भी कोई कहानी नहीं है इसने कब खरीदा है same में कितने का खरीदा सर 8,50,000 का this house was also sold इस घर को भी इसने बेच दिया 2022 में कितने का और he purchased another house इसने एक और घर खरीद लिया 2022 में आठ लाख रुपय का compute capital gain for 22,23 और 23,24 पहले तो हम 22,23 का समझ लेते हैं ठीक है पहले तो हम 22,23 का समझ लेंगे कि क्या होने वाला है या मैं इस सवाल को दो पार्ट में कराना चाहूंगा एक थोड़ा सा चलिए 22 कोई बात नहीं बहुत सिंपल यह है इतना तो हम कर सकते हैं सर यह हम कर रहे हैं 22,23 असेस्मेंट येर सबसे पहले सेल्स सर कितने का बेचा इसने 30 लाग एक्सपेंस है नहीं तो यही आ जाएगा हमारा नेट सेल कंसीडरेशन लेस कॉस्ट आफ एक्यूजेशन सर खरीदा था इसने पांच बीस का और कितने का इंडेक्सेशन देखते हैं 317 तो करेंट येर का आई रहा है आप चेक करिए सर कब का चेक करना है 2004 से पांच का कुस्ट ने बोला है खरीदा था चार नहीं पांच और छे होगा पांच और छे का आप बताईए फटा फट क्या है पांच और छे का नहीं पता तो यहां देख लेते हैं पांच और छे पांच और छे एक सो सर एक सो सत्रा है एक सो सत्रा इसको सॉल्व किया जाए क्या रहा इसको सॉल्व करने के बन पांच लाग बीस अजार डिवाइड़ बाई एक सो सत्रा इंटू में तीन सो सत्रा यह आ गया वन फोर जीरो एक बार और आठ फिर तो जगे बनानी पड़ेगे सर यहाँ पर आ गया long term capital gain long term cg minus कर दें अगर हम इसमें से 30 लाग तो यह आ जाता है हमारा 15 लाग एक यानवे हजार 111 अरे भूल गया हो तो इंप्रूमेंट लेना है इंप्रूमेंट तो भूली गए सर less COI सर इंप्रूमेंट करा था इसने घर में कितने का 270 और सर 270 में भी यही लगेगा 317 सर किस साल किया है इंप्रूमेंट इसने 6 और 7 में कुश्चन में कहता है कि 6-7 तो सर इसका इंडेक्सेशन क्या है बताइए देखना पड़ेगा भाई अपने साथ यह तो ले के चलना है बुक के अंदर निकाल लेजिए बुक में कितने हैं 100 20 आपने 10 यर भी ले रखा है सभी बच्चों ने फिर भी अब 112 निकाल लीजिए फटा फटा आगे आने आले कुश्चन में जुरत पड़ेगा 270 डिवाइड बाइड बाइ 122 इंटू में 317 देट इस 70 155 7 सर अब निकाल लेते हैं कैपिटल गेन LTCG सर थीस लाख माइनस 140 8888 माइनस 70 1557 सर यह आगे 88 9555 यानि सर 8 लाख सर 8 लाख 89,555 8,89,555 यह आगे पहले यहां तक देखे अभी हमने इसमें जो सीखा है वो अपलाई नहीं किया पहले यहां तक बताईए कि आपको समझ में आया या फिर नहीं आया यहां तक बताईए आपको आया नहीं आया सर इंडेक्शेशन से लर्न करना बिल्कुल नहीं लर्न करना इंडेक्शेशन आपको एक्जाम में मिलेगा यहां तक हर किसी को क्लियर है क्या अब लौ कहता है कि अगर आपने एक घर खरीदा है तो आपको हम एक्जिम्शन देंगे तो क्या इसने घर खरीदा है सवाल में देखिए तो जी हां इसने एक न्यू रेजिडेंशल हाउस खरीदा है उसी साल खरीद लिया यानि हमारा टेक्शेशन कैलकुलेशन चल रहा है एक चार दो हजार बीच से लेके एकत्तिस तीन दो हजार एक्टिस तक सरी 22-23 का है न 21-22 होगा मैंने डेट थोड़ा सा एक पीछे ले लिया है यह होगा सर 21 और यह 22 हमें अकाउंटिंग हमें टेक्सेशन हमें कैलकुलेशन इस टाइम का करना है तो अगर इस साल के दोरान में आपने घर को खरीद लिया है तो कोई दिक्कत नहीं है तब तो आपके लिए कोई टेंशन ही नहीं है इस साल के बाद अगर खरीदते हो तो आपको पैसा डेपॉजिट करना होता है सर कहां डेपॉजिट करना होता है इस साल के बाद खरीदते हो तो आपको capital gains deposit में करना पड़ता है और सर अगर आप purchase करते हो और उस purpose के लिए करते हो तो आपको 2 साल के वक्त दिया जाएगा अगर construction करते हो आपका purpose है तो कितने साल का वक्त दिया जाएगा 3 साल का और आपने जो नया घर खरीदा है condition यह इसे बेचना नहीं है कब तक नहीं बेचना है 3 साल तर अगर 3 साल के अंदर अंदर इस घर को बेच दिया तो क्या कहानी होने वाला इस सवाल में दिख जाएगा आपको तो सर अभी तो इसने बेचा है घर और बेचने के बाद एक नया घर 850 का खरीद लिया है तो अभी फिलाल अगले साल के देखेंगे कहानी इस साल में तो बोला सरकार को जब मैं टेक्स जमा कराने गिया तो मैंने बोला सरकार गॉर्मेंट मेरा 8,89,555 का capital gain है और बता रहा हूँ मैं आपको इस साल मैंने घर भी खरीद लिया गॉर्मेंट ने बोला अच्छा घर खरीद लिया तो माइनस कर लो less exemption कर लो बोला कैसे बोला section 54 पढ़के आईए वहाँ पर दिया है हमने आपको कितना माइनस करना है अगर आपने इस से जादा का घर खरीदा है तो इतना ही होगा इस से कम का खरीदा है तो कम वाला तो सर आपने घर खरीदा 850 कम वाला तो कम वाला माइनस होगा बागी कितने बच गए आपके आपके बच गए 850 माइनस करोगे तो 39 सर अब आपको इसके ओपर gettin बच नहीं सकते इसके ओपर कितना text देना है यह अगले साल मैं आउंगा इस साल में यह कहानी रही होगि इसके बाद की जो कहानी है न जो यहान से बोल रहा है this house sold इसको आप बिल्कुल भी अभी ना देखें अभी बस पांच मिनिट का टायम ले फिर मैं उसको बताऊँगा यहाँ से मैंने सिर्फ और सिर्फ यह जो मैं माग कर रहा हूँ मैं इसकी कहानी आपको बता रहा हूँ इसके बाद वाली कहानी वो अगले साल की बात करता है तो अगले साल की बात हम दूसरे टेवल में करेंगे यहां तक किसी बच्चे को doubt है तो बता दीजिए फटा फट से किलिया रहे है हर बच्चों को सर ये main ये है जो सिखाया है ये practical के अंदर भी apply होगा और theoretical के अंदर भी आएगा section 54 explain करिए अब इसके बाद अगले साल सर गौर्मेंट ने बोला था भाई इस घर को न तीन साल तक नहीं बेचना लेकिन इसने क्या करा जैसे हमारा अगला साल स्टाट हुआ 142022 से हमारा अगला साल होगा 31-3 2023 जैसे ये साल हमारा चल रहा था तो इसी साल में इसने जो ये वाला घर खरीदा था उस घर को इसने क्या करा बेच दिया कितने का बेच दिया सर इस वाले घर को इसने सर इस वाले घर को इसने बेच दिया 10 लाग का सरकार ने बोला था हमने मना किया था तुझे मना किया था कि 3 साल तक नहीं बेचना तेरी मजबूरी का मतलब कि तुम्हें क्यों दिया गया डिडेक्शन कि तुम्हारी मजबूरी थी तो सर मजबूरी ऐसा थोड़ी होता है कि हर 6 मेने बाद आ जाए आपकी मजबूरी कम से कम 3 साल तो रहो आज पढ़ो उसमें पता चला आप ही बेकार हो आप ही लड़ रहे हो सबसे और benefit भी आप ही ले रहे हो तो ऐसा नहीं हो सकता ना अगर आपकी problem है तो आप 3 साल तक तो hold करिए यानि long term आपको रखना है इसे 3 साल के बाद आपने बेचना है सर लेकिन इसने 3 साल के पहले ही बेच दिया तो अब अगर इसने 3 साल के पहले बेच दिया तो क्या होगा इसके कहानी में यह देख लेते हैं सर इसके साथ जो होना है अगले साल होगा इस साल तो भ्या यह डेड़क्शन लेकर चुपचा बैठा हुआ है जो होना है वो अगले साल होना है इसके साथ अगले साल की कहानी मैं इधर कर देता हूं इसको इधर shift कर देते हैं सवाल तो दिखी रहा है और यहाँ space बना के अब मैं जो यहाँ करने वाला हूं यह कौन सा साल करने वाला हूं 2023 अब 2023 में फिर जाएगा income tax वाले के पास कि सर मेरी capital gain की calculation अब देखो कौन था ये नाम क्या था इसका मिस्टर जी और जी जाता है अगले साल और अगले साल क्या करता है देख लेजे कहता है सर सेंस income tax officer मैंने फिर बेचा घर 10 लाग का और सर मैंने बेचा है इसे 3 साल के अंदर यानि सर 24 महिने के अंदर तो सर मेरा ये है short term capital gain क्योंकि देखो कब बेच दिया इसने 22 में खरीदा कब था 21 से 22 में बेच रहे तो 12 महिने के आसपास ही बेच दिया इसने तो भाईया ये है short term बोला भाईया इसके अंदर से ये आ गया हमारा net sale consideration 10 लाग और minus मैं कर रहा हूं cost of acquisition इंडेक्सेशन तो आप दोगे नी short term में तो मैंने इस घर को खरीदा था कितने का 850 का आपको text चाहिए मैं 1.5 लाग पे देने के लिए तैयार हूं और क्या ऐसा हो सकता एक घर और खरीद लिया एक बार और दे दो मुझे 54 वाला deduction तो ये भी बच जाएगा मेरा 1.5 लाग रुपे क्या ऐसा हो सकता है क्या गौर्मेंट ने बोला भाई देख तेरी calculation तो एकदम गलत है अब हम अपनी calculation बताते हैं क्या होगा जिसके भी ये calculation थी पूरी गलत बोला हम बताते हैं तुझे calculation क्या गलती सर ये 54 नहीं दोगे बस इतना ही काटो ना पूरा क्यूं काट दिया 54 नहीं दोगे तो 54 काटो बोला ये भी गलत है भाई सही calculation क्या है सेल है ना बोला हाँ शौट टरम कैपिटल गेन निकलेगा बोला ये भी सही कर रहा है तुझे यानि 2022 आँ 23 चौबिस के लिए निकाल रहे हम 23 चौबिस यानि 22 और 23 प्रीवियस येर सर तेरी जो सेल्स मानी जाएगी ना वो सेल्स तो मानी जाएगी तेरी 10 लाग की तुने बेचा है और लेस इसमें से करेंगे कॉस्ट आफ एक्यूजेशन कितने का खरीदा था उसने बोला सर मैंने खरीदा था आठ 50 का बोला इस 8 50 का तुने पहले बेनिफिट ले लिया था ना तो हम मान लेंगे तुने पहले बेनिफिट ले चुका है तेरी पनिशमेंट है तुने खरीदा कितने का पता है जीरो का अब तेरा capital gain कितना आएगा यानि अगर तू तीन साल बाद यह बेचता न तो एक तो हम तुझे इस पर इंडेक्सेशन भी देते और यहां माइनस करने भी देते लेकिन तूने आठ पचास का पहले एक्जेम्शन ले चुका है और वो तूने रूल को तोड़ा था तो पहले तो पिछले साल मुझे क्या पता तू आगे ऐसे करता तो पहले मैं माइनस ही नहीं करने देता पहले माइनस किया अब इस साल हमने क्या करा जो माइनस करने दिया था वापसी ले लिया कि समझ रहे हैं बात को यहां पर इसे जीरो माइनस करने देंगे और इसका कैपिटल गिन क्या होगा दस लाक रुपे माना जाएगा और सर कौन सा कैपिटल गिन होगा स्टी सी जी यह हमारा अगले साल का कैलकुलेशन आएगा 2022 मैं अगेन कहना चाहता हूँ कि मैंने उपर सारे डिटेल नहीं लिखा है क्योंकि मेरे concept बता रहा हूँ 10 year के अंदर मैंने डिटेल में सारा लिखा है भाईया SSC क्या होता है कैसे लिखते हैं यहाँ पर ऊपर कैसे लिखा जाता है for the assessment year या computation of capital gain for Mr. G for the assessment year दिस दिस और यह पूरा format सजा के अच्छे से लिखना है सर यहाँ note डालना जरूरी है note किसके लिए section 54 के लिए note क्या देंगे if any SSC sold any residential house and purchase residential house within a year then exemption will be allowed under section 54 यहाँ पर note देंगे in case of SSC sold any purchase residential house within a 3 year then exemption will be cancelled तो यहाँ पर exemption क्या हो गया इसका cancelled हो गया इस सभी के note मैंने 10 year में दो-दो liner है लिखे हुए है प्रॉपर तरीके से जो आपको exam में लिख के आने किसी भी solution को देखोगे तो उसका यही रहेगा सर एक बार और ठीक अभी एक बार बताते हैं चिंता मत करो पहले आप एक बार देखो थोड़ा सा वक्त लो थोड़ा सा time लीजिए हाओ बार बार टॉपर तो आपकोड़ा सा वक्त लो आपको आपको यहीजिए हाँ तीन साल बाद डेफिनिटली अगर बेचेगा और तीन साल बाद जब यह खरीदेगा तो उसे डिडेक्शन भी मिल जाएगा क्योंकि डिडेक्शन क्या कहता है देखो लिस्ट कहता है 54 किसी सब के लिए सर सेक्शन 54 सब के लिए कंडिशन है आपका एसेट्स अगर हुआ लॉंग ट्रम तो अब तीन साल बाद जब हम घर बेचेंगे तो अटोमेटिक लॉंग ट्रम है सेक्शन 54 एक्टिवेट हो जाएगा बोलेगा भाईया तेरा लॉंग ट्रम है तो मैं तुझे अलाउड करता हूं डिडेक्शन के लिए मैं एक बार फिर से समझा देता हूं कुश्चन में क्या था सर कुश्चन के दो पार्ट थे इस कुश्चन में जो हम कर रहे हैं एक पार्ट ये था सिंपल सा पार्ट जो सभी बच्चों को समझ में आ गया अगर इस घर को जो इसने खरीदा है इस घर को इसे तीन साल तक नह गुझने केसिस्में करूंगा एकसद बनाने का थे मोड़ने को बना एकते करता कि और में समझता जाओ पहले मैं इसके लिए पूछ रहाऊ हूं उसके घर ना खरीदा होता घर या फिर मैं माल लेता हूँ घर खरीदा है purchase before one year एक साल खरीदा है पहले आठ पचास का क्या ये चववन के अंदर deduction ले पाएगा मैं भी इस point से बात कर रहा हूँ अगले point पे नहीं है बताइए एक साल पहले खरीदा आठ पचास का क्या deduction मिलेगा मिल जाएगा नमबर दो उसने खरीदा ही नहीं घर deposit कर दिया है in capital gain deposit account में for purchase of residential house खरीदेगा बाद में उसने deposit कर दिया है लेकिन deposit कब करना है सर रेटन फाइल करने से पहले इस बात का अभी ध्यान रखना है रेटन फाइल कहीं पता चल रहा है आपने deposit करना है बाद में करना है रेटन फाइल का है रेटन फाइल कब होता है सर हर साल का 31 साथ यानि 31 मार्च तक का काम है तो 31 साथ 2022 तक आपको रेटन फाइल कर लेना पड़ेगा और ये individual के लिए company वगेरे के लिए allowed partnership के लिए ऐसा कोई allowed नहीं है तो सर आपको रेटन फाइल करने से पहले जमा करवाया अगर cg में तो मिलेगा तो deduction आपको मिल जाएगा पहले बताइए second point के अंदर deduction मिलेगा आपको clear है clear है ना third point मैं बोलू अगर कि मैंने बाकी के मैंने 2 लाख जमा करवाय cg में 31,8,2022 को 31,8,2022 को मैंने cg के अंदर total 10 लाख रुपे जमा किये हैं कुछ पैसे मैंने 31,7 को किये हैं और कुछ पैसे मैंने 31,8 को किये हैं 2,022 में यानि अगले साल तो बताईए यहां deduction के लिए कितना eligible होगा 8 या 10 या फिर 8 लाख ठै GET यानि 8,89,555 कितने deduction के लिए हैं YES कह रहे हैं कि 3 लाख सुमित 8 लाख सोएब 8 लाख 8 लाख 8 लाख सभी बच्चों का जवाब लगब लगब 8 लाख रुपे हैं सही रिटन यह सारी बाते देखो आज करवा रहा हूं एक मैंने बाद हम भूल जाते हैं इसलिए मैंने सभी के लिए चार्ट बना दिया कि अगर एक बार समझ में आ बेचा है और आपने खरीदा कितने का था जो घर बेचा है सर साड़े आठ का तो वैसे हाला कि अगर यह कंडिशन नहीं होता तो एक घर दस का बेच रहे हो साड़े आठ का खरीद रहे तो आपका टेक्सिबल इंकम होना चाहिए डेड़ लाग रुपए क्यूंकि यह साड़े इसके अंदर भी पॉइंट से के उपर वह बीस परसेंट लगाएगा रेट की अभी बात नहीं कर रहा स्रिफ और स्रिफ टेक्स की हम बात कर रहे हैं पहले यहां तक सारी बाते क्लियर हो गई होगे तो मैं आपको फटा-फट से थियोरी पढ़ा दू चार्ट में किस तरीक एज से की की। चलिए सर थियोरी देख ले पढ़ने का तरीका पता हो तो कोई दिक्कत नहीं आने वाली आपको Section 54 चलिए आज आईए थियोरी सर एस्टी सीजी क्यों लिखा स्टी सीजी इसलिए लिखा क्योंकि ये बेच दिया इसने एक साल के अंदर अंदर 24 महिने तक इसको hold नहीं किया इसलिए इसको short term capital gain बोलेंगा इसको short form में मैं स्टी सीजी बोल दिया मैंने ठीक है नहीं स्टी सीजी में last class में बताया था short term capital gain में indexation allowed नहीं क्योंकि रुपे इतना ज़्यादा fluctuate नहीं होता अभी मैं एक बार थियोरी दिखा दूँ आपको चलिए सर आज आईए थियोरी पे 54 54 54 54 54 54 54 54 55 54 54 55 55 55 55 आज जी दीरे दीरे पढ़ते जाएंगे और समस्ते जाएंगे फिर एक बार दिखा capital gain revise करने बैठे हो तो एक बार में आपका हो जाए फटा-फट से revision सर क्या कहता है सबसे पहले देखिए section 54 स्रिफ इस line को पढ़ेंगे आगे वाली line को कोई ध्यान नहीं देगा partners के लिए कहता है who can claim सर इसका claim कौन कर सकता है सरिफ individual और huf अगर कोई partnership ऐसा काम करता है कि मैंने घर बेच दिया तो नहीं साथ परसन बताये थे ना उसमें से individual और huf अलाओड बागी किसी को अलाओड नहीं है सर एसेट्स जो transfer होगा कौन सा होगा residential house property होना चाहिए example building land आपका अपर टेंट देयर टू जो की definition 22 में गीवन था याद है ना section 22 में house property किसको बोलते हैं वो होना चाहिए who's is come in taxable under hp जो house property के लिए taxable होगा वही यहां पर valid होगा यहां तक समझ में आई बात आपको यानि सर कौन से assets बेचना है तो simple सी period use possession assets कब होगा कैता है the assets should be transfer long term capital assets that is 24 महिने बाद वाला यह मैंने लग से लगा दिया आपको समझ में आजाए long term कब होगा 24 महिने के बाद वाला होना चाहिए यानि जो आप घर बेच रहे हो वो long term होना चाहिए सर इसके बाद क्या कहता है इसके बाद कहता है के nature of capital gains sir क्या होना चाहिए सिंपल सी बात है long term capital gain इसके बाद क्या कहता है देखिए eligible क्या है शर आपको eligible का मतलब क्या है सर आप खरीदना क्या चाहती हो आपको खरीदना क्या है पहले तो गया कौन लेगा individual क्या बेचेगा घर बेचेगा कौन सा होना चाहिए लांग ट्रम होना चाहिए ठीक है अब सर आप किस लिए लिजिवर आपको डिडेक्शन लेना है आपने बोला सर लेना है डिडेक्शन तो मैं जो बता रहा हूं वो काम करना है आप खरीदिये रेजिडेंशल हाउस प्रॉपर्टी आपको वैदर एक्वाइड एग्री कल्चर नहीं यह लाइन थोड़ा सा गलत हो गया एक मिनिट मैं थोड़ा सा करेक्शन कर देता हूं जिसके पास 10 यर वो भी कर लेंगे कहता है रेजिडेंशल हाउस प्रॉपर्टी एक्वाइर करना है यह लाइन नहीं है यह लाइन नहीं आप भी कट कर लेना हाउस प्रॉपर्टी कंस्ट्रक्शन इन इंडिया इफ सीजी ड़स नॉट एक अगर सीजी जो है कैपिडल गेन वो एक्सीड नहीं होना चाहिए दो करोड रुपे से कैन परचेज टू रेजिडेंशल हाउस प्रॉपर्टी और यह हमारा फाइनेंस एक्ट 2019 में अमेंडमि इन तो अभी तो बहुत ज्यादा हो गया तो आपको मैंने लिख दिया है जिसके पास पुरानी बुख होगा समझ जाएगा यानि सर सिंपल सी बात है अगर आप डिडक्शन लेना चाहते हो तो आप क्या खरीदो Sir, simple सी बात है, घर खरीद लो, कितने घर खरीदो? दो खरीद सकते हैं, एसा नहीं, दो ही खरीद आ जहीं है, या construction करवा लो, Sir, maximum time कितना दिया गया खरीदने के लिए? तो क्या लिखा है, यहाँ पे maximum time कितना दिया गया खरीदने के लिए? तो कहता है purchase आपको करना है one year before two year after date of transfer जिस दिन बेचा गया उस दिन से if construction for three year date of transfer जिस दिन बेचा गया उस दिन से तीन साल आपको गिनने है चलिए sir quantum amount of deduction quantum का मतलब होता है कितना deduction कितना minus करना है तो sir minus आपको करना है lower of आपका जितना भी investment है new assets और capital gain capital gain और investment जो दोनों में से कम होगा वो minus कर लीजिए जैसे कि 50 लाख रुपे का आपका capital gain है और investment आपका एक करूर का है तो कितना minus करेंगे अगर आपका 50 लाख का capital gain है investment आपका 40 लाख है तो क्या minus करेंगे 40 लाख क्या यहाँ capital gain deposit में जमा करवा सकते हैं yes अलाव है एक पर फटा फट से मैं एक ही पेज़ पर सारा का सारा दिखा देता हूं ताकि आपको easily समझ में आ जाए चलिए सर्थ 54 अगेन पढ़ देते हैं who can claim individual asset transfer house property कितने टाइम लाउंग ट्रम सीजी कौन सा होना चाहिए लाउंग ट्रम को ऐसे ही आपको जो पढ़ रहे हो समझ रहे हो एक पूरा एक paragraph format में बुलेट पॉइंट में आपको लिख के आना होगा एक्जाम के अंदर जो किस तरीके से लिखना वो थियोरी भी मैंने बड़े अच्छे से explain किया हुआ है 10 येर में आप जाएंगे तो 10 येर के अंदर थियोरी सेक्षन में सेक्षन 54 को मैंने अलग से explain भी किया ये तो चार्ट है चार्ट के लिवा explanation भी किया हुआ है कि कैसे आपको लिखना है आप वहाँ पर मिल जाएगा आपको ये थियोरी वाले सेक्षन में बच्चे कहरें से थोड़ा blur हो रहा है कोई बात नहीं आप हैं फिर वहाँ भी थोड़ा blur ही दिखेगा आगे काम आएगा अभी थोड़ी दिर बाद काम आएगा ये इस पूरे को capture कर लेता है फिर थोड़ा बड़ा दिखेगा आपको ओहो ये तो question पर आ गया चलिए जो बच्चे कह रहे हैं blur दिख रहा है समझ में नहीं आ रहा है उनके लिए अब आपको दिख जाएगा question दिखता है तो ये भी दिखना चाहिए ठीक है जो मैं विज्वल करवा सकता हूँ वो max to max दिखा देता हूँ जिन बच्चों ने नहीं खरीदा बाकी टैनियर ले लीजिए बाकी जिसने किताब लिया ऐसा नहीं है किताब के अंदर नहीं है किताब के अंदर भी सेम बाते बूली गई है क्या आप आपको clear visual है देख लीजे 54 एक बार फटा फट पढ़ लीजे किसी को दिक्कत है तो ठीक नहीं तो फिर हम अगला section तयार करते हैं चोबन भी सरिफ एक section में base बनाया गया इसलिए time लगा है बाकी section में तो provision बताना है फटा फट कहतम होना चालो हो जाएगा कह रहे हैं बच्चे कह रहे हैं सर हर question में section 54 का पढ़ेंगे क्या नहीं नहीं हर question में नहीं हर question में अलग अलग रहेगा ऐसा थोड़ी हर question में 54 का ही रहेगा tenure आपके पास शिवदास का tenure होगा उसके अंदर available है सारे notes डाले हुए मैंने शिवदास का tenure लेंगे वो available है चलिए आगे बढ़ें यह देख लीजिए सबको clear है आगे चल लेते हैं sir capital assets section 54 खतम होता है अगले sir next section है हमारा capital assets के अंदर यहां पर सबसे पहली बात जो यह land जमीन है अगर हम इसे बेचेंगे पहले तो यह बताइए क्या यह capital assets है के नहीं है यह जो मैं land बना रहा हूँ क्या यह capital assets है या नहीं है तो बड़ी basic सी बात है sir यह capital assets है है ना capital assets तो नहीं residential house नहीं मैं capital assets की बात करता हूँ capital assets की definition में क्या कहता है immovable property हुआ तो sir वो तो है ही अब यह capital assets दो तरीके का यहां पर हो सकता है या तो यह सिर्फ जमीन है या फिर यहां पर खेती यानि agriculture activity हो रहा है अगर यहां पर agriculture activity हो रहा है तो दो जगे हो सकता है यह खेती या तो आपके ruler area में हो सकता है या urban area में या तो गाओं में हो सकता है या तो शहर में हो सकता है sir या तो ruler area में होगा या urban area में अगर मैं ruler area की बात करूँ rural area की बात करूँ और urban area की sir rural और urban में क्या definition है difference है sir अभी पता चल जाएगा सरकार ने अगर इस पे खेती कर रहे हो खाली जमीन है तो कहीं भी हो भईया टेक्सेबल होगा अगर सिर्फ आप इस पे खेती कर रहे हो तो सरकार ने किसानों को न बहुत benefit दिया हुआ है exemption बोला हुआ है कि आप से हम इस बात पर टेक्स नहीं लेंगे इस पास पे नहीं लेंगे आप खेती करिए आप अपने आपको survival करिए अच्छे सरह यह living standard बढ़ाईए तो कहा गया जो गाउं में रहते हैं उनसे हम टेक्स नहीं लेंगे तो सर जब टेक्स नहीं लेंगे तो इसको capital asset से भी बाहर कर दिया गया definition में बोला गया capital asset सारे के सारे immovable property होंगे लेकिन उसमें agriculture land जो की rural area में है वो include नहीं होगा मैंने नीचे note में भी बताया था यानि सर urban area वाला जो होगा urban area वाला होगा वो include होगा अब सर rural area में कैसे पता चले इसका पूरा दायरा है जब हम agriculture chapter करेंगे तो वहाँ पे मैं पूरा sequence बताऊंगा कि आपके 10 km में mcd वाले आते हैं population इतना होना चीए 5 km में इतना है 20 km में इतना है वो पूरा है अभी फिलाल इस chapter के अंदर आपको पता होना चीए रूर्ल एरिये का हमारा capital assets ही नहीं है तो जब इसको बेचेंगे तो capital gain भी नहीं लगेगा यानि सर जब urban area में आपका capital assets हुआ तो क्या urban area में अगर आपका खेती कर रहे हो तो क्या ये capital assets है क्या आप बोलेंगे सर शहर में कहां खेती होती है मैं बता रहूं डेली में होता है किसी ने देखा है दिल्ली में खेती होते हुए बहुत जगे डेली के अंदर होता है खेती तो डेली के अंदर आप देखो यहां पर ऐसा इसलिए बोला गया क्योंकि बोला किसान के लिए income माफ कर देते हैं और agriculture income बोलते हैं आप दो activity कर लो basic activity और subsequent activity यानि आप अगर खुदी खेती कर रहे हो और उसको फिर काट भी खुदी रहे हो तो आपका मान लेंगे agriculture activity रूरल इरिये में किसान rural को बोला गया अर्वन को नहीं बोला गया अगर अर्वन को बोला होता तो पता चल रहा होता कि डेली के अंदर भी खेती है लोग बाग क्या करते घर बनाते घर के छट पे खेती करते और उस घर को बीच देते बोल देते ये मैं खेती कर रहा हूँ यहां पर और ये जो मैं खेती कर रहा हूँ, ये हो गया हमारा agriculture activity और agriculture activity अगर सरकार ने माफ कर रखा है तो हमने इस पर tax देना नहीं नहीं है, उसे capital assets से भाहर कर देते लोग वाग, तो बोला भाया, urban वाले को भाहर नहीं करेंगे, किसान ने बोला भाया, ठीक है, आप मेरी चालाकी को समझ गये हो, आप इसे बाहर नहीं कर रहें, इसके उपर taxable लगाओगे, लेकिन मैंने क्या करा है, मेरे पास एक खेत है, अब आपको पता है, जितना ज़्यादा बड़ा होगा ना आपका, उतने अच्छे से आप खेती एक कर पाओगे, मेरे पास एक खेत है, मैंने इस खेत को sold कर दिया, और मैंने एक बड़ा ले लिया, जहां पर मैं अच्छे से कर पाओँ अपनी सारी खेती, अगरी कल्चर एक्टिविटी बड़े अच्छे से कर पाओँ, तो अब मुझे क्या tax ले लोगे, मैंने ये 5 लाख रुपए का 5000 का खरीदा था, मेरे जितने भी पूरवज tax कमाना नहीं है, मानते हैं हम अर्बन में हैं, लेकिन tax नहीं हैं, हम खेती करना चाते हैं, एक बड़ा खेती लेते हैं, तो गुवर्मेंट ने बोला तुम्हें भी हम allowed कर देंगे, ऐसे काम करते हो, और तुम्हें जो allowed करेंगे न, वो करेंगे section 54B के अंदर, ये capital B है, 1961 से टेक्स बन रहा है तो 1961 से अब तक की चलाकी आपको पढ़नी है कंडीशन रखा गॉर्मेंट ने बोला भाईया सबसे पहले एगरी कल्चर लेंड कौन सा है एगरी कल्चर लेंड उसको मानेंगे हम जिस पे आपने वर्क किया हुआ हो ऐसा नहीं के आज ही आपने स्टार्ट किया एगरी कल्चर में नर्सरी वगरा सब कुछ आ जाता है आपने आज ही स्टार्ट किया और बोलो एगरी कल्चर लेंड डिड़क्शन ले लेंगे ऐसा नहीं है एगरी कल्चर का मतलब आपने इसके उपर खेती किया हो कम से कम दो साल इसका प्रूफ आपके पास होना चाहिए या तो आपने या तो आपके मम्मी पापा ने या आपके दादा दादी ने आपके परिवार वालों ने अगर इस जमीन पे खेती किया है तब मानेंगे ये agriculture land है पहला condition दूसरा इस agriculture land को जो बेचोगे हमेशा long term होना चाहिए long term होगा तभी हम आपको deduction देंगे, deduction देंगे, कैसे deduction मिलेगा तीसरा सर आपको यहाँ पे जो खरीदोगे तो आप फिर बोलोगे हमें time चाहिए तो सर एक साल पहले खरीद लो planning के साथ और दो साल बाद construction तो करोगे नहीं खेती में अब तो उसके लिए आपको नहीं मिलेगा एक चीज़ और ध्यान रखना एक होता है dwelling house dwelling house क्या होता है सर agriculture में पढ़ेंगे dwelling house होता है खेत में आप देखोगे नहीं कई घर बना लेते हैं उस खेत की रखवाली करने के लिए तो उस घर को भी अगर कोई बेचता है तो वो agriculture house माना जाएगा अगर गाउं में बेचा जा रहा है तो capital gain से बहार होता है उसे बोलते है dwelling house ठीक है सर घर कहां खरीदना है जो जमीन खरीदना है ना आपको आपकी इच्छा है खरीदना आपको एग्री कल्चर लेंडी है टेक्स प्लैनिंग के लिए आप खरीदो रूरल वाल यानि गाउं वाली जमीन खरीदो ताकि फिर दुबारा जब कभी बेचो तो वो क्या हो जाए टेक्स फ्री क्योंकि अगर मैंने गाउं वाली जमीन खरीद लिया रूरल वाली जमीन खरीद लिया तो वो कैपिटल एसेट्स नहीं है जब मैं दुबारा बेचूँआ तो शहर वाली अगर आप खरिते हो यानि आप कहीं भी खरी सकते हो या तो आप रूरल का खरीदो या आप अर्बन का खरीदो अगर आप शहर वाली खरीदोगे तो condition लगा देंगे तीन साल तक बेचना allowed नहीं है यानि सारा का सारा कहानी लगबग लगबग पीछे वाला आ जाता है बस यहाँ पर एक condition आ जाता है कि वहाँ पर ऐसा नहीं तक है उस घर में आपको इतने साल रहना है यहाँ पर बस आगया आपको खेती करना है वहाँ पर तब आपको exemption मिलेगा यह कब मिलेगा सर आपको agriculture land ही बेचना है और खरीदना भी क्या है आपने बोला सर मैंने घर बेच दिया घर बेच दिया 50 लाग का और एक खेत का मैंने जमीन खरीद लिया agriculture land खरीद लिया 10 लाग का सर 54B में deduction दे दो ऐसा थोड़ी होगा 54B कहता है आपका बेचना भी क्या है agriculture land और खरीदना भी क्या है agriculture land तब जाके आपको इसका deduction मिलेगा समझ मैं ही बात आपको क्या condition है फटा फट देखें condition number one वो जमीन जो होना चीए दो साल आपके खेती होनी चाहिए कौन करेगा सर मम्मी पापा आप कर लो अदाद अदादी कर ले इसके बाद आपको वो बेचना है long term होना चाहिए यानि 24 महिने के बाद बेचावा होना चाहिए खरीदना क्या है agriculture land इखरीदना है कहां पे खरीदना है सर या आप अर्बन में खरीदो रूरल में यह आपकी इच्छा है लेकिन खरीदने के लिए एक साल पहले वाला भी चलेगा सेम यर भी चलेगा दो साल बाद वाला भी चलेगा और दो साल बाद वाले के लिए आप पैसे को जमा करवा दो कहां capital gain deposit account के अंदर आप जमा करवा दीजिए उसको सर इसके बाद अगर आपने agriculture land rural area में खरीदा तो कोई दिक्कत नहीं बेच दो कोई taxable ही नहीं होगा अगर urban area में खरीदा तो तीन साल तक hold करके रखना बेचना नहीं है तभी आपको deduction मिलने वाला है सर इसी सभी को मैंने क्या कर रहा है अभी मैं पढ़ देता हूं इस पर question नहीं ले रहा मैं सिर्फ मैं इसको पढ़ देता हूं क्या कहता है पढ़ते हैं कहता है sir who can claim individual और क्या करना है urban agriculture land विक्कॉस आपका क्या कहता है इसको अलग से कर देता हूं है हाइलाइट कर देते हैं तो शायद जादा दिखें यह लेगे कहता है sir urban agriculture आपको लेंड ही क्या करना है transfer मतलब sold करना है sir urban सब्द का इस्तमाल इसलिए किया गया क्यूंकि because rural agriculture land is not our capital assets यह मैंने समझा दिया इसलिए सिर्फ urban सब्द का इस्तमाल किया गया सर क्या कितने टाइम के बाद बेचना है एग्री कल्चर लेंड शुड भी यूज़ बाए पेरेंट्स एग्री कल्चर परपस एट लीस्ट टू इयर बिफोर दाट ट्रांसफर पुराने आपको किया हुआ होना चाहिए सर इसके बाद और क्या है और कहता है आपका कौन सा होना चाहिए सर लॉंग ट्रम और शॉट ट्रम हाँ यहां पर मैं बताना भूल गया एग्री कल्चर में आपको शॉट ट्रम भी दिया गया है लॉंग ट्रम भी चलेगा और शॉट ट्रम भी चलेगा तर यह बात है जो ड long term long term long term अभी देख लेंगे बाद में अगले पेच पे हैं कहां पे हैan हां ये रहा तो बाद में देख लेंगे पहले िहें देखते हैं चलिए eligible सर eligibility का मतलब क्या है eligibility मतलब आपको क्या खरीदना है आपको weather in ruler area और urban area इसका line थोड़ा इधर सिफ्ट हो गया था वैदर एक्वाइर यह पहले यह वाला पहले है वैदर एक्वाइर एग्री कल्चर लैंड इन रूलर एरिया और अर्बन एरिया कहानी यह है थोड़ा सा वो ना टेबलर फॉर्म में गलत हो गया आगे पीछे समझ मैं तो वो समझ जाईएगा जो मैंने कट किताब में मिल जाएगा सर क्वांटम अमाउंट सेम वही लोवर मिलेगा आपको क्या कैपिल गेंड डिपॉजिट में यस सर कैपिल गेंड डिपॉजिट में आप रख सकते हो तो यह था हमारा सेक्शन नंबर 54B बताइए इसमें कोई डाउट प्रोविजन में बताइए ड रुख जाईए पहले इसको तो पढ़ लीजे कोई डाउट है तो पूछ लीजे अभी तक क्या क्या हो गया कैपिल गेंड में इस पे सवाल अगली और देखिये मैं रिवीजन करवा रहा हूं उससे ज़्यादा आपकी रिस्पॉंसलिटी बनती है कि आप रिवीजन करें इ सर बात अगर करें क्या होता है सर सबी तरीकी का प्रॉपटी को कैपिल एसेट कहते हैं चाहें बिजनस से रिलेटीट ओन बिजनस लेकिन इसमें कैटिगराइज कर दिया गया अगर वह और है या EU मूबेबल इमूब उन तो सारे के सारे एसेट क्या होते हैं कापितल एसेट होते हैं except बताइए कौन सा जितने भी इंदर देखा जाए सर तो को छोड़ दिया गया है रूररे एरिये का क्या एकर लैंड को छोड़ कर करें तो बिजनस के यूज के बात करें तो बिजनस में तो सभी capital gain है प्रस्टनल के अंदर कोई capital gain नहीं लगेगा लेकिन यहाँ exception है jewelry होगा तो लगेगा आपका archaeological collection है तो लगेगा sculpture है तो लगेगा drawing है तो लगेगा art है तो लगेगा painting है तो लग जाएगा आपका सर इसके बाद हमने क्या देखा capital assets समझ लिया सर capital assets होना चाहिए कौन से दो type के हमारे capital assets होते है यह transfer वाली point इतने important है नहीं तो सर capital यह मैंने definition बता दिया था आपको क्या क्या लगना है यहाँ पे भी note में देखे लिखा था capital asset does not include stock in trade, ruler agriculture land और यह सारे जो मैंने bond वगेरा लिख लिखा हुआ है यह सारी बाते हैं तो मैंने कोशिस करी है कि सारे सारे points ना छोटे से चार्ट में क्यूंकि बहुत बड़ा chapter है यह तो आप चार से तीन से चार पेज में ना पूरा chapter पूरा revise हो जाए practice तो आपके उपर करने की है सर capital assets कितने type का होता है या तो होगा short term या तो मैंने में land and building है preference share unlisted share है 36 मैंने में बाकी बचा हुआ सभी को रख दिया गया है इसके बाद हमने क्या देखा था सर इसके बाद देखा था calculation कैसे होगा कुछ बच्चे पूछ रहते सर short term पे क्या indexation नहीं होता देखो यहां short term पे मैंने कहीं भी word नहीं लिखा है कि आपका cost of acquisition इंडेक्स यहां पे लिखा हुआ index cost of acquisition तो short term में इंडेक्सेशन नहीं होगा long term के अंदर होगा कुछ एक ऐसे assets हैं जिसके ऊपर कभी भी इंडेक्सेशन अलाउड नहीं है चाहे वो short term हो चाहे long term हो कौन कौन से सर कुछ depreciable assets जैसे plant and machinery और furniture कुछ debenture और bond सारे debenture और bond कभी भी long term नहीं होगे हम इसे short term होगे और listed equity share पे इंडेक्सेशन अलाउड नहीं है इसके नीचे की खरीदा हो 142001 से पहले तो हम market value consider करेंगे 142001 के वाला और indexation भी उसी दिन से लेंगे इस सवाल में क्या देखा था सर इस सवाल में हमने फिर से again वही देखा था यहाँ पे अगर कोई भी property मिल जाता है आपको यहाँ पे gift वाला था शायद gift में तो आपको यहाँ पे cost of indexation किस cost of improvement अगर 2001 से पहले का improvement है तो उसको ignore करते है 2001 वाले बाद को आप normal consider कर लेते हो तो कुछ सवाल हमने देख लिया था मेरे हिसाब से यह सारा point आपको याद होना चाहिए tips पे यहाँ तक clear है अगली class के अंदर sir क्या करने वाले हैं वो provision मैं बता देता हूं next class के अंदर sir हम पढ करने वाले हैं सर यह पूरा का पूरा 54 बी 54 आपका डी बी तो होई गया डी इसी डबल एफ जी जी ए जी बी इन्पॉर्टेंट कौन सा है sir हर बार 54 और 54 बी रिपीटिड मोड पे आया हुआ है एक्जाम के अंदर एंड डाइं मतलब कि आता ही आता है लगबग आ जाता है बाकिया असा नहीं कहारा कि डी इंपॉर्टेंट नहीं है हा लेकिन practical question में नहीं आता ये दोनों practical question में आ जाता है कुछ section और भी देखेंगे अगली class के अंदर ये section जैसे ही खतम कर लेंगे हम फिर हमारा section 45 की कुछ series रह जाती है वो कर लेंगे special case से कुछ उसके बाद फिर capital gain के हम practical बड़े-बड़े सवाल कर पाएंगे ठीक है और फिर मिलते हैं चलिए अब बताईए किसी का कोई doubt है तो ठीक है मैंने कहा पहले आपने करना है basic जो बच्चे नए है basic मतलब basic concept जो है tax का उसके बाद आप इस chapter पर आईएगा तो आपको समझ में आएगा otherwise फिर आपको confusion रहेगा जितने बच्चे नए है चलिए सर capital budgeting sorry capital budgeting कहा रहा हूँ सर देखिए हमने section 54 कर लिया जिसके अंदर था के आपका या हो individual या HUF जिसको deduction मिलेगा नमबर दो घर जो आपको बेचना था वो residential HP बेचना था नमबर तीन ये long term होना चाहिए नमबर चार आप दो साल के बाद खरीदे या एक साल बिफोर खरीदे और construction के लिए तीन साल नमबर पांच CG में deposit कर सकते हैं जो खरीदना है वो maximum दो करोड से उपर नहीं होना चाहिए और टू हाउस ही अलाउड है और नमबर छे आपने जो घर पर्चेस किया हुआ है उस पर्चेस को सोल्ड नहीं करना तीन साल तक ये था 54 सर ऐसे ही हमने 54 भी देखा था सर ये भी था इंडिवीज्वल के लिए और हुएफ के लिए सर इसके अंदर एगरी कल्चर लेंड बेचना था सर ये एनी चाहे आपका लॉंग ट्रम हो चाहे आपका शॉट ट्रम हो इसके अंदर देखा जाए तो आपको अगेन बनाना तो है नहीं कंडिशन ये है कि आपको एगरी कल्चर अक्टिविटी दो साल तक आप ने किये हो या आपके मम्मी पापा ने या दादा दादी ने इसके उपर एगरी कल्चर अक्टिविटी किया हो इसके बाद सर इसके अंदर क्या था सर आपको जो बाई करना है सर बाई करना है agriculture land ही buy करना है और आपकी इच्छा है कहीं भी करिए और इसको sold नहीं करना यही कुछ condition था हमारे पास दो लेकिन what about फिर से कुछ लोगों का कुछ public का यह reaction था sir हमने घर बेच दिया और हम घर नहीं खरीद रहे हमारे पास दो घर था एक घर हमने बेच दिया अब हम घर नहीं खरीद रहे तब भी क्या आप capital gain लोगे हमारा जो घर बेचने का मुद्दा था हमें अपने घर पे बहुत urgent work था या हमें नहीं चाहते कि ज़्यादा मकान हमारे पास हो ऐसे situation में government ने बोला कि हम एक section लेके आते हैं अब सबके लिए लेके आएंगे ये section आपको exemption 54 EC में लेना है तो सबसे पहले किसको मिलेगा किसी को भी मिल सकता है चाहे आप company हो चाहे आप partnership हो चाहे आप AOP, BOI कोई भी हो हर किसी को सर यहाँ पे assets क्या बेचना है क्या assets बेचना है बोला कोई assets बेचो सर अगर घर हम बेचेंगे तो क्या deduction मिल जाएगा बोला घर बेचके घर खरीदते हैं तो तो 54 में हो आप लेकिन घर बेचके जो हम बताएंगे वो खरीदना है तो आजाओगे 54 EC में सर अगरी कल्चर लेंड बेचके अगरी कल्चर लेंड खरीदा तो 54 B में हो लेकिन अगरी कल्चर लेंड को बेचके जहां हम बताएंगे वहाँ पैसे लगाओ तो आप आजाओगे 54 यानि एनि काई्ड ओप एसेट्स गोल्ड बेचो घर बेचो कोई भी एसेट्स बेचो आप को जहां हम बोलेंगे वहाँ पर इंवेस्मेंट करना होगा को kalo yield यहां पर बोला गया आपको एक्जाम्पल है कि इतनी ज़्यादा बुरा हालत होने की या इतनी बैड कंडिशन में आने के वेज़ तो उसने करजा बहुत ले लिया था चाइना से स्पेशली तो चाइना का वो इंटरस्ट भी नहीं दे पा रहा था प्रिंसिपल तो दूर की बात है तो चाइना ने बोला बाहर वालों से ना लेके अंदर ही क्योंकि इंडिया के अंदर बहुत पैसा है आप आबादी देखो 130 करोड एक एक रुपे किसी से लेके देखो करोड़ पती बन जाओ गया तो गौर्मेंट क्या पॉलिसी लाती है पैसे की जुरत होती है तो गौर्मेंट क्याती बॉंड अंग लेके आरे हैं कि डेली के लाख घर बिक्ते हैं और खरीदे जाते हैं लाख एशेट्स बिक्ते खृब ग़र्मेंट भारेल करो हैकोय यां तो मुछे कैपिटल गेंदो अगर बचना चाहते हो तो जहां बोल रहे हैं पैसे डाल डू को दाल दो को पैसा जरृत पढ़ कर दिया AI जो कि नितिन गटगरे इस टाइम पे हमारे देश का जो ट्रांस्पोर्ट मिनिस्टर वो क्या करते हैं सड़के बनाते हैं अब सड़क मामूली थोड़ी है यहां से आप पंजाब जा रहे हो कितनी लंबी दुर है तो पूरा त्यार करना काफी पैसा लगता है करोड लाखो करोड रुपए लग जाते हैं लेकिन वो सड़क बनाते हैं जब तो वहां से पैसे आते हैं टोल टेक्स के तुरों को लेकिन पहले लगाएंगे तबी तो टोल टेक्स से पैसे आएंगे तो गवर्मेंट ने क्या करा भाया हम जाते हैं एक तो वर्ल्ड बैंक से पैस हम आपको exempt कर देंगा, आपसे tax लेंगे यह और मजे की बात यहाँ पर आपको हम FD से ज़्यादा interest भी देंगे, आपको FD से ज़्यादा, यानि interest भी ज़्यादा, interest भी tax free, interest पर भी हम नहीं लेंगे tax, कुछ ऐसे लेके आते हैं इसकी, यानि आपका फायदा ही फायदा रखें गया हुए हाँ पर, ताकि आपने एक करोड रुपए का घर या 40 लाग, 50 लाग का घर से पैसा कमाया है, capital gain आपका मान लेते हैं, 50 लाग है तो 50 लाग के ओपर 20% कितना जाएगा, 10 लाग रुपए tax, पचा क्या, 40 लाग जेम में, 10 लाग तो चलाई गया, आपने क्या करा 50 ल लाग रुपए का रेटन मिल चुका है, समझ रहे हो, अगर आप मान लो उस पैसे को नहीं जमा करवाते हो, गवर्मेंट के अकाउंट में, तो ऐसे situation में 10 लाग का tax गया, एक तो ये चला गया, आप 20%, अब सर 20% FD के पर पता है कितना rate चल रहा है, 6%, चार साल पैसे जमा करो दूसरा, इस पैसे को पांच साल तक निकालना नहीं है, ऐसा नहीं कि आज जमा करवा दिया, कल डिडेक्शन लेकर कर बोलो कि ला मेरे पैसे वापस दे दे, अब मैंने दे रहा, बोला पांच साल तक लोक इन है, लोक इन का मतलब क्या होता है, उसको फ्रिज कर दिया जाता है, पांच साल तक आप इसमें से पैसे निकालना नहीं है, निकाल सकते हो, तो जैसे ही निकालोगे, तो capital gain में taxable हो जाए, अगर ये law बना देते हैं, निकाल भी नहीं सकते, तो लोग पैसे नहीं डालते हैं, बोलते हैं, अगले साल पैसे की जूरत पढ़ जाए तो, तो न तो ऐसे जगहे पे जो government ने specify किया, develop करने के लिए fund की जूरत है, तो government बाहर से ना लेके किस से वसूल रहा है, इंडिया में, इंडिया के public से ही वसूल रहा है, जब इंडिया के public से ही वसूल लेगा, अगर government पैसे को इखटा करेगा, तो उसके पर कोई press rise हो गाए नहीं, क् के government खा जाएगी, क्योंकि अभी road बना दिया, उस road से जितना toll tax आ रहा है, वो सब आपको धीरे-धीरे मिल जाता है, तो government ने एक तरीके से free fund में बना लिए अपना road, पैसे भी खटा कर लिए उससे, और वो, तो ये R.E.C. NHI, सर इसके अंदर, बोला भया, हम सीदी सी बात बोलते हैं, छे महीने के अंदर, अंदर आपको ये bond खरीदना है, छे महीने के अंदर यहाँ पैसे लगाने है, इसके अंदर क्या सोचना, दो साल पहले, एक साल बात वाले बात, आपको पता है, यहीं पैसे लगाना है, तो छे महीने के अंदर अंदर लगा दो, अगर छे म तो अगर आप इस तरीके से काम करते हो तो आपको deduction मिल जाएगा कहां पे 54 तो 54 EC क्या कहता है कोई भी assets बेच के government के कहे हुए bond के उपर पैसा लगा दीजिए आपको deduction मिल जाएगा जो bond खरीदा है या जो आपने infrastructure जो भी bond खरीदा है उसको कितने साल तक नहीं बेचना पहले तीन हुआ करता था उसको lock-in period कर दिया 5 कितने पैसे सर इसमें लगा सकते है maximum limit government ने कर दिया भी जादा नहीं 50 लाग से उपर लगाओगे तो deduction मतलब 50 लाग रुपे तक का deduction available है अगर आपने मानलो 60 लाग रुपे लगाया है तो मिलेगा 50 का ही maximum limit कितना है 50 लाग जो कि not a small amount huge amount है आपको कितना मिल जाएगा 50 लाग का deduction मिल सकता है कितने दिन में आपको investment करना है 6 महने में investment करना है ये था हमारा 54 EC तो फटा-फट से एक बार हम पढ़ लेते है 54 EC क्या कहता है सेम EC पे है 54 EEV 54 EE बाद में आया ये शुरू से चल रहा था तो कुछ section बीच में आता है तो 54 EE भी देख लेते हैं फिर एक साथ ही पढ़ लेंगे सर 54 EE कहता है वो भी यही कहता है 54 EE कि any kind of कोई भी किसी भी तरीके का assets बेचिये और आप हमारे बताए हुए जगह पे पैसे लगाई है यहाँ पे तो bond था वहाँ पे उन्होंने assets बता दिया इस assets में लगाई है पैसे जैसे कि मानलो अभी हाल फलाल में जो ज़्यादा से ज़्यादा government promote कर रही है EV को, electric vehicles को, solar को, अब भाई electric vehicle बनाने वाली company को पैसे की जुरत पढ़ रही है, government ने कहा इसके assets करी दो, मतलब यहाँ पैसा लगाओ, तो हम आपको 54 EE में deduction देंगे, solar जो company काम करें, आप solar के काम में assets में पैसा लगा दो, मैं एक example ले रहा हूँ, तो यहाँ पैसा लगाओगे, तो हम deduction कहाँ देंगे, 54 EE में, यह तो पहले तो solar का कोई मतलब नहीं था, पहले EV का, तो नए नए जैसे जैसे आते हैं, तो government क्या करते हैं, वहाँ पे subsidiary भी देती है, उस तरीक से, और उसी के according रहता है सारा, बच्चे कह रहे हैं, सर वीडियो lag हो रहा है, एक बार रिफ्रेस कर देता हूँ, कोई बात नहीं, अब दुबारा चेक कर लीजिए, तो सर 54 EE भी same है, मैं एक बार पढ़ूँगा, आपको समझ में आ जाएगा, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, तो चलिए सर, पढ़ लेते हैं, आपके सामने, और हाँ, मजे की बात इसके अंदर एक चीज़ हो, जैसे कि इन दोनों सेक्शन में, आपको capital gain deposit में पैसा जमा करके रख लेते थे, सर capital gain deposit में इसलिए रख लेते थे, मकान ढूंड रहे हैं, एक डेट साल लगे कह दिया मैंने, exemption, चलिए सर, क्या कहता है, section, 54 पहले EC कर रहे हैं, किसको मिलेगा, who can claim, कोई भी, asset transfer, ये थोड़ा सा error है, सर ये error है, ये थोड़ा सा इधर वाला point, इधर shift हो गया, यहाँ पे होगा, any long term capital assets, जिसके पास 10 years है, वो ठीक कर लेंगे, सर, ये error है, यहाँ आएगा, any long term capital assets, यानि as it is same, इसके बाद कहता है, period of position of the assets, any long term capital assets, यानि आपका long term होना चाहिए, LTCG, यानि long term के अंदर, मतलब सर, shares को अगर 13 महने बाद, अगर बेच के कहीं, इसमें पैसे लगा दे चलेगा, चलेगा, land and building को 25 महने बाद चलेगा, jewelry को 37 महने बाद चलेगा, यानि हर किसी के लिए long term अलग अलग है, तो यहाँ पे जो long term था, उसके लिए ये बताया गया, समझ रहे बात को, आगे कहा गया, सर, nature of eligible exemption, कौन सा मिलेगा, सर, long term मिलेगा, long term मिलेगा, आगे देखते हैं, eligible, सर, eligible, ये हमारे 54 EC, मैं यहाँ लिख देता हूँ, यहाँ मैंने एक बार दिखाने के चक्कर में, 54 EC है, और ये 54, ठीक है, कहता है, क्या खरीदना है, सर, eligible new assets, कौन से new assets खरीदा जाए, कहता है, सर, new assets जो खरीदना है, bond, NHAI, REC Power, Finance Corporation, Indian Railway Finance Corporation, Indian Railway को, any bond notified by the central government, redeemable after 5 years, और maximum limit 50 ला, कहता है, कहता है, कहता है, भाईया, bond, REC का, Railway Corporation का, या फिर NHAI का, bond खरीदना है, अगर सरकार को लगता है, कहता है, और किसी भी point से कहीं develop करना है, तो वो official gazette के अंदर notify कर देगी, और उस दिन से इसके अंदर वो point भी add हो जाएगा, भी तो 3 ह है, एक तो REC, REC क्या है सर, Ruler Electronic Company Corporation है, जो कि गाउं-गाउं बिजली पहुच जाने का काम करती है, तो यह REC है, इसके बाद सर, और क्या है सर, NHI तो पता ही चल गया है, Railway Corporation में मतलब अब देखा होगा कि, जब first time पे Indian government आई थी, या जब भी government आती हो, तो railway में सबसे बड़ अब add-on कर दिया गया है, Railway, और उसको redeemable का मतलब क्या होता है सर, उसके पैसे आपको निकालेने नहीं है, कब तक 5 साल, कितने रुपए देने है, सर, maximum period of allowed investment, कब कर सकते हो, तो बोला गया सर, करना है, 6 महने में date of such transfer, जिस दिन बेचोगे, 6 महने के अंदर हो जाना चाहिए, quantum amount, तो सर, amount जो दिया गया, lower of कितने 50 लाख, इस से ज़्यादा कर दो, मना नहीं है, सरकार बोल दिया है, दे दो, लेकिन आप deduction सिर्फ 50 लाख का ही ले पाओगे, exemption, समझ में आई बात आपको, सर क्या capital gain है, नहीं है, deposit में, नहीं है, ये था 54 EC, अगला है 54 EE, सर 54 EE, एक ही यह यहाँ पर, 54 EE, सर 54 EE क्या कहता है, similar, एकदम same, कुछ फरक नहीं है, कहता है कि any SSC किसी को मिलेगा, चेक करिये, long term capital assets कोई भी होना चाहिए, same है, any LTCA specified assets 142016, 142016 के बाद आपको वो assets खरीदना है, जो specified कर दिया गया हो, उसके कानून में, specified का मतलब मान लेते हैं, इस साल government ने, जो भी government है, finance minister, उन्होंने का के, जो व्यक्ति EV, electronic vehicles की company के equity share खरीदेगी, तो उससे क्या होगा, उस company के पास पैसा आएगा, और आपको 54 EC में, exemption मिल जाएगा, अगले बार trend आ गया, solar का, उसने बोला, अब electric vehicle नहीं होगा, जो solar में पैसे लगाएगी, उसको मिलेगा, इस तरीके से company, जो government है, वो notify कर देगी, आगे कहता है, ये long term ही होना चाहिए, सर, short term में नहीं मिलेगा, उसके बाद देखें, क्या कहता है, investment करना है, of whole or any part of capital gain in long term specified filed assets, as spitulated in the section maximum 50 लाग transfer after three year, maximum 50 लाग, सर, यहाँ पे तीन साल है, जैसे यहाँ पे पांस साल तक redeem नहीं करना था, यहाँ पे थोड़ा relaxation दे कितना कर दिया गया, तो जैसे कई बार लगता है, सर, जब ये section था ही, तो इसको क्यों जिन्दा किया, जब ये section था, तो option दे दिया गया, अगर तुमें करना पसंद करोगे, सर, investment should be made within a six month, यह सब कुछ सेम रखा गया, lower 50 लाग capital gain deposit का यहाँ पे भी नहीं मिलने वाला है, बड़ी सीधी सी बात है, तो हमने अभी 54B, 54, 54EC और साथ के साथ हमने 54EEB देख लिया, किसी को कोई दिक्कत है, तो बताईए, कोई समस्या, कोई परिशान यहाँ तक सब कुछ समझ में आ रहा है, यहाँ तक बताईए, कोई समस्या परिशानी practical question हम लेंगे इसका, मैं सोच रहा हूँ, पहले एक बार पूरा चार्ट कतम कर लें, फिर practical question लेंगे, किसी को कोई दिक्कत हो, तो बताईए, खुशी का कहना है दिक्कत है, येस अच्छा, वो इसकी पूछ रहे हूँ, clear है, ठीक है, ठीक है, समझ गए, समझ गए, समझ गए, समझ गए MD, Sunover, आप चैट में लिख दीजिए, जो doubt है, जिसका भी, क्योंकि देखो, doubt के बाद, जो मैं लेता हूँ, session, वो अभी तो नहीं, आप register रखा करिए, लिख लिया करिए, कि last के class में, क्योंकि अभी एक बार मैंने लेना चालू किया, फिर काफी बच्चे फिर पूछने 54 EC, 54 EC सायद आप late join हुए हो, इसलिए है, मैं भी last में hand raise करके, मैं दुबारा से पूछ लूँगा, बता दूँगा, वैसे normally 54 EC क्या कहता है, मैं बता दूँ, सर 54 EC कहता है, कि आप कोई भी assets बेचिए, और आप खरीद लीजिए notified bond को, तो आपको exemption मिल जाएगा, लेकिन 6 मेने के भीतर खरीदना है, और उस bond को 5 साल तक भी बेचना भी नहीं है, और आपको maximum 50 लाग रुपए तक ही खरीज सकते हो, simple सी बात है, अब हम आगे पढ़ते है, 54 D, कुछ section ऐसे हैं, जिसे साथ-साथ पढ़ा जाए तो ज़्यादा बेटर है, 54 G और 54 G A ये तीन section आप एक साथ पढ़ते हैं, तो ज़्यादा समझ में आता है, इसलिए मैंने पहले EC कर लिया था, हांजी, कहां पर, long term capital assets, LTC, A कर दो, G कर दो, बात है किये, सर, ये जो section बनाया गया, ये industrialist के लिए बनाया गया, industrialist मतलब जिनका business है, factory है, क्योंकि आपको बोला गया, कोई भी assets आप बेचते हैं, any kind of assets, तो वहां से जो बेचने पर फायदा होगा, उसे capital gain के अंदर हम डाल देंगे, और उस पर हम tax लेंगे, आपका factory पूरा बेचोगे, तो वह भी capital gain का ही पार्ट है, company बेचते हो, वह भी capital gain क्योंकि company is also capital assets है, तो ये सब capital इसका पार्ट है, कई बार क्या होता है, कि आपकी company आपका factory कहीं है, government को वो जगह पसंदा गई, वहाँ पर कोई project करना है, metro जाना है यहाँ से, आपकी बहुत बड़ी factory है, तो government क्या करेगी, उस factory को वहाँ से हटा देगी और बदले में आपको पैसे देगी, बदले में क्या देगी, ऐसा होता है नहीं होता, होता है आपका जमीन था factory, जमीन की बात नहीं कर रहा है, मैं factory की बात कर रहा हूँ, industry की बात कर रहा हूँ, ऐसे point को बोलते हैं compulsory accusation तो sir यहाँ पर capital gain कैसे निकलते हैं हम आगे वैसे पढ़ेंगे आपने मान लेते हैं कि उस factory को और factory के अंदर majorly land and building तो आपका जो land and building है वो आपने purchase किया था 10 लाख का और government ने valuation किया उसका एक करोड रुपे और एक करोड अकाउंट में आगे तो आपके 90 लाख रुपे तो बन गए ना capital gain 90 लाख पे 20% आपको 18 लाख रुपे तो देने पड़ेंगे ना सरकार को आप कहते हैं sir एक तो हमारी factory भी आपने अच्छी बज़ी चल रही थी सबकुस सेटप था आपने मेरे factory को भी क्या करा है यहां से हटा दिया चलो factory हटा लिया और उससे जो हमें पैसे हमें नहीं कमाना capital gain लेकिन मजबूरी में आपने कर दिया तो यह पैसा आप मुझे दे रहे और ठीक है मेरे account में आ जाएगा लेकिन इससे जो capital gain इस पर टेक्स क्यों दे गवर्मेंट ने कहा कि आपको अगर इस पर टेक्स नहीं देना है मैं ऐसा नहीं कह रहा मानता हूं कि आपके फैक्टरी था और आपके फैक्टरी को हटा दिया गया तो आपको इस पर capital gain देनी की अवशकता नहीं है हम लेके आ रहे 54D ऐसा तो नहीं हमने यहां से फैक्टरी खाली करवाई है आपकी तो आप फैक्टरी लगाओगे ही नहीं तो ऐसे सिचुएशन में आप निउ फैक्टरी लो कहीं भी लो जहां आपकी इच्छा हो और निउ फैक्टरी जितने भी amount का लोगे whatever amount का लोगे आपको deduction मिल जाएगा exemption मिल जाएगा वो मिलेगा 54 T के अंदर, यानि आपके factory, आपके industry को government ने acquire कर लिया, तो machinery तो ले जाओगे, plant ले जाओगे, उसको थोड़ी ना बेचने के लिए कहा है, सिर्फ जमीन ही तो खरीदा है, तो जमीन बे capital gain हुआ है, तो अगर जहाँ भी आप जमीन खरीदती हो, वहाँ पे आपको exemption मिल जाएगा, और exemption मिल जाएगा कहां 54, लेकिन वहाँ condition रखी गई, ऐसा नहीं कि आपने factory को दो मेहने पहले ही लगाया हूँ, और फिर आप exemption ले लो, आपका factory कम से कम वहाँ पे आपने factory में काम किया हो कम से कम दो साल, दो साल तक उस factory को आपने चलाया हो, तो आप इस exemption को claim कर लोगे 54D के अंदर, सर नई factory लेने के लिए land, अगेन वही बात, land खरीदोगे तो इतनी जल्दी है नहीं, दो साल और तीन साल वाली बात यहाँ पे आ जाएगी, यहाँ पे एक साल पहले तो नहीं करोगे आप, तो कहा गया कि कोई भी industry, कोई भी factory government compulsory acquire कर ले, compulsory का मतलब सर आप नहीं बेचना चाहते, लेकिन government ने खरीद लिया, compulsory acquisition कर लिया, तो ऐसे situation में आपको exemption मिलता है 54D में, यानि आपकी factory को किस ने खरीदा, आपके land and building को किस ने खरीदा, government ने, तो exemption मिल जाएगा 54D में, इसके बाद आया सर 54G, government का intention था चलो, एक 54D बनाया, तो 54G भी बनाई देते हैं, कुछ दिनों के बाद लेके आया, section 54G, उनने का के गाउं को develop करेंगे, और किसी भी ruler area गाउं को develop, एक ही condition में हो सकता है, रूजगार, आप सब डेली में हो, डेली उनिवेर्सिटी से पढ़ रहे हो, ultimately goal है, job, अच्छी job मिल जाए, तो अगर सारा यही same, आपको आपके ruler area में भी मिल जाए, तो आप आओगे नी Delhi, आप वही रहोगे, ऐसे situation में, government को क्या करना था, अपने develop करना था, ruler area को, सर, ruler area को develop करने के लिए, government क्या करती है, incentive निकालती है, plan निकलती है, बोलती है कि भाईए, यहाँ factory लगाओगे दिली में, 40% tax, गाओं में factory लगाओ, tax ही नहीं लेंगे, यानि यहाँ एक करोड़ी की कमाई पर, 40 लाग सरकार को देना होगा, मैं example ले रहा हूँ, और आप गाओं में लगाओगे, तो आप से हम tax नहीं लेंगे, तो आप क्या होगे, कि हम सहर को छोड़ के कहाँ चले जाएं, गाओं में चले जाएं, और वहाँ जैसे ही factory जाना चालू होगा, उस जगह पे, हर ruler area में, तो आपका तो फाइदा है, साथ के साथ government के point of view से, वहाँ पे employment भी क्या हो गया, मिल गया, तो government ने कहा, कि आप अपनी factory हम जबर्दस्ती नहीं कर रहें, आपका urban area में है, urban area में आपका factory है, इसे बेचिये, और ले जाए रूलर area में, अपने इच्छा से, आप अपनी factory को बेचिये, और ले जाए कहाँ पे, ruler area में अपने इच्छा से, जब आप अपने इच्छा से ruler area में ले जाएंगे, तो वहाँ पे आप plant and machinery, और land and building दोनों की हम बाते करेंगे, plant and machinery और land and building, पन नीचर cover नहीं करेंगे यहाँ पे, क्योंकि जब आप गाउं रूलर area में जाओगे, तो में भी possibility है कि बहुत ज़्यादा दूर जाना पड़ जाए, तो machinery को आप setup ले जाओगे, दूर जाना पड़ रहा है, तो वहाँ पे हम इसका भी exemption, तो अगर कोई भी land and building आपने बेचाओ, plant and machinery आपने बेचाओ, तो exemption मिल जाएगा 54G में condition यह है, कि आपकी factory को शहर से बेच के कहाँ जाना है, और खरीदने के लिए अगेन वही condition है, दो साल, बनवाने के लिए factory को तीन साल, कितने limit होगा, यह long term मिलेगा आपको, किसको मिलेगा यह, किसी को भी मिल सकता है, जो इस तरीके का काम कर रहा है, industry की बात चल रही है, तो पहले वाले point में, इस वाले point में similarity है, यहाँ भी factory बिक रहा है, और यहाँ भी factory बिक रहा है, फरक यहाँ की factory जो है, गौर्मेंट खरीद रही है, और यहाँ की factory आप अपनी इच्छा से बेज के कहां जा रहे हो, गाउं में जा रहे हो, और बाकी सारी condition यहाँ पर same है, क्या यहाँ पर CG मिलेगा, हमें capital gain deposit अकाउंट में जमा करने के लिए time बिलकुल मिलेगा, जरूरत है यहाँ पर, सर अगला आगया हमारा 54GA, गौर्मेंट को जब बहुत ज़ादा एकदम से develop करना होता है, किसी भी जगह को, तो एक area government point out करती है, और उस area को develop करने के मतलब है, कि वहाँ पर सभी इंडूस्रियस्ट को, बोले के आप वहाँ पर जाओ, आप हम pressurize करके काम नहीं करा सकते, सर इंडिया के अंदर, अपने आप करोगी तो ज़्यादा बहतर, और अपने आप इंसान तभी करता है, जब free में मिले, अगर जियो जब आया था, आपको बोलता है, सिम ले लो, यह देंगे, नहीं, free में बाटा, तो line में लग-लग के लिया लोगों ने, कोई pressurize नहीं था, चार बज़े सुबह-सुबह उठके भी लिया है लोगों ने, जब data नहीं हुआ करता था पहले, तो pressurize नहीं करेगी, गवर्मेंट ने बोला, कि इस area में जाओ, एक notified कर दिया, जैसे कि noida, noida जो है, noida भीजा गया, बोला भीया, noida में जितने भी जाएंगे, पहला, import-export पे कोई tax नहीं लेंगे हम, करो import-export का का काम करो, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, दूसरा, आपको loan जो है, हम interest-free provide करेंगे, आप loan लीजिए, business वहाँ पे setup करेंगे, और हम ब्याज बहुत nominal लेंगे, loan के लिए guarantee हम बन जाएंगे, आप loan लेके अपना business start करेंगे, कुछ condition है, वो fulfill करेंगे, यानि आपको बहुत सारे benefit, आपके जितने assets है, assets पे आपको 10% का depreciation मिलता है, आप 10 की जगह पे 20% का depreciation profit में minus करने देंगे, आपका profit कम कर देंगे, tax rate हर जगह पे 30% है, आपसे हम 15% tax लेंगे, लेकिन condition है, आपकी factory यहाँ पे होनी चाहिए, और ऐसे factory जिसको government notify कर देती है, इस area को बहुत जल्दी develop करना होता है, उससे बूला जाता है special economic zone, special economic, तो अगर कोई व्यक्ति, कोई भी कहीं से भी factory बेचे, कहीं से भी, चाहे rural से बेचे, चाहे urban से बेचे, और इस area में जाके अपने factory को open कर लेता है, तो उसको जो deduction, उसको जो exemption मिलेगा, वो GAK कोर्डिंग मिलेगा, 54, जी है, यहाँ पे बोला गया, यहाँ furniture भी रखा गया, अब ध्यान दीजिए का, यहाँ पे क्या था sir, land and building, यहाँ क्या था, plant and machinery and, land and building, और यहाँ पे land and building, plant and machinery and furniture, तीनों को दे दिया गया, अगें वही दो साल बाद, और बनाने के लिए, तीन साल, सारी condition वही से, मैं भी हम पढ़ लेंगे, समझ में आ जाएगा, बस मेन पढ़ना के, यह section apply कब होगा है, question में दिया होगा अपका, तो sir, यह section ना, सवाल के अंदर, पूछा जाना थोड़ा सा tricky है, क्योंकि कोई factory बेचेगा नहीं, और आपको दीखेगा नहीं, इसके उपर theory maximum time, तब पूछा जाता है, 54D को explain करिए, 54 आप G को, हाँ, लेकिन 54 EC आ सकता है, क्योंकि ज़्यादा से ज़्यादा सवाल, जो बनते हैं, आपके एक्जाम बे बोला जाता है, एक घर खरीदा और घर बेच दिया, shares खरीदा, share बेच दिया, कभी भी नहीं बोला जाता कि factory है, वो बेच दिया, शायद आ जाए, तो कर सकते हम, ऐसी कोई बात नहीं है, लेकिन maximum आपका ये theory के point से पूछा जाता है, तीनों को coordinate करोगे ना, तो तीनों आपको एकदम से समझ में आएगा, पढ़ने का सही तरीका यही है, इस तीनों को एक साथ पढ़ना आपने, पहले क्या है, 54D, factory को government ने खरीद लिया, 54G, G, आपने खुद बेच दिया शहर से, 54G, आपने खुद बेचा, यहाँ पे आप खरीदो कहीं और, यहाँ पे खरीदो गाउ में, और यहाँ खरीदो special economic zone में, बस इतना फरक है, यह point आपको याद रखना है, कितना आप exemption ले सकतो, no limit, जितना capital gain, जितना investment करोगे, सारा आपको exemption मिल जाएगा, वही बात आजाएगी, capital gain और investment amount, whichever is lower, ठीक है, सल इसको देख लेते हैं, एक बात चलिए, पहले point को देखते हैं, D को, कहता है, N.E.S.S.C., कोई भी individual company, land and building industrial undertaking, which is transfer compulsory acquisition, compulsory acquisition का मतलब, सरकार, government, याद रखना, metro वालों ने आपकी जमीन चील ली, आगे कहता है, such land and building should be used, as S.S.C. for the purpose of industrial undertaking, at least two years before, यानि वो जमीन आपकी, दो साल पहले तक, आपने use किया हुआ होना, मतलब हाँ industrial काम हुआ हो, तभी आपको ये benefit देगा, सर, long term होना चाहिए, आगे कहता है, land and building, आपका होगा eligible assets क्या है, land and building, industrial purpose के लिए होना चाहिए, यह नहीं कि आपने क्या करा, factory government ने खरीद लिया, अब बोला है, factory का काम ही नहीं करेंगे, चल बढ़ी आज़ा घर खरीद के रह लेते हैं, तो exemption तब industrial ही लेना है वापस से आपको, आगे कहता है सर, maximum time allowed, सर, three year for date of, आपका construction के लिए, transfer के लिए, सर, बात वही है, यहाँ पे थोड़ा सा missing जो है, two year भी लिख लेंगे, two year purchase के लिए, और सर, capital gain deposit आपके पास available है, क्योंकि factory लोगे तो सब कुछ देखोगे, road देखोगे, पानी देखोगे, वहाँ पे क्या सुभीदाए है, वो देखोगे, वहाँ पे worker आएगा या नहीं आएगा, वो देखोगे, तो उसमें सोचने समझने में थोड़ा सा time लगेगा, इसलिए दीए, क्लियर है, इसके बाद देखते हैं, सर 54GA, सर 54GA क्या कहता है, स्वरी 54G पहले, कहता है NESSE, plant and machinery or land, not furniture, मैंने specified कर दिया, इसके नहीं परनिचर नहीं आएगा, use for business purpose के लिए, industrial, अंडर्टेकिंग आपका सिचुएटिड कहां होगा अर्बन थोड़ा-थोड़ा काट-काट के एक पेच पर अर्जे अरेंज करना था मैं इसको दुबारा चार्ट बनवा दुआ अर्बन एरिया ड्यूटो शिफ्टिंग रूलर एरिया मतलब कहानी सर आप शहर से जा रहे हो गाउं की तरफ अपने फैक्टरी को बेच के तो लेंड और बिल्डिंग अगर खरीते हो तो भी एक्जेम्शन मिलेगा प्लांट एंड मसीनरी का भी एक्जेम्शन मिल जाएगा 24 जी प्लांट एंड मसीनरी लेंड एंड बिल्डिंग नॉट फर नीचर इफ पर्चेज वर येर भीफोर मैंने चाहिए गलत पढ़ दिया अच्छा नहीं मैंने इभी ठीक तो कराया था है यहां पढ़गा ही नहीं यहां तो ठीक पढ़गा ठीक है ठीक है एफ पर्चेज one year before two year after date of such transfer construction के लिए तीन साल चाहिए lower मिलेगा capital gain deposit का भी आपके पास है available अगर आप एक कर लेते हो अच्छे से तो बाकी में थोड़े थोड़े point याद रखना है ठीक है ना? 54 EC कर लिया तो EE अपने आप हो जाएगा 54 D कर लिया तो 54 G और 54 G A भी अपने आप ही याद रहेगा आपको एक्जाम के अंदर 54 F अलग है completely और 54 आपका B भी completely अलग है वहाँ पर अलग-अलग बाते कहीं गई है सर इसके बाद देखते हैं अगला section 54 G A कहता है N.E.S.S.C. plant and machinery land or building including furniture business of industrial undertaking सारी बात ही यह कहा special economic zone special economic zone कौन सा होता है मैंने बता है जहाँ पर government आपको बहुत सारे incentive benefits देती है the asset transfer should be long term होना चाहिए long term assets होगा आगे देखें plant and machinery के लिए eligible रहोगे आप आपको 2 साल पहले 1 साल बात 3 साल construction और वही सारी के सारी बाते आपको कह दी गई है especially इसके लिए जो theory है वो theory अलग से 10 year के अंदर जो देखो ये chart किसलिए है exam से पहले गए और 54 important है इसमें से एक सवाल आनत है है आपने फटा-फट से एक ही जगह पे सब कुछ आपने फटा-फट पढ़ लिया chart इसलिए होता है ये बिलकुल भी नहीं होता है कि chart में जैसा लिखा है हम भी ऐसा लिख लेते हैं असानी से हो जाएगा इस chart के अंदर सिर्फ main main points को रखा जाता है ताकि आपको recall करने में easy हो आपको लिखना पूरा paragraph form में यह बुलेट form में जैसे कि theory वाले section में हमने अलग से mention किया हुआ है आपके notes के अंदर समझे बात आप लिखना वैसे ही है चलिए sir अब हमारा क्या रहे गया इसमें ध्यान से देखेंगे तो sir रहे गया 54F और 54GB तो पहले हम 54F करते हैं 54F बड़ा simple सा section 54F अब कुछ लोग बाग क्या करते हैं ये section देखो कैसे बना इसके पीछे theme समझो बहुत लोग बाग करते हैं क्या assets खरीदना घर को खरीदना क्या मामूली है नहीं आप देखते होगे आपके parents है बहुत सारे ऐसे भी parents होगे आपके शुरू से अब तक पैसे जोड रहें छोटी मोटी जगह ले ले जमीन ले ले आउब काम है पैसो को जोडने के दो तरीके हो सकते हैं उन्होंने क्या करा भूह सारा gold खरीद लिया तेरे तेरे gold खरीदते जा रहे या FD करवा दिया तो अगर आपके parents ने gold खरीद लिया और gold खरीद रहें जिरिफ के हम एक दिन अपने सपनो को पूरा करेंगे हो सकता है आपने gold खरीदा हो पांच लाग का अभी तक धिरे धिरे जोड़के और आज की इसकी कीमत कितनी हो 1CR आपका 95 लाख रुपए का capital gain बाला गवर्मेंट ने बोला निकालो 17 लाख रुपए का tax सोचो ऐसे इंसान जो की धिरे धिरे पैसे खटा करके अपना घर लेने का सोच रहा है सपनों को पूरा करने की सोचता है गवर्मेंट उससे 17 लाख रुपए एक जटके में ले लेगा तो वो घर खरीदेगा कैसे तब गवर्मेंट को एक section लेके आना पड़ा अगर ऐसा कोई काम करता है कोई भी अपना assets बेच दीजे कोई भी बेच यह हमें मतलब नहीं है अगर आप एक residential घर करीदेंगा और आपके पास पहले से रहने के लिए घर नहीं होना चाहिए तब ये वाला section activate करेंगे यानि सर आपको 54 F का deduction या 54 act इसका claim करना है तो सरकार ने ऐसे लोगों के लिए लेके आई बोला के भाईया आप कोई भी any asset किसी भी assets को आप क्या करिए बेचिए जो capital gain arise होगा आप क्या खरीद लीजिए लेकिन आपके पास पहले से घर क्योंकि मजबूरी यही थी ना आपने घर के लिए पैसा इखटा करा तभी बेच आपके पास पहले से घर है और फिर भी आप खरीद रहे हैं तो इसका मतलब आपका intention है पैसा कमाना और जब आप पैसे कमाई की बात करेंगा तो सरकार उसके उपर tax है साथ के साथ बोला गया सर यहाँ पर अगें जब घर खरीदेंगे तो आपको दो साल लग सकता है डूंडने में एक साल आपने पहले plan किया होगा construction के लिए तीन साल होगा और अगर आपको समय लगता है इसमें तो आप कहां जमा करवा दिजिए capital gain link deposit scheme के अंदर आप जमा करवा दिजिए बोला गया सर यहाँ पर जो हम deduction देंगे न वो देंगे परपोस्नेट ली हर जगे पर बोला भीया पांच लाग का आपने assets करीदा पांच लाग माइनस करो चार लाग का एसेट्स खरीदा है चार लाग माइनस करो यहाँ पर बोला गया कि ऐसा नहीं होगा यहाँ पर पर्पोर्सनेट बेसिस पर देंगे माल लेते हैं आपका CG जो है आपका सेल है आपने पचास लाग रुपे का घर ऐसा क्यों लाए गया क्योंकि बोला गया भहिया आपने गोल्ड बेचा एक करोड का तो खरीदो ना एक करोड का गोल्ड आप सतर लाग का गोल्ड खरीद लेते हो या आपने एक करोड रुपे का बेचा आप देड़ करोड रुपे का मकान खरीद रहे हो और extra पैसे लगा दिये तो आपको डेर्ड कुरोल का थोड़ी न exemption मिल जाएगा आपको जो exemption मिलेगा कितना मिलेगा एक पर्पोसनेट बेसिस पे government ने decide किया सर पर्पोसनेट बेसिस क्या था बोला गया पर्पोसनेट ये formula लगाएंगे हम क्या formula लगाएंगे सर सेल कंसिडरेशन नीचे रखिए, इन्टू में इन्वेस्मेंट कर दीजिए, जो अमाउंट निकल के आएगा, वो अमाउंट आपके लिए, एक्जम्शन के लिए अवेलेबल होगा, इसे बोला जाता है परपोस्नेट, पहले हमने देखा था एक कोशन 54 के अंदर सर एक घर ब मिलेगा, तो सर 54F क्या कहता है, सर बड़ी सिंपल सी बात है, आप कोई भी एसेट बेच दीजिए, और क्या खरीद लीजिए, घर खरीद ये, आपके पास पहले से घर नहीं होना चाहिए, इस घर को बेचना भी नहीं है, तीन सालों तक, बेच दिया तो फिर से, हाँ, नाम पे देखा जाता ना, मम्मी पापा अला मत सोचो आप, वो तो वैसे भी आपको अपने घर के बारे में सोच रहा है, आपके, ऐसा मत सोचो कि हमारे पडोस के पास भी है, हमारे मम्मी पापा के पास भी है, वो हमारा ही है, ऐसा नहीं होता, हमारा वो ही होता जो हम नाम पर होता है कानूनन तो सेम ऐसे इस सेक्शन को भी एक बार रीड कर लेते हैं इंट्रस्टिंग इंपॉर्टेंट बहुत सारे कुस्टिंज के अंदर इसका यूज होना है सर क्यों यूज होना है एक्जामन जानता है कि बच्चा यहां फस जाएगा अब ध्यान देना देखो मैंने अग्रिकल्चर लेंड बेच दिया और मैंने एक घर खरीद लिया क्या डिडेक्शन मिलेगा एक्जेम्शन मिलेगा अग्रिकल्चर लेंड बेचा और मैंने एक घर खरीद लिया क्या एक्जेम्शन मिलेगा F में मिलेगा न Any assets कहता है Any capital gain कोई भी कहीं कुछ भी बेचो और घर खरीदे होगे तो मिलेगा क्योंकि मैं आपके बस बतारों कैसे apply होगा मैंने agriculture land बेच दिया और मैंने bond खरीद लिया NHI का क्या मिलेगा मिलेगा यानि सर जहां पर बोला गया न Any assets तो ऐसा मस सोचिएगा residential घर खरीद के residential घर खरीदोगे बेच के खरीदोगे तभी आपको मिलेगा exemption residential घर खरीद के bond खरीद लो तब मिल जाएगा इसी घर खरीदोगे तो मिलेगा 54 और फिर से आपने residential घर बेच करके क्योंकि आपको घर बेच करके घर नहीं खरीदना other than कोई भी any capital assets हो any assets other than residential house ठीक है ना मैं clear कर रहा हूँ दुबारा बता देता हूँ कोई भी assets बेचिए बस घर नहीं होना चाहिए और आपके पास पहले से घर होना भी नहीं चाहिए क्योंकि अगर आपने घर बेचा है तो इसका मतलब पहले से घर है यह section apply नहीं होगा पहले ही के लिए समझ में आई बात आपको लास्ट एक section रह जाता है जो है हमारा 54 जीवी सर जीवी के अंदर क्या है जीवी में बोला के पहले मैं एक बार 54 एफ पढ़ ले तो बहुत important है अरे यहाँ पहुँच गए यह तो हमारा गया कहा चलिए सर ध्यान दीजिए most most important 54 एफ किसको मिलेगा individual हुए यह भी बाते ध्यान में रखना है वहाँ पे वो फटा फट से बोल देते एक company ने क्या करा घर बेच दिया है और घर खरीद लिया है आप बोलते हो सर घर बेच और घर करीदा आपके दिमाग में रहता 54 लगा के ले लो exemption लेकिन ये भी ध्यान रखना है कि वो तो company के लिए apply नहीं होता कहता है एनी long term capital assets कोई भी long term capital assets हो other than अच्छा मैं यह पर आ गया एनी long term capital assets other than लिखा हुआ है other than residential house property जो भी है any long term capital assets मिल जाएगा long term होना चाहिए अब कहता है residential house SSC should not own more than one residential house the date of transfer जिस दिन बेचा गया assets को उस दिन उसके पास घर नहीं होना चाहिए एक से ज़्यादा not more than one जैसे बोल ते ने घर नहीं होना चाहिए तो एक से ज़्यादा नहीं होना चाहिए उसके पास sir if assets purchase वही दो साल पहले बाद में construction के लिए तीन साल या एक साल before sir यहाँ पर देखिए deduction कैसे मिलेगा capital gain divided by यह into में थोड़ा सा इधर उधर हो गया यह into वाला इधर जाएगा जो मैंने formula लिखा है वही रहेगा मैं यहाँ लिख देता हूँ cg divided by sales into में investment यह formula रहेगा नीचे थोड़ा mess up हो गया capital gain और यह into में जाना था divide by नीचे आगया net sale consideration तो थोड़ा इधर उधर हो गया बाकि जो मैंने लिखा है वही है बताइए 54f में कोई दिक्कत tenure के अंदर मैंने एक एक theory सब को explain करके डाल दिया है चाहे बच्चा हिंदी medium का हो तो हिंदी medium का भी theory मैंने prepare करके डाला हुआ है English medium का है तो English medium का भी डाला हुआ है तो आपका tenure दो section में divided है सर एक theory section में theory section में सारे theory डालने मैंने और practical section में practical question और paper section में past year के paper ऐसे तीन टाइप में categorize किया है तो जो बच्चे कह रहे हैं sir theory और notes एक बार डाल दिए देखे ये चार्ट तो मैं हर किसी को provide करूँगा मैं सोच रहा हूँ थोड़ा colorful इसको करवाँ ताकि फिर देदू बाकि जिन बच्चों ने 10 year लिया हो उनके पास मिल जाएगा उसी के अंदर लेनी की जुरत नहीं है sir 54D में कितना exemption मिलता है no limit कोई limit नहीं है जितने का assets खरीदिये सारा exemption ले जाएए capital gain से जादा ना हो बस sir 10 year नहीं है तो खरीद लीजिए 10 year 150 रुपे का आएगा 10 year last section not important मेरे इसाब से एक्जाम के लिए इतना important नहीं है so that जो कि यह 54 GB अगला section ने 54 GB क्या कहता है sir यह किसी भी individual और हुएफ को मिलेगा और आपको घर बेचना है कहता है residential house property building land जो की taxable होता है HP में एक घर बेचना था 54 में और एक घर बेचना है आपको 54 B में उस वाले में घर बेचके घर ही खरीदना था यहाँ पे घर बेचके घर नहीं खरीदना the asset transfer should be long term और sir खरीदना क्या है equity share investment in whole amount CG आपका equity share start up assets मतलब sir अगर आपने घर बेचा और घर बेचके आपका capital gain आता है तो ऐसे situation में आपको जो पैसा लगाना है वो equity share में लगाना है और equity share कौन सा वो start up India का जो पहले एक दो बाद में section आया start up India में बोला था यहाँ पे पैसे invest करना है जिनका काम power generation वगेरा में है काम उनके equity share को खरीदोगे तो मिलेगा कहता है CG subscription of equity share eligible start up assets can not be sold 5 साल और उसके assets को जो खरीदा वो 5 साल तक बेचा भी नहीं हो company ने eligible start up of computer and software में 3 साल रखा गया before ITR से पहले आपको investment कर देना है capital gain वैसे ही मिलेगा जैसे कि अभी तक मिला था 54 F के अंदर proportionately और capital gain deposit applicable है यहाँ पे मिलेगा आपको करने के लिए ITR से पहले कर सकते हो exam के point of view से मैं कहूंगा sir इतना important नहीं है ये वाला section एक बार फटा फट से सारे section को revise कर लेते हैं सबसे पहला कौन सा है 54 तो exemption मिलेगा दूसरा 54 B आपको क्या बेचना है agriculture land कौन से वाला urban area का खरीदना क्या है agriculture land कौन से वाला आपकी मर्जी है इसके बाद हमारा क्या है 54 D क्या बेचना है आपको industrial compulsory acquisition में government ने ले लिया हो government ने compulsory acquisition में ले लिया हो खरीदना क्या है land and building कहीं भी खरीदिया industrial purpose के लिए होना चाहिए फिर क्या है सर 54 EC क्या बेचना है कोई assets बेचिये खरीदिये क्या government के specified assets जो की bond है तीनी bond है एक REC और एक NHAI और एक railway corporation का 54 EE सेम है सर कोई भी assets बेचिये खरीदिये गवर्मेंट में जो notified करेगी assets को उसको खरीदना है 54 EC के बाद 54 आपका आता है F आपको बेचो कोई भी assets residential house छोड़ के और खरीद लो एक residential house खरीद लो आप तो आपको exemption मिलेगा लेकिन यहाँ पर पोस्नेट बेसिस पे मिलेगा 54 G आप अपने factory को बेच दो शहर से और चले जाओ कहा किसी आपका rural area में गाउं में चले जाओ आपको exemption मिलेगा land and building and plant and machinery दोनों का 54 G A आप अपने assets factory को बेचो और चले जो SE Z में तो exemption मिलेगा 54 GB आप अपना घर बेचिये और government ने जो notified equity करा हुआ है जिसका काम power generation वगरा होता है तो कई जगह पे software वाले में तीन साल तक उस assets को नहीं बेचना और other में पांस साल category है वहाँ पे तो ये आपको main तो आपको पहले point theme याद होना चाहिए और साथ के साथ किसके लिए capital gain हमारे पास available है बस EC में है के 6 मैने के अंदर खरीदना चाहिए EC के अंदर examiner point डालेगा तो आपको date डाल देगा कि इतने दिन में खरीदा है फिर capital gain deposit में एक साल बाद हमने bond खरीद लिया तो आपको पता होना चाहिए सर यहाँ पर capital gain deposit में डालोगे तो आपके लिए available ही नहीं है तो यहाँ मिलेगा ही नहीं तो most important इसमें से मैं मान के चलता हूँ कि आपके exam में 6 नंबर का थियोरी तो पक्का है आना ही आना है चाहे कुछ भी हो जाए इसमें से 6 marks का आपका थियोरी आना पक्का है सर 54 F repeat कर बाद देना है 54 सायद सक्षम आप लेट तो नहीं आए 54 F क्या कहता है आपको assets कोई भी बेचिए लेकिन residential house नहीं होना चाहिए और उस assets को बेच के एक घर खरीद लीजिए घर एक आपके पास पहले से है तो एक ही घर खरीज सकते हैं अगर एक से ज़्यादा घर है तो allowed नहीं करेगा ये section और घर खरीदने के बाद आपको exemption जो मिलेगा वो एक percentage पर पोस्नेट बेसिस पे मिलेगा जो formula अप्लाई करेंगे इससे related हम practical question देखेंगे तो ज़्यादा हमें clear हो पाएगा इसका बताईए कोई doubt सवाल कुछिए नमर बन सर कुछिचन नमर वन थोड़ा और कर देते पड़ा कहता है कुछिचन में on the basis of information given compute the capital gain Mr. Rohit assessment year B is 21-22 assessment year 21-22 के लिए यानि सर हमें 20-21 के लिए काम करना है कहता है cost of acquisition residential house सर एक घर इसने खरीदा था ड़ाई लाग का तो format बना लेते हैं साथ के साथ करते भी जाएंगे question नमर वन सर कुछिचन पे उपर heading क्या डालना है वही जो की डाला हुआ रहता है computation of capital gain for Mr. X for assessment year 2021 2021 और बाइस 2021 और बाइस सर नए वाले 10-year question मैं बता दूँगा अभी तो सामने display है क्योंकि मेरे पास पुराने assignment notes है तो उसके अंदर आप अभी अपने वाले 10-year में मत ढूंडिये मैं बताऊंगा अभी सरिफ सामने देखिए आये हुआ है ठीक है चलिए सर कहता है हमने एक घर खरीदा residential house ध्यान दीजिएगा residential house बोर्ड पे ध्यान दीजिए सभी बच्चे residential house October 99 में खरीदा है हमने residential house मैंने कब खरीदा है एक दस 99 में अजी आप लोग की class कहां चल रही है क्यों यहां पर नहीं दिख रहा चस्मा भी लगा रखा है पास सामने भी बैठे हो तब भी नहीं दिख रहा ने तो यहां देखो न कुछ और के लिए आपके पास तो एक अक्टूबर दो हजार निन्यानवे में इसने घर खरीदा सर और फेयर मार्किट वेल्यू दे दिया एक चार दो हजार एक का देटेज आपके पास है बारा लाक रुपए कहता है सेल प्राइस जैन टूथाउजन टूइन्टी वन में चौवालिस लाक का सर जो सेल्स किया गया ना वो चौवालिस लाक सेलिंग एक्स्पेंस है क्या कोई इसमें पर्चेस न्यू हाउस खरीद लिया इसने बाद में देखेंगे कैपिटल गें डिपॉजिट में डाला है कॉस्ट आफ इंफलेशन जैसे कि आपका एक्जाम का आयवा सेम कॉस्चन होता है लेकिन हाँ मैं कहूंगा कि जितने भी कॉस्चन होते हैं किसी बच्चे के पास सायद कॉस्चन पेपर मिलता हो तो वो जैसे मैं अपने टाइम पर पढ़ता था तो कई बार कॉस्चन देखता था तो वो मैज नहीं होता था मैंने यह आला पेपर तो मिली नहीं रहा इसका अंसर तो यहां पर ही नहीं तो सारे डिजट बदल दिये जाते हैं एस पर दर न्यू रिक्वाइर्मेंट के हिसाप से सारे डिजट को हम क्या करते हैं इसमें सारे के सारे जितने भी डिजिट होते हैं हाँ question पूरा same रहेगा आज के इसाब से year भी बदल देते हैं हम और डिजिट भी अगले साल देखोगे तो फिर से question में सिर्फ amount और year चेंज करते हैं concept वही रहता है sir कोई selling expense नहीं है selling expense minus net sale consideration sir minus करेंगे cost of accusation जो की जिस दिन खरीदा था वो वाला तो नहीं लेंगे हमने सीखा हुआ है sir fair market value लेंगे तो 12,00,00,00 इंटू में sir यहाँ rate दे रखा है हमने कहा है कि 20-21 के लिए काम करना है तो 20-21 में आपका सबसे पहले कहता है एक दो में 100 है और 20-21 में 301 है नहीं वाली जो बच्चे नहीं बुक ले रहे होंगे वहाँ पे तो आपको 317 ही मिलेगा 301 divided by 100 36,00,00 12,000 sir minus करेंगे तो यह आजाएगा capital gain LTCG 8,00,00 sir अब minus इसके उपर हाला की text देना है लेकिन minus हमें मिलेगा 54 का exemption या नहीं चेक करते हैं कहता है purchase new house 1 March 2021 सर एक मार्च 2021 मतलब थोड़े टाइम बाद ही खरीद लिया इसने कितने के 5,00,00,00 रुपे का तो बोला गया थोड़े टाइम क्या दो साल तक अगर आप घर को खरीदते हो तो आपको exemption अविलेबल है इसने एक घर खरीद लिया कितने का सर 5,00,00,00 और फिर इसने deposit कर दिया capital gain scheme के अंदर कितने रुपे और जून 21 में यानि return file करने से पहले क्योंकि इस साल का return file होगा हमारा कब इस साल का return file होगा 31 जुलाई 2022 तर यानि सर exemption 54 में मिलेगा एक तो house जो खरीदा पांच लाख और जो capital gain deposit में जमा करवाया सर एक सवाल है मेरा अगर ये दो घर खरीद लेता फिर भी पैसे बच जाते और उस पैसे को capital gain deposit में जमा करवा देता तो जो capital gain deposit में जमा करवाया उसका exemption नहीं मिलेगा क्योंकि बोला गया भीया इस पैसे से जो पैसा आया है दो ही घर खरीद सकते हो एक आपने खरीद लिया और आपने capital gain deposit में पैसे जमा करा दिया यानि दूसरा कभी खरीद सकते हो यह प्लान कर रहे हो तभी हमने आपको exemption दिया है माल लेते हैं आपने एक घर खरीद लिया ये ठीक 6 मैने बाद एक और घर खरीद लिया दो घर तो खरीद दी लिये और फिर भी पैसे बच रहे हैं आपके पास आपने जमा कहा करा दिया capital gain deposit अकाउंट के अंदर तो sir law तो कहता है दो घर से ज़्यादा खरीद ही नहीं सकते हैं आप deposit कर भी दिया तो उसका करोगे क्या नहीं कर सकते हैं ना कुछ नहीं मिलेगा लेकिन हाँ अब थोड़े से पैसे बचे हैं उसको आपने bond में डाल दिया तो 54 ECB मिल जाएगा आपने उससे notified equity खरीद लिया तो 54 GB भी मिल जाएगा यानि ऐसा restriction नहीं है कि उस पैसे को एक ही जगह लगाने मैंने माल लेते हैं आधा पैसा यहाँ लगा दिया आधा पैसे bond में लगा दिया तो आधा पैसा यहाँ लगा दिया तो 54 EC के deduction तो government ने बहुत सारे scope आपके लिए खोले हुए है यहाँ पे चलिए सर माइनस करते हैं तो 31,000 रुपए आगे कहता है would is make any difference क्या कोई फरक होगा if SSC does not purchase any new house SSC ने कोई घर नहीं खरीदा हो यानि ये काम ना किया हो इसने deposit किया हो 5,50,000 इन capital gain deposit scheme में कब scheme by due date of filing return assessment year 2021 में क्या आपके आंसर पे फरक पड़ेगा अगर वो घर ना खरीदे और सिर्फ और सिर्फ capital gain deposit में 5,50,000 रुपए जमा करे तो जी हां फरक पड़ेगा क्या फरक पड़ेगा मैं यहीं पे mention कर देता हूं सर फरक ये पड़ेगा क्या फरक पड़ेगा मैं यहीं बता देता हूं case number two हाला कि अभी इसमें बहुत concept बाकी हैं लेकिन फिर भी जो बच्चा इतना कर लेता है ना मैं कहूंगा exam का सवाल तो छोड़ेगा ने वो जितना अभी तक हमने पढ़ा है sir new वाला second sir ये तो सेम रहेगा 44,43,000 sir ये भी सेम रहेगा 44,43,000 sir ये भी सेम रहेगा 36,12,000 sir ये भी सेम रहेगा 8,31,000 बस उसने यहाँ पर माइनस किया तो cg का मिलेगा 5,50,000 और उसका taxable हो जाएगा 3,02,000 281 ये फरक होगा check कर लिज़े कोई दिक्कत कोई परेशानी है तो बताईए समझ में आया ये question एक और सवाल देखा जाए काफी बच्चों के कुछ-कुछ doubts आ रहे हैं इसके अंदर sir ये questions leave and catchment या residential status का पहले हम आज का agenda पूरा करें फिर हम doubt पे आएगे हमने अभी तक capital gain में क्या-क्या कर लिया sir definition कर लिया definition के बाद capital gain के अंदर हमने क्या देख लिया capital assets किसे बोलते हैं उसके बाद हमने देख लिया कि long term capital assets क्या होता है और short term capital assets क्या होता है इसके बाद क्या देखा हमने sir इसके बाद हमने calculation देख लिया long term वालों का कैसे होना है इसमें condition ये था कि आपका दो करोड मैक्समम है और दो ही घर खरीदना है 54B क्या था हमारा agriculture land अगर आप बेचते हो तो अगर दुबारा agriculture land खरीद लेते हो तो exemption मिल जाएगा कहां मिलेगा 54B के अंदर condition ये है जो जमीन है उसपे आपके parents दो साल तक farming का काम खेतिबाड़ी करा होँआ होना चाहिए और सर इसमें भी capital gain deposit अविलेबल था नंबर 3 कराता 54EC bond का अगर आप जो भी capital gain होता है कहीं से भी हो weather कहीं भी जगह से हो कोई भी SSC हो वो अगर government के notified bond NHI, REC और railway के bonds में डाल देती है तो वो exemption मिल जाएगा maximum limit कितना है 50,000,000 कब तक जमा करना है 6 महिने के अंदर अंदर जमा करना है लेकिन 5 साल से पहले redeem इसी के तरह एक था 54EE 54EE क्या कहता है government के notified assets के अंदर आपको investment करना है तीन साल redeemable है यहाँ पर यहाँ पर क्या था 3 साल maximum limit 50,000,000 और 6 महिने के अंदर करना है फिर देखा था हमने 54D आपका government ने compulsory acquire कर लिया land and building तो आपको कहीं भी land and building अगर आप लेते हो तो आपको exemption मिल जाएगा लेकिन आपका वही industrial land and building होना चाहिए जिस पर 2 साल आपने काम किया हुआ होना चाहिए तभी आपको उसके अंदर exemption मिलने वाला है इसके बाद था 54D के बाद 54G जी के अंदर क्या था आप शहर से factory हटाईए और ले जाएए गाउं में तो आपको plant and machinery और land and building का exemption मिल जाएगा और साथ के साथ वही condition है दो साल बाद एक साल पहले बनाने के लिए तीन साल एक्सेक्टरा यह सारी चीज़े कॉमन चलेगा 54GB 54GB के अंदर क्या था सर कि आपका अपना कहीं भी आपका हो factory उसको SCZ में ले जाएए तो वहाँ पे special economic zone में ले जाएंगे तो आपको फिर से exemption मिल जाएगा 54 अब यहाँ पे furniture भी include हो चुका है अगला point था हमारा G.A.G. में कहता है कि सर सरी 54 पहले F था F में कहता है कि आपको घर के अलाबा कुछ भी बेचिये और आपको residential house खरीदना है तो आपको exemption मिलेगा वो भी purpose net basis पे क्या था purpose net basis पे हमारा capital gain divided by net sale consideration into my investment तर इसके बाद था हमारा 54 GB 54 GB के अंदर क्या था आप फिर से कोई भी assets बेचिये और government के बताये हुए equity में invest कर दीजिये यहाँ भी purpose net basis पे मिलेगा तो यह सारा का सारा हमारा था पहले 54 आज जो हम पढ़ने वाले है main point है cost of acquisition section 55 इस section को हम पढ़ेंगे बहुत important भी है लेकिन सवाल में करते हुए कभी आपको realize नहीं होगा कि इसका implementation कैसे किया जा रहा है लेकिन important है question के बीच में यह आएगा ही आएगा तो सर cost of acquisition का मतलब कई बार हमें problem हो जाता है कि जो हम assets खरीबते हैं या जो assets हम sold करने basically बात करूँ जो assets हम sold कर रहे है और सर कौन से assets की बात कर रहा है capital assets तो सर उसका buying value क्या ले उसका cost क्या consider करे क्या उसका cost zero मान ले क्या उसका cost market value मान ले क्या उसका cost real cost मान ले उसका indexation करने के लिए हमें cost चाहिए तो cost किस तरीके से किया जाएगा वो देखेंगे तो हम इसको तीन category में बाड़ देते है मैंने हाला कि chart पहले से ही 10 year में incorporate कर रखा है हम इसको तीन category में बाड़ देते है सर ध्यान से देखिएगा एक आपका intangible assets एक एक करके करते जाएंगे समझते जाएंगे अब सर intangible assets की बात होई रही है तो intangible assets हमारे दो तरीके के हो सकते हैं सर दो तरीके के कौन-कौन से intangible assets हो सकते हैं या तो हो सकता है आपका self-generated या हो सकता है आपका purchased सर इंटेंजिवल assets होता क्या-क्या है intangible assets हाला कि आपको पता है मैंने list भी दिया हुआ है मैं normally कुछ बता देता हूं इंटेंजिवल assets जैसे गुडविल जैसे पेटेंट जैसे कौपी राइट जैसे सौफ़्वेर जैसे फॉर्मूला जैसे लूमार्स एंड एक्सेक्टरा मैं भी जब आऊँगा तो सारा लिखवा दूँगा तो यह इंटेंजिवल assets में जैसे इंटेंजिवल assets बोलते ना तो हमारे दिमाग में खयाल आता है सबसे पहले गुडविल का जो सबसे में हम पढ़ते आएं सर अगर हम गुडविल की बात करें तो गुडविल का मतलब है एक तो मैं काफी टाइम से काम कर रहा हूं जैसे मैं अभी क्लासिस ले रह है तो बोलता है कि मुझे branch open करना है तो मैं उसे branch open अपने नाम से तभी करने दूँआ जब मुझे वो कुछ payment करेगा अपने student का sharing में यानि मेरी goodwill बनेगी तो यह goodwill मेरी मेरी मेहनेच से मैंने खरीदी नहीं है तो यह हो गया self generated लेकिन मैं goodwill को बेच जरूर सकता हूँ जैसे कि कोई आया बोला कि मुझे भी इस नाम से एक institute open करना है तो आप बताइए आपका नाम use करने का क्या रहेगा तो मैं उससे पैसे लूगा एक तरीके से मैंने अपनी goodwill क्या करा बेच दिया तो goodwill is also part of capital assets goodwill बेचा जा रहा है मैंने मान लेते 50,000 रुपए का अपना goodwill बेचा है अब 50,000 का जब goodwill बेचा तो इसको हम क्या करेंगे sales मान लेंगे 50,000 less क्या करते है cost of acquisition sir इस goodwill को मैंने खरीदने में मैंने तो पैसे नहीं दिये यानि cost of acquisition क्या माना जाएगा जीरो तो अगर आपका self generated कोई भी capital intangible assets है तो यहाँ पे आपको cost of acquisition लेना है पहले यह वाला point समझ में आगया लेकिन दूसरा यह हो सकता है कि मैंने goodwill purchase करा है तो in case मैं goodwill purchase करूँगा तो cost of acquisition क्या होगा actual cost actual cost पहले तो एक एक करके मैं पूसता जाओँगा और एक एक करके मैं बताता भी जाओँगा आपको समझ में भी आता जाएगा साथ के साथ मैं चार्ट भी compare करा दूँगा पहले वाला पार्ट मैंने यहाँ थोड़ा different तरीके से कर दिया क्योंकि बना बनाया table में बताऊं तो बनाया मैंने ही है लिखा मैंने ही है तो मुझे जब तक अच्छा नहीं लगता कि मैं अपने हाथों से लिखना लूँ और आप उस चीज को समझना लो उसमें देखे हुए में तो मुझे पांच मिनट लगना एक्स्प्लेइन करने में लेकिन वह इतने अच्छे से समझ में नहीं आता है जब तक कि हम लिख के ना कर ले तो यहाँ तक क्लियर है आपको बताईए इस वाले points में किसी बच्छे को कोई भी दिक्कत है तो बता सकत हुए और जो टैनियर में question है नहीं है वो मुझे अभी जब मैं बोलू के topic अब डाउट बताईए तब अभी इस जिस पॉइंट से पूछा जाए नहीं जो अभी फिलाल के लिए जो मैं समझा रहा हूं वह किलियर है यह बताईए अब कहां पर क्या question आप हां यह जरूर नहीं जो खरीदा है उसकी cost क्या मानेंगे तो सबसे पहले आता इंटेंजीबल एसेट्स क्या होते हैं कुछ लिस्ट लिखें इंटेंजीबल एसेट्स में दो तरीकी के हो सकते हैं या तो self generated होगा या फिर खरीदा होगा अगर self generated हुआ तो cost of acquisition क्या लोगे जीरो लेकिन नाम की कोई चीज नहीं अपना नाम बेचते हैं सरीफ ठीक है सर अगले बात कर लेते हम जो सबसे मेन है शेर्स की और शेर्स के जगह मैं security word यूज करूँ आ शायद चार्ट में spelling error है इसमें security अब सर अगर हम security पर जाएं तो security क्या होता है any kind of financial instrument हमेशा security में आता है मान लो मैंने bank से loan लिया अब bank वालों ने मुझे loan लिया उसका या मैंने loan जब लिया तो bank वालों ने मुझे उसका कुछ ना कुछ तो proof दिया होगा document वह जो paper है that is a security मैंने डिमेंचर लिया वह security यानी पैसे से लेन देन को जिस कागज पर आप लिख लेते हो ना business के लिए ऐसे नहीं अपने दोस्त को दे दिया business deal के अंदर जिस पर लिख लेते हो that is a financial instrument है और financial जैसे ही instrument मानते हैं उसे security का नाम देते हैं फिलाल यहाँ पर हम सिर्फ देखेंगे shares और debenture के बारे में तो सबसे पहले हम बात कर लेते हैं हम बात करेंगे shares का चाहे equity हो चाहे preference हो सर जैसे ही shares कहेंगे तो share बहुत बड़ा topic है exam के अंदर examiner का बिल्कुल highlighted topic रहता है इसमें से सवाल पूछता है तो बच्चा ज़रूर परेशान होता है अब shares की बात करें कितने तरीके के shares हो सकते हैं सर shares में bonus share हो सकता है bonus share हो सकता है bonus के बाद आपका हो सकता है right issue right issue के बाद हो सकता है आपका unlisted share unlisted share के बाद हो सकता है आपका सर इसके लिए मुझे ज़्यादा जगह चाहिए होगा तो मैं इसको यहां से यहां लेके चलता हूँ Listed Share हम एक एक करके सभी को समझेंगे देखिए Bonus Share सर Bonus Share में क्या कहा गया और कैसे कहा गया क्या करना है सबसे पहले तो Bonus Share क्या होता है Bonus Share होता है Free का Share Free का Share मतलब ऐसा नहीं के Share बट रहा है आप जाके ले लोगे हमेशा Bonus Share दिया जाता है Existing Share Holder को Company का मान लेते हैं Company का XYZ का आपने 5000 शियर ले रखे हैं यानि Already आपके पास 5000 हैं इस Company के और आपको Company ने Announce कर दिया के Sir आपके 5000 शियर जो लिये हुए हैं आपको Announcement किया जाता है कि One is to One हम इस बार Company का बहुत अच्छा मुनाफ़ा रहा है मैं Bonus दूँआ तो जब One is to One में Bonus मिलेगा तो पहले से आपके पास कितने का है पांच का फिर बाद में कितने का हो गया पांच का और तो यानि अब आपके पास हो गये 10,000 आपने कीमत दिये 5000 शियर के लेकिन आपके पास कितने शियर हो गये 10,000 अब अगली बार फिर से Company ने कभी 4-5 सालों म कितने हो जाएंगे आपके पास 10 तो है कितने हो जाएंगे 20,000 यानि इस तरीके से आपके शियर बढ़ सकते हैं तो सर जो यह आपको फ्री वाला शियर मिला है इसके लिए आपने कुछ भी अमाउंट पेड नहीं किया है सिंपल सी बात है पहले जो था उसी पर मिल गया इसक इसके लिए अमाउंट पेड नहीं किया लेकिन इन फ्यूचर में मैं बेच उगा तो सही इसको जैसे ही मैं इस वाले को बेच देता हूं मान लेते हैं पांच लाक रुपए का तो सर सेल कंसिडरेशन तो पांच लाक हो गया लेकिन इसके लिए कॉस्ट ऑफ एकुजेशन क् समझ रहे हो पॉइंट मतलब जब कभी भी इस वाले शियर को अगर बेचेंगे ने खरीदे हुए को तो उसको तो हमें पता है सर के हमारा सेल कंसिडरेशन पांच लाक और जितने का खरीदा माइनस कर देंगे आ जाएगा लेकिन वट अबाउट बोनस शियर का ऐसा हाल रहा तो फिर बोनस में क्या कैलकुलेशन होता है हम वो देखेंगे सर बोनस अगर आपको मिला हो यहां पर भी चेक करना होगा कि बोनस आपको रिसीव कम हुआ है सर दो कंडिशन में बोनस मिल सकता है या तो इंडेक्शेशन से पहले मिला हो या तो इंडेक्शेशन के बाद मिल अगर आपको indexation से before मिला हो यानि सर before 142021 या हो सकता है bonus मिला है आपको after 142021 सर अगर before मिला हो आपको तो क्या करेंगे और after मिला हो तो क्या करेंगे अगर before मिला है तो आप bonus share के लिए क्या करेंगे और after, after में bonus share के लिए cost of acquisition रहेगा nil, 0, after में before में रहेगा cost of acquisition fair market value 2001, अच्छा मैंने 21 लिख दिया 1 है, 1 है, 1 है, 1 है, 1, 1, 1, 1, 1 मेरे दिमाग में 21 आ गया 2001 2001 ठेक है न, 2001 का indexation यानि सर, bonus share आपको अगर मिला है 2001 से पहले तो bonus share का market आपको consider करना है cost of acquisition सर, क्या cost of acquisition consider करना है, fair market value जो 2001 में रहेगा लेकिन अगर after मिला है तो उस situation में आपको cost of acquisition क्या consider करना है 0 consider करना है वो आपके shares के price में ही बढ़ जाता है, आपका पास number of shares बढ़ी है तो market value के इसाब से consider हो जाता है इस से related एक example देख लेते हैं तो ज़्यादा clarity हो जाएगा जो चीजे मुझे लगेगा कि example लिखना चाहिए भले ही time ज़्यादा लग जाए लेकिन समझ में आना चाहिए तर बोनस से related मान लेते हैं Mr. X ने purchase किया है equity share 5,000 purchase एक चार 1980 में equity share रुपीस 5,000 सार equity share कितने purchase कर लिया है रुपीस गलत लगा दिया नंबर लगाना है में इन तो 5,000 at the rate 50 each and company declare bonus on एक चार दो हजार 1 is to 1 after some time after some time company declare again bonus on एक चार दो हजार बीस 1 is to 10 1 is to 2 ये मैंने पूरा सवाल लिख लिया है कुछ बाते आपको जानकारी चाहिए वो मैं लिख देता हूँ फियर मार्केट वेल्यू सर्फ एफेमबी अन एक चार दो हजार एक एक चार दो हजार एक आपका 70 रुपे सवाल पहले समझ लिजिए मैंने जो कुष्चन है मेरी कोशिस यही है देखो आप वर्डिंग पे नहीं जाईएगा मेरा कुछ कॉंसेप्ट यह है कि आपको सवाल मैं पूरा समझा पाऊं कहता है सर एक एक्स ने कभी सियर खरीदा 1980 में एक्विटी शियर 5000 और 50 रुपे का एक के भाव से खरीद लिया था और फिर कंपनी ने बोनस दिया 142000 के अंदर 1 is to 1 का और आफ्टर सम टाइम अगेन कंपनी ने दिया बोनस 142002 में 1 is to 2 का फियर मार्किट वेल्यू 142001 का 70 है और सारे शियर हमने उठा के बेच दिये 2021 में कितने का 90 का तो इसका आपको ट्रीटमेंट करके दिखाना है क्या सर ट्रीटमेंट करके दिखाना है आपका अगेन का तो इसका अगेन के ट्रीटमेंट के लिए हम अलग-अलग कर लेते हैं या एक साथ भी कर ले तो कोई दिक्कत नहीं है हमें एक साथ ही कर लेते हैं समझ में आ जाना चाहिए बस सबसे पहले सार शेयर शेयर जो हमने सेल्स किया है तो सेल कंसिडरेशन या सेल साथ लो आपके पास कितने शेयर हो गए ये पता करो 5000 पहले थे कुछ दिनों के बाद 1 is to 1 जैसा ही मिला तो आपके पास 10 अजार शेयर हो गए जैसा ही 10 अजार शेयर हुए फिर से कंपनी ने 1 is to 2 दे दिया इसका मतलब होता है 2 के बदले 1 इस्टू 2 का मतलब क्या होता है जो बाद वाला है उसके बदले 1 मिला है तो सर फिर से आपको कितने मिल गए bonus यहाँ पे bonus आपको मिला था 5000 जिससे बना था 10 फिर इस पे आपको bonus मिला सर bonus 1 इस्टू 2 तो 2 से divide करोगे again bonus मिल गया परकिये है एक indexation से पहले के bonus मिला और एक indexation के बाद मिला तो सर हमने सारे शियर को अगर देखा जाए हमारे पास total शियर कितने हैं सर पांच-पांच-दस bonus पांच पहले था तो 15,000 के हमारे पास है 15,000 इंटू में हमारे पास 90 का है या फिर मैं इसको अलग-अलग करू तो ज्यादा बहतर है एक्जाम में जैसे करना है वैसे कर लेते हैं सबसे पहले हम सेल्स रखेंगे 5000 जो और इसनल स्यर है 5000 इंटू में 90 तो कितने आगे सर चार-पचास लेस कर देंगे cost of acquisition और इसनल वाले का तो इंटू में 317 यह आजाएगा हमारा इसका जो भी whatever capital गयन आता है अब बोनस शेयर नंबर वन का कर लेंगे बोनस नंबर वन सर सेल कंसिडरेशन सेल कितने कर किया होगा नंबर वन का है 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 आधिया अधियो नहीं जो चैक कर ये वोई सागे आपको voice check करिए आ गई आपको voice check करिए no voice अब तो आ गई होगी yes चलिए मैं दोबारा बता देता हूँ सर, sense हमारा 5000 share मैं न shares के 3 तरीके shares हो गए हमारे, मैं ये भी समझा दूँ और यहाँ पे कई बार shares पे मैंने बता देता हूँ हाँ जी हाँ जी एक मिनट रुकिए आप चेक करिए फिर से आप एक मिनट रुक जाइए बस तूसरे चार्जर से लगा लेकर सके अब देख लीजी आप क्लियर आएगी अब क्लियर आएगी आपको बोईस तो मैं क्या कह रहा था सर एक तो है हमारा original share सर original share जो है वो 5000 है उसके बाद एक bonus number 1 है जो की 1 is to 1 मिला था 5000 एक bonus number 2 है जो की कितना है हर तीनों को मैं अलग-अलग बेचूँगा हर तीनों का अलग-अलग solution करूँगा मेरा assumption यह है यह share पे indexation allowed है STT paid नहीं है मैं बात करूँगा कौन से share पे indexation allowed है कौन से नहीं है अभी basically सिर्फ concept बताने है आपको ठीक है तो सर यहां पे पहले वाले point की बात करें तो sale और जो sale है हमारा यहां पे सर sale यहां पे 90 रुपे के हिसाब से last में सवाल में कह रखा है कि सारा sale 90 में तो 5000 को 90 यह original वाले की बात कर रहो और उसको खरीदा कितने का था 5000 हलाकि खरीदा मैंने 50 का था अब दूसरे का करेंगा बोनस का तो बोनस आ गया 5000 में बिकेगा तो 90 के हिसाब से ही सारा इखटा ही बेच नहीं लेकिन अलग अलग calculation करके दिखाना पड़ेगा सर अगर हमने अब चेक करना होगा क्या यह ख्ै खरीदा कब था बोनस यहर मिला कब है तो सर Subscribe So क्टे करेंगे अब आपको अगर इंटेक्सिय конечно रहेगा तो यह को क्बमें सेघ्रट्राइब और सब्सक्राइब क्यारना पड़ेगा फिर सेल्स सेल्स चाहताएगा 5000-9 रहीगा और और लेस करेंगे स्विस्याट्राइब से यहां In यह पे college a contribution क्या लेंगे बताइए यहां पर को सब निया जाएगा जीरो तो यह आजएगा चार पचास सर नेचर क्या रहेगा सर इसका लॉंग टरम आप काउंट कर लेंगे के लॉंग टरम शॉट टरम अभी बता देते हैं यहां पर क्या है कैल्कुलेट करके ग्यारा लाख नो हजार पांसो तो सही तो है माइनिस करके बताईए कैपिटल गेन निकाल लिए चार पचास बहुत ज़्यादा आगया यह हाँ ज़्यादा तो आए गई सर पैंसट पिच्च अभे सो यह लॉस यह लॉंग टरम लॉस आगया लॉंग टरम लॉस आगया सर यह बोनस शेयर की बात करते हैं यह कितना है सेम आगया सर यह भी लॉंग टरम लॉस आगया सर अब इसकी बात करें अब एक बात बताईए यह बोनस शेयर मिला कप था आपको सर यह वाला जो दूसरे वाला बोनस शेयर है वो मिला कप था आपको 2020 और बेचा कदा है तो sir shares के case में क्या लिया जाता है हमारा listed वाले के case में 12 महीने था unlisted वाले के case में क्या था 24 महीने 24 महने, इसका मतलब sir 24 महने से कम समय में ही बेच दिया तो यहाँ पर आएगा short term 水 short term तो आप एक बार देख लीजिए मैंने इसमें कोसिस करा है कि जितने भी concept से सारे आ गए इसमें लग बग लग बग short term भी निकल गया long term भी निकल गया और आपका bonus share का before और after दोनों वाला मैंने calculation कर दिया आप जिसका भी doubt है इस topic पे तो पूछ सकते हैं फटा फट पूछ लेजिए सर short term क्यों है short term इसलिए है क्योंकि आपको जो bonus मिला था second bonus का date यह है देखिए और बेचा आपने 21 में तो सर ये वाला जो shares है वो तो 2020 में मिला और 21 में बेच दिया 24 मेहने के बाद आपका long term होता तो that's why ये क्या माना गया हमारा short term मान लिया गया समझ मैं एक बार फटा फट से repeat कर दूँ इसको repeat में क्या था सर हमारे पास तीन परकार के share थे पहला ये ये original share था कितने का खरीदा था सर सत्तर का original share का price मैंने sales में ले लिया और इसका cost of acquisition कर दिया सत्तर से दूसरा bonus है bonus before वाला है तो original price ये है मैंने इसको इससे कर दिया बताइए 50 each में था लेकिन उस time indexation ही नहीं था तो मैं FMB लूँगा तो मैंने FMB ले लिया यहां पर यहां पर भी loss आया यहां पर भी loss आया तीसरे वाले के case के अंदर देखा जाए तो मैंने के खरीदा 20 में था खरीदा मतलब एक तरीके से free में मिला है तो हम तो count करेंगे days जितने दिन आपके पास रखा गया है वहां से long term short term count होता है कैसे मिला इससे मतलब नहीं है तो आपको मिला कप था 2020 में और बेच कब दिया 21 में तो आपने 12 मेने अपने पास ओल्ड किया लेकिन आपका long term तभी माने जाता जब 24 मेने से ज्यादा होता तो 24 मेने से ज्यादा तो हुआ नहीं तो इसलिए इसका आपका जो capital gain का nature हो जाएगा वो हो जाएगा short term capital gain यहां पर cost of acquisition 0 क्यों लिया मैंने बोला after indexation जो होगा वहां पर bonus share के लिए cost of acquisition क्या माना जाएगा निल माना जाएगा क्लियर हो गया बच्चे पूछने से टू में निल क्यों आएगा यही तो मैं समझाने की कोसिस कर रहा हूँ टू में निल इसलिए आ रहा है क्योंकि जो यह bonus share मिल रहा है न इसके अंदर यह market value में already factoring हो चुका है मार्केट value के अंदर already factoring हो चुका है जो market value है bonus के साथ होता है मैं एक चीज़ आपको सच्चा ही बताओ आज reliance का share चल रहा है 2000 रुपे का मान लेते हैं आपका reliance का share कितने का है अब 2000 का share हर किसी के लोगों के मतलब की capacity में नहीं है के 2000 ले आपको अगर 100 share भी लेना है तो दो लाख रुपे खर्चने हो गए लेकिन share बजार के अंदर सभी चाहते हैं मेरे पास ज्यादा number हो तो reliance का share क्या करता है कुछ दिनों बाद one is to one का bonus दे प्राइज हाफ हो जाता है automatically market के अंदर हाफ हो जाता है फिर दीरे दीरे बढ़ने लग जाता है फाइदा ऐसा मस समझने क्या फाइदा हुआ सर बोनस का rapidly बढ़ जाता है फिर बोनस देनने के बाद तो उस situation में ये भी पता चलता है कंपनी का strength कंपनी बोनस तभी दे रही है मेरे का प्राइस डाउन जा रहा है हम अपने को खुदी खरीद लेंगे तो अपनी उसके अंदर क्या कर रहा है और अपना स्टेक बढ़ा रहा है तो जहां मालिक अपना स्टेक बढ़ा रहा होगा जिसको company के बारे में सब कुछ पता है तो समझ लो कुछ सोचके बढ़ा र प्राइस का पच्छे सो बारा है अच्छा पच्छे बार रहा हाँ ठीक है वो अभी होगा वह प्राइस घटा बढ़ता रहता है रिलाइंस को तो मैंने बहुत पहले से भी ट्रेस किया हुए 2008 में इसका 4000 प्राइस था फिर स्प्लिट हुआ बीच में 600 रुपए आ गया फिर 2000 वा फिर बोनस दिया फिर 1000 आया फिर बोनस दिया तो बहुत प्राइस हो चुका है उसका दीरे-दीरे करके चलिए सर अब हम अगले पर आ जाते हैं राइट इशू राइट इशू के लिए मेरे पास यहां जगह कम पढ़ जाएगी इसलिए मुझे एक अलग पेज पे ले लेना चाहिए पहले बोनस वाला क्लियर हो गया अब राइट के लिए मुझे जगह कम पढ़ जाएगी यहीं कर दें यहीं कर देता है एक पेज़ पे रहेगा तो मेरे इसाब से बेटर है आपको समझने के लिए सबसे पहले समझते है राइट इशू क्या होता है अब राइट इशू क्या होता है हाला कि जिनके पास company law है उनके एक्जाम में सवाल आएगा bonus share का डेफिनियर का बताईए bonus share क्या provision है किस provision के according देता है और राइट इशू पर भी सवाल आएगा उसके एक्जाम में के राइट इशू देने के क्या प्रोविजन से कब-कब कंपनी दे सकती है क्या कंडीशन फुल्फिल करेंगे वह तो कंपनी लौकी बात है मैं राव राइट इशू के सिंपल सी बात करता हूं जैसे मालो XYZ Limited है RX Y Z Limited ने क्या करा Authorize Capital करवाया अपना Sir Authorize Capital करवाया उसने 5 लाक। शेयर से सर इसमें से इसने क्या करा 5,000 या 50,000 शेर ईशु कर दिये यह क्या कर दिये इसने इशूट तो यह क्या हो गया हमारा इशूट शेर विग गए 5,000 क्या कमपणी और भी शेर ईशु कर सकती है क्या definitely कमपणी ने जब रिजिस्ट्रेशन अपना authorized capital पांच लाग से कराया है तो company can be issue up to 5 lakh share पांच लाग share तक issue कर सकता है लेकिन अगर मैं बोलू कि company चाहे तो साड़े 5 lakh share issue कर सकता है तो जवाब no उसे अपना MOA alter मारना पड़ेगा ये भी आपके law के अंदर question आएगा कि MOA को alter मारने का क्या provision है तो sir जिसने second semester में कर लिया होगा उनके exam में आया भी होगा MOA को सारे provision उसको alter मारने important question रहता ही है एक्साम में तो एक सब्सक्राइब चलिए तो होता क्या है जर्नली अब आपको issue कर दिया अब इसके बाद company का विचार बन रहा है यार और शेयर issue किये जाए अब company और share जो issue करेगी बाद में पहले कर चुकी है जो पहले बार कर रहा है उसे बोलते हैं IPO इनीशियल पब्लिक उफर उसे क्या बोलते हैं IPO इनीशियल पब्लिक उफर जैसे फर्स टाइम शेयर होता है शेयर मार्किट में लगाते हैं उसे बोलते हैं IPO इनीशियल पब्लिक उफर अब company का अगर बहुत अच्छा पर्फॉर्मेंस है तो company चाहती है कि हम फिर से शेयर लेके आ जाए company ने बोला चलो 50,000 और शेयर इसू करेंगे तो sir यह वो शेयर है वो company है जो पहले एक बार इसू कर चुकी है इसके बाद दुबारा अब इसू करना चाहती है तो company का true honor कौन होता है company का honor कौन होता है shareholder आपको पता है अगर company ने यह 50,000 शेयर किसी पब्लिक को इसू कर दिया तो भाईया यह जो company के मालिक है वो नराज हो जाएंगे बोलेंगा भाईया मालिक हमें हमसे कुछ पूछा भी नहीं और किसी और को दे दिया यानि इस 50,000 पचास की जगा साथ कर लेते हैं नहीं तो 50-50 में confusion होगा यह जो 60,000 share company और issue करना चाहती है company का obligation है और इन 50,000 shareholder का right ह है कि पहले इन से पूछा जाएगा जैसे आपने IPO में पैसा लगाया है company आप क्या होगे उस company के मालिक होगे कितने जो भी शेयर है company ने फिर से शेयर बेचने के लिए गए बेचने के बाद company आप से पूछेगी कि भाई साब मालिक हम share को बाहर बेचना चाहते हैं आपको दे अगर आप लेना चाहते हैं तो इसे ले सकते हैं अब ऐसा नहीं है कि unlimited जिसके पास जो quantity शेयर रहेगा उसी quantity में offer किया जाएगा मान लेते हैं कि आपके पास 5000 2000 शेयर है company ने one is to one का right दिया है तो आप 2000 के लिए और apply कर सकते हैं इससे ज़्यादा का नहीं कर सकते हैं तो यान company पहले तो लेकर फस गया और लेकर थोड़ी फसना जैसे पेटीम आया था 2000 का च्छे 700 रुपे में धक्के खा रहा है company आज आई प्यों लेकर आजाए वह मजार रुपे में दे रहे हैं आपको तो कोई नहीं लेगा तो अब इस्टिंग शियर होल्डर मना कर दे तब company का आ काना समझदारी मेरे हिसाब से नहीं होता है फ्यों में हमेसा नुकसान होता है शेर बजार के अंदर सर अब अगर company ने existing shareholder खड़ी देंगे तो इमाने लेते हैं एक व्यक्ति है जिसको क्यों ऑफर किया गया है 2000 कि या तो यह सारे एक्वायर कर लेगा तब तो कोई दिक्कत रखनी है या फिर क्या करता है यह अपने राइट किसी को बेच भी सकता है यह भी ऑफर होता है मान लेते हैं यह एक्स है और इसका दोस्त वाय है वाय भी इस company के शेयर को खरीदना चाहरा है बहुत इसने अफ़र्ट लगाए मुझे मिल जा इस company का company का शियर ओबर सब्सक् यह तो बता मैं दे देता हूं उसने बोला हां मुझे दे तो यह क्या करेगा जो application होता है उससे application पर sign कर देगा कि यह सारा शेयर किसको दे दिया जाए लेकिन एक्स चला की दिखाएगा बोलेगा भाई तिरको मैं दे दूगा तू मार्किट में कितने मिल रहा था तो बोला एक काम कर application लिख दिया जा तू शेयर खरी ले तो तेरको 100 रुपे मिल जाएगा पांच रुपे लिखिन मुझे अलग से दे दे पांच रुपे यानि तेरको पड़ेगा 105 का मुझे पांच रुपे क्या दे जो मैं अपना राइट तुझे दे रहा हूं उस राइट के बद तो क्या इसके लिए इसने कोई cost of acquisition के लिए पैसे दिये होंगे तो यहां पर cost of acquisition क्या जाएगा 0 ठीक है ना तो अगर शेयर की बात आती है पहले तो सबसे पहले right issue का concept समझ में आए बहिए क्या है यह right issue तो right issue के अंदर देखा जाए तो right issue हो सकता है कि आपने acquire कर लिया हो यह हो सकता है आपने right issue को taken कर लिया यानि आपने खुदी खरीद लिया सर तो right issue जब आप खुदी खरीद रहे हो तो cost of acquisition होता है हमारे क्या actual cost यानि मेरे वाले example के इसाब से अगर right issue आपने खरीदा है 2000 तो आपके लिए cost of acquisition क्या जाएगा दो हजार इंटू में 100 यानि बीस हजार सुरी दो लाक क्योंकि 2000 आपने खरीद लिया payment करा ही नहीं करा company को खरीदने के लिए payment किया ही नहीं किया है तो क्या आजाएगा आपका actual cost आजाएगा लेखिन हो सकता है आपने यह transfer कर दिया जब transfer करते हैं तो उससे बोला जाता है रिनाउन्स करना राइट इश्यु जब मैं किसी को दे दूँए ना ले भाई तू ले ले मेरा राइट तो तुस्व बोलते हैं रिनाउन्स करना तो अगर आपने रिनाउन्स कर दिया अगर आपने renounce किया तो यहाँ पर दो involvement आ जाएगी एक आ जाएगा renouncer एक आ जाएगा renouncey तो renouncer होगा एक एक होगा renouncey मैं roughly थोड़ा लिख रहा हूँ बाकी चार्ट में सब कुछ है सिर्फ समझाने के लिए सर रिनाउंसर वो होता है law के अंदर हमेशा याद रखना जिसके आगे er लगता वो देने वाला होता है जिसके आगे double e लगता वो लेने वाला होता है renouncer है तो इसने अपने right दिये है renouncey ने क्या करा right ले लिए सर renouncer के लिए cost of acquisition क्या होगा हमेशा हमेशा निल होगा सर समझे क्यों सर निल होगा क्योंकि उसने सर right बेच दिये हैं अपने लेकिन उस right को खरीदने में कोई पैसा थोड़ी ने लगा है free में मिला था उसको तो और renouncey के लिए cost of acquisition क्या होगा cost of acquisition होगा actual cost actual cost plus जो paid करा होगा उसने किसको renouncer को 100 का खरीदा वो हो गया plus 5 रुपए किसको paid किया था उसने तो यानि यहाँ पे देखा जाए मैं example ले लू 105 रुपए यानि 100 प्लस में 5 रुपए जो उसने payment किया था वो हो गया renouncey का expense तो renouncey जब कभी shares को बेचेगा तो वो cost of acquisition में क्या ले लेगा 100 लेकिन जब renouncey बेच रहा है भी बेच रहा है recently तो उसका cost of acquisition क्या माना जाएगा 0 अगर खुद ले लेता है वो किसी को देता है नहीं राइट तो जो एक्चुल cost है सर वही आ जाएगा सर यह था हमारा पूरा का पूरा राइट इशू पर अभी हमारा लिस्टीड है लिस्टीड है यानि शेर्स में बहुत सारे जहमेला और security के अंदर अभी हमने पता है वह नहीं लिखा जैसे गुडविल पेटेंट कॉपी राइट वह मैंने पीछे लिख दिया सर टेनेंसी राइट क्या होता है किरायदार का राइट मैंने क्या करा मकान को लीज पे ले लिया उस पर मेरा अधिकार आ गया तो मैं उसको भी बेच देता हूं कही बाद अब लूमार्स क्या होता है मान लेते हैं मैं जहां पर इंस्ट्यूट है मैं सामको 2 गंटे पढ़ाता हूं बाकी के बाकी 8-10 गंटे खाली रहते हैं मैंने किसी और ट्यूटर को बोल दिया कि भाई तुम आके अपनी क्लास लेलो बदले मुझे पैसे दे दो उसे बोलते है लूमार्स यानि खाली वक्त को बेच देना उसे बोलते हैं लूमार्स बाकी हमारे सिर्फ जनल नोलेज के लिए चीज़ें अच्छी है एक्जाम के पॉइंट ओविश से बिकार है कुछ काम का ही नहीं आएगा ही नहीं पेपर में पहले मैं चीजों को क्लियर कर दूं सर इसक संबस्क्राइब का दो सकते हैं या तो रिंण सर हो सकता है निल रिंणाउनस से लिए एक्चूल कॉस्ट पेड और अगर कर लिया वह मैं नहीं तेक वाला मैंने आपको बता दिया इसके बाद हम आग बात करते हैं अधर्सएर visor, other here में listed है और unlisted है, दो चीजे है, एक है listed और unlisted जो कि मैंने लिख रखा है, देखते हैं यहाँ जगह है तो मैं यहीं पे लिख के करवाने की कोशित करता हूं, कहां गया कहां इे रहा, चलिए यह मिटा देते हैं, पहले मैं unlisted की बात कर लेता हूं, सर अनलिस्टिट आपका शॉट्रम लॉंग ट्रम दोनों हो सकते हैं अनलिस्टिट की बात करें तो अगर आपका विपोर एक चार दो हजार एक है तो आप लोगे फेर मार्केट वैल्यू अगर आफ्टर एक चार दो हजार एक है तो सर आप लोगे एक्च्वल कॉस्ट पहले तो यह समझे अनलिस्टिट का मतलब हमारा शेर तो है लेकिन मतलब के शेर मार्केट में ट्रेड नहीं करता बहुत सारे ऐसे कंपनी बता दूँगा जैसे आपको नाम भी पता हूँआ जैसे कि एक मेंडिसिन बनाता है सिरम कंपनी जो वर्ल्ड का सबसे लार्जिस है जैसे के पूने वाले का कोवीड के टाइम पर अपने नाम सुना हो तो इसमें शेर मार्केट में नहीं है इसका शेर लिस्ट नहीं है लिस्ट कराने का यह सोच रहे हैं तो यह अनलिस्टेड हो गया ऐसे बहुत सारी कंपनी है जिनका पर्टिकुलर शेर मार्केट में लिस्टेड नहीं है लेकिन वो सोच रहे हैं कि हम इसको लिस्ट करवा ल मतलब कि electronic mode में जो trade नहीं करता that is unlisted. Listed share में unlisted share में सबसे बड़ा difference क्या है? Sir जो listed share होता है न वो share market में आप अभी खरीदा और अभी बेच दिया. Second के अंदर अभी खरीदा 100 रुपे में 100 रुपे 10 पैसे में बेच दिया. और इसको बोलते हैं trader. जब कभी भी share market में जाओगे और trader कभी भी पैसा कमा नहीं सकता market से. Simple से knowledge दे दूँ. इसके अंदर क्या होता है? कि आपने एक लाग share खरीदा? एक लाग share खरीद लिया. आपको limit मिल जाएगा. आप सोचो कि एक लाग share खरीदेंगे 100 रुपे. सोवाला तो कितना होगे? एक करोड होगे? मैं रिखाले एक लाग, सोवाला, एक करोड. कहां से लाएंगे इतना पैसा? दस पैसे बढ़े. एक लाग एंटू में दस पैसे करो कितने होते हैं? पॉइंट वन, एक लाग का आप एक परसंड निकालते हो तो एक लाग, पॉइंट वन क्या होगे है? दस अजार. आपने क्या करा? की बोड पे एंटर मारा, दस पैसे बढ़ा, बेच दिया. दस अजा वाले में STT paid होता है. सर ये STT क्या जमेला है? बार-बार STT का discussion होगा यहां पे. Security transaction tax या security turnover tax भी बोल देते हैं कई लोग, कई लोग transaction tax बोलते हैं, कई लोग, जब कभी भी आप share को खरीदते बेचते हो, normally आप goods को खरीदों को बेचोगे, तो सरकार को text देना होता है, जिसे बूलते हैं, goods and services tax, that is GST. ऐसा इस shares को खरीदेगे बेच चुके तो, share तो goods है नहीं? तो, वहां पर STT लगा देता है, जो बहुत nominal होता है, आपका 1,00,000 पे मतलब के 125 रुपए का सपर सरकार को देना होता है. तो जिस share पे आपने STT paid किया है, तो government बोलते है, indexation नहीं होगा. उस पे indexation और जिस shares को बेच खरीद पे आपने अगर STT paid नहीं किया है वहाँ पे government ने indexation allowed करा हुआ है सिंपल सी बात है STT और भी आगे detail में पढ़ेंगे तो मैं उनकी बात कर रहा हूँ unlisted share जिसके अंदर STT जो है वो नहीं paid है सर्थ STT paid नहीं है तो आपका FMB होगा इसका long term कम माने जाता है 24 महने सबसे बड़ा जो amendment आया था वो इसके अंदर आया था और यही आपके exam में सवाल पूछे जाने के पूरे पूरे chances है shares वाले में से हुआ क्या पहले government starting से जबसे मैंने देखा था मैंने देखा था shares long term अगर होते हैं तो उसके उपर tax free कर रखा था government के और shares को category रखा हुआ था बारा महिने में अगर बारा महिने तक किसी भी company का share को hold कर लो उसके बाद आप उससे बेचते हो तो जो आपका gain होगा सारा का सारा क्या होगा tax free तो ज्यादा सा ज्यादा लोग वा क्या करते थे अपने पैसे को share market में invest कर देते थे किसी share में और उसको जब बेचते थे profit पे तो सरकार को एक रुपए का भी tax है security transaction tax तो जाता था और भी छोटे इस पचास के उपर capital gain नहीं लगाया जाता था इसके बाद जब बीजेपी की government आई बीजेपी की government ने बहुत सारे फेर बदल किये बहुत सारे एक्ट चेंज किये तो उस बजट लेके आए और 2018 में 19 में बजट लेके आए और 2018 में जब बजट लेके आए थे वो तो उन्हों ने क्या कहा था कि सर अब जो है शेर पे भी capital gain लगेगा पहली स्टेट में यानि जो आपने 100 रुपए का शेर खरीदा है और आप भले ही उसे दो साल बाद बेच दो कितने का डेट्स होगा तो capital gain लगेगा सर capital यानि आपको 50 रुपए पे LTCG short term पे तो था पहले भी लेकिन long term exam था 50 रुपए पे 50 रुपए पे LTCG लगेगा यानि पहले कभी नहीं हुआ करता था यह रिसेंटली आया दूसरा statement उन्होंने दिया indexation not allowed वैसे शेर मार्किट उस दिन crash हो गया पुरा मतलब जो लोग के करोड़ों लोग इस उमीद में बाहर के इसलिए लगाते कि यहां से टेक्स प्रीपैसा लेके बाहर जाएंगे लेखिन अब उसको क्या देना पड़ेगा सब्बेचने चालो करें निकलो यहां से यहां पर बहुत सारे टेक्स में उल्टे पल्टे प्र्लिजन आ रहे हैं तो उन्होंने बोला इंडेक्सेशन अलाउड नी है इसका मतलब सर लोगों ने बोला सर इंडेक्सेशन अलाउड नी है मैंने 1990 में खरीदा ता शेर 10 रुपे का आज मैं उसे दिरबाद clarity आई हम आपको इसके लिए indexation तो नहीं देंगे लेकिन फेर market value देंगे इंडेक्सेशन तो नहीं देंगे हम इसके लिए लेकिन फेर market value देंगे अब confusions और फेर market value 2001 वाला दे दूँगे मुझे बोला नहीं, फैसला हम आज ले रहे हैं, तो आज की डेट का जो भी fair market value होगा, वो indexation cost of acquisition माना जाएगा, इसके बाद कोई indexation नहीं मिलेगा, यानि जिसने 2019 और 2019 इसने फैसला लिया 31-2018, जिसने भी 31-2018 से पहले share खरीदा है, उसको fair market value 31-2018 का दे दिया जाएगा, उसके according करा जाएगा, और जो बाद में खरीदेगा, उसके लिए कोई fmb नहीं है, उसके लिए normal price रहेगा, ये किसके लिए provision आया था सर, listed के लिए था, तो मैं एक बार यहीं बता दू, listed के लिए क्या था, other share की बात करें तो listed होगा, अभी मैं इसके लिए जब तक example नहीं लूगा आपको ये बात ये समझ में नहीं आएगी, और ये बहुत बड़ा provision है अपने आप में, या तो listed होगा, तो listed अगर before 31-2018 में है, तो cost of acquisition लेना पड़ेगा, as per rule number 112-a, तभी आया 112-a, उससे पहले 112-a हुआ करता था, a नाम का कोई शब आप से हम कर सकते हैं, वो चीज़े देखेंगे, अगर after है, तो sir, actual cost, indexation allowed नहीं है, मैंने हाला कि यहां पर नहीं लिखा है, लेकिन यहां पर बोल दिया कि indexation allowed नहीं है, unlisted share, after में actual cost, और before के अंदर fmb, unlisted में तो कोई दिक्कत नहीं है, चलिए sir, एक example ले लेते हैं, इसके उ Reliance Limited Share, at एट हंड्रेड या पर्चेस वन थाउजन रिलाइंस लिमिटेड शेयर एड़ दा रेट एड़ दा रेट कितने का खरीदा सर एड़ दा रेट सौ रुपए और एक चार एक चार एक चार उन्निस सो उन्यासी एक चार उन्निस सो उन्यासी एंड सोल्ड एक चार दो हजार एक्यस दो हजार एक्यस at the rate पच्चिस सो पर शेर फेर मार्केट वेल्यू एक चार दो हजार एक पंदरा सो पर शेर फेर मार्केट वेल्यू एकत्यस एक दो हजार अठारा उनिस सो पर शेर दूसरा एक अल्सो पर शेर अल्सो पर शेर तू थाउजन शेर अफ एक चीवल हिंदुस्तान यूनिलिवर at the rate पंदरा सो at the rate पंदरा सो अन एक चार दो हजार उनिस एंड सोल्ड on एक चार दो हजार इक्यस at the rate इक्यस सो पर शेर सार इसके लिए LTCG और STCG की बात करें तो बारा महिने का कंसिडर किया जाएगा अभी मैं प्रोविजन भी दिखा दूँगा सर जब कंपनी दोबारा शेयर सेल करना चाहती है तो उनको एक्जिस्टिंग शेयर होल्डर क्या हो गया वो इस तो आ रही है अभी देख लेते हैं मुझे एक बार एक कुश्चन कराने तो इसके बार डाउट ले लेंगे एक कुश्चन कराने दीजिए बस सर समझ नहीं आ रहा अच्छे से ठीक अभी बताते ना सवाल कराऊँगा तभी तो समझ में आएगा कुश्चन करा देते हैं तभी तो आएगा चलिए हम पहले इस वाले पार्ट को करेंगे फिर दूसरे को पहला वाला पार्ट जो है सबसे पहले सेल लिखेंगे सर सेल्स कितने का किया इसने 1000 शेयर रिलाइस के थे और 19.00 रुपै और 1500 बेचा कितने का लिखिन तो 1000 शेयर इंटू में पच्चिस सो सर कितने हो गए 1000 शेयर इंटू में कितने रुपय आए बताईए 25 लाख less क्या करोगे cost of सर cost of acquisition में indexation तो allowed नहीं है सर यहाँ पर आप बताईए cost of acquisition में क्या लेंगे जो rate आपका 31-1-2018 में होगा वो लिया जाएगा अगर इससे पहले खरीदा है तो अब यहाँ पर मैंने examiner में confuse करने के लिए 2001 का भी value दे दिया आप सोचोगे सर 2001 एक से पहले खरीदा तो FMB ले ले लेकिन सेर वाले concept में यह वाला FMB नहीं चलता जो 2001 वाला है उस वाले case के अंदर special FMB आया जो की 31-11-2018 है तो सार 31-11-2018 के हिसाब से देखा जाए तो 1900 मिल्टिप्लाइब आए क्या था यहां पर नहीं 1900 इंटू में 1000 उल्टा हो गया यह चलो 1000 इंटू में 1900 यानि सार अब चेक कर यह long term capital गेने short term 12 महिनी से उपर रखा बिल्कूल रखा है सर तो LTCG आएगा 6 लाक और सर इसके उपर रेट जो government ने decide किया वो सीधा 10% fix rate decide कर रखा है कितने rate decided इसपे special rate है 10% का short term पे special rate लगता है हमारा 15% का लगता है वो हम करेंगे बाद में करेंगे rate capital gain के खटे ही कर लेंगे सारा ठीक है न पहले case का answer done अब दूसरे case का सर इसने फिर से sale किया दूसरे case के अंदर कितने का खरीदा था सर इसने 2000 खरीदा था 1500 का 14 2019 में और बेच दिया 21 में 2100 का तो सर कितने share 2000 2000 into 2100 तो कितने होंगे 42 लाक minus sale consideration सर sale consideration के अंदर minus cost of acquisition सर कॉस्ट of acquisition में क्या लेंगे कॉस्ट of acquisition में जो जितने का खरीदा अगर 31 मार्च 2018 से पहले की बात है तो fair market value ले लेंगे अगर 18 के बाद की बात है तो भाईया जितने का खरीदा था वही लेना पड़ेगा तो हमने खरीदा कितने का था तो सर 2000 इंटू में 1500 डेट इस आपका 30 लाख जो की आ जाता है 12 लाख और यह भी आ जाता है lt cg अब मुद्दे की बात है इस question में देखो क्या provision में implement हुआ क्या करा अगर मान लो government बोल रहा था कि indexation allowed नहीं है तो आपको क्या करना चाहिए था इंडेक्सेशन अलाउट नहीं है तो अगर आप ऐसा करते तो कितना नुकसान होता आप मानते हजार इंटू में तो कितना लेते आप cost of acquisition और 25 में से एक कितने का capital गेन हो जाता 24 लाख 24 लाख पे आपको लगबग लगबग 240 प्लस टेक्स देना पड़ता 24 लाख 24 लाख तो यही provision में यहां समझा रहा हूँ और मैं लिख भी देता हूँ सर अगर listed हुआ तो listed के case में या तो share आपने खरीदा होगा 31.1.2018 से before या खरीदा होगा 31.1.2018 के after थोड़ी से presentation खराब है लेकिन आप समझीए मैं यहीं पर कर देता हूँ इसे मिटा के यहीं साफ साफ लिख देता हूँ shares वाले पैसरे पैसरे सर listed वाला या तो खरीदा होगा before before 31.3.2018 तो आपको लेना है cost of acquisition as per section 112 A that is क्या कहता है इसमें और भी बाते कहीं गई है लेकिन मैं सिर्फ उनी बातों को disclose कर रहा हूं जो चीज़ अभी सिखाया जा सकता है इसके अंदर और भी बाते हैं जो कि मैं अभी नहीं कर रहा है इसके अंदर तो सर 112 A के अंदर होगा तो बोला गया आप उस दिन पॉस्ट और लिस्टेड शेयर में इंडेक्सेशन नोट अलाओ capital gain जहां chapter start होता है वहीं पर दे रखा होगा पहले सर बच्चे पूछें 10% क्यों भाई rate है 10% जैसे मैं पूछ लूँ के टेक्स 5% क्यों है तो 5% है भाई ऐसा कोई logic नहीं के 10% क्यों rate दिया वेल लॉग के अंदर बच्चे बोलने 146 पेज नंबर पे हाँ देखो आपके की वन होगा अब बताईए पहले समझ में आये नहीं आये जो मैंने ये example भी ले लिया और मैंने उसको भी समझा दिया पहले यहां तक देखें shares फिर हम आएगे shares के आगे चलेंगे थोड़ा सा काफी टाइम लग गया है इसमें वैसे बताईए पहले कोई doubt है यहां तक बच्चे कहरें sir long term पे आपने 20% बोला था right वो normal capital gain में यह special rate है यह special rate है यहां पे 10% लगेगा और बाकी rate की चिंता मत करो rate मैं अलग से सारे लिखवा दूआ किस पर क्या होता है हमारा 111a है 112a है सभी के rate मैं लिखवा दूआ बिल्कुल यह जितने भी शियर है लिस्टिड रिलाइंस भी लिस्टिड बताया और actual भी मैंने सोचा नाम से आपको पता होगा थोड़ा जिसको नहीं पता तो मैं बोल रहा हूं लिस्टिड है बताईए बताये अगर्ण पताईए अगर्ण स्टीटी क्या था अरे स्टीटी ये स्टीटी बोला वो समझाऊंगा बाद मैं अलग से कॉंसेप्ट लेक्या हूंगा स्टीटी का इसमें रिवर्स मोड गेज करवाया था याद रखना इन्पॉर्टेंट है थियोडी के आस्पेक्ट से भूल गए जो पी एनवी का एक्जामपल लिया था जब एजेट हो जाते हैं घर से निकाल देते हैं कुछ बताया था लोन ले ले लेते हर मैने किस्त दे देता है फिर उसे बैंक वाले बेच देते हैं कि यादा है कुछ कि ऑलनाइन वाले बच्चे बोलने याद है यहां तक क्लियर है तो आगे बढ़ा जाए आगे बढ़ा जाए क्लियर क्लियर सर आगे चलते क्लियर के बाद आजाते और क्या सिक्यूरिटी होता है डिबेंचर या बॉंड सर डिबेंचर या बॉंड सर डिबेंचर क्या होता है बॉंड क्या होता है बेसिकली डिबेंचर और बॉंड सिमलर होता है जब कभी भी गवर्मेंट कंपनी आप लोगों से करजा लेती है तो उसको बोलते हैं बॉंड और जब कभी भी normal company आपसे करजा लेती तो debenture इतना फरक है आप मुझे एक बात बताईए आप indexation लेते क्यों है government से आपने बोला sir 100 रुपे तब खर्च किये थे उस 100 रुपे की value आज 100 रुपे थोड़ी ना है उसकी value बढ़ चुकी है इसलिए हमें indexation मिलता है लेकिन अगर आपको हर साल जो value depreciate हो रहा है रुपीज का उसको compensate कर दिया जाए माने लेते हैं आपने 1000 रुपे का FD कराया इसके उपर आपको अगर मैं बोलू 20 साल के बाद भी मैं आपको 1000 रुपे दूँगा आज आप 1000 रुपे में कुछ चीजे खरीज सकते हो लेकिन 20 साल के बाद साइद 1000 रुपे में center fresh आ रहा हो हो सकता है ने एक टौफी ले लो आप possible है तो ऐसे situation में नहीं possible है आपने बोला सर इसका indexation दो उस 1000 रुपे के value को 20 साल बाद उतने रुपे में convert करो जितने का है अगर मान लो मैं कहूँ 1000 रुपे आज दो हर साल आपको 100-100 रुपे ब्याज मिलते रहेंगे तो सर 20 सालों तक तो आपको ब्याज मिली गया यानि आपके रुपे का value जो depreciate हुआ है उसका पैसा तो मिली गया तो जब आपका रुपे का value depreciate हो गया तो government ने कहा जिस लिए आप लड रहे थे के आपके value उस दिन जादा था आज उसके according नहीं है तो हर मैने जो आपको ब्याज मिला है that is आपका indexation वाले point को eliminate कर देता है यानि जब कभी भी debenture जब कभी भी debenture के उपर बात आएगा तो sir cost of acquisition तो actual cost ही है लेकिन यहाँ पर indexation allowed नहीं है sir क्योंकि हर साल आपको इस पर interest मिल रहा है साथ के साथ इसका nature always short term capital gain माना जाएगा long term नहीं माना जाएगा always क्या माना जाएगा इस पर indexation नहीं है मैंने 5 लाख रुपे का debenture 6 लाख में बेच दिया capital gain that is 1 लाख और short term वाला rate लग जाएगा इस पर समझ मैं यह बात आपको क्यों हो रहा है ऐसा क्योंकि हर साल आपको इस पर क्या मिल रहा है interest मिल रहा है वो interest आपके रुपे को यह तो compensate कर रहा है ठीक है ना तो आईए देखते हैं क्या लिखा है चार्ट के अंदर सर कहता है debenture और bond में cost of acquisition sell be actual cost indexation not allowed मैंने highlighted कर दिया सर indexation allowed नहीं है समझ में आगई बात आपको यानि सर हमने security shares भी देख लिए listed भी देख लिए अब आजाते अधर assets पर other assets में क्या आगया example land आगया gold आगया आपका computer आगया laptop जो भी whatever official है वो सारी चीज़े अधर assets में क्या है जितने भी हम काम कर रहे थे अभी तक जितने भी example हमने आज से पहली वाली class में लिया था अधर वाला लिया था कोई अभी तक एक भी सवाल शेर्स का नहीं करा आज से पहले एक भी सवाल अभी तक हमने goodwill वगएर वाला नहीं किया हुआ है तो हमने जितने भी करे थे यह वाले करे थे तो यह आपको पता ही है बस यहां लिखा हुआ है कहता है अगर आप 2001 दो आफ्टर लोगे तो एक्चुल कॉस्ट विफोर लोगे तो फियर में लिखना चाहिए वैसे अगर आप मसीनरी अगर आप पनीचर इनको बेचते हो तो यहां पर इंडेक्शेशन नहीं होगा यह भी हमेशा का पूरा हमारा कॉस्ट ऑफ एक्विजेशन का सेक्शन सर कॉस्ट ऑफ एक्विजेशन क्या रहा हमारा अल्टीमेटली देखा जाए तो डिप्रेंट डिप्रेंट मैं अगेन कहूंगा थियूरेटिकल पॉइंट और व्यू से काफी इंपॉर्टेंट है आपको लिखना आ काटेरी को डिप्रेंट डिप्रेंट तरीके से डिफाइन करोगे इन केस ऑफ परचेज इंटेंजिवल एसेट्स देन वी विल भी हम क्या कंसीडर करेंगे कॉस्ट ऑफ एक्विजेशन वैदर निल और एक्शुल कोस्ट डिपेंड ऑन सिचुएशन तो उसके साथ करेंगे शेर्स के उपर होगा तो पूरा आप एक्स्प्लेंट करोगे इसमें से सबसे इंपॉर्टेंट कौन सा था शेर्स वाला इसके उपर आपके प्रैक्टिकल कोस्टन भी होंगे इसके उपर के तो प्रैक्टिकल कोस्टन तो हम करी रहे हैं इसके उपर के प्रैक्टिकल तो मैं इसलिए मैं बताता हूं सिर्फ आपको कुछ ऐसी चीजों को अगर आपने जब्रदस्ति फोकस किया आप पच्चा पता चले के यह सिर्फ जनरेटीड एसे का बिल्कुल अच्छे से तैयारी कर लिया चोड़ दो इसे तो बहुत जो नहीं आता उसको तैयारी कर लिया जो आता है उसको आपने क्या करा छोड़ दिया इसलिए इसको तो नहीं छोड़ना एक पल को यह वाला पॉइंट छूट जाए चलेगा लेकिन यह वाला पॉइंट नहीं छोटना चाहिए सिंपल सी बात है यहां तक किसी को कोई दिक्कत फिर हम आगे चले मान लीजिए हां जी मिस्टर राम मिस्टर राम ने डिसाइड किया सपोस करो इसके घर में बहुत सारा गोल्ड है पहले से ही सोने की बिस्किट चार-पाँच किलो सोना है इसके घर में और बेरोजगार है यह और यह सारा गोल्ड इसके माता पिता ने इसके नाम पे दिया था और इसकी बात करे मार्केट खरीदा कब गया था इसको 142002 में और खरीदा गया था यह 50 लाग का 50 लाग नहीं मान लेते हैं 5 लाग 5 लाग का गोल्ड खरीदा गया था मिस्टर राम काफी टाइम से काम नहीं कर रहा इसने डिसाइड किया कि यार चलो हम अपना बिजनस टार्ट करते हैं अब जब बिजनस टार्ट करना है तो किसका करना है इसके पेरेंट्स में मान लेते हैं गोल्ड स्मिस सुनार हुआ करते थे जोल्री शॉप था इनके पेरेंट्स का इसने हाला कि बाद में बंद कर दिया बाद में बोला चलो री ओपन करते हैं अब इसने एक दुकान ओपन किया और इस दुकान कौन सा दुकान ओपन किया इसने कौन सा शोरूम ओपन किया कौन सा बिजनस जुएलरी का जुएलरी शॉप इसने ओपन कर लिया और इसने क्या करा भहिया जुएलरी शॉप में क्या मिलेगा सोना चांदी के आपके जुल्री ही मिलेंगे तो सर गोल्ड वगेरा लाने के लिए सोचा इसने कि हम बाहर से लाएंगे तो इंवेस्मेंट लगीगा पहले हमें काम करते जो हमारे पास है पहले से पहले इसी को इस्तमाल करते हैं यह सारा उठाके अपने दुकान में लगा दिया थिक है ना सारा उठाके इसने घर से कहां लगा दिया और इसने वैपार पता है किस दिन स्टार्ट किया यह वाला बिजनस्ट चार्ट किया और जिस दिन इसने ये दुकान करा था, उस दिन इस सोने का रेट FMV, सर उस दिन इसका रेट था 1CR का, एक करोड रुपे का इसका रेट था, जिस दिन इसने क्या करा, दुकानदारी स्टार्ट किया था इसने, और कस्टमर आए, सभी कस्टमर को इसने पूरा का पूरा कस्टोमर को बेच दिया और सर जो बेचा न इसने कब बेचा पता है 142021 को बेच दिया और जिस दिन बेचा उस दिन कस्टोमर को कितने का बेचा सर कस्टमर को दो करोड़ का बेचा अब यहां बात आती capital गेन सबसे पहले तो relation समझना होगा कहाँ पे Capital Gain है कहां पे नहीन है एक Relation इनके बिच में उनके बीच में जो प्रस्नल एसेट्स या आपने कोई भी एसेट्स कन्वर्ट कर दिया बिजनस के स्टॉक में बिजनस के लिए क्या था गोल्ड एसेट्स थोड़ी ना था क्योंकि उसका काम था गोल्ड बेचना तो उसके लिए क्या था वह स्टॉक था उसे इसके लिए क्या माना गया वह स्टॉक माना गया पहले यहां तक देखें क्लियर है ठीक है अब बोला गया capital गेन निगा लो कि फिर से यह special केस पता है क्यों है confusion इसमें थोड़ा अभी देखें आपके भी confusion आएगा मन में क्या पिटल गेन क्या पिटल गेन में सेल्स पहला क्या माने एक करोड़ यह दो करोड़ सेल्स क्या माना जाएगा हम निकाल रहें cg तो बताइए सेल consideration एक करोड़ यह दो करोड़ जवाब दीजिए आप सभी भी जितने बच्चे हैं कमेंट में 1cr यह 2cr कुछ बच्चे 2cr और 1cr तो सर जवाब है इसका पहला देखो confusion है न बहुत बच्चों के मन में एक करोड़ भी चल रहे हैं किसी के मन में चल रहा है एक करोड़ नहीं चल रहा सभी बच्चे गलत है 1cr आएगा एक करोड़ रुपय आएगा क्योंकि सर जो इसने दो करोड़ का बेचा है वो तो बिजनस के परपस के बेचा है capital gain निकाल रहे हैं तो आपका personal assets कब बिग गया जिस दिन आपने personal assets को दुकान में लाके रख दिया था तो आपके assets को customer ने नहीं खरीदा इस दुकान ने खरीद लिया separate legal entity पढ़ा है separate legal entity के business अलग होता है और अलग होता है तो इसलिए कितना लेंगे यहां पर एक करोड़ रुपय समझ मैं आई बात आपको अगला पॉइंट सर वन सी आर का confusion खतम होते ही less cost of acquisition जैसे लेंगे एक और confusion स्टार्ट हो जाएगा पांच लाक रुपय तो लेंगे divided by दो हजार दो का indexation क्या एक सो बताइए दो तीन का indexation एक सो एक सो पांच अब यहां पर एंटू में हम दो हजार एक किस का indexation ले या फिर अठारा का लेंगे जिस दिन समान विकेगा मैंने क्या बताए था नीचे जिस दिन खरीद है ऊपर जिस दिन विकाए बिल्कुल यहां business ने तो इसको बेच दिया तो हम तो इनके बीच का relation निकाल रहे ना कि इनके बीच का है तो दो हजार अठारा उननिस का indexation क्या बताईए कि दो सो असी आएगा कि बताईए क्या आता एक वार निकाल को कि वन डबल थ्री और भी कितने हो गए यह एक करोड से उपर चला गया नहीं तेरा लाग तो नहीं होगा ज्यादा होना चाहिए यह आ रहा है अरे नहीं यह गिन लो कितने तेरा लाग यह ना चलो आप निकाल दो capital gain हाँ ठीक है माइनस करिए capital gain यह रहा सर capital gain अब सवाल यह होता है कि सर capital gain निकल तो गया सरकार को text देना है अब text किस दिन देंगे सरकार को text देने का भी time आ गया 2018 में सरकार को text दे दिया जाए या 2021 में दिया जाएगा सरकार को text कब दिया जाएगा 2021 के अंदर दिया जाएगा क्योंकि जब पैसा आएगा तभी तो दोगे यानि यह tax का payment होगा 2021 तो यहाँ पे computation 2021 के अंदर किया जाएगा भले ही आपका सारा काम 2018-2019 के हिसाब से हो रहा हो लेकिन करेंगे कब अब सर इसका ऐसे सवाल जब भी आएगा न तो आपको business income भी निकालके दिखाना होगा examiner को और पूछेगा वो सर यहाँ business income क्या होगा अलग से अगर मैं simple सी बात करूं business income तो सर business income बहुत basic सी बात है आपका sales और minus में purchase sales 2CR purchase 1CR यानि 1CR का आपका net profit माना जाएगा बताइए कोई दिक्कत इसमें तो special case क्यों है यह क्योंकि यहाँ पर cost of acquisition लेने में या बहुत सारे आदार अभी इसमें बहुत सारे cases हैं अभी हमने सिर्फ दो cases करें ऐसा भी हो सकता है कि government जवरदस्ति आपसे घर छीन ले कि पिछली बार भी हमने किया था ऐसा कुछ कि अगर भी हो सकता है ना तो घर जवरदस्ति अगर छीन लेता है government अभी करेंगे अगला वह थोड़ा बड़ा section है पहले इससे छोटे-छोटे कर लेंगे पहले यहां तक बताईए सर 2021 क्यूं की क्यूं आया वाइ 2021 कुछ नहीं आया यहां पर यह 2018 लिया जो बच्चे बता रहे थे कि इंडेक्सेशन 2021 का assessment यह टेक्स भरोगे उस साल का डेट है यह जिस साल टेक्स दे रहे उस साल का डेट है डाउट बता हूं नहीं डाउट कोई डाउट है तो बताईए चलिए ज़्यादा लेकर नहीं चलूँगा मैं नहीं तो इसके चार पांच केस थे वैसे तो हो जाने चाहिए अभी लेते हैं डाउट सबका लेंगे डाउट रुक जाहिए कुछ टाइम टेबल अनॉंस कर दू मैं क्लास का टाइम टेबल तो यही है फिलाल अभी देखिए आपका भी सभी बच्चों का एड्मिट कार्ड आ गया है लगबग अब एक्जाम है और आपका एक्जाम थोड़ा डिले है आपका एक्जाम थोड़ा डिले है एक है क्लास फाइनेंशल मेनेजमेंट जो कि मैं क्लास लेता हूँ बच्चों का वो मैं लिया करता था MWF 730 और आपका लिया करता था TTS 730 तो 30 तारिक को MWF वाला मेरा टाइम खाली होगा हाला कि समेस्टर वन का बन गया उसको मैं कहीं और अर्जस्ट करूँगा तो MWF वाला एक टाइम खाली होगा तो आपकी क्लास 30 को पेपर है यानि आपके तीन तारिक से तीन तारिक से आपकी रेगुलर क्लास हो जाएगी सेम टाइम कन्फूजन सबसे पहले तो खतम पहले बीच में हो रहा था 10 बजे लो अभी एक दो दिन के क्लास कैंसिल जो हु रही था कि उनके कुछ कोश्चन्स कराने थे एकस्ट्रा एकजान ओर दिट क्लास ले दो अभी 30 तक तक तो फिलाल उन्हीं कि क्लास ले रहा हूं क्योंकि जो भी है 30 के बाद फिर सारा फोकस आपके उपर स everyone हो जाएगा आपके जितने भी है पूरा करवाए जाए तो तीन तारिक तक तीन तारिक से अब तीन तारिक क्या डे पढ़ रहा है I don't know क्या है कि सर एक और दो को क्यों नहीं लेंगे अभी बताते हैं कि थास्ट रें कि तीन तारिक अच्छा मैं नवंबर देखरो दिसमर्द देखना हुआ है क्या क्या कैलेंडर यह सेटरेड़े करें ठीक है बाकी एक संड़े है कल कि आपकी जो मैंने तीन तारिक इसलिए बोला है कंफ्यूज बिल्कुल नहीं हो न मैं पहले क्लियर कर रहा हूं जो बच्चे बाद में वीडियो भी देखेंगे लाइव क्लास बाद में देखेंगे देखके समझ जाईएगा कि आपकी क्लास जो है तीउजडे और थर्जडे चुटी रहेगी तीउजडे और थर्जडे उस दिन आप लोगों को लाइव क्लास ना मिलके रिकॉर्डिड क्लास मिलने वाला है मतलब लाइव क्लास की चुटी है लेकिन क्लासिस आपको मिलेगे उस देख कौनसी क्लास होगी आपकी लाइव क्लास ना होके कौनसी होनी है रिकॉर्डिड ओफलाइन वाले बच्चों को बता दूँगा ये था हमारा लाइव क्लास का सारा शडियूल तीन क्लास से नो कर दूँगा और दो-दो ढाइडाई गंटे में जल्दी जल्दी खतम करेंगे Capital Gain का 4-5 प्रोविजन रहेगा इसके आद खतम हो जाएगा यह फिर पीजी भी भी स्टार्ट करेंगे तो जो बच्चे ऑनलाइन पढ़ रहे हैं जितने बच्चे हैं उनकी छुट्टी लाइव क्लास की है लेकिन recorded lecture आपको फोल्डर में अपड़िट होके मिल जाएगा किसी को कोई दिक्कत कोई समस्या समझ में आ गया सभी को तो अभी थोड़ी देर मैं जिन बच्चों का कुछ डाउट है थोड़ा वेट करना होगा मैं ओफलाइन वाले बच्चों को थोड़ा सा समझा दू मैं भी आऊंगा दुबारा जिन बच्चों को समझ में आ गया लीव कर सकते हैं जिन बच्चों का स्टिल डाउट है जो हेंडरीस कर रहे थे पांच मिनेट वेट करना पड़ेगा ताकि मैं ओफलाइन वाले बच्चों को सारा शडियू समझा दू झाले वेटा जिन बच्चों को समझ आ दू झाल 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 जो पूछ रहे थे एक बच्चे ने बोला सर मैंने आज जोइन किया है वन्स शिका कोई दिक्कत नहीं आप सबसे पहले बेसिक टर्म्स करिए उसके बाद टू भी कंटिन्यू करेंगे हम यस खुशी बताईए नहीं नहीं मैंने बोला ना दो दिनों की छुट्टी रह गई कल कौन सी कल नहीं अभी टीटियस चलेगी क्लास दो तारिक तक तीन से रेगलर हो जाएगा हाँ वो ले नहीं पाया आपको कल साम का लग से टाइम दे दूँआ या जितने बच्चों का जो भी डाउट है उसका टाइम मैं 28 तारिक को दूँगा क्योंकि 28 को मैं free होंगा शाम को तो उनको 28 तारिक को मैं पूरा डाउट का टाइम दूँगा शाम को एक ठीक है ठीक है अंजी दिया बताइए अंजी बताइए व्हर्ची व्हर्ची करेंगे गोट उसमें प्रों इसमें इंडेक्सेशन करणे नहीं यह तो बिजनस इंकम है बिजनस इंकम तो परचेज माइनस सेल्स होता है इंडेक्सिशन का तो कोई बात ही नहीं है हाँ सारे शॉट ट्रम कैपिटल गेन होगे लॉंग ट्रम नहीं होगा ऊच्छिए ओक्या इस वंसी का बताईए इस वंसी का बताईए अच्छा आई पी इनिवर्सिटी फिफ्ट सेमिस्टर बताईए आपका एक्जाम कब है ठीक है तो मैं आप सबसे पहले ना बेसिक कॉंसेट देखिए इसका और मैं इसका प्लैन आपको ने शेडियूल दे दूँगा वीडियो बनाके कि पहले कुण सा चप्टर करना और कितने दिन में करना कौन सा चप्टर ठीक है ना तो आपके पास और मैं बोल दूँगा आपको इंटीमेट कर देंगा और वीडियो का लिंक भी आपको देंगे कैसे कैसे प्रिपेर करना है ठीक है ना हां तो मैं अभी कल वीडियो बनाऊंगा मैं इसके उपर आई पी उनिवर्स्ट्री का स्लीबस देखके उसके अकॉर्डिंग बता दूँगा यह यह तैयारी स्टार्ट कर लें ताकि आपका स्लीबस इतने दिनों में खतम हो जाए अभी भी कोई डिले नहीं है आप दीरे-दीरे करेंगे थोड़ा सा एफट ज्यादा लगाएंगे वीडियो उस तो है रिकॉर्डिड है आप फटा-फट खतम कर सकते हैं चाहें तो टेली ग्राम का है मैं कल शेयर कर दूं आपको शेयर कर वाद मातर तो अधुक्त को चुट्टी वाला पॉइंट बता दीजिए कौन से चुट्टी वाले पॉइंट बताओ सक्षम चुट्टी वाले पॉइंट चुट्टी कहां से किस चुट्टी वाले पॉइंट की बात कर रहे हैं आप सेलरी में से बात कर रहे हैं किसका लीव एनकेश्मेंट या कोई और आप मुझे वाट्सअप पे करिए वोइस एसमेस अच्छा ट्यूजडे वाला सर्थ त्यूजडे आपकी लाइव क्लास नहीं होगी रिकॉर्डिड क्लासिस होंगी बस मुझे यह बताना था रिकॉर्डिड सेम टाइम पे डल जाएगा आपके फोल्डर में उस दिन मैं यहां पे हूँ नहीं तो मैं कहीं और से रिकॉर्ड करके अप लूड करवा दूँआ हूँ चल यह ठीक है अब जिन बच्चों का डाउट है मेरे नंबर पर आप वोई सेसमेस डाल दें क्यूंकि 10 बजे फिर मेरा डाउट सेशन स्टार्ट होने वाला है कॉलेज वाले बच्चों का 10 से 11 डाउट सेशन है रात को तो उनका डाउट लूगा मैं थोड़ा सा तो आप व वैसेसमेस का रिप्लाइज जरूर कर दूँ है चीक है गुड़ नाइट टेक केर करते हैं अभी तक हमने केस क्या देखा था हमने कि अगर कोई एसेट्स मतलब स्टॉक को कनवर्ट कर देता है अगला पॉइंट देखिए अगर समझेगा माल लेते हैं आपका घर है कि और इस घर पे आपने खरीदा था एक चार दो हजार एक में एक गवर्मेंट का प्रोजेक्ट आया और उन्होंने डिसाइड किया कि हम जहां पे आपका घर है इसके उपर से यहां पे सेम ठीक हमें मेट्रो का कंस्ट्रक्शन काम करवाना है यहां से मेट्रो जाएगा जब आपने मेट्रो का आया तो मेट्रो के आने के बाद फिर आपको यहां से यह घर हटाना पड़ेगा हटाना मतलब इन्दा सेंस वह जगह ही छोड़ना पड़ेगा गवर्मेंट ने आपको बोला कि भईया आप अपने जगमेंट को छोड़ दीजिए हम आपको पेड करेंगे पैसा और पेड क्या करेंगे कंपन्सेशन आप इअगि परने वाले हम कंपन्सेशन पर क्या हम पर अपने पेड करेंगे आप अपने पेड करेंगे और उसको दिखा देते हैं कितने के पेड होगा और कि अगर जाय इद मैं अब करो हैं आध हमेसा पेड के अंदर तो परोप टे न All value क्या दिखाते कम जादा मैंने 20 लाक रुपए का घर घर खरीदा तो मैं पेपर पर 20 लाक मेंशन नहीं करता उसके पीछे capital gain ही कारण है क्योंकि अगर मैंने 20 लाक मेंशन किया इसमें तो जो seller है वो बोलेगा भीया मुझे तो फिर capital gain देना पड़ेगा उन्हेंने बोला मैं पेपर तो नाम करी रहा हूं इस पर आप दो लाक रुपए लिख दीजिए और बाकी का पैसा ठारा लाक आप कैश दीजिए तो सबसे ज्यादा प्रोपर्टी के अंदर कभी बी चेक के थ्रूइब वही ट्रांजेक्शन होता है या बैंक के थ्रूइब लाक और प्रॉपर मैंशन कितना करवाया या 5 लग कर लेतें कि इंडेक्सेशन भी करना होगा अब बात यह हुई गवर्मेंट ने बोला कि भाई हम तेरे पेपर पे तो दो लाख रुपए दो लाख तो नहीं देंगे तुझे थोड़ा ज्यादा देंगा चिंता मत कर और यह कहानी है 14 2019 को मेट्रो जारी इसके घर के आगे से गवर्मेंट ने बोला हम तेरे को पेमेंट देंगे लेकिन चिंता मत कर तुझे हम ठीक ठाक पैसे दे देंगे यहां से खाली तो करना ही पड़ेगा और गवर्मेंट ने उस दिन देसाइड किया फेर मार्केट विल्यो उस दिन का अतप पता किया और बोला चल ठीक है भाई तेरे इस मकान की कीमत 15,500,000 अ अना मतलब अ लेकिन इस मकान का एक्चुल कीमत है एक्चुल मतलब कैसे हम एक्चुल कैसे पता करते हैं हमारे पडोस वाले ने जितने का बेच दिया हम भी अंदाजा लगा लेते हमारे भी की का आपको कैसे पता चलता है कि मकान की कीमत ही हो गया आपकी गली में किसी ने बेच दिया आपक के साथ वाला मकान है पांच क्रोड का विग गया आपको अंदाजा लग गया मेरा भी कितने का है अगर उससे पहले तो और ज्यादा अंदाजा हो गया उससे तो पहले ही है इसके तो यह दस लाग फालतु ही मिलें तो आस पड़ो उसका अंदाजा उसने पहले से लगा रखा इसके मकान की कीमत थी 1CR गवर्मेंट ने क्या दिया 15,00,000 अब यहां पर दो कंडिशन हो सकता है या तो यह पर सन चुपचा पैसे ले लेगा और चला जाएगा पहले तो हम यह देखते हैं कि चुपचा पैसे लेके चला गया यह तो अगर यह चुपचा पैसे लेके चला जाता है तो गवर्मेंट इसको 15,00,00,00 पैसे जो है दो तरीके से पे कर सकता है या तो किस्तों में देख और देख रहे हो किस्तों में देगा हैं पैसे था सबस्ती कर और यहां से enough ले MP2 tea stream plus और किस्तों में देगा यह दो fiber बर यहां से चलाएगा तो अगर वह किस्तों में देता है या तो उसे लमसम मिलेगा या तो इंस्टॉल्मेंट में मिलेगा अगर उसे लमसम मिलता है तो बड़ी सीरी सी बात है कैपिटल गीन कैसे निकाला जाएगा अगर लमसम मिला तो मैं थोड़ा सा अमाउंट जो कॉस्ट ऑफ एक्यूजिशन है ना खरीदा था उसका मैं घटाना चाहूंगा ताकि मैं चाहता हूं कि मेरा पॉजिटिव आई यह तो इसलिए इसको मैं पचास अजार कर देता हूं ठीक है तो सल इसका सेल कंसिडरेशन सबसे पहले कितना होगा सेल कितना माना जाएगा जितने का गौर्वर्मेंट ने गौर्मेंट ने जो पैसा दिया वो एक चार दो हजार इकिस में दिया माइनस कर दे देंगे कॉस्ट ओफ एक्विजिशन सर पचास अजार डिवाइड़ वाई हमें कब खरीदा था एक में तो एक का उननेस में तो 19 का ही इंडेक्सेशन लेना होगा उननेस बीस डैट इस क्या होगा 30289 नहीं 301 है क्विश्ट एक उननेस बीस का 370 289 ना है 289 तो सर इसका वहरे निकाल लेगे आप एक बदर क्या है एक लाग और सर इसका आगया यह प्टेरा लाग और अब मज़े की बात देखो एक तो इसको घरते निकाल दिया अब तेरा लाग पच्पन हजार पे इससे 20 परसंट सरकार बोली अब टेक्स लाओ यह क्यापिटल गेन तो क्यापिटल गेन है और इस पर जो भी मोटा मोटा बन जाएगा तेरा लाग पे लगबग दो लाग साथ हजार रुपए दो लाग इकतर हजार रुपए वो ठीक है चला गया आपका घर लेकिन इस पर आपको टेक्स देना पड़ेगा अगर टेक्स नहीं दोगे तो जेल भी जाना पड़ेगा एक तो इस बिचारे को कम कम पंसेशन मिला उपर से टेक्स भी देना पड़ेगा ठीक है सर ये कॉम्प्यूटेशन तयार कब होगा सर ये होगा 2021 और 22 में कैलकुलेशन करेंगे लेकिन बेस मानेंगे 2000 उन्हेस को तो देना पड़ेगा कोई चारा नहीं है पहले पॉइंट का अगर हमें लमसम मिलता है तो ये आंसर है लेकिन में भी पॉसिबल है कि आपको बोले के अभी भी पक्ड़ो आप 50,000 रुपए अभी पक्ड़ो 50,000 रुपए बाकी के आपको 14,50,000 हम देंगे बाकी के 14,50,000 आपको दिये जाएंगे सवाल आए सर कब दोगे बोला जैसे जैसे गवर्मेंट की पॉलिसी है जैसे जैसे होगा हम आपको देते जाएंगे चिंता मत करिए तो अब कुश्चन मां का आता है सर इसे पैसे तो मिल गए कितने मिले अब कैपिटल गेन कब कैलकुलेट करेगा यह सरकार को कैपिटल गेन का पैसा कब देगा अभी देना पड़ेगा या जब सारे पैसे मिल जाएंगे और सारा पैसा जो इसको मिला न अभी मिल गया यह य एक चार दो हजार 21 में और बाकी का बैलेंस मिला है बैलेंस जो मिला है वो एक चार 2014 में मिला है तो अब सवाल आता है सर इसका भी हमें कम्प्यूटिशन तो त्यार करनी है तो इसका 2021 में देगा यह दो हजार 24 में बताइए तो इसको जो टेक्स देना होगा वो देना होगा 2021 में गवर्मेंट कहता है जिस दिन फॉस्ट इंस्टॉल्मेंट आपको रिसीव हो जाता है उसी दिन आपको अपको प्रेस होता है पचास हजार के अकॉर्डिंग देगा यह पूरे के कॉर्णिग गवर्मेंट ने बोला पूरे के कॉर्डिंग दो यहां पर थोड़ा सा यह लग रहा है आपको पता चल रहा है तो मैं खुद मानता हूं कि यह थोड़ा सा प्रोविजन कैसा बन गए आपका थोड़ा सा फेवर में नहीं है थोड़ा के बहुत अब बिचारे को दो लाग 70,000 उपर टेक्स देना है तो बोला गया आपको उस दिन पेमिंट देना होगा जिस दिन आपकी फर्स इंस्ट्रॉल्मेंट आ जाएगे साल कैलकूलेशन कैसा होगा बिल्कुल सेम कोई फरक नहीं है कैलकूलेशन तो यही रहेगा लेकिन टेक्स पेमिंट की बात करें तो जिस दिन फर्स इंस्टॉल्मेंट रिसीव हो जाता है उस दिन इसको कितना टेक्स देना होगा सर पूरा टूटल उसको टूटल टेक्स देना होगा पहले बताई कि यहां तक समझ में आ रही है आपको अब सर यह तब थी बात जब यह चुपचाप पैसे ले लेता है शरीफ आदमी है अब भाई इसका मकान यहां से हटा रहे हैं पंद्र लाख दे रहे हैं वहाँ पे जी सीबी बुल्डोजर आई लेट गया गया है हम तो नहीं खाली करेंगे भाई पूरी फैमली को वहाँ लिटा दिया या तो हम मर जाएंगे या तो नहीं खाली करेंगे तो मामला थोड़ा सा गरम हो जाएगा यानि वहाँ पर आस-पास की भीड़ भी जूटेगी फिर पुलिस वाले भी आएंगे फिर कोट भी जाएंगे अब कोट में मामला जाने के अच्छा वर्ड यूज करते हैं डिस्प्यूट हो गया तो ऐसा लगे आने के बहुत ज्यादा कुछ हुआ है डिस्प्यूट हुआ है छोटी सी बात लग रही हलका थोड़ा सा वर्ड रखाए हां पर डिस्प्यूट हो गया जज्ज ने मुलाया इसको कि भाई क्यों करोड रुपे का है और यह मुझे पंद्रा लाग दिन इप्टा रहे हैं तो ऐसा तो हो नहीं सकता मुझे काईदे से मिलना चाहिए कितना एक करोड रुपे अब इंकम टेक्स और यह एससी के बीच में लड़ाई चल रही है तो जज्ज यहां पर एक और पास कर देगा भी चल यहां इस अपना बंक देगा अगया इस प्रौपती की दोबारा से कामा टर और उपर और करते हैं स्पेशल कूर्स होता है इन सभी चीजों का तो वह जज भीजेगा कि भाई जाओ आप एक्सपर्ट हो इन काम में तो जाइए उस प्रोपर्टी की वेलुएशन निकालिए पहला कोशन रेज होता है कि सर इसको टेक्स कब देना होगा लड़ाई जगड़ा हो रहा है तो क्या अभी जो किस मिल गया इसको टेक्स भरना होगा या नहीं भरना होगा लड़ाई जगड़ा हो चुका है तो जज बोलेगा जो पहले इसने डिसाइड कर दिया जो पैसा ले चुके हो अकाउंट में आ गया है आपके पंदर लाग उसके अकॉर्डिंग तो आप पहले टेक्स तो भरी दीजिए क्योंकि डिस्प्यूट का सॉलीशन होता है कि जिस च पन्रा पर तो टेक्स भर पहले तो यानि ये वाली कहानी तो हो चुकी होगी भर ना पड़ेगाए मैं अप डिस्प्यूट के बाद कोट का फैसला आपको पता ही है तारीक मोह सकता है दस साल बाद आए वो सकता है 20 साल बाद आए अब यहां दो फैसले हो सकते हो सकता है कि इंकम टेक्स डिपार्टमेंट जीट जाए और हो सकता है कि एससी जीट जाए अगर इंकम टेक्स डिपार्टमेंट नहीं जीतता जीता है से सी तो इंकम टेक्स डिपार्टमेंट को उसको पैसे देने पड़ेंगे इसने अपना डिमांड रख दिया कि सर एक करोट रुपए की मेरी प्रोपर्टी है अब वेल्यूर आया वेल्यूर ने इसका डिटेन निकाला तो इसकी एक्चुल असी लाक बनी असी लाक का बना अब असी लाक का पेमिंट जो है वो दो हजार तीस में हुआ 2030 के अंदर असी लाक रुपए बना तो असी लाक उसे पेमिंट नहीं होगा पंदर तो पहले ले चुका है तो बाकी 65 लाक जज एक लौ और रूल पास करेगा कि भाईया इसे बाकी के 65 लाक दीजिए और प्लास कि इंट्रस्NER भीचे अब क्या देना होगा प्लास कि इतने टाइम डिले हुआ है एंट्रस्ट देना होगा जो भी विटेवर रिट है व्धर मेलता है पॉइंट 5% मिलता है वो उसके एसाब से आपको ब्याज भी देना होगा अब सर इसको 65 लाख रुपए मिल गए कब मिला है 2000 और इंटरस्ट भी मिला है माल लेते टूटल मिला के इसको 70 लाख के असपास मिल चुका है अब जब 65 लाख मिला है 2030 में है तो प्रोपर्टी का पैसा क्या इसके उपर क्यापटल गेन लगना चाहिए नहीं लगना चाहिए लेकिन जब हम पहुंच जाएंगे उस सिचुएशन में जब हम पहुंच जाएंगे उस सिचुएशन में यानि अब हमें 2030 में मिला है तो 2030 में अगेन हम क्या करेंगे सर क्यापटल गेन निकाल रहे हैं कब निकाल रहे हैं पता है 2030 में निकाल रहे हैं सर 2030 में जब क्यापटल गेन निकाल रहे हैं हम तो सेल आ जाएगा हमारा अब पहला कुश्चन आता है सर 65 लाग के 70 लाग को कुश्चन मार्क है है 65 लाग या कितना ले बताए है कि फिर पांच लाग है कि हैंट्रस भी मिला है न तो यह सेल देखो टूटल डिटर्माइन हुआ था कितना सर टूटल जो गवर्वर्मेंट ने डिटर्माइन किया था असी में से पंदरा वो पहले हजम कर चुका है अब और उसे मिले है 65 प्लस ब्याज यानि तूटल 70 मिले अब सेल में कितना माने 65 लाग मैंने लिख दिया था पेले इसलिए बता दिया ठीक है सेल में कितना लिख था 65 लाग अब मैनस में करेंगे कोस्ट औफ है को एक विजिशन बताईए कोस्ट औप एक्यूज़िशन कितना आएगा cost of acquisition कितना आना चाहिए एक करोड नहीं लिख दे cost of acquisition क्या आना चाहिए sir cost of acquisition sir एक घर का cost of acquisition का benefit ले चुके हो ना पहले ही तो एक ही चीज को कितनी बार minus करोगे आप बार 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 minus नहीं कर सकते तो sir यहाँ पर capital gain जो आएगा 65 लाग आएगा और इस 65 लाग पर इसको tax देना पड़ेगा अब बात रगे 5 लाग का sir यह 5 लाग रुपे जो इसको मिले है interest इस interest पर टेक्स नहीं देगा बिलकुल यह टेक्स देगा और इसको जो 65 लाग रुपे मिला है न एक्स्ट्रा इसको बोलते है enhance compensation इसको बोला जाता है enhance compensation enhance compensation देखो law के अंदर न मैं अगर simple सी बात करूँ न लाग है असान लेकिन उसको अगर पहले आपको नॉर्मल बोल चाल में बता दिया जाए और फिर उस टेक्निकल वर्ड को बता दिया जाए यह तो पता ही था हमें लेकिन मैं directly starting से ही बोलू enhance compensation मिलेगा enhance compensation मिलेगा नहीं income tax वालों बोलते है कि इसको भी taxable करेंगे क्या other source में जाके लेकिन other source में जाके पूरा taxable नहीं होता 50% का हमें relaxation मिल जाता है capital gain का पार्ट नहीं है यह किसका पार्ट चला जाता है हमारा other source का लेकिन जो SSC है वो ढीट है वो जजस से भी लड़ गया बोला भाया नहीं एक करोड़ी है आपने मेरे SSC बीस लाक रुपे दो और दिलवाओ तो आपने कभी सुना है कि जज ने जो फैसला सुना दिया तो वो फैसला बदल भी सकता है यानि आपके पास court के बड़े सारे division दिये हैं लेकिन income tax में ऐसा नहीं होता है income tax में direct court में नहीं चले जाओगे income tax के court के भी दाइरे हैं सबसे पहले जाता है income tax officer ITO जिसे बोलते हैं उसके बाद जाता है income tax commissioner के पास commissioner के पास जाता है आपका tribunal के पास tribunal के बाद फिर जाता है आपका CLB के पास मतलब के company कह रहा हूँ इसके बाद जाता है फिर आपका finally court में जाता है court में भी फिर आता है district court आता है state court आता है अलग-अलग court है तो उस तरीगे चलता है मैं लौ तो नहीं हम अभी वो तो नहीं पढ़ रहें कोट का तो इस हिसाब से चलते हैं अगर इसने कोट कि बहुत सारी मूवी में देखा है वे ज़स्त तो बोलता है हमने फैसला सुना दिया तुम्हें मजा नहीं आ रहा तो आगे अपील कर लो सीधी बात है तो अब इसके पास ऑप्शन होता है कि यह आगे और इसको कंपन्सेशन के लिए अपलाई कर सकता है जैसा ही यह अपलाई करेगा फिर जीत यया तो उसको बीस लाग रुपे और मिलेंगे उस 20 लाग पर सेम कैलकुलेशन जाएगा और उस पर जो इंट्रेस्ट मिलेगा उस इंट्रेस्ट पर भी तो हमारा कॉंसेप्ट जो है यह बीसिकली मैंने उपर कॉंसेप्ट डाला नहीं कॉंसेप्ट है हमारा कि के गवर्मेंट जब आपका प्रोपटी compulsory acquire कर ले सर एक बात मेरे को याद आ रहा है मैंने कहीं और भी इस बात का discussion किया है compulsory acquisition by the government 54 वहाँ पे factory था यहाँ पे कुछ भी हो सकता है ठीक है न अगर यहाँ पे फिर आप दुबारा चलो आपके साथ यह घटना घट गए अपने सब कुछ करा आपने फटा फट जो पैसे मिले एक मकान भी खरीद लिया तो क्या आपको exemption मिलेगा जी हाँ मिलेगा 54 का मिलेगा आपका घर गया है आपने घर खरीद लिया तो क्या मिल जाएगा exemption 54 का मिल जाएगा आपने क्या करा bond में डाल दिया कि any asset sold करो और यह ले लो तो वहां पर आपको exemption मिल जाएगा 54 के अंदर तो यह था हमारा compulsory acquisition बताइए इसमें कोई doubt compulsory acquisition में कोई doubt है कोई doubt इसमें clear रहेगे आपकी किताब में आपने पढ़ना भी है देखो मैं तो सिर्फ क्या बताता हूं इसके अंदर की बाते वैसे हाला कि इससे related questions मैंने यहां कर दिया हिंट में आप यह चीजे अपने किताब के अंदर पेज नंबर 45 5 है इसका section 45 subsection 5 मैं section पर ज्यादा जोर नहीं डालता क्योंकि क्योंकि बच्चे ना उसको फिर परिशान हो जाते हैं वहीं मैं ढूंड राओं 45 5 है किदर और तो मिल गया यह रहा capital gain by way of compulsory acquisition पेज नंबर 265 और जो मैंने चार्ट बना रखा है अल्दो वहां भी mention किया हुआ है आप देखिए उसमें है 10 यह पीछे से स्टार्ट है इसमें मैंने mention किया हुआ है 5 में capital gain compulsory acquisition आपका initial compensation और enhanced compensation दोनों बात करिए initial compensation में date of acquisition होगा date of compulsory acquisition होगा holding वो माना जाएगा इसके बाद आपका यहां पर full value of consideration कैसे calculate होगा और यहां पर cost of improvement या cost of acquisition में आपने क्या रख दिया निल रख दिया है आपका year taxability यहां पर लिखा हुआ है और note number three इसके लिए पढ़ लेगे लेजिए कि any compensation receive interim court tribunal and authority shall be taxable the final order of the court tribunal of the authority made तो कुछ बाते मैंने extra भी बताई है चार्ट को मैं एक बार पूरा खतम हो जाए ने सारा का सारा तो मैं एक बार में चार्ट समझा दूँगा किताब में आपको मिल जाएगा 17.13 पेज नंबर 265 पे ग्रीस अहुजा की बुक है तो यहां पर गीवा ने वेयर शॉर्ट कट पे भागोगे ने नंबर नहीं आएंगे मैंने चार्ट एक पेज में मैंने खतम कर दिया इसको जो चीज मैं इतने देर से बोल रहा हूं चार्ट में एक पेज से लेकिन एक्जाम में आ जाए कि एक्स्प्लेइन दा एनांस कंपंसेशन 54 सबसेक्शन 5 तब आपको चार्ट नहीं बनाना इसलिए यू हैब टो रीड जो प्रोविजन मैं बना दूं उसको आप ध्यान से रीड कर लिजिए मेरे बताने के बाद जब उसको आप रीड करेंगे तो आपको पढ़ने में दिक् चल जाएगा चलिए अगला कॉंसर्प्ट देखते हैं अच्छा एक और पॉइंट कि एडमीशन ओफ पार्टनर सर एडमीशन ओफ पार्टनर सर एडमीशन ओफ पार्टनर ये तो बारवी क्लास में था अब यहाँ पर एडमीशन ओफ पार्टनर का क्या है रोल हुआ ये एक वेक्ति और एक फर्म है ध्यान से समझेगा एक वेक्ति और एक यहाँ पे पहले से दो वेक्ति है A और B और एक C पार्टनर इसमें जोइन होना चाहता है तो आप सभी को पता होगा कि जब भी कोई पार्टनर आता है तो अपने साथ कैपिटल ले के आएगा अब कैपिटल में ये कभी भी नहीं कहा गया कि अब ए और बी ने डिमांड करा कि भी या सी तू अपने घर से जा कैपिटल लेकिया सी ने बोला हमारे पास तो कुछ नहीं है लेकिन हाँ हमारे पूरवज हमारे पेरेंट्स ने गोल्ड रखा हुआ है या और इसका काम जो है ना पार्टनर वो जोल्री का है ठीक है ना जोल्री का काम है तो कहता है कि हमारे पास जो है वो गोल्ड रखा हुआ है तो मैं गोल्ड लेके आ सकता हूँ कितिना आपका बनता है पेमेंट्स ने बोला कि सर जो पेमेंट है ना आपको क्यापिटल लेके आना है वो लेके आना है अब cash लिया हो तो capital gain का कोई मतलब भी नहीं बनता अब बोला इसने मेरे पास क्या है gold है इसके पास जो gold था ये gold इसने खरीदा था एक चार 2021 में इसके parents ने खरीदा था कितने का खरीदा था सर दो लाग का या इसने तो सस्ता था काफी 2021 गलत लिख दिया 2001 करना मुझे सर खरीदा था 20,000 का और आज 20,000,000 रुपे उसका प्राइज है अब इसने partnership firm में admission ले लिया partnership firm में 142021 तो इसका मतलब इसने अपने assets को as a capital contribute कर दिया कहां पे firm में कर दिया as a capital contribute इसका capital कितना मिल रहा है इसको 20,000,000 इसका capital क्या था अब जब firm balance sheet बनाएगा अब जब firm balance sheet बनाएगा तो balance sheet के अंदर a भी होगा, b भी होगा और और c का capital कितना होगा लेकिन इसका fair market value, एक चार को value ये था जिस दिन इसने gold दिया, इसके हिसाब से था वो, इसके हिसाब से लेकिन actual, अब sir gold दिया है तो capital थोड़ी होगा इधर assets भी आएगा न गोल्ड में assets में भी तो आएगा, जब कभी भी capital लेके आते हैं double entry याद करो cash देते हैं तो हमारा capital में भी आता है और साथ के साथ cash में भी जो आजाता है, तो gold दिया है तो यहाँ भी आएगा, इसने इस gold को यहाँ पे record किया firm ने, partnership firm ने 25 लाख का capital कितने का? 20 लाख, record कितने का हुआ? confuser नहीं पर, बताएए sale consideration क्या लिया जाएगा? sell consideration क्या लिया जाएगा? 20 लाख या 25 लाख? 20 लाख 20 लाख तो यहाँ पे law कहता है सर आपने capital कितना भी contribute किया हो उससे हमें लेना देना नहीं है, जो भी balance sheet के अंदर fair market value वो record करेगा assets का वो sale consideration होगा that is इन cases को special cases मैं इसलिए बोल देता हूँ क्योंकि यहाँ पे कभी sale लेने में confusion हो जाता है क्या लेना है और कई बार cost लेने में confusion हो जाता है concern taxation लेना है तो यहाँ पे क्या लिया जाएगा आपका 25 लाख लिया जाएगा और minus cost of acquisition क्या होगा सर सर वही होगा 20,000 और multiply by किस दिन वो इसके अंदर capital लेके आया है 2021 में तो divided by 100 into में 317 सर 63,000 400 balance will be CG capital gain और इस capital gain पे जो भी बनता है हमारा 24,00,00, 36,00 text दे देगा समझ मैं है तो अगर admission का case हुआ तो इस तरीके से हमारा treatment करना है कि जो balance sheet के अंदर value record किया गया है उस balance sheet के value को हमें sale consider consider करना है ना कि जो capital contribute कर रहा है ठीक है ना एक और case देखें इस डिस्डूलिशन भी करी लेते हैं अब इस डिस्डूलिशन भी करी लेते हैं एक्स वाई और जेड तीन पार्टनर है तीनों ने बोरा firm को dissolve करो अब firm जब dissolve होता है तो firm अब अपने अपने assets को बेचेगी तो यानि अब जो capital gain calculate होगा वो point of view firm के हिसाब से होगा क्योंकि ये अब बेच रहा है assets को तो इस पे भी capital gain लगएगा पहले तो इसने बेचा था तो ये अब यहाँ पे दो कंडिशन हो सकता है माल लेते हैं land and building 50 लाख और fmv 5cr fmv 5cr पार्टनर ने बोला भाई ये assets मेर को दे दो अब पार्टनर है नेगोशेशन होगा नहीं होगा वो तो भाई उसी का फर्म है उसके इसाब से चला सकता है लेकिन पार्टनर ने बोला ये assets मुझे दे दो और इस building को जो खरीदा गया था ना वो खरीदा गया था 142001 में इसलिए एक्जामपल ले रहा हूँ थोड़ा सा असान पड़ेगा कितने खरीदा गया था सर पांच पचास लाग कर देता है अब फर्म के लिए आपको capital gain निकालना है और पार्टनर ने बोला भीया चल मेर को दे दे और पार्टनर ने फाइनली इस assets को अपने नाम पे करवा लिया और payment जो किया है वो किया है 70 लाग मतलब इसने फार्म को 70 लाग रुपय का payment दे दिए अब ध्यान रखना फार्म को जो 70 लाग का payment किया है चाहे तो या उसने capital में अर्जस्ट करा दिया हो यह भी पॉसिबल हो सकता है या फिर उसने cash दे दिया हो यह भी पॉसिबल हो सकता है अब बारी आती है capital gain calculation की सर तो capital gain calculation में confusion है या नहीं है कि सबसे पहले कि सेल कंसिडरेशन क्या होगा कि सर सेल कंसिडरेशन क्या होगा कि सर यह सारे लौ ना आप लोगों ने बनवाए है टेक्स चूरी करकर के कि प्रोविजन बनते गए लोग बाग क्या करते थे capital gain निकालना है एक काम कर तू मुझे ऐसे दे मैं पच्चिस जार में ले लेता हूं अब गवर्मेंट पूछेगा तो बोलेगा फ़र्म ने बेस दिया पच्चिस का कि अल्टिमेटल यह पैसे जाना है पच्चिस का बेचा है capital loss हो गया बात खतम टेक्सी नहीं देंगे दिमाग चला सकते हैं हमयं है तो वह क्या करते हैं जैसे-जैसे देखो लोग जो इतनी मोटी पहले किताब जो बनी होगी कानुन की मेरे हिसाबसे जब बहुत starting रहा होगा कियोंकि इंडिया जो अगर देखा जा हिस्ट्री तो बहुत पुरानी है तो पहले कानून था यह नहीं क्योंकि चोरी नहीं हुआ करती थी दीरे दीरे लौ बनाओ गा थोड़े बहुत किसी ने करियों कि सहतानी उसके उपर कानून बनाया होगा पिर दो पन्यका बन गया तीन पन्यक आज इतनी मुटी मुटी कितावे बन गई है शरिफ यह आपके दिमाग का कमाल है जो आप चलाते रहते हो उसको रोकने के लिए सरकार ने क्या बना दिया लौ बना दिया सीधी सी बात है तो पहले यह सारे सेक्शन नहीं हुआ करते थे लेकिन वो section दीरे-दीरे मैं बता रहा हूँ, ऐसे करते थे लोग बाग, जिसके विएसे यह introduce किया गया है, तो sir, यहाँ पे sale consideration क्या लेंगे, बताईए, यहाँ पे sale consideration क्या लेंगे, हमारे पास option available है, 70,00,00, हमारे पास option available है, 50,00,00, हमारे पास option available है, 5,00,00, बताईए, अब बच्चे कह रहे हैं, sir, 70,00,00, माल लो यह 5000,00 में ले लेता, यह मतलब कि इस property को यह 5000,00 में ले लेता, तो कितना लेते, 5000,00 ले लेते, यहाँ पे टेक्स की चोरी होने के संभावना है, यहाँ पे टेक्स की चोरी होने की क्या है, संभावना जादा है, तो हमेशा याद रखना, जहाँ पे टेक्स की संभावना, जहाँ टेक्स चोरी किया जाता है, में सीधी सी बात करता हूं नोट बंदी नोट बंदी में बोला गया कि भाईया अगर आपके घर पे black money मिला तो 30% tax नहीं लेंगे 120% लेंगे पढ़ ले न यह amendment आया था में उस टाइम पे पहले था कि भाईया जिसके घर पे black money मिलता है 40-45% के बीच में दीजिये फ्री आप आराम से गूमिये तो लोगों ने सोचाता है यार मेरे घर में 500 करोड रुपे है कोई बात नी यार नोटी बदल गए बैंक जा रहे धक्के खा रहे 50% तो बचेंगा 2500 करोड कोई बात नी गौवर्मेंट ने दो दिन में एक अमेंडमेंट लेके आई मेजरिटी बुलाया पार्लेमेंट के अंदर बोला फटा फटा इसको राश्टपती से साइन कराओ बोला जो भी black money मिलेगा आज के बाद से इस दिन के बाद से और retrospective से भी उसको apply किया उससे हम लगभग उन्होंने कुछ section जब हम पढ़ेंगे return तो हमारे syllabus का पार्ट नहीं है 39-139 कि उनसे हम 120% टेक्स वसूले होगा तभी आपने सुना भी वी वैसे मैंने देखा नहीं लेकिन सुनने को आया था कि यहां पे note fact दी उसने उसने जला दिये तो ऐसा कुछ सुनने में बागी हाला कि देखा नहीं देखा होता तो रख लेते हैं ठीक है न तो सुना नहीं हम लेंगे यहां पर FMB बात खतम यानि सेल कंसिद्रेशन होगा 5 CR की बात खतम सर क्योंकि यहां पर आपने आपने बुक्स ऑफ अकाउंट पर रिकॉर्ड किया है 50 लाग कम दिखा दो बुक्स ऑफ अकाउंट में हमारा तो टेक्स पर मारा गया पार्टनर आप आपस में सेटिंग कर लो आपस में पार्टनर से हमारा तो चली गया टेक्स इसलिए हम ऐसा कानूर बनाएंगे जो कि थोड़ा सा जैन्वन भी लगे और आप बच्चोरी नहीं करने देंगा टेक्स लेंगे हम तो हलाकि कंपनी के पॉकेट पार्टनर्शिप के पॉकेट में आये सतर लाग ही लेकिन इसने कितना किया और यहां पर करा कॉस्ट ऑफ एकुजेशन सर और कॉस्ट ऑफ एकुजेशन के अंदर वही जो इतने का खरीदा था कोई बात नहीं है पांच लाग डिव चार करोड़ चोरासी लाग और सर मैंने अभी वैसे मार्जनल रिलीफ और सर्चार्ज कराया नहीं है जब एक पचास लाग रुपे जब इंकम कमा लेती हो नो तो आपको 10% और एक्स्ट्रा देना पड़ता है सरकार को क्योंकि आप गवर्मेंट आपको अमीर मान लेती है तो 10% और एक्स्ट्रा जितना भी इंकम है न उसका 10% और देना पड़ता है कि आप कोंट्रिब्यूट करिए आप बहुत पैसा कमा रहे हैं और जब एक करोड हो जाता है तो आपको थोड़ा सा और प्रीमियम मानते हैं कि आप बहुत लग्जरी जी रहे हैं तो 15% दीजिए मतलब जो टेक्स रेट है वो है 15% और अलग से कॉंट्रिब्यूट करिए यानि टोटल अगर टेक्स का रेट देखा जाए इंडिया के अंदर तो 50% तक चला जाता है यानि आप इतने महनत करते हो और आपका 50% टेक्स सरकार को देना पड़ता है अगर आपने 2 करोड रुप मैं भी सरचार्ज और एक्स्ट्रा इंप्लीमेशन पर बात नहीं कर रहा तो यह क्या था हमारा डिजॉलीशन यह क्या था हमारा तो अभी तक हमने क्या देखा सबसे पहले हमने क्या देखा था सर इंसॉरेंस से आग लग गया उसके बाद देखा था स्टॉक को कनवर्ट कर दिख लिया कर दिया फिर हमने क्या देख लिया कि आपका कम पुलसरी अक्यूजीश न जो था वह भी अमने देख लिया अब इसके अंदर कुछ और प्रोवीजन रह जाते हैं जैसे कि आपने एकविटीशियर को प्रफेंश हेर में कर दिया मतलब shares मतलब shares वाले conversion वाले part रह जाएंगे जिसको भी देखेंगे उसका fair market विलिए बाकी motor motor देखा जो खतम हो जाए दिखाए एक बार मैंने chart में बना रखा एक जगही सर यहाँ पर क्या क्या provisions है देखो 45 one तो journal है इसके बाद कहता है capital gain in case of receive insurance company damages capital gain conversion stock यह भी कर लिया capital gain transfer of depository which beneficial interest ठीक है depository में हमने transfer किया भी नहीं कराई है capital gain on transfer of member कोई भी assets AOPBOI contribution तो यह कर लिया जो हमारा 45-3 है यह as a admission था मैं चार्ट बाद में दिखा दूँ आपको मैं अभी अपना खुद पहले देख लूँ capital gain on the transfer of capital of distribution of the dissolution भी कर लिया हमने इसके बाद compulsory acquisition भी कर लिया इसके बाद है sir capital gain distribution assets companies liquidation यह partnership का था एक company के liquidation पे भी थोड़ा सा अलग provision होता है वो भी हम देख लेंगे तो कोई दिक्कत नहीं है इसको खतम करने के बाद हमारे 3-4 section छोटे छोटे से रह जाते हैं section 50 रह जाएगा और section 50 के बाद 50C रह जाएगा और एक stamp duty valuation officer होता है यहाँ पे भी नया section इंट्रीउस हुआ है तो उसके अकॉर्डिंग आपका complete हो जाएगा तो कल की भी class मैं रख रहा हूँ कल की class कितने बज़े है सर सुबह साथ बज़े आईगे और कल सुबह साथ बज़े हम यह मैं doubt लूँगा definitely आप सभी बच्चों का doubt लूँगा मैं जा नहीं रहा भी कहीं और पहले हम start कर लेते है सर capital gain में क्या क्या सीख लिया एक पर फटा फट से जिनके पास 10 year है अपना 10 year निकाल लीजिए जिनको याद है register है register निकाल लीजिए फटा फट सर capital gain के अंदर हमने देखा था सबसे पहले definition definition में कहा गया था सर अगर आप capital assets को transfer करोगे तभी capital gain माना जाएगा transfer मतलब बेच होगे तभी होगा और word था capital assets सबसे अब इसकी बात बात करते है capital assets क्या था capital assets हमारा कोई भी property capital assets होता है सर अब बात आ जाते है commercial या फिर आपका personal commercial में तो सब personal की बात करें तो personal में movable नहीं आता capital assets में लेकिन कुछ exception है जहां पर movable assets आ जाते है jewelry आपका painting, drawing, art, sculpture ये सारी चीज़े आ जाएंगे अब इसके बाद capital assets कितने तरीके के होते है capital assets दो तरीके के थे एक था हमारा long term एक था हमारा short term long term में define अलग-अलग है simple सी बात है कि आपका 24, 12, 24 और 36, shares वगरा के लिए 12 महिने है और building property के लिए 24 महिने मैं बहुत conclude करके बोल रहा हूँ बाकि मैंने पहले पूरा detail में बता है और last one देखे तो 36 मैंने बाकि सभी के लिए अब इसके बाद question raise होता है सर कि कई बार ऐसा होता है कि कुछ assets को जब हम बेचते हैं तो वो assets बिका हुआ मतलब जब transfer होता है तो उसे नहीं माना जाता जैसे family में property वगरा का बटवारा हो गया तो वो transfer नहीं माना जाएगा भले ही property बटवारा क्यों नहीं हो रहा इसके बाद sir capital gain का mode क्या होगा sir long term के लिए आपको indexation की help लेनी पड़ेगी लेकिन short term में नहीं लेनी पड़ेगी sir लेकिन long term में कुछ assets अभी भी ऐसे हैं जिनके अंदर indexation नहीं लेना है जैसे listed equity share, जैसे debenture, जैसे depreciable assets इसके उपर indexation नहीं होगा और cost of improvement की भी हमने बात करी थी तो इस तरीके से हमने basic basic चीजे करा था अब सबसे main जो theory का part है जो आपको हमेज़ा tips पर पता होना चाहिए था वो था exemption जो था section 54 sir section 54 क्या कहता है कि अगर आप individual या HUF हो और आपने एक घर बेचा है residential घर बेचा है और बदले में अगर आप घर खरीदते हो तो exemption मिलेगा घर दो ही खरीद सकते हो और दो करोड से उपर का भी नहीं होना चाहिए और जो घर बेचा है वो long term होना चाहिए दो साल पहले या एक साल पहले खरीद लीजिए या दो साल बाद खरीदिया बनवाने के लिए तीन साल है अगला था अगरी कल्चर लेंड सर अगरी कल्चर लेंड में क्या था आपको बेचना कौन सा अगरी कल्चर लेंड है कौन सा अगरी कल्चर लेंड बेचना है रूलर या अर्बन अर्बन रूलर वाला तो capital assets के definition में आता ही नहीं है, अर्बन वाला बेचते हो, खरीदो कौन सा, खरीदना कौन सा, मर्जी है, तो आप अगर agriculture land बेचके agriculture खरीदते हो, तो आपको exemption मिल जाएगा सर, हाँ, जो आपने जमीन बेचा agriculture का, उस पे आपको दो साल तक आपके आप या आपके parents खेती करे हुए होने चाहिए, एनि agriculture activity किया हुआ होना चाहिए, तब ही वो valid होगा, इसके बाद 54 EC देखा था, EC क्या था, अब कोई भी assets बिचो, और खरीद के bond में पैसा लगा तो, गवर्मेंट के तीन bond थे, एक था REC, एक NHI और एक railway का थ था, 5 साल तक आपको इसको बेचना नहीं है, lock-in period है, और 50 लाक maximum investment कर सकते हो सर, और 6 महीने के अंदर अंदर करना है, 54 EEB बिल्कुल सेम था, बस वहाँ पे government जो notify करेगा, उस assets में आपको investment करना है, और वहाँ 3 साल का दे रखा है time period, इसके बाद आया सर, 54 D, compulsory acquisition by the government, कई बार factory जहां आप कर रहे हो, वो industry, सरकार को महाँ कोई काम करना है, metro बनाना है, airport बनाना है, road बनाना है, कुछ भी बनाना है, XYZ, तो आपकी जमीन को, आपके factory को government हटा देगी, तो यानि government आपको compensation देगी, तो that is also sale consideration, ऐसे situation में आप और कहीं भी land and building factory के लिए खरी देगे, तो आप ही चलेगा, इससे same मिलता जुलता, 54 जैसे ही D खतम होता है, 54 क्या था, G, 54 G में क्या था, आप शहर से बेच दीजिए जमीन, और कहां चले जाएए आप, गाउं, यानि rural area में चले जाएए, तो आपको exemption मिलेगा, यहाँ plant and machinery भी covered हो जाता है, ऐसी था 54 G A, यहाँ पे आप कह नहीं सभी बेचिये, मतलब नहीं, फैक्टरी बेचना है, और चले जाएए, ऐसी Z में तो आपको exemption मिलेगा, अब आता है 54 F, आप कोई other assets बेचिये, और आप एक residential house property खरेत लिए, पहले आपके पास एक से ज़्यादा घर नहीं होना चाहिए, यहाँ पे exemption जो है, वो पर्पो जीबी, जिसके अंदर बताया गया, कि जो government notified equity करेगी, जैसे power generation वगरे में, वहाँ पे exemption मिल जाएगा, अब आगे चलते हैं सर, कुछ special cases करा था हमने, जैसे हमने किया था कि insurance company से आग लग जाता अगर property में, तो उस property के अंदर आपका, जिस दिन property में आग लगा है, उसी दिन के हिसाब से calculation करना होगा, ऐसा नहीं है कि आप calculation किसी जिस दिन पैसे मिले है, उस दिन से करना है, फिर था आपका conversion stock, जिस दिन आपका stock convert हुआ है, वो लेंगे, market value जिस दिन conversion हो रहा है, वो लेंगे, government compulsory acquisition करता है, तब भी अगर government ने आपके जमीन को compulsory ले लिया है, तो उस situation में, जिस दिन first compensation आपको मिलेगा, उसी दिन सारा capital gain देना होगा, अगर आप compensation से खुष नहीं है, तो आप appeal कर सकते हैं, और dispute के case में जब भी फैसला आएगा, तो cost of acquisition आपको लेने नहीं दिया जाएगा, हाँ, जो nature है, वो ही nature माना जाएगा, अगर interest मिलता है, तो वो interest आपक deduction के साथ, इसके बाद था admission और dissolution के उपर, तो यह basic basic point कर लिए, बाकि जो special case है न, अभी तक मैंने देखा special case पे questions बहुत rare पूछे जाते हैं, exemption मैं, देखो, अगर house property की बात करूँ, तो मैं बच्चों को बोलता हूँ, तुम्हें कुछ आता हो, 24B आना चाहिए, जिसको 24B आ आना चाहिए आपको, और exemption की बहुत लंबी चोड़ी list नहीं, आप revision करने बैठोगे, तो hardly अगर आप सांती मन से, बिल्कुल दिमाग को peacefully concentrate करके करते हो, दस मिनिट में पूरा revise हो जाएगा, चार्ट आपके सामने, 10 एर open किया, चार्ट दे रखा है, फटा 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 मैं कर रहा हूं, और वो question मैं कर रहा हूं, जो exam में आ चुका है, तो इसका मतलब capital gain 90% खतम हो चुका है, इसके अलाबा और भी कुछ है, जैसे कि जो theory है, main, जो कि इस बार exam में आने के chances बनते हैं, stamp duty valuation officer का एक case है, उसके उपर question आ सकता है, जिसके उपर हम बात करेंगे, ठीक किस तरीके से होगा, कुछ special cases भी हमने देख लिये थे, और cost of accusation, जो कि already done हो चुका है, तो मैं ज्यादा time नहीं लूगा, जो बच्चे नहीं जुड़े हैं, क्योंकि 2-3 दिन में बहुत बच्चों ने admission लिया है, मैं तो था नहीं, तो जो बच्चे new joining है, उनकी मैं बात कि सर, आज आपको न एक वीडियो, आज या कल सुभह तक, काफी बच्चे scared इस बात को लेके है, चिन्तित है भई, क्यों चिन्ता मैं सर बच्चे, बच्चे इस बात को लेके डरे हुए है, कि सर सलेवस्क होगा कैसे, उनके लिए, या फिर हम पढ़ें कैसे, उनकी चिन्ता बड़े chapter आपने पहले उठा लिया और उसमें लगा दिये 5 मेने बाद paper है, तीन chapter में आपने लगा दिये 4 मेने, तो बाकी के आपके 17 chapter देखके घवराट में वैसे जो 3 की हैं वो भी भूल जाओ गया, कि भी आभी 17 रह रह रहा है यार, तीन मेने में तो कुछ किया ही नहीं हमने, तो उसी accordingly मैंने बताया कि सबसे पहले आप करिए basic concept, जो कि जरूरी है करना, नमबर दो पे residential status, easy chapter है, बस थोड़े बहुत calculation है, नमबर तीन पे मैंने salary जरूर कराया आपको, बट मैं बच्चों को recommendate करूँगा कि salary मत करिए, उससे बहतर है कि आप क्या करिए house property, क्योंक कि इसमें भी आपने observe किया होगा, हलाकि यह बहुत बड़ा chapter है, मैं salary से बड़ा chapter इसको मानता हूँ, लेकिन आपके exam के point of view से इतना बड़ा नहीं है यह, तो फिर capital gain करो, फिर capital gain और HP करने से पहले साथ के साथ आप deduction भी करिए, deduction मैंने पूरा नहीं कराया है, लेकिन deduction उतना जरूर कराया है, जो question में बीच-बीच में परिशान करता है, वो परिशानी ना हो, उसकी वज़े से, last में आप salary उठाईए, और salary के बाद फिर PGBP और other chapter करेंगे, हम जो भी है, तो capital gain almost done है, लेकिन मुझे कुछ कम से कम हर एक chapter का मेरा target रहता है, minimum से minimum 10 question तो हाथ से कर ले, त कुछ में कोई दिक्कत ही नहीं है, तो चलिए सर, एक question देखते हैं, सर question क्या कहता है, आपके किताब में है, किताब छोड़ी है, सामने दिख रहा है भी तो किताब की बात ही नहीं है, 2008 है, सोल में question आया हुआ है, now clear, voice not clear, बच्चे कह रहे थे, video blur, भई, video blur आ रही है, कोई बात नहीं, एक बार refresh कर देते हैं, और अपने पास से भी कर लीजेगा, मैंने कर दिया refresh, चलिए, question बढ़ ले, देखिए, इसको नीचे कर लेते हैं, कुछ बच्चों को visual नहीं होगा, भाई, पूछूँगा आपसे, जिस बच्चे से पूछूँगा, वो जवाब देगा, जितने बच्चे offline बैठे हैं, कि कौन सा exemption लगने वाला है, ठीक है, कहता है, भाई, अभी doubt कहां से लेंगे, सर, morning में class होगे, अरे देखो, इन बच्चों को मैंने बोला, भाई, अभी question करेंगे, अभी मैं hand raise off कर रहा हूँ, अभी नहीं, थोड़ी देर बाद सारी, मैंने बोला, class के बाद, अपनी सारी, जितने भी doubt है, वो पूछ लिजएगा, कहता है, Mr. X purchase, house property, और इसने एक property खरीदा, 13,50,000 का, October 2020 में, ध्यान दीजे, बोलड पे, देखे, किताबों में कहीं जाने के जुरत नहीं है, बोलड पे ही है, तो ध्यान देदीजे, दा fair market value of property, April 2001, सर क्यूंकि 2000 में खरीदा था, इसलिए fair market value दे दिया, 16,00,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000 effort, expense incurred on transfer, ये दे रखाया, आपको, ही पर्चेज अनदर हाउस 25 मार्च 2022 में पांच लाख रुपए का बीच दिया सर यह 10 नंबर का सवाल आया है और जिस बच्चे को आता है ना के देखो जिसको नहीं आता ना इस सवाल को करेगा ही नहीं और जिसको अगर कर रखा है प्रैक्टिस तो वो कहेगा के 10 नंबर के लेवल का सवाल नहीं है ठीक है ना जिसको आता है सारे प्रोविजन तो सर इसको देखे करने में इसलिए मैंने कहा कि से पहले कर लीजी अटेम्ट तो सही रहेगा अब आप कहें प्रेंगे के शर्स वाहले तो एक भी निए बताये डेपरीशे के लेधनि रिवाराइटि के चूश्च twee लैके लेखें ने तो चलिए सार सबसे पहले क्या लिखेंगे सेल कंसिडरेशन सर सेल कंसिडरेशन कितने का है 55,000,000 less selling expense अब देखें यहां पर कुछ बच्चे है न मेरे से पूछने सर transfer expense लिखें या selling expense लिखें मर जी है सर selling expense लिखिए यह transfer expense लिखिए यहाँ net sale consideration 5,000,000 ऐसे कैसे यह 55,000,000 है 55,000,000 है cost of accusation सर सवाल में दे रखा है cost of accusation की बात करे तो कहता है सर 13,50 का खरीदा लेकिन FMB लेंगे न यह तो 2000 में खरीदा है तो अगर 2000 में खरीदा है तो ऐसे situation में एक सेकेट झाल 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 कि चलिए सर अभी थोड़ा सा मुझे एक कॉल हलो ठीक है सर ठीक है ठीक है ठीक है कोई बात नहीं अभी मैं यहाँ पे अविलिवर देखो मैं बता रहा था के ऑक्टूबर 2000 में इसने खरीदा तो 2000 में इंडेक्सेशन नहीं था सर तो जब 2000 में नहीं है तो क्या लेते हैं FMB और FMB कितने का दे रखा था 16 लाग तो यहाँ पे आ और क्योंकि इसने बेचा है देखो ऐसा ही कोश्चन एक्जाम का ही है मैं क्या बोलूँगा अगर मैं बोलूँ ऐसा ही कोश्चन आएगा तो कोई फायदा नहीं है और इस तरीके से इंडेक्सेशन होगा तो कुछ बच्चे याद करने में अपना वक्त नहीं कभा देना कॉस्ट आफ इंप्रूमेंट सर इंप्रूमेंट का अमाउंट क्या था सर एक सट सास्सो तरतालेस मैं एक चीज बता दूं कुछ बच्चों के पास हो सकता है कि पुराना स्टडी मटीरियल अगर ढूंडते है तो मिलता है तो यह थोड़े सा अमाउंट हमने चेंज किये ब और इंटू 317 बताईए इसका पहले का क्या है या फाइव जिरो ट्रिपल जिरो और इसका 700 वाई देख देख के मत बताना चलिए बताईए 33,161 यह हमारा LTCG LTCG क्या है Long Term Capital Gain यह हमारा Long Term Capital Gain है पहले यहां तक देखिए किसी को दिक्कत है तो बताईए बच्चे बता रहे हैं cost of acquisition 50 लाख है आप लोग ने 55 लाख हाँ ठीक है 50 लाख ही तो बताए है हाँ ठीक है ठीक है बच्चे कह रहे है LTCG निल आएगा अब यहां पर मिलेगा less exemption सर पहले बताईए exemption यहां मिलेगा या नहीं मिलेगा अब मिलेगा तो क्यों मिलेगा क्योंकि इसने कौन सा घर खरीदा है नए वाला हाँस खरीद लिया है क्या दो साल के अंदर खरीदा है कहता है कि इसने मार्च 2022 के अंदर ही पर्चेस अनदर हाँस कितने का पांच लाग का तो वैसे तो यह पांच लाग के लिए eligible exemption के लिए लेकिन इसका capital गेन ही नहीं है पांच लाग का तो इसका मतलब सर यह सिर्फ इतना ही exemption लेगा और यह आ जाएगा हमारा निल और सर जो यह 54 का exemption लिया है न इसने इसके लिए note देना आपको जरूरी है आपको यकीन नहीं हो रहा के 10 नंबर का ऐसा सवाल हो सकता है तो बच्चे अगर इतना करेंगे तो वाक्य 10 नंबर नहीं मिलेंगे आपको इसके लिए note देना पड़ेगा के as per section 54 या as per income tax act section 54 if any SSC sold any residential house property और purchase any another residential house property then exemption will be available for the SSC under section 54 बस ये थोड़ी बहुत बात है और मैंने कोसिस किया है कि 10 यर के इंदर इस्टार भी बना दिया और note आप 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 as a tis पढ़के लिख सकते हैं और अपनी language में भी लिख सकते हैं आसा नहीं बहिए जो किताब में लिखा है वो ही लिखना है समझ में आई बात आपको किसी को दिक्कत पहले question में बताईए बच्चे पूछ रहे हैं सर 113 क्यों 113 चार और पांच का था तो 4 पांच का देखिए दूसरे नंबर का सवाल है तो दूसरे नंबर पे तो 113 है तो इसलिए तो आएगा 113 किसी का कोई doubt बच्चे कह रहे हैं सर एक्जिम्शन कैसे लगा सिंपल सी बात है सर एक्जिम्शन लगने का था कि आज ने घर बेचके घर खरीदा है तो घर खरीदेगा तो एक्जिम्शन मिलेगा section 54 का सरिफ only section 54 है गलती से आपका हाथ फिसल गया नहीं आपे 54 A, B, C कुछ लिख दिया 0 marks है आपके ध्यान रखना जिसको section याद ना हो एक्जाम में सिर्फ लिखिया exemption बात खतम वहाँ पे जैसे 54 B कर दिया या 54 EC कुछ भी कर दिया आपने गलती से खतम आपका अंसर ही खतम हो गया फिर तो section गलत हो जाएगा तो marks नहीं मिलेगा section नहीं लिखोगे तो थोड़े cutting है मिलेंगे जरूर लेखें ठीक है चलिए सर अगले सवाल पर चलते हैं अगले question की बात करते हैं बच्चे पूछ रहें सर कितने सवाल करने हैं देखो जितने हो सकते हैं करेंगे इमानदारी के साथ चलिए ध्यान दीजिए बोर्ड पे ध्यान दो देए फोकस आप एक्जाम 15-20 दिन बाद आपके एक्जाम है नीद आनी नीच चाहिए आप सोए जा रहे हो और क्लास में बात करे जा रहे हो कहता है, थर्ड कुष्ष्चन है, कहता है, X has a residential house, X के पास residential house है inherent, मतलब विरासत में मिला है, from his father अपने पिताजी से इसको एक घर मिल गया विरासत में, जो कि इसके पिताजी ने खरीदा था 1998 में, it was construct at cost और इसको बनाया गया था, साथ लाग पचास अजार by his father और 96 में इसके पिताजी ने इसको बना के भी दिया है additional were made X 2003 अब X ने क्या करा कि 2003 में उसमें और खर्चा करा सर यानि cost of improvement आ गया ये वाला लेकिन सर साथ लाग पचास अजार also part of cost of improvement क्योंकि उसके पिताजी ने घर खरीद लिया उसके बाद उसमें बनाया है आप जमीन खरीदी है उसके बाद बनाई है तो improvement का part है ऐसा निकिए घर होगा उसके बाद ही improvement होगा ठीक है ना तो यहाँ पर cost of improvement की बात करें तो एक तो COI ये वाला part है एक सर COI ये वाला part है लेकिन मुद्दे की बात है सर लेना कौन सा है कौन सा छोटना है कहता है एक चार को FMV दे रखा है इसका सर दस लाख रुपे additional और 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 सो फैब एक और फैब में बना लिया ये building उपर बने जा रहा है और एक और खर्चा कर दिया इसने ये the property sold 43 लाख का property इसने 43 का बेच दिया in July 2021 the selling expense इसका था 35,000 रुपे sorry 35,500 the brokerage etc he purchased another residential house और कितने का खरीदा सर 3 लाख का मार्च 22 में compute the taxable capital gain assessment year 22, 23 और cost inflation indexation दे रखा है तो देखे सवाल तो वही है बस इसके अंदर examiner आपसे क्या जानना चाहता है क्या आपको आता है यहाँ पे previous honor का concept या नहीं आता है सर्फ यह पूछना चाह रहा है वो अलग बात है कि अगर आपको याद है तो आपको समझ में आ जाएगा कि सर cost of indexation में क्या लेना है सबसे पहले सर sales sales कितने का किया इसने घर को 43 lakh का less selling expense कितने 3500 net selling consideration 42 सर minus cost of acquisition मुद्दे की बात यह है अब इसके पिताजी ने घर 1998 में खरीदा और उसको बनवाया भी 7,50,000 खर्च करके और his father in May 1996 साइद question थोड़ा सा कट गया मेरे खाल 96 में इसके पिताजी रहे नहीं होंगे उसके बाद उसको दे दिया गया जून 13 में इसके फादर ने additional करा इतने का और the fair market value ठीक है सर कोई दिक्कत नहीं है question में अब देखो 1996 में खरीदा या 1900 कब खरीदा था 98 में 96 में उसको मिल गया whatever कब खरीदा हमारा जो यहां पे लेंगे क्या लेंगे सर FMB लेंगे सीधी सी बात है सो इंटू में 317 माइनस cost of acquisition improvement सर cost of improvement दो है मैंने आपको बताया था अगर indexation से पहले का improvement हुआ तो उस improvement को हम नहीं लेंगे ignore कर देंगे क्योंकि वो तो property में fair market value में जूड़ी गया है उसके बाद का लेंगे तो उसके बाद का improvement दो है कौन सा है सर दो है एक है देख लेते हैं एक तो यह improvement है और एक यह भी तो है दो improvement हो गया तो सर एक 2003 में है 22, 65, 24 22, 65 5, 24 सर एक और है वो है हमारा कितने का 22, 12, 32 सर अब हर किसी का यह करा कब है सर 2003 में तो 3, 4 लगना है तो 3, 4 का 109 ऐसा ही आपको exam में भी मिलेगा इसके बाद अगला जो करा improvement इसने कब किया है सर 11 में तो यह क्या लगेगा 10, 11 ठीक है न 10, 11 16 इस question में examiner मजा तब आ जाता इस question में सर examiner नहीं यहाँ पर 11, 12 भी दे देता कुछ बच्चे 11, 12 का भी ले सकते थे बर दिया नहीं अलग बात है चलो छोड़ो चलिए बताईए क्या आया 31 लाग दूसरा निकालिए 6 लाग अगला भाई बाकी बच्चे भी contribute करें क्या 70 701 बताईए क्या आया कितने 15,000 7,6,7 माइनस क्या ये इस सवाल में अब जितने बच्चे कमेंट में भी जवाब देंगे क्या ये इस सवाल के अंदर इस कुश्चन में किसी एक्जेम्शन के लिए है सर पेज नमबर अभी प्लीज मेरे से मत पूछे सवाल सामने है आपको सवाल का अंदर मिल जाएगा क्या एक्जेम्शन के लिए है कोई अविलिबल तो जवाब है नई सर नई एक्जेम्शन के लिए है हाँ देखो बच्चे कह रही है ये देखो ये खरीदा है ना एक्जेम्शन मिलेगा फिफ्टी फूर कितने ये भी दस का ही सवाल आएगा पंदरा का नहीं आता तो टेन मार्क्स का देखे आप लोगों ने ने ये चीज़े सीख लिया है के सर कॉस्ट ऑफ इंप्रूब्मेंट पहले वाला नहीं लेना ये नहीं लेना तो आपको एजी लग रहा है अगर जिन बच्चों ने नहीं करा जो बच्चे फर्स क्लास में आयोंगे आज उनको लोग रहा पता नहीं क्यों नहीं हो रहा वह अमाउंट क्यों नहीं लिया तो मैं उन सभी को बोलना चाहूंगा कि पहली वाली जब आप क्लास देखोगे ना सारी एकदम क्लियर हो जाएगा सर क्या चीज़े हमें करना है क्या नहीं करना सिंपल सी बात एक और कुश्चन आज हम कुश्चन पर कुश्चन करना है स्रिफ जिस कुश्चन को आप सर ये हो जाएगा तो उसे छोड़ देंगे बिल्कुल बच्चे जवाब भी दे रहे हैं चलिए यहां से क्या हटाना पढ़ते हैं कहता है ओन नैंटी नैंटी सेवन आर परचेज अपलॉट एक जमीन खरीदा चार लाक रुपे का दोहजार इकिस में बेच दिया चौबिस लाक रुपे का एंड पेड ब्रोक्रेज टू परसेंट सेल कहता है के सेल कंसीडरेशन आउट ओफ सेल कंसीडरेशन इन्वेस्ट बोला भाया जो भी पैसा हमने पैसा आया इतना इन्वेस्ट कर दिया कंस्ट्रक्शन ओफ रेजिदेंशल हाउस विच कंप्लीट इफोर मतलब 36 30 जून 2022 में हमने कंस्ट्रक्शन कंप्लीट कर दिया है सर अब बताईए अच्छा सबसे पहले बताएं कौन बच्चा बताएगा इसके अंदर आपको जवाब देना है किसमें एक्जिम्शन कौन सा मिलेगा बताईए कौन सा एक्जिम्शन मिलना है कमेंट में सभी बच्चों का जवाब आना चाहिए इतने सारे बच्चे है लाइव क्लास में पारस जैन का कहना है लक्षे का कहना है सर 54F पारस जैन का भी येस सर यहाँ पे एक्जिम्शन जो मिलेगा एक्जामनर बहुत शार्प माइंड़ है वो चाहता है कि आप 54F लो लेकिन हिंड भी दे रहा है साथ के साथ यहाँ पे इसने प्लॉट की बात करी है रेजिदेंशल हाउस नहीं है ये पिछले वाले सवाल के अंदर प्लॉट लिया या कुछ भी लिया बनवा के बेचा है इसने आप प्लॉट ले लिजिए कोई बात नहीं है उसके घर बना के बेचिए तब आएंगे आप 54F के अंदर और प्लॉट लेके अगर आपने प्लॉट बेच दिया that is not a sold residential house वो तो आपने जमीन बेचा है तो सर यहाँ पे एक जमीन बेच के आपने यानि other than residential house को sold करके क्या खरीदा एक residential और सवाल में एक हिंट भी दे रहा है कि इससे पहले कोई house ही नहीं है तो सर यह 54 साइद यह सवाल किया है नहीं किया मुझे याद नहीं है अच्छा करा है यह सवाल करवा रखा है शाइद मैंने करवाया होगा हाँ यह मैंने change तो कर रहा होगा क्योंकि मुझे कुछ answer को verify करना था करवा रखा है यह 54 F से मुझे याद आया करवा रखा है पुरानी वीडियो में हर किसी से हो जाएगा डेन बोल दीजिये तो मैं अगले question पर चलू हो जाएगा यह question नहीं नहीं देखो कुछ बच्चे कह रहे हैं कि सर 54 F की तो यह condition है कि घर होना चाहिए एक घर होना चाहिए यह condition नहीं है एक से ज़्यादा घर नहीं होना चाहिए यह condition दोनों में फरक है 54 F कहता है कि भाईया आप कोई भी assets बेची और एक घर खरी दिया लेकिन इससे पहले एक घर आपका हो सकता है यानि अगर कोई बत्ता कह रहा है कि सर मैंने एक plot बेचा मैंने gold बेची दिया मेरे पास घर है ही नहीं तो क्या मैं residential house के लिए exemption बिलकुल ले सकते हो आपके पास minimum one house होना चाहिए और maximum सॉरी minimum कुछ भी नहीं हो सकता और maximum one house होना चाहिए यानि 54 F क्या कहता है यहाँ पे देखिए क्या इसके पास कोई घर था पहले से नहीं था कहता है कि does not on any other residential house कोई है ही नहीं इसके पास अगर कहता है इसके पास one house है तब भी 54 F exemption के लिए मिल जाता तो simple सी बात है पहले बताईए कुछन हो जाएगा हो जाएगा यह नहीं होगा done चलिए एक कुछन और आपका test ले ले brokerage minus करेंगे 2% निकाल के sale में से और although यह class में करवा होगा खोशन है अब याद तो देखो register open करोगे तो मिलेगा अब यह सवाल आपको एक दिया जाता है दो मिनट आप पढ़िए फिर मैं करके दिखाऊँगा सर capital gain capital gain में सबसे पहले हमने capital gain कब निकलेगा जब सर assets बेच दोगे और जब assets बेच होगे तो यानि उसके लिए हम word use करते है transfer transfer का मतलब है जब आप किसी को बेच देते हो लेकिन इसमें समझने वाली बात है कि कब आप transfer transaction regard as a transfer होगा और कब नहीं होगा कब आप transfer मान लीजिएगा और कब नहीं मानिएगा पहले भी discuss कर चुके मैं main उन point पे बात करूँआ एक तो distribution of assets, gift दे दोगे तो भी transfer नहीं माना जाएगा और amalgamation वगेरा की कुछ points थे तो सबसे पहले हमने transfer की बात करी थे कि कब transfer माना जाएगा और कब नहीं माना जाएगा सर अगली बात करते है nature of capital assets काफी सारे बच्चे इसमें भी थोड़ा सा confuse हुए सर nature of capital assets क्या है जिसको मैंने type of capital assets से बताया था तो capital assets दो तरीके का होगा long term और short term आपका short term में मैंने बताया जो 12 महिने हो 24 महिने हो 36 महिने और इससे जितने ज़्यादा होंगे वो चला जाएगा long term में तो सर 12 महिने में कुछ category है 24 महिने और 36 महिने सर 12 महिने में क्या था shares वगेरा है कुछ bond है 24 महिने में non listed share building और mutual fund वगेरा जो बाकी बच जाते हैं जोल्री वगेरा चला जाता है long term में इसके बाद हमने देखा था mode इसमें काफी बच्चे पूछ रहे हैं सर यह आपने समझाया लेकिन इसको करना नहीं सिखाया सर जितने भी हम questions कर रहे हैं अभी तक हम जितने भी question कर रहे हैं यह क्या है हमारा computation का mode यानि एक short term short term में क्या है देखिए जैसे मान लो मैं यहीं पर example लेके कर लेता हूँ मैंने land खरीदा 5 लाग का और beige दिया मैंने sold कर दिया सर 20 लाग का simple सी बात है तो sale consideration में कितना लोगे 20 लाग expense transfer 0 है तो यह आ गया 20 लाग cost of acquisition सीधा ले लोगे 5 लाग improvement है नहीं तो 15 लाग रुपए short term capital gain आ गया सिर्फ 54B और 54D यहाँ पर allowed होता है तो 54B 54D यहाँ से minus कर देंगे अगर नहीं है तो नहीं करेंगे हम तो यह हमारा आ गया तो यह low हो गया mode तो काफी बच्चे परिशान होते है सर यह तो आपने कराए नहीं क्योंकि इसका सवाल भी नहीं आता और जितने भी long term के हम question कर रहे है सारा यही तो कर रहे है long term वाले में क्या होगा सर long term वाले में consideration less transfer अगर है तो कर देते हैं फिर index इंडेक्स का मतलब पता ही क्या जैसे यह 5 लाग का अगर long term होता तो 5 लाग into में 317 याद आ रहा होगा आपको divided by 100 कुछ इस तरीके से तो यही computation mode है इसमें note में ध्यान देने वाली बात क्या है सर कुछ assets पे indexation नहीं होगा और हमीशा short term माना जाएगा depreciable assets depreciable assets बहुत बड़ा एक challenge है जो section 32 में cover करेंगे मैंने salary के time पर भी छोड़ दिया यह house property में तो आया नहीं और मैं capital gain के time भी छोड़ूँगा मैं सीधा PGPB में इसे cover करूँगा पहला class ही मैं इसी से start करने वाले हैं listed share इसका भी indexation नहीं होगा sir in case of cost of improvement वही बाते बताई गई अगर previous owner का है तो previous owner का ले रहा है और एक चार से पहले लोगे तो नहीं लोगे और shares को बेचा जाएगा तो अब आता है हमने ये भी देखा था याद है के sir इसके अंदर goodwill के लिए cost of acquisition निल भी हो सकता है और market value अगर खरीदा है तो इसके बाद shares में था bonus share पहले में हम लेंगे बाद वाले में हम zero ले लेंगे renouncy, renouncer, right issue और फिर other हमने shares की भी बात करा था किसमें क्या indexation लगेगा किसमें नहीं लगेगा तो ये सारा point हमने cover किया था पहले sir 45 के कुछ special cases जैसे loss by fire जैसे stock transfer जैसे amalgamation partnership और ये सारी चीज़े करें हाला कि DU कहता है DU का कहना है कि ये special case है और ये हम आप से exam में नहीं पूछेंगे DU ने clearly mention किया हुआ है जो content DU लेगा मैं last में करूँगा मेरा motive अभी मैं सब कुछ बता दू उसके बाद मैं बता दूँगा कि आपका focus exam time पे आएगा ना exam से 10 दिन पहले तब मैं जाके बता हूँगा sir ये ये चीज़े आपको DU पूछेगा तो ये वाला point हाला कि बोला हुआ है कि हम नहीं पूछेंगे बाई ये नहीं किया था किया था तो मैंने बोला था चार्ट में मिल जाएगा ओल्डो इसको अलग कर देते हैं इसको अलग समझेंगे अरे अरे वाल अरे ये झास सर एक एक करके देख लेते हैं लास्ट क्लास में किया है हलाकि एडवांस फोर फीचर सर एडवांस फोर फीचर में क्या करा था लास्ट क्लास में एक बीच में कुश्चन आया था उस कुश्चन पर हमने एडवांस फोर फीचर देखा था advance for feature में क्या था सर 2014 की मैंने बात करी थी जिन बच्चों ने noting किया है fine जिन्होंने noting नहीं किया 10 year के अंदर है आपके कहता है कि text treatment अगर for feature किया आपने 14-2014 से पहले 14-2014 से पहले तो amount to for feature always reduce from cost of acquisition before doing indexation यही तो बताये था मैंने कि indexation करने से पहले आप उसमें से minus करिए और फिर indexation करिए 14 से पहले है तो और कहता है if advance for feature by the current honor only then will be reduced from cost of acquisition if forfeited by the previous honor then it will be reduced from cost of will not be reduced from cost of अगर आपका previous honor ने किया है previous honor समझ रहे हैं उन्हें क्या होता है जैसे पिता जी ने अपने बेटे के नाम घर कर दिया बेचेगा तो बेटा ही calculation करेगा लेकिन पिता जी previous honor है तो अगर previous honor ने कोई forfeiture किया तो भाई उसको allowed नहीं करेंगे बहुत छोटी सी बारिक सा point है लेकिन समझने वाली चीज जाई है कि अगर पिता जी ने forfeiture किये हो और उसने house transfer कर दिया तो फिर वो cost of acquisition में से minus बाद वाला हो जाएगा यह वाला point में discuss करना रहे गया था तो आज कर लिया अगर after होगा तो sir the amount of forfeiture will be regard income from other source and it will be taxable in the year forfeiture जिस साल forfeiture होगा उसी साल taxable हो जाएगा ना कि wait करो गया government ने ऐसा rule पता है क्यों बनाया आपने forfeiture पता है कब किया forfeiture किया 1900 मान लेते हैं forfeiture आपने कर लिया 2000 में घर बेच रहो 2020 में तो सरकार की income जो 2000 में हो जानी चाहिए थी वो कब हो रही जाके 2000 तो 20 साल में सरकार का नुक्सान हो गया तो government ने कर भाई इसको ना एक काम करते हैं other source में डालते हैं जिस साल forfeiture करा आपने घर बेचा या नहीं बेचा मतलब नहीं है forfeiture किया इसके उपर तो other source में जाके आप क्या करो tax दे दो तो सरकार को instant tax मिलने लग गया कि question आता तो फिर कर लेते हैं लेकिन हम पहले कर लेते हैं हाँ मैं question समझाओंगा नहीं question करेंगे सीधा अभी देखते है stamp duty valuation value capital gain on real estate transaction real estate मतलब सर ये सिर्फ लगता है हमारा land and building पे normally होता क्या है tax की चोरी बहुत ज़्यादा होने लग गए tax की चोरी का मतलब capital gain में खास करके अब मैं simple सी बात कहता हूँ एक घर है और इस वेक्ती ने इस घर को खरीदा था 5 लाग का मान लेते हैं कि राम है इसने खरीदा था और अपने आपको इन्देक्सेशन लगाके दस्लाध हो गया SO आपको बाकी 500 लाग पर कितना टेक्स होगा इसकी उपर फिर अलग से वह तो जाहे गए ह생ταिक मकान और ले लेजेए हैं कहीं कच्छे करोने का तो आप खुद इमानदारी से सोचो आप खुदATE Hund मैं कहता हूं कि आपको टेक्स नहीं देना कम देना चाहते हो आप खुद भी तो कम देना लिए बैंक में तब गौवर्मेंट आयगा तुमहारे मारी पास से एक करूर कहां से इसके उपडर phase wr में आपने क्या करा 10,00 रुप इलिया बैंक में। 50,00 रही लिया किसमें। कर्याए आपने 10,00 रुप इलिया कहां पें। बैंक में तो सरकार को पता क्या चला ये मकान कितने कभी खा और 90 लाक रुपए तो अपने कैश में ले लिए तो सरकार यहां पे पकड़ने में नाकामियाब हो गई क्योंकि cash transaction का कैसे आपस में बायर और seller ने आपस में कर लिया बात्चीत कि अगर ऐसा कुछ होता है तुम बोल देना 10 काई भी खरीदा है तुम्हारे लिए भी फाइदा और हमारे लिए भी फाइदा तुमसे सरकार पूछेगी नहीं कि 10 लाख लाए कहां से और हमसे तुम्हे है तो बोला गया कि इस तरीके सांबस में बात्चीत करके उन्होंने एक बात पे सेहमती बना ली lg government अगर्मेंट ने बोला भाई यह मकान तो कितने बीचा है उसके बहुत बोला कि भाई बेंक में ट्रांजक्शन उसके बाद बोला कि उसके पूछा बायर से यहीं दोनों आपस में हो गए और जो 90 लाग रुपए उसको अपने घर में नहीं कहीं और रख दिया उसमें पैसे, हो सकता है पॉसलिटी, तो सरकार का यहां नुकसान, देखो अब अब देखा जाए तो 10 लाग रुपए का बेचा, इंडेक्सेशन लगा के भी 10 लाग खा ग पड़ेगा, गवर्मेंट को एक STEP तो लेना ही पदेगा हैं नहीं लेगा तो हमेशा यह चलता ही रहे गा, lifelong तक और Delhi के एक प्रपरट बिखते हैं कि नहीं विकते हैं बहुत प्रोपटे बिखते जहां पर प्रोपटे का रेजिस्ट्रेशन होता है एक बार महां पर जा कर देखना आपको एक एक हपते का वेटिंग पीरिड मिलता है आपने कोई मकान खरीदा उसको रेजिस्ट्रेशन करवाना है तो एक हपते का वेटिंग पीरिड सार इतनी ल हम इस property को कितने अब बिकेगा यह हम बताएंगे अब यानि अब यह government तै करेगा income tax वाले बोलता है अब यह हम तै करेंगे आपने तै कर लिया ठीक है और हम भी तै करेंगे यानि हम एक ऐसा officer appoint करेंगे जिसे बोलेंगे जो की बहुत जादा इस field के अंदर expert है मतलब property वगारे को जल्दी से वह आकलन कर लेता है जो की बिल्कुल expert है हर जगा घूमता है सही गनित लगा के सब कुछ बता देता है और property का rate पता है कैसे तै होता है circle rate होता है आप देखोगे न तो हर area का अपना एक circle rate चलता है तो कभी property अगर आप में देखा होगा तो घर पर देखना property के paper पर circle rate के according होता है और वो government decide करता है तो जो होता है न वो stamp duty valuer होता है stamp duty valuer basically stamp duty का मतलब है property का rate क्योंकि आपको जितने का property खरीदोगे उसके उपर यह income tax.20% जाएगा ही है इसके अलावा आपको stamp duty भी paid करना पड़ता है 5% registration करवाने के female के case में 1% का relaxation होता है male के case में 1% ज्यादा होता है तो stamp duty valuer बताता है कि आपका circle rate से इतना होगा उन्होंने कहा कि भाई तुम इसको आप पांच दस लाग का आप बोल रहे हैं दस का बेचा है आप बोल दो 10,000 का बेचा हमें मतलब नहीं हमारा एक बंदा आएग आपने पांच लाग का दिया है आपने पांच रुपए का दिया हमें निमत लपसर हमारे officer ने बोल दिया 90 का आपने खरीदा था पांच का आपका valuation करके या ने इंडेक्सेशन करके 10 हुआ वह 90 का रहा है total 80 होगे 80 पे 16 लाग रुपए tax निकालो तो अब जब यह government यह नियम नियम लेके आई पहले नहीं था तो जब यह government नियम लेके आई तो क्या अब यह cash में ज्यादा पैसा लेके कर लेगा कुछ अब यह पूरा का पूरा ही cash में ले ले तब भी कुछ नहीं कर सकता क्योंकि जैसे ही property register होगा किसी और के नाम पे फटाफट government को अगर doubt हुआ तो government क्या करेगा अपना valuer बुलाएगा और उससे valuation कराके और अपने हिसाफ से वो क्या करेगा tax को वसूल लेगा लेकिन यहाँ यहां पर dispute आ गया वेलिवर थोड़ा बहुत ऊपर नीचे बता देता मैंने बोला एक करोड़ का है वेलिवर ने बोला सब्सक्राइब तो जितना rate बताओगे और वेलिवर बताएगा तो 10% का अगर variation रहा न दोनों में तो हम आपकी बात सच मानेंगे जैसे मैं कह रहा हूँ कि एक लाग का प्रोपर्टी बेचा या एक करोड का प्रोपर्टी बेचा और जो गवर्मेंट अधिकारी है वो कह रहा है एक लाग दस अजार का प्रोपर्टी बेचा मतलब 10% का variation बता रहा है मेरी बात में और सरकार की बात में कितने % का फरक आ रहा है तो सरकार बोलता है इतना ज्यादा हम strict नहीं होंगे 10% 5% उपर नीचे चलता है हम आपकी बात को उपर रखते हैं आपकी प्रोपर्टी एक लाग की बीकिये बात खता लेकिन stamp duty valuer बोलता है कि सर एक लाख ग्यारा हजार का भीका है तो difference कितने का आगया हमने एक rate fix कर दिया 10% तक तो हम आपकी बात मानेंगे 10% से जैसे beyond जाएगा तो हम किसकी बात मानेंगे अपनी बात मानेंगे valuer का और वही decide करेगा कि property कितने का था और इसी पर tax देना पड़ेगा अब हम आपकी बात कोई भी नहीं मानेंगे तो बड़ी चोटी सी बात यह है तो यह भी ठीक था provision पहले 5% था पुरानी किताबों में देखोगे तो 5% मिलेगा अब बढ़ा के कर दिया 10% तो सर कहता है stamp duty कैसे लगेगा if assets sold more than the stamp duty valuation अगर आपने assets को बेचा है आपका SDV इसे SDV भी बोलता है के 10 लाग का है और आपने बोला है सर sales जो है वो 11 लाग का है यानि जो government का अधिकारी है वो बोलता है कि सर यह 10 लाग का है आपने बोला मैंने 11 का बेचा आप बताओ तो government कहेगा हमारा पर आप क्या करो टेक्स दे दो यानि government का फाइदा किसमें है 11 लेकिन प्रॉब्लम कब आया जब उससे कम में बेचा जाएगा कहता है in case stamp duty valuation exceed 10% sale consideration stamp duty will be taken यानि SDV बोलता है सर 11 लाग है मैंने बोला सर sales sales 9 लाग है तो बीच का difference percentage कैसे निकालोगे एक यह भी challenge है सर difference कैसे निकालते है इन दोनों का difference कितना है कि दो लाग कि नो लाग यार लाग कितना है अब इसके base year मान लोगे अपना जो sale है न वो मानोगे sale क्या है इंटू में 100 करिए यह percentage कितना changes से यह निकलेगा डेल्टा लिख देता हूं तो बताइए क्या change आ रहे हैं हापे मेरे पास तो calculator ही नहीं रहते हैं हापे सर वीडियो लेक हो रही है अच्छा वीडियो लेक हो रही है रीफ्रेस मारते हैं बताइए क्या change आया percentage मेरे साब से 10 से तो काफी ज्यादा आएगा कितना percent आया तर 22% का changes आ गया यानि आपकी बात में और सरकार की बात में 22% का फरक आ गया है कहता है क्या in case of stamp duty value यानि SDV exceed हो जाए 110% 110 को छोड़िये 10% से ज्यादा exceed हो जाए then sale consideration क्या मानोगे stamp duty value as a consideration यानि अब आपको किस पर मानना पड़ेगा इसके उपर यह आपका irrelevant आप जूट बोल रहे इसका समझ मैं ही बात आपको अगर आपने सरकार के stamp duty valuation से ज़्यादा बोल दिया तब समस्या नहीं सरकार बोल दिया कोई बात नहीं चलने लेकिन अगर चलो एक और example ले लेता हूं एसडीवी बोलता है सर आपकी property की value 10 लाग और आपने बोला सर हमारे property की value 9 लाक या फिर मैं इसको चेंज कर देता हूं आपने बोला 10 लाक और सुने बोला 11 लाग 11 या फोड़ा और खम कर देता है 5% का یہ नहीं तो आपको 5-10 परसंट जुठ बोलना ह्लालाओड सिम्पल सी बात हो कि उससे उपर नहीं बोल सकते. 5% का फर्रक है तो गौभर्मेंट किया कहेगी हम आपकी वेल्यू को मलने मel हुआगी हम अब एसा करने के बाद आप पता वाक के आपने अपने दोस्त को सस्ते में दिया है, रियलेटी भी हो सकती है ना, आपका दोस्त था, भाई मैं तरको 5 लाख में, 10 का लिया था, ठीक है भाई, 13 से क्या कमाना, जितने का लिया था, उतने का लिया लिया, और यह सचा ही है, अब गौर्मेंट यहाँ पर आ जाता है, नहीं भाई, नहीं हम तो अपने ड्यूटी बोलेंगे, भाई यह जब मेरे पास पैसा आएगा, आपके पास 10 लाख ही आया है, और आप 18 लाख रुपे कैपिल गेन मांग रहे हो, तो ऐसा थोड़ी हो जाएगा, हमारी प्रॉपर्टी हम डिसाइड करेंगे, कितने का बेचेंगे, आप तब डिसाइड करिए, जब हम आपसे जूट बोल रहे हैं, आपके साथ फ्रॉड कर रहे हैं, लेकिन इंकम टेक्स वाले नहीं मानेंगे बाद, वो लेका, नहीं भाई, ऐसे नहीं चलेगा, फिर हम क्या कर देंगे, इसके अगेंस केस, जाएंगे, कोट तो जाना ही पड़ेगा इसके बाद, कहता है, इस SSC नोट सेटिस्फाइ, रिक्वेस्ट एओ, तो रेफर्दक केस वेल्यूएशन ऑफिसर, अगर SSC बोलता है बहिया, इंकम टेक्स वालो, तुमने जो ये बताया, ये हम नहीं मानेंगे, हम उपर एप्लिकेशन देते हैं, तो हम क्या करते हैं, ये ओ क्या होता है, आपका, एक और वेल्यूएशन ऑफिसर बिठा दिया, अब देखो तीन बाते होगे, एक मैं, एक SDV, स्टैम डूटी वेल्यूएशन, और एक और वेल्यूएशन ऑफिसर आचुका है, अब क्या होगा, सेल कंसिडरेशन क्या मानेंगे, हाला कि ये आपके एक्जाम से इतना पॉइंट नहीं है, लेकिन ये वाला तो मान के चलो, इस बार एक्जाम में आएगा है ये वाला पॉइंट, कहता है, एक्चुल सेल कंसिडरेशन और SDV, AB पॉइंट हो गया, हायर ओफ AB, यानि मान लो, मैं रेज कर देता हूँ, मान लो, आपका एक्चुल सेल से 5 लाग, SDV बोल रहा है 6 लाग, तो आपको सी पॉइंट में पता है क्या लेना है, हायर इन दोनों में से, क्या आएगा, अब वेल्यू एक कैल्कुल, आप जो जो वेल्यूएशन होगा, वेल्यूएशन ओफिसर, आपने जिसको रिक्वेश्ट किया सर इसका करिए, उन्होंने कहा सर ये होगा 4 लाग, उन्होंने कहा क्या, सर ये होगा 4 लाग, तो कहता है, वेल्यू कैल्कुलेट वाइदा, वेल्यूएशन ओफिसर, सेल कंस्रिरेशन, lower off, अब इन दोनों में से जो lower होगा, यानि आपका sale माना जाएगा तो जब उनके पास फैसला जाएगा तो कुछ इस तरीके से वो minus plus करके चले कब जब आप appeal करोगे अगर आपने appeal नहीं किया तब तो भाईया आपको जो tax है उस पर देना पड़ेगा तो काफी important है stamp duty valuation, आप अभी फिलाहल के लिए ना इस वाले point के उपर मैं star बना देता हूँ बाद में भी कर लें, लेकिन आप मुझे जवाब दीजिए, ये दोनों point आपको समझ में आना चाहिए, अगर ये दोनों point आपको समझ में आ गया ना तो फिर हम आगे question भी इसके उपर देखेंगे, जो last year exam में आया था भी तो मैं उसको देखूँ आभी, बताइए यहां तक clear है बड़ी basic basic से point है सर इसके बाद last year forfeature वाला भी हो गया, और कुछ हमारे slum sale वगरा कुछ section है तो मैं दिखा दूँगा आपको कि do ने क्या बोला है, कि include है, क्या बोला exclude है, वो हम बाद में चर्चा करेंगे, यहां तक clear होगे तो एक सवाल हम इस पर ले लेते हैं यह वाला, जो exam में आया था 2000 हाला कि COVID के time आया था और मैं हर बार कहता हूँ कि कोवीड के time वाले को question को consider मत करिएगा, मतलब paper के pattern को consider मत करिएगा sir, sdp repeat अभी कर रहे हैं question सब repeat हो जाएगा मेरा कहना है sir, paper के pattern को follow मत करिएगा, लेकिन question तो था sir, तो question आप देख लें, तो मैं कहूँगा better होगा, sir question आया हुआ है कहा गया कहा गया, यह तो hp है, solution किया थो था इसका यह होगा 2000 2021 2021 का paper में है आप आप 20 के paper में भी आया हुआ है आप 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 आव आप ह आप आप 20 आप आप learning चलिए second part हम सिर्फ जो हमने अभी सीखा है हाला कि इसके दो पार्ट और है आपके सामने जितना कोशन है इसी का अंसर करने वाले हैं हर बच्चे को कोशन वीजूल एक पर देखिए कोशन वीजूल है अभी sdb रिपीट करतेंगे कोई बात नहीं कोशन क्लियर दिख रहा है अपनी 10 एर के अंदर किताबों में ढूनने का फाइदा है नहीं टाइम वेस्ट होगा तो फिलाल सरिफ यहां देखेंगे आप चलिए कोशन पढ़ते हैं कहता है he had purchase a vacant land cost 60 लाग सर इसने एक खरीदारी की है चलिए सर चलिए सर जो लिखना होता है उपर लिख लेते हैं कहता है एक इसने 60 लाग रुपे का purchase किया मैं इधर लिखता भी जाता हूँ in financial year 2034 registration and expense 10% कहता है इस पर registration खर्चा भी आया 10% that is 6 lakh तो यानि यह property मेरा जो खरीदारी है वो 66 lakh का पड़ेगा यानि खरीदते टाइम पर जो मर्जी खर्चा करिया वह आपका purchase का हिस्सा माना जाएगा आगे कहता है he construct residential house building said 75 lakh रुपे और उसके उपर 75 lakh रुपे का खर्चा कर दिया 4-5 में यानि improvement cost of improvement किया इसने 75 lakh का कब किया असर 5-6 में आगे कहता है he entered into agreement sale of said Mr. Vasu Mr. Vasu के साथ agreement का मतलब Mr. Vasu से कहता है कि हम बेच रहे in August 2021 में और हर सु जो था उसने receive किया 15 lakh रुपे as a advance token money अच्छा एक लाइन रहे गए मतलब उनसे fix हुआ कि भाईया आपको हम ये property कितने का बेचने वाले 4 करोड यानि 400 lakh का बेचेंगे और deal भी done हो गया deal done हो गया उससे हमने advance पैसा भी ले लिया 15 lakh कब deal done हुआ ये 2021 यानि हमारी कोशिस थी कि 2021 के अंदर इससे sold कर दिया जाए कितने का sold कर दिया जाए चार सो लाग का यानि 4 करोड आगे कहता है question on the date of agreement receive 15 lakh advance however Mr. Vasu not arrange the money on the due date और ये पैसे इंतजाम नहीं कर पाया hence advance money paid by him forfeited by Mr. Harz ने forfeiture कर लिया यानि ये 400 लाग रूपे का deal में advance जो मिला था इससे 15 लाग ये 15 लाग forfeiture हो गया अब सर forfeiture के दो treatment होते हैं सर forfeiture के क्या दो treatment होते हैं या तो आप उसे other source की हिस्से को मानोगे या तो आप उसे किस का मान लोगे other source का हिस्सा मानोगे या फिर आप मानोगे cost of acquisition में से minus तो ये कैसे decide करोगे कि ये other source का हिस्सा है या फिर cost of acquisition में से minus होगा ये date के हिसाब से decide होगा 2014 से पहले है या 2014 के और हमारे सवाल में तो 2021 की कहानी है तो ये सारा का सारा पैसा अगर देखा जाए तो sir ये पैसा हमारा capital gain का ही नहीं ये जाएगा अदर सोस्व समझे बात आप यानि जो इतनी सारी कहानी हमने पड़ी है इसका कोई रोल नहीं है जो हमने अभी तक देखा है थोड़ा बहुत सर आगे क्या कहता है ये फिर से एक वेक्ति को पकड़ के लाया और agreement कर लिया राठी के साथ और बोलता भाया तेर को तो अब हम 420 में बेचेंगे यानि नियू agreement कर दिया इसने 2022 में ही और बोला तेर को बेचेंगे 420 लाग दा सेल डीड वाज एक्जीक्यूटिट रेजिस्टर अन पंदरा दो दो हजार और पंदरा दो दो हजार बाइस में ओके पैसे भी आगे पोर दा एग्रीड इसने बोला बहिया इस प्रॉपर्टी में मुझे थोड़ा डाउट लग रहा है 420 का बेचा है मेरे इसाब से तो कितने का होगा यानि सरकार कहती है कितने का होगा 450 का आप कहते हो कितने का है 420 का तो जो मैं यहाँ पे सेल कंसिडरेशन लूँगा सर वो कंसिडरेशन या तो सरकार की बात वाली वेल्यू लेंगे या अपनी वाली डिपेंड करेगा अगर 10% से जादा का वेरियेशन हुआ तो सरकार की बात सच मानी जाएगी और 10% से कम का वेल्यूएशन वेरियेशन हुआ तो हम 420 अपनी बात को सच मानेगे आगे कहता है मिस्टर हर्स ने पेड किया 1% ब्रोकरेज अन सेल कंसिडरेशन रिसीव लेकिन सर किसी की भी बात माने सेल कंसिडरेशन पर जो हमारा एक्सपेंस होगा सर बेचा तो 420 का है उसका 1% 420 का 1% कितना होगा 4.2 लैक है ना 420 का 1% निकालेंगे तो 420 में से ना 4 हो गाई है वहाँ 4.2 लैक हो ठीक है एक इंवेस्मेंट पीछे रहे गया है मैंने दो यहाँ पर दिखा दिया है कहता है और एक दुबई में खरीद रहा है तो बोला था भीया घर खरीदना है लेकिन घर कहां खरीदा है ये भी जानना तो ये वाला जो इसने खरीदना है ये दुबई तो बोला भीया तुबई जाके रहे इसका कुछ नहीं बेनिफिट देंगे अब इंडिया में जो खरीदा उसका डिडेक्शन मिलेगा 54 के अंदर और कुछ इन्वेस्मेंट और क्या तो मुझे तो सबसे पहले जानने में मैं आपसे जानना चाहता हूँ का सेल कंसिडेशन क्या लूँ मैं 420 लूँ या 450 आप बताईए फटा फट कमेंट में बताईए 420 या 450 420 कुछ बच्चे कह रहे हैं सर सर इस पॉइंट में डाउट है 420 और 450 हमें कैसे पता चले हम पहले वेरियेशन देखेंगे तो सर वेरियेशन कितने का हुआ और 30 लाग में जितने का हमने बेचा वो डिवाइड में रखेंगे तो कितने का 420 और इंटु में 100 करेंगे अगर ये 10% से अब अब गया तब तो सरकार की बात सच और 10% से बिलो रहा तो हमारी बात सच तो कितने परसेंट आ रहा है 7% आ रहा है यानि 10% से उपर गया नहीं तो सरकार की बात अब हो गई जूट अब किसकी बात मानी जाएगी हमारी बात और हमने कितने का बेचा था 420 तो यहाँ पे कितना लेंगे हम 420 ला समझ में आया कुछ बच्चे कह रहे थे doubt है sir SDV क्या कहना है नहीं कहना है हाँ 7.14 percentage है ठीक है विशार वो मैंने लिख दिया एपरोक्स 7% बिल्कुल सभी बच्चों ने बोला 420 तो मैंने ये question आपको और अभी examiner का न ये main point बना हुआ ये question examiner दे रहा है ऐसे question को क्योंकि अभी ज़्यादा time नहीं हुआ पहले 5% था अभी कुछ दिनों पहले ही introduce हुआ मतलब कह सकते हैं 2-3 साल पहले आया तो examiner इसके उपर ज़्यादा trending में है कि हम इस परकार के question दे और फिर बच्चा इसके अंदर decide कर पा रहा है नहीं कर पा रहा है तो sir इसमें 10% वाला दिमाग में जिस बच्चे के होगा वो कर पाएगा net sale consideration 4.415 आगे करते हैं less cost of acquisition sir इसने 60 का नहीं खरीदा 317 अब खरीदा कब था 3-4 3-4 का indexation देखिए less कर देंगे cost of improvement sir 75 लाग का improvement कर दिया कब किया sir 75 लाग का improvement 5-6 का बताईए 5-6 का बताईए एक सो अब इसको बता दिजे टूटल करके 1-9 अरे वैसे ही बता दो ना 66 को लेके बता हुआ लेक में बताओ तो इतना थोड़ी आ जाएगा 1-9-1-9 लेक्स में बता दो मुझे मैं क्योंकि उपर से लेक्स में लेके चल रहा हूँ बहले point में आ जाए minus करके कर देंगे एप्रोक्स अरे याँ लेक में बताना है ये के क्यों आएगा हाँ तो चार सू चार लाख बीस अजारी तो होगा 1-9 9-1 minus कर देंगे इसको minus कर देंगे देखो ऑल्लाइन वाले बच्चों ने जवाब सबने दे दे आप लोगों से minus नहीं हो रहा कितने यानि बीस लाख नवासी हजार रुपए का क्यापिटल गेन आ गया अब इसने investment कितना किया सर साथ लाख का तो minus कर सकते हैं section 54 या नहीं कर दीजिए सर तो इसका taxable income क्या बन गया मैंने हाला कि यहां किया मैं एक बर question में दिखा दूँ यह question थोड़ा बड़ा भी था कहता था इसने subscribe NHI bond भी किया और इसके अंदर ए पार्ट के अंदर देखा जाने तो इसने jewelry वगरे भी कुछ किया था destroyed हुआ जो मैंने बताया था कि मैं सिर्फ B part की बात करूँ कुछ बच्चों को question अगर दिखता है तो आप यह समझा जितना हमने सीखा है उतना ही part cover किया है चलिए और कुछ सवाल देख लेते हैं अब मैं एक चीज बता दूँ आप सभी बच्चों को जो confused हो रहे थे capital gain के अंदर का कोई भी सवाल आप कर सकते हो जो आपके exam के point of view से है कोई भी सवाल जितने provision थे वो कर सकते हो अब जितने भी मैं कराऊंगा provision वो मैं कराऊंगा इस time पे नहीं extra time पे वो recorded lecture में डालता रहूँआ जिसको करना होगा extra वो बच्चा कर लेगा जिसको exam से related ही करना है वो exam से related कर लेगा तो वो उसके उपर depend करता है past year में जितने question आये थे last class में हमने देखा था वो सारे के सारे become program के question थे आज हम और भी कुछ question ट्राई करते हैं क्योंकि पहले हमने basic basic question कर लिए आज हम honors वाले question देख लेगे कि exam में किस pattern पे question पूछा जाता है तो उसमें से एक question देखिए यहाँ पे question number 3 है पहले simple simple सारे question निप्टा लेते हैं आपके paper में आया हुआ है तो यानि अब इतने provision जिस बच्चे को याद है न इसलिए मैं इस chapter को आसान कहूंगा क्योंकि आप में पूछा इतना जाता है लेकिन अगर आप पूछो के सर पूरा capital gain मुझे detail में समझना है तो तो फिर आसान नहीं है यह है मैं फिर आसान नहीं कहूंगा क्योंकि इसके अंदर बहुत सारे provision और भी हैं बहुत सारे rule और भी लगते हैं उसके उपर में तो फिर से दुबारा चेंज हो जाएगा valuation तो उस case में हम sale consideration क्या लेंगा है क्योंकि जब token money दिया होगा तब agreement execute हो गया होगा कि 15 लाक रुपे का मकान है सर 5 लाक रुपे पकड़ी अगले साल दे देंगा 10 लाक लेकिन अगले साल उस property की value कुछ और हो गई होगी तो ऐसे कुछ special cases है उसमें क्या provision लगता है हाला कि du मना करता है कि हम ऐसे typical cases आप से exam में नहीं पूछेंगे लेकिन learning के लिए जो बच्चा होगा उसके लिए मैं ये video बना के हर एक section पर डाल दूँगा और उसके उपर में एक फोल्डर बना दुआ कि ये extra classes है not related to your examination तो जिस बच्चे को देखना होगा भहिया देख लेना जिसको नहीं देखना होगा कोई बात नहीं अब exam के question देख लेते हैं 2009 में आया हुआ format पहले बना ले कहता है Mr. X जो है date of birth दे दिया भाई date of birth का क्या करेंगे तेरा property का date चाहिए हमें तो कोई काम है इसके date of birth का कभी कभी पढ़ सकता है अगर text liability पूछ ले उमर साथ साल से उपर है कम है सब पढ़ता है काम कहता है purchase one house यानि इसने एक घर खरीदा सर कभ खरीदा 1982 किसी काम का date नहीं कितने का सत्तर हजार का अच्छा साथ लाग चलो साथ लाग कुछ खर्चे इसने करा ही incurred improvement 99 में 9 लाग का सर ये किसी काम का नहीं its market value ये काम का है सर मार्केट वैल्यू Mr. X ने इस पर फर्दर incurred किया बाद में 2011 में cost of improvement जो यूज होगा 27 27 37 75 इतना सारा पैसा लगा दिया ये तो बेचा है मैं इतना कैसे लगा दिया मैं इतना कैसे लगा दिया और ही invest यूटी आई अब देखो मैं कह रहा हूँ ये चीजे tips पर होना चाहिए तब paper attempt करोगा अब इसमें कहां से डाल दिया इसमें UTI अब UTI में invest करने पर क्या होता है deduction मिलता है ATC में अब जिसको याद होगा वो तो फटाफट catch कर लेगा अब जिसको याद नहीं हो तो घूमता रहेगा अब इसको करा इसका कौन सा 54 की कौन से सीरीज में deduction मिलेगा तो 54 की बात ही नहीं कर रहा कहां का दे दिया और ATC long term capital gain पे माइनस नहीं होता है ये भी आपको याद रखने साथ के साथ समझ में आ रही है बात आपको कहता है compute tax liability honors की खास बात है हर बार examiner बोलेगा भाई तू tax liability निकालके tax liability for assessment year 22-23 indexation भी दे रखा है तो चलिए फटा-फट निकालते है सर sales क्या है सर sales है ये वाला हमारा 27 27 37 मेरे हिसाब से सब बच्चों को question समझ में आ रहा हुआ जितना हमने provision किया है उसके हिसाब से minus selling expense था क्या कुछ नहीं था तो यही आ जाएगा हमारा net sale consideration minus cost of तो sir fair FMV लेंगे जो की आया था 73 2 करोड 32,00,00 23,200 sir minus करेंगे COI उसके parents ने भी किया था मतलब कि उसने इंडेक्सेशन से पहले किया था वो तो नहीं होगा कितने थे 16 93 divided by करा कब है sir इसने इसने करा है 2011 में तो sir ग्यारा बारा का जो है 39,00,00 sir यह आ जाएगा कितने कितने 11,00,00 तो नहीं आएगा कि क्यासी बात कर रहे है कि क्यासी बात कर रहे है पताइए कितना आ रहे देखिए 11,00,00 यह आ रहे है हाँ 11,00,00 आगे 33 क्या पूछा इसने हर क्लास में बोलता हूँ 15 तारीक तक कुर्स कतम होगा बच्चे फिर पूछते हैं कि कब होगा चलिए अब हमें निकालना है टेक्स लाइबलिटी तो सर टेक्स लाइबलिटी में क्यूंकि यह लॉंग ट्रम क्यापटल गेन है तो यहां पे स्लैब रेट का काम नहीं है शॉट ट्रम में स्लैब रेट लगता है यहां पे स्लैब रेट का काम नहीं है यहां पे सिंपली लॉंग ट्रम पे लगता है हमारा कितने परसेंट सर यहां पे यह investment जो एक लाग का है इसे माइनस नहीं करेंगे नहीं तो मैं क्या करता अब टोटल इंकम मैं निकाल के बता दू इसको थोड़ा छोटा करके दिखा देते हैं इसको इससाइड कर देते हैं हाला कि होगा क्या आपका टोटल इंकम वैसे हम टोटल इंकम कैसे निकालते थे इंकम फ्रॉम मैं capital gain ले लूँआ जो कि आपने बताए 11, 33 और फिर हमारा आ जाता था यह gross टोटल इंकम और फिर minus करते थे deduction हाला कि यहाँ पर ATC में है लेकिन allow नहीं है तो इसकी taxable income भी आ जाएगी tax liability sir tax liability में देखा जाए तो सीधा क्या लग जाएगा इस पर 20% का लगा देंगे तो tax liability कितने प्लस कर देंगे education says higher education says जो कितने परसेंट है यह तो लगना है बताएए टोटल क्या आ गया taxable जोड देजिए जोड देजिए जोड देजिए 2 5,6 sir यह taxable यह पूरा सवाल हो गया sir इसमें note देना है क्या है बिल्कुल note देना पड़ेगा कि ATC का deduction यहाँ पर available नहीं होता इसलिए हमने यहाँ पर minus नहीं करा और क्या note देना होगा और तो यह सच कोई note देने वाली चीज है नहीं 3,3,9,2,3 बच्चे बोल रहे हैं यही है मेरा 3,3,9 मैंने तो 2,3 निकाला है ठीक है सामने आपके सवाल देखो बहुत आसान था झाला है उसका बात करते हैं अभी सक्षम उसकी बात करते हैं मुझे पता है वो बच्चो का कहना है सर आंसर अलग आ रहा है मुझे पता है वो 20% नहीं है अभी मैं आपको 20% सिखा रहा हूँ यह तो सेम आ रहा है पहले यह देखो यह सेम आ रहा था नहीं आ रहा था यह सेम था अब बात कर रहें कैपिटल गेन तो पहले तीन लाग पे जीरो बाकी पे लग गया बीस परसेंट और फिर लग गया आपका एजुकेशन सेस, सर ये तो normal slab rate पे आ गया आपका normal तो अभी आपको जो मैंने 20% कराया ना वो 20% ठीक है, कोई गलत नहीं है रूल क्या कहता है क्योंकि इसके special वाले देखा नहीं है, कहता है कि अगर आपका सिर्फ capital gain ही income है तो basic exemption की limit को minus करके balance पे 20% दीजिए मान लो इसका income होता salary 4,00,00 और फिर आता capital gain तो capital gain पे सीधा कितना लगता हमारा 20% और salary पे लग जाता up to 3,00,00, क्योंकि age 60 अब अब है और बाकी के उपर कितना लग जाता हमारा जैसे कि up to बाकी का जो difference आता है कितने percent आता है, 5% आता है न तो 5% आता है यानि सर basic exemption limit की बात करें, तो कोई भी वक्ती हो अगर capital gain ही income है सरिफ तो basic exemption limit को minus करने के बाद balance आ जाएगा अब बच्चे कह रहे हैं सर solution में आपने नहीं किया, तो solution में मैंने सीधा direct 20% ले लिया है क्योंकि आने वाले सवाल में 20% होंगे इसलिए मैंने आपको rate determine कर दिया, वहाँ पर थोड़ा समझाना मुस्किल हो जाएगा अभी के सर ये क्यों minus किया, 20% कैसे आए तो इसलिए मैंने कहा कि सरिफ अभी आप 20% लेगे, जैसे जैसे question में बढ़ते जाएगे उसको clarity देते जाएगे yes, last में हम बात करेंगा IP University के जो बच्चे हैं उनका हम बात में बात करते हैं अभी last में कैसे पढ़ना है नहीं पढ़ना है 3,000,000,000 deduction दिया हुआ है clear हो गया होगा काफी बच्चे hand raise कर रहे थे, जो सवाल था उसका मैंने जवाब दे दिया, मैंने अभी क्यों किया ऐसा, तो answer को देखके परिशान बिल्कुल भी ना हो हाँ अभी दिखाएंगे पहले इसको देखेंगे एक और question कर देखेंगे class over तो अभी तो चल नहीं दो, अभी तो start ही किया है हमने question पड़ी आपके सामने है बहुत बड़ी आ कोशन आपके सामने हाला कि मैंने notes के अंदर, tenure के अंदर एक systematic approach follow किया, वो एक्जाम में follow करना है, यहाँ पर मैं तोड़ तोड़ के इस सवाल को करूँगा ताकि आपको समझ में आ जाए, हर point को अलग अलग लेके चलेगे कहता है, सर ऐसे एक resident है, इंडिया का इसने purchase किया था 1000 unlisted equity share 153 का तो purchase 1000 unlisted share, तो unlisted share के अंदर indexation मिलेगा है नहीं मिलेगा मैंने कहाता, shares के उपर आपको indexation नहीं मिलता कौन से वाले share, listed वाले पे अगर unlisted हुआ तो तो मिलेगा, सर, indexation बड़ी सीधी सी बात है और at the rate कब खरीदा, सर, 25-10-2003 में कहता है, इसको खरीदने के बाद 2% का brokerage भी दिया यानि सर, total इसकी cost जो आई न मेरे लिए वो आगए 153 से multiply करेंगे, तो 153 यह आगया, इसके उपर मैंने brokerage दिया होगा और सर, brokerage कितने % दिया, 2%, that is हमारा 3,060 रोपे है ना, और total हमें कितने का पढ़ गया होगा 3,1,060,000 पहले यहां तक देखें, मैंने पूरा question पढ़ा नहीं है, सिर्फ मैंने यहां तक को कर दिया है यह समझ में आए पहले बात दीरे दीरे करेंगे, क्योंकि इस question में काफी कुछ है कहता है कि 1,1,2008 में 1,1,2008 में इसे bonus मिला allotted 500 share by the company on the basis of share every two share held यानि कहने का मतलब है सर, 1,1 2005 में company ने bonus दिये और bonus कितने दिये तो examiner ने बता दिया 500 कई बार तो examiner बताता ही नहीं, बोलता है कि हमने bonus दिये है कितने bonus बनेंगे आप निकालिए तो यहां पे 500 बता दिया और साथ के साथ यह भी बता दिया दो जिसके पास ते उसको एक दिये तो सर आपके पास बेसिकली हजार थे तो हजार आपके पास दो शियर थे तो एक तो डिवाइडिड बाई टू करेंगे तो आपको पांसो ही मिलने चाहिए तो examiner ने यह बता दिया आपको पहले सबसे पहले बताईए थोड़ा थोड़ा मैं बाते भी करता जाओंगा कि बोनस शियर के अंदर cost of indexation को सोरी cost of acquisition कई बार मैंने बोला के निल लेना है और कई बार मैंने बोला के actual लेना है अगर 2001 से पहले है तब तो cost of acquisition लेंगे अगर 2001 के बाद है तो cost of acquisition नहीं लेंगे यही सिखा है हमने तो सर इसका मैं treatment अलग करूँगा बिलकुल एक अलग से separate question मानके और इसका treatment मैं अलग से separate question मानके करूँगा 28-22-2000 को given a right acquired thousand share sir 28-22-21 में इसे right issue मिला और बोला लो आप 1000 share ले लो अब इसने जितने खरीद लिए वो देखते हैं और इसे जो दिया गया वो दिया गया हम 60 रुपे में आपको सस्ते में offer किया जा रहा है और 60 रुपे में कहता है he acquired 50% right इसने क्या करा राइट जितना भी था हजार इसमें से 50% acquire कर लिया that is 500 and the right offer and sold balance of right sum बाकी का जो 50% इसका right था इसके पास लेने का इसको इसने बेच दिया कितने का 50,000 यानि right issue 500 वाले तो इसने खरीद लिये सर 60 के हिसाफ से that is 30,000 का और बाकी का इसने 50,000 रुपे का बेच दिया तो जो ये वाला बेचा है इसके लिए cost of acquisition क्या होगा बताओ देखके register में जो right issue बेचा है उसने पने right जो बेच दिया उसके लिए cost of acquisition क्या होगा इसके लिए cost of acquisition होगा निल यही इसलिए मैंने वो चार्ट बनवाए था आपको याद हो सर देखिए अगर unlisted share हुआ नहीं यहां बताए था other shares के case में right issue हुआ तो renouncer अगर बेचता है तो उसके लिए क्या होता है हमारा cost of acquisition निल बना जाए चली आगे कहता है he sold all share 2022 में तो मुझे कोई बच्चा बताएगा इसके पास total share कितने हो गए 1000 पहले के थे 500 bonus मिले थे और 500 और लिए देखो 500 bonus वाले 1500 और ये भी 500 मैंने खरीदे थे that is 2000 ये right issue कम मिला था हमें ये मिला 2021 में और हमने सारे share कब बेच दिये 2000 कहता है कि he sold all share 2022 में एक साल से कम ये एक साल से ज़्यादा लगा टाइम right issue को compare करो 2021 में मिला है कब परवरी में और बेच दिया आपने कब जनवरी में और 20 तो कमी है तो ये short term मानेंगे long term मानेंगे short term ये सारी बाते भी याद रखना होगा इस पर indexation मिलेगा नहीं मिलेगा short term पर तो indexation share इस वाले shares पर है indexation लेकिन short term पर नहीं है कहता है 460 रुपे में बेच दिया cost of inflation indexation आपको further given है और compute the capital gain and tax for assessment year 22 ते इस assume the income from other source भी इसका 31 का है तो पहले मैं shares वाले का टुकडे कर लेता हूँ यानि सर इसका करने के लिए सारा का सारा share बेचा है इसने 460 में तो मैं इसको अलग बेचूँगा 460 का हर किसी को अलग अलग करूँगा तो कितने पार्ट में बाट दूँगा एक दो इसके लिए 3 और free वाले के लिए 4 इसकी calculation में कितने हिस्से में करूँगा चार में पहले पार्ट सर सेल सर सेल होगा यहां पर 1000 इंटू में 400 that is कितने हो गए 460 यहां माइनस cost of acquisition सर इसको कितने का खरीदा था 156 060 इंटू में 317 divided by खरीदा कप था डेट भी लिखा है 2002 और सरी तीन और चार और सर तीन चार का क्या है पहले आप इसका बता दीजे क्या आता है बताईए 4 फाइव सर यह आगया long term capital है कितने का 5 0 5 3 8 अरे यह बहुत ज़्यादा होगे है तो माइनस करना है यह तो 6,000 6,000 6,000 पहला केस मैंने कर दिया आपके लिए किसी को दिक्कत 1st केस क्लियर है 2nd केस इसी के नीचे कर लेते है अब बोनस के लिए तो बोनस वाला जो सेल हुआ है वो 500 शेयर बेचा तो भी या 460 में ही है न कितने आएंगे माइनस करेंगे कॉस्ट ओफ एकोजेशन और यह होगा देखें एक यह हिस्सा होगया अब राइट इशू को करना है राइट इशू में भी दो पार्ट करेंगे एक जो की राइट बेचा है उसके लिए और एक जो राइट इशू शेयर खरीदा था उसको भी उसने बेच दिया अगले पेच पे चलते हैं राइट इशू वाले को सर सेल सर पान सो शेयर और चार सो साथ तो दो लाग लेस कॉस्ट आफ एक उजेशन इंडेक्सेशन कर दे क्या नहीं करेंगे क्यों क्यों क्योंकि शॉट ट्रम कितने का लिया था तीसरा केज चौथा पार्ट फिर से राइट इशू बेज देते सर सेल कितने का किया था राइट इशू सर इसके लिए कॉस्ट आफ एक उजेशन लोगे क्या तो ये कितने का हो गया इसने बोला टेक्सेवल कैपिटल गेन बताईए और टोटल कितना टेक्स लगेगा टोटल इंकम भी बताईए तो कैपिटल गेन से तो इंकम ये हो गया सब को जोड़ देंगे यानि अगर सर हमें इसका टेक्सेवल इंकम निकालना हो चलिए सर लॉंग ट्रम कैपिटल गेन वेले नॉर्मल शेयर से तो आपने बताई इक अतिस सो सेंतेश नहीं इक सट सो सेंतेश प्लस बोनस वाले से भी हुआ बोनस वालों से दो तीस टोटल हो गया ये फिर थरी क्यों आएगा STCG राइट इशू से राइट इशू से 6 के बाद है राइट इशू से सर राइट इशू से पहले से दो लाक और जो उसने राइट बेचे है उससे सर पचास कितने आगे और इंकम फ्रॉम अधर सूर्स तो सवाल में देखेंगे लास्ट में कहता है कि अधर सूर्स से इंकम 31 है 130 पहले यहां तक देखें किसी को कोई दाओ फिर टोटल इंकम जिसको हम ग्रॉस टोटल इंकम भी कह देते है करिये प्लस 6 लाक पहले यहां तक देखें किसी कोई डाओ कुश्चन का फुल फॉर्मेट दिखा देना मैं समझा नहीं है क्या कह रहे हैं यह बच्चे 31,38 है मैंने 37 ले लिया अब बच्चे कुछ कुछ कह रहे हैं यह 38 है क्या अरे तो चिंता मत करो एक रुपए तो होगा है तर तर चलो मेरा में परपस था सर इस कुश्चन में कॉम्प्लिकेशन है देखो एक तरफ हमारा बोनस को भी ध्यान देना है एक तरफ राइट को भी देना है और राइट इस तरीकी के सवाल भी आने के चांसे ज्यादा होता है shares वाले में तो shares वाले के अंदर आपको ध्यान रखना है, short term का भी आपको ध्यान रखना है, long term का भी ध्यान रखना पड़ा है तो ये पूरा question था जो कि हमने किया tax liability बोला है तो इसके अंदर 31 था न income इसका tax liability निकाल दे, निकाल के बता दू, यहाँ पर समझा दू यहीं समझा देते हैं सर देखो आपकी income ये बन रही थी total long term capital gain पे 20% ले लिया इन्होंने सीधा याद है long term कितना था 236, कहां था सर, 236 दिखा दो आप 236, 138 LTC, उस पे कितना लगेगा long term पे सीधा इसलिए पिछले वाले सवाल पे मैंने बोला भाई आप 20% तो मानो, तो इस पे सीधा कितना लग गया सर? 20% समझ में आया? अब बाकी short term पे हमारा basic exemption limit के साथ लगता है वैसे 15% होता है लेकिन basic exemption अब total income अगर इसमें से ये income अगर आप बाहर निकाल दो तो आपकी बचे ये income इस पे से धाई लाक रुपे आपका exempt और प्लस एक तीस तो एक तीस के उपर आपका लग गया 5% that is ये और आपका ये और सहस लग के ये answer आगया करके बता दू? हो जाएगा समझ में आजाएगा? सर मेरी बुक में question में value अलग है हाँ कोई बात नहीं value अलग हो सकता है आप concept देखिए कुछ बच्चे कह रहें सर हमारी बुक में question value अलग है कोई बात नहीं है सामने मैंने question तो दिखाई दिया आप इसके इसाफ से समझे और जिसके बुक में value अलग अच्छी बात है आप दुबारा करके उसको अपने आप साथ चेक कर सकते है कोई दिक्कत सर अगर धाई लाग एक रुपे हो तो क्या tax लगेगा? बिल्कुल एक रुपे पर लगेगा लेकिन 87 ए बचा लेगा आपको वो जीरो कर देगा पांच लाग तक जीरो है कहने के लिए सर शॉट ट्रम वाला tax liability बता दो चलो बताई देते हैं को टेक्स liability सर यहाँ पर दो तरीके का income है 6,16,138 इसके अंदर दो तरीके का income है एक LTCG एक STCG और एक हमारा और है जो कि मैंने अलग-अलग categorize कर रख है सर इसके उपर कहा गया कि 20% tax लगेगा और nothing मैं हर बार यही कह रहा हूँ पिछले सवाल में कोई और income नहीं था इसलिए basic exemption limit मिल गया इसे इस वाले में तो हमारा अलग से income है ना भले ही short term capital gain है तो अब इसे basic exemption limit का फैदा नहीं मिलेगा इसका मतलब तर सर धाई लाग का basic exemption मिलता है बलकि इसका देखा जाए इन दोनों income को जोड दिया जाए तो धाई लाग और प्लास एक तीस अगर दोनों को जोड दिया तो तीन लाग असी अजार तो वैसे ही आ रहा है हाँ इन दोनों को income को भी अगर हम जोड देते हैं और बनता मान लो दो चालिस तो हम यहां से दस अजार माइनस करके बागी पे बीस परसंट लिए यानि आपको government कह रहा है कि आप धाई लाग रुपे अवेल कर लीजे जैसे मर्जी करना है यहां पे धाई लाग ता आपको basic exemption खतम यही कर गया तो इसलिए आपका पहले हम इसके उपर text निकालेंगे तीन असी पर अलग और उस पर अलग तो up to 250 निल balance balance बचा कितना 250 माइनस करोगे तो अब भाई long term capital gain आ गया तो आपका LTCG पर सीधा कहता है 20% तो 2,36 20% कितना आ रहे बताओ calculate कर लो 47 22 total कर लीजिए कितने आगे 47,5 52 53,700 अब इसे प्लस कर देंगे higher education says 4 पर पर पिशित कितने 22 2149 प्लस कर दीजिए 55,800 वही चीज अब समझ में आया जिसको थोड़ा बहुत भी doubt था clear हो गया क्या है कहानी other source जूड़ी गया ना इसमें 31 तो जब मैंने यहाँ पर count किया है 130 तो other source तो automatically आ गया था हमारा यही बाते आपको यहाँ solution में कहा गया है कि इस तरीके से हमने निकाला है simple सी बात है ठीक है मैं और सवाल को अगर देखूँ तो पांचवा सवाल जो की बड़ा simple है तो मैं आपको तेरा question है जिसमें से हमने honors के आज कितने question देख लिए दो देखे तीन देखे तीन देख लिए आज अच्छा एक वो भी किया था HDB वाला ना तो तीन question देख लिए वो एक तो हटाई दो वो तो paper के अंदर था तो हमने दो question देखे तेरा अभी बचके इसके कितने 11 तो यह 11 question होमवक में रहेगा आपने try करना है तो मैं इसका PDF या questions मैं upload कर दूँगा तो 11 question आपका रहेगा होमवक में जो honors के बच्चे उनको तो 10 year में मिल जाएगा वो PDF का इंतजार नहीं करेंगे जो other university के या फिर program के बच्चे वो PDF का वेट करेंगे program वाले सारे question almost हो चुके मेरे खालना है almost हाँ तो program वाले capital gain के perspective देखो exam point of view से मैं कहता हूँ कि आपका syllabus हो गया done अब मैं capital gain का अलग से recording करूँगा extra part के लिए 50C है या फिर आपका slum sale है या कुछ और छोटी छोटी सी बाते हैं जो मुझे लगता है कि आपको real life में पता होना चाहिए अलग से मैं वीडियो बना दूँगा तो मेरे इसाब से आप सभी को ये बाते समझ में आ गई होगी और clear TV होगा तो सर अगली class में क्या करेंगे जो 13 question है यानि अगली class कब है कल कल वाली class में जो भी 13 question है पहले तो हम इसका doubt लेगे तो सभी बच्चे जितने बच्चे doubt ले के आएंगे अगली class में यानि कल पहले तो doubt लेगे doubt लेने के बाद कोई थोड़ा समय बचेगा तो हम start करेंगे PGBP chapter profit business gain pgbp start करेंगे हम कल sir मेरी book में long term में question में 10% text लिया है पहले 10% हुआ करता था अब revise हो गया है shares पहले हुआ करता था तो पुराने book में update नहीं हुआ होगा deduction की video deduction वाले chapter में मिलेगी आपको जिसको note करना है note कर लीजिये कुछ बच्चे कह रहे थे sir question number one क्या कहता है इसमें तीन केसिस है देख लिजिए कहता है Mr. X sold his property during previous year 21 Mr. X ने कौफी सारी property जो है वो बेचा हुआ है साइद बच्चों को voice के दिक्त हो ठीक है क्या क्या सर प्रॉपर्टी question में कहता है एक household TV है और refrigerator है यानि घर के अंदर 96,000 और purchase करा था 2020 में एक लाग का तो आब मुझे बताईए household household का मतलब होता है personal इसका एक TV था और एक refrigerator था इसको खरीदा एक लाग का था और बेच 96,000 में दिया तो सबसे पहले क्या यहाँ capital gain निकलेगा तो जवाब है सर यहाँ capital gain arise क्योंकि personal assets को capital assets के definition में रखा ही नहीं गया और capital assets नहीं तो capital gain कभी निकल ही नहीं सकता तो सर यह वाला first part not capital second point पर आ जाते हैं कहता है इसने car sold किया है 21 में 80 का which was purchased by jan 280 का return down value दे रखा है car belong to use business purpose सर car भी जो है न यह car आपका personal use नहीं है business purpose specify किया हुआ है तो सर business purpose के लिए अगर movable assets हो अगर यही business purpose के लिए TV और refrigerator होता तो that is a capital assets बोला गया कि अगर business में use हो रहा है तो movable और immovable से फरक नहीं पढ़ता वो है capital assets लेकिन personal होगा तब देखना पढ़ता है movable और immovable तो सर car को business में use हो रहा है कहता है car का हमारा क्या था 11,000 रुपे का 21 में which was the purchase jan में 280 का किया its return down value 152 तो इसके बाद business use के लिए था तो देखिए जिसका return down अभी मैंने depreciation बता ही नहीं यहाँ पर निकाल के दे रखा है फिर भी हम कर लेते हैं सर कैसे निकालेंगे इसका सबसे पहले car जो है इस पर depreciation minus कर रखा है तो सर यह depreciable assets है simple सी बात है हम लिखेंगे sales और minus कर देंगे w sir sales कितने का किया सवाल देखिए sales कहता है 180 और w dv value देखना है purchase कितने का किया मतलब नहीं है बस sir आ गया capital gain और यह आएगा short term capital gain 28 का तो जब कभी भी depreciable assets होता है तो उस assets का इसी तरीके से calculation होता है हाला कि सवाल में w dv value दे दिया था इसलिए हमने आराम से निकाल लिया लेकिन कई question में w dv value नहीं given होता sir w dv value क्या होता है w dv value होता है हमारा purchase minus में depreciation यानि जितने का assets खरीदा है उसमें से minus कर दिया जाए depreciation तो यह होता है हमारा w dv value sir depreciation कितना minus होगा यह हमारा अभी सीखा नहीं है तो इसका question में दे रखा तो इसको उपर मैं ज़्यादा discuss नहीं करूँगा simple सी बात चलिए sir agriculture land कहता है कि एक agriculture land है agriculture sold इतने का किया हुआ है इसने 2022 में purchase किया था इसने he purchase new agriculture land और जूल में ही खरीद लिया इसने अब sir यहाँ पर agriculture land जो है not specified कि यह ruler area में है यह urban area में है आपको specified नहीं किया गया तो यह totally आपपे depend करता है अगर आप मानते हो कि यह agriculture land जो है वो आपका rural area में है तो यह capital assets ही नहीं है capital gain नहीं निकलेगा अगर आप मानते हो कि यह urban area में है तो ऐसे situation में normal capital gain इसका निकल जाएगा और normal capital gain कैसे आएगा पहले लिखेंगे हम sales तो sir sales कितने का किया पंद्रा लाग minus cost of acquisition आपको indexation नीचे given है इसने खरीदा था 3-4 में तो 3-4 का 109 है बताइए क्या आया एक बार बताइए calculate करके 1-1 3-7 minus करके निकाल लीजिए 1-0-8 1-0-8 5 1-2 अब क्योंकि इसने एक new agriculture land he purchased a new land for his own cultivation for COA गलत है समझ मैं नहीं है यह किसने बताया है यह आएगा अब माइनस करके बताओं पांच लाग सर माइनस कर दो 54 कहता है कि इसने एक new land भी खरीद लिया और cultivation के लिए agriculture activity के लिए ठाई लाग का अब गलत तो रहा देखे लिए यह 109 है अब देखा है चलिए पॉइंट वन टू और थ्री कवर फूर्थ अ गोल्ड और्नमेंट एक्वाइर जुलाई में करा था इसने बीस में और दो चालिस का बेच दिया 21 में तो बड़ा आसान सा सवाल बन जाता है यह हर किसी को अलग-अलग कर दीजिए या जिस पैटरन में मैंने करा हुआ सोलूशन उस पैटरन में भी कर से सर सेल्स कितने का किया उसने और माइनस परचेस 240 का सेल किया माइनस परचेस सर सर इंडेक्शेशन नहीं होगा क्योंकि ये शॉट ट्रंग क्योंकि ये शॉट ट्रंग है तो इंडेक्शेशन नहीं होगा चलिया, next कहता है let out residential house इसने let out कर रखा है inherent by 1995 में मिला था इसे sale price था आपका 2021 में इतने रुपए का इसने बेचा है fair market value इसका given है कहता है cost of improvement made इसने करा 11 में दे रखा है expense तो ये भी simple हो जाएगा next question पर चले चलिए सर next question पर मैंने हाला कि इस pattern में किया हुआ तो आप इसी pattern में करिए कोई फरक नहीं पड़ता ये question कर लिया है ने हमने साहिए अब बच्चे जो बच्चे live में या फिर जो बच्चे offline बैठें बता दीजिए इसमें से कौन सा question doubt में रहा था जो honors वाले बच्चे हैं मैं वो question ले ले लेता हूं question number बता दीजिए आप 5 और 6 ये करा नहीं हमने 5 6 7 okay सारा ले लेता है ये जिएका सी टन्गा हूं ये राँ ये अ ये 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 येवी ये वड ऊब बच्चे फो नहीं हो इड वीजिए और झाल झाल चलिए चलिए आईए हंजी क्या क्याता है मिस्टर ई पर्चेज एक हाउस करा इसने जुलाई में 1996 में डेड़ लाख रुपे का तो जुलाई 1996 में डेड़ लाख का he had pay 2000 as a brokerage और सर 2000 खर्चा भी किया रियल इस्टेट एजेंट को एंड 8000 रुपे रिजिस्टेशन सर 8000 रिजिस्टेशन चार्ज भी दिया and he enter into the agreement sale of the property to Mr. X on December 2014 तो सर ये 14 एक अप्रेल 2014 के बाद अधर सोर्स का पार्ट था एक अप्रेल 2014 से पहले cost of acquisition में से माइनस कर दिया जाता था याद होगा आपको अब यहाँ पे कहता है 14 तो सर इसने जो agreement किया और 6000 एडवन्स लिया तो यह एडवान्स हमारा कहां का पार्ट होगा अधर सोगा एक्स कुद नॉट हाइवर कीप हिस प्रॉमिस and एडवान्स मनी फोर पीचिट हो गया एक के द्वारा लेटर ही गिफ्टेड इस हाउस तो हर्स अपने बेटे को दे दिया पंद्रा में तो सर बेटे को कब दिया मेंटर ही नहीं करता उसका तो कोई लेना देना नहीं है बेचेगा वो वेल्यू लेगा फॉलविंग एक्स्पेंस इंकर्ड कहता है एडिशन किया था 93-94 में 1993-94 में तो सर एडिशन कितना मर्जी कर लो इंडेक्सेशन से पहले यानि एक दो से पहले किसी काम कर ने है तो नॉट ऐडिशन फर्स्ट फ्लोर दो हजार दो तीन यह सर काम का है सर सेकिंड फ्लोर यह भी काम का है फेयर मार्केट वेल्यू यह भी काम का है कहता है एव ENTER इंटू था and agreement sell the house 9,00,00 to why October 10, 2015 after receiving advance money 140, why could not pay with the spatulated time, मतलब जो समय अंतराल दिया गया था, उस समय अंतराल के अंदर पेमेंट नहीं कर पाया time 2 month have forfeited the advance, तो सर ये advance भी कहाना का पाठ है बस देखो question lengthy बनाया गया, आपको जितना confused किया जा सकता था, करने का कुछिस किया नहीं, आगे कहता है as as per agreement with y y के agreement के इसाब से f जो था ultimately found a buyer, इसको एक मिल गया, कोई ना कोई z और उसने क्या करा इस property को transfer करा कितने का, 40 lakh का 40 lakh का, on November 2001 case, f head pay brokerage 1% का payment भी करना पड़ा, और agreeing his deal, और ये deal complete होए, तो बड़ा आसान सा सवाल है तो चलिए सर इस सवाल को फटा फट से हम खतम ही करते है, सर sales क्या माना जाएगा 40 lakh minus selling expense selling expense selling expense क्या रहने वाला है 1% 40,000 39,60 minus में ये नही आ गया अब इसके बाद cost of acquisition Sir, fair market value लेंगे that is कितने का given है 4,00,000 into में 317 divided by 100 minus cost of कितने अब cost of improvement की बात चलेगी Sir, cost of improvement में number 1 पहला improvement 3,4,7 9 9,5,0 Sir, क्या indexation है into 317 इसका पता है अपने अच्छा थार्ड इंप्रूमेंट थार्ड इंप्रूमेंट क्या है क्या पचास अच्छा अच्छा थार्ड इंप्रूमेंट सेकेंड इंप्रूमेंट का बोत है 460 divided by 100 37 37 37 सर माइनस करिए कोई घर बगेरा खरीदा नहीं जो भी आएगा वो आजाएगा देख लीजेगा बस माइनस ही तो करना है आपको सर थार्ड पॉइंट और बी पार्ट समझा दो कि अधार कि खड़कुन को अधार को सब्सक्राइब करना देख लेए आए चार लाग दो हजार कर दो कि कि एल्टी सीजी ठीक है कि हाँ एक दो रुपे का सैवन कि करवादो सर फॉर्फिटेड अच्छा फॉर्फिटेड तो फॉर्फिटेड वाला तो बहुत सिंपल सी बात है ना फॉर्फिटेड सारा हुआ है 2014 के बाद 2014 के बाद आप फॉर्फिटर करोगे तो वह पार्ट कहां का माना जाता है सर अगर अगर 2014 से पहले होता तब कॉस्ट अपेज़ेशन में से माइनस करते लास से लास क्लास के अंदर जब हमने कापिल देखा भी थाई